ख्वाब जैसे बड़े घर में हो रही चहल पहल के बीच मनिका ज़ोर से आवाज़ लगाती इधर उधर चक्कर लगा रही थी। अरे प्रतीक, तुम तैयार हुए या नहीं? ऐसे काम में भी देरी करता है ये लड़का। मनिका प्रतीक का दरवाज़ा खटखटाकर उसे बाहर आने को कहती है। इसके पापा भी ना, उन्हें तो देखूँ कौन से हीरो बनने में व्यस्त हैं वो। मनिका अपने रूम में जाकर देखती है तो उसका पति चेतन मस्त कोट वगैरह सजाकर तैयार था।
कैसा लग रहा हूँ मैं? हम्म?
लप्पू से लग रहे हो एकदम, लगे जैसे झींगुर से शरीर पर महँगा कपड़ा लपेट दिया हो।
तुम नहीं सुधरोगी। अरे आज तो प्यार कर दो, कितना अच्छा दिन है।
तभी प्रतीक भी कोट पैंट सजाकर उसके दरवाजे पर आता है और दोनों बाप बेटों को देख मनिका अपना माथा पीट लेती है। बाप लप्पू तो औलाद महा लप्पू। अरे हम कहाँ जा रहे हैं पता है ना आपको?
अरे मोनिका, हुआ क्या? बता तो।
सुनो जी, लड़की वाले बहुत सरल परिवार है। अगर हम वहाँ जाकर ऐसे महँगे कपड़ों की धौस जमाएँगे तो वो घबरा जाएँगे। आदमी जितना सरल और सादा होकर जाएगा उतना ही वो बात करने में कंफर्टेबल हो जाएँगे। चेतन और प्रतीक को मनिका की बात समझ आती है और वो सादी शर्ट पहन लेते हैं। तीनों गाड़ी में बैठकर प्रतीक के लिए लड़की देखने निकल पड़ते हैं। मैंने सब पता कर लिया, बहुत सीधा परिवार है। लड़की टीचर की बेटी है तो अनुशासन में तो पूरी होगी और हमको तो कन्या रूपी धन ही तो चाहिए, है ना?
एकदम सही बोली तुम। बस उसे भी हमारा प्रतीक पसंद आ जाए। वही सबसे ज़रूरी है पापा, वरना आजकल लड़कियाँ परिवार के दबाव में हाँ बोलकर बहुत दुखी रहती हैं।
सब लोग लड़की के घर के बाहर गाड़ी रोकते हैं, जो कि एक सामान्य से मोहल्ले में बना छोटा सा घर था। सुधीर एक स्कूल में पढ़ाने वाला मामूली टीचर था। बोला था ना जी, लोगों का दिल बड़ा होना चाहिए। इतनी अच्छी खातिरदारी तो हमारे घर पर भी नहीं होती। रानी जी, आपकी बेटी को बुला लीजिए। और रानी अपनी बेटी के दरवाजे पर खटखट करती है। ठक ठक होते ही आईने के सामने सीने को थामे खड़ी गुंजन का दिल जोरों से धड़क उठता है। वो झट से सिर पर पल्लू करती है और दराज में कुछ ढूँढने लगती है। नहीं नहीं नहीं, वो कहाँ गया? यही तो रखा था। वो चीज़ किसी और के हाथ नहीं लगनी चाहिए।
माँ जी वॉशरूम की शोर है।
और प्रतीक वॉशरूम की ओर जाने लगता है, तभी उसे खिड़की से कमरे में गुंजन नज़र आती है।
आखिर तुम्हारी ये हिरण सी तेज आँखें किसे ढूंढ रही हैं? कहीं तुम पर किसी और का तो हक नहीं है। क्या खो गया है इस प्यारी लड़की का?
और गुंजन को एक बक्से में आखिर कुछ मिलता है, जिसे वो संभाल कर रखती है और बाहर आने लगती है। जैसे ही वो दरवाज़ा खोलती है, प्रतीक सामने ही खड़ा था। दोनों की निगाहें मिलती हैं। रानी ने गुंजन को पहले ही समझाया था कि सिर से पल्लू नहीं हटना चाहिए। गुंजन घबराकर सिर पर पल्लू ओढ़ने लगती है, मगर पल्लू तो उसके सीने से ही हट जाता है और वो पलट कर सीने पर हाथ रख लेती है। तब प्रतीक आहिस्ता से पल्लू उठाता है और गुंजन के कांधे पर रख देता है।
मेरी ओर देखो गुंजन, हया किसी पर्दे में लिपटी नहीं होती। हया तो इन निगाहों में बसती है और निगाहें कह रही हैं कि तुम घूंघट में खुद को कैद नहीं करना चाहती। जो तुम खुद नहीं करना चाहती तो उस पर मैं या मेरा परिवार कैसे तुम्हें ये कैद में डाल सकता है?
गुंजन ने नजर उठाकर पहली बार प्रतीक को देखा और देखते ही गुंजन का दिल जोर से चहक उठा। प्रतीक ने मन ही मन गुंजन को अपना बनाने का फैसला ले लिया था। आओ आओ गुंजन बेटिया, जरा रसोई से चाय लेती आना। और गुंजन रसोई से चाय लेकर आती है और सबको देती है। घबराहट में उसके हाथ कांप रहे थे। जैसे ही वो प्रतीक को चाय पकड़ाती है तभी उसका हाथ टच होता है। गुंजन घबराकर चाय गिरा बैठती है। गुंजन का हाथ गर्म चाय से जलता है कि उससे पहले ही प्रतीक उसका दूसरा हाथ अपने हाथ पर सारी गर्म चाय ले लेता है। ये देख लोग परेशान हो उठते हैं, मगर गुंजन और प्रतीक बस एक टक एक दूसरे को आंखों में देख रहे थे।
अरे अरे it's okay, I am perfectly all right.
Gunjan बेटा, तुम ठीक तो हो ना? बहन जी, आप मेरी पगली की चिंता छोड़िए। देखिए तो प्रतीक जी को कितनी चोट आई है। ये क्या कर दिया तुमने? अरे रानी जी, जरा सी चोट ही तो है, वैसे भी इतने बड़े सांड से शरीर में क्या ही असर देगी। देखिए तो कैसे निहार रहा है आपकी गुंजन को। चेतन सुधीर के घर में नजर फिरा रहा था, तभी सुधीर बोलता है,
जितनी मेरी औकात रही है बस उतना ही मेरा ये आशियाना है चेतन जी। एक ये बेटी है, इसकी शादी कर दूं फिर बस गंगा नहा लूंगा, फिर हमारा घर एकदम सूना। बेटा जब शादी लायक होगा फिर तभी रौनक आएगी घर में। वैसे भी बेटे बेटियों जितना बातें कहाँ करते हैं। नहीं नहीं सुधीर जी, मैं तो देख रहा हूँ कि एक टीचर होकर भी लगी बंधी फिक्स्ड सैलरी में भी कितने अच्छे से सब मैनेज किया है आपने। मिडिल क्लास लोगों की ये बात ही तो मुझे बहुत पसंद है कि उन्हें कम बजट में फिट होना आता है।
वैसे हमारी गुंजन भी पास की प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने जाती है। सच बहुत ही होनहार बच्ची है हमारी। अच्छा, फिर तो बिटिया हमारे घर जब बहू बन के आओगी तो एक दिन घर बैठने नहीं दूंगी। तुम दोनों नौकरी करना और मैं तुम दोनों का टिफिन बनाकर दूंगी। मनिका जी, सच कहूं, आप लोगों जैसा सरल स्वभाव देखने को ही नहीं मिलता। हमें आप लोग बहुत पसंद हैं। ए जी, इनसे उस बारे में बात करो ना।
वो दहेज और लेन देन की लिस्ट अगर पहले दे देते चेतन जी तो पैसे जुटाने में मदद हो जाती।
ये सुनते ही मनिका चेतन एक दूसरे के चेहरे की ओर चिढ़कर देखते हैं। भाई साहब, हमें अगर जलील करना था तो रिश्ते को मना कर देते, लेकिन दहेज जैसी चीज का नाम तो न लेते।
हाँ समधी जी, हम आपकी बेटी ब्याहने आए हैं, ना कि खरीदने। हमें गुंजन दो जोड़े में और एक रुपए के कन्यादान के साथ चाहिए।
हाँ, आपको अगर हमारा नलायक बेटे को अपनाने के लिए हमसे दहेज चाहिए तो वो बता दीजिए। और मनिका की बात पर सब लोग ठहाका मारकर हंसने लगते हैं। <laughs> गुंजन बेटा, तुम्हें प्रतीक पसंद तो है ना? वैसे उसमें शराब सिगरेट की ऐसी कोई लत नहीं है।
होती तो भी मैं आपके लिए छोड़ देता गुंजन।
गुंजन प्रतीक का जवाब सुनकर उसकी ओर देखकर मुस्कुराती है और हाँ में सिर हिलाकर नजर झुका लेती है। हाँ माँ जी, आज तक माँ बाबा के अलावा किसी को मेरे दर्द की फिक्र नहीं रही, पर इन्होंने आज गर्म चाय का प्याला अपने हाथ पर गिराकर सारी पीड़ा खुद ले ली। जिन्हें मेरे तन की पीड़ा से तकलीफ हो उठी, वो भला मेरे मन की पीड़ा कैसे दे सकता है। हाँ, मैं खुश हूँ।
और प्रतीक गुंजन का रिश्ता तय हो जाता है। जैसे चेतन मनिका चाहते थे शादी सिंपल हो उसी तरह से। शादी का दिन भी आता है। प्रतीक बेचैन था गुंजन के साथ ज़िंदगी शुरू करने के लिए। उधर मनिका घर को बहू के स्वागत के लिए सजा रही थी। तभी वो अपनी बेटी को एक हार का डब्बा देती है। ये चंचल सुन, जब तेरी भाभी घर में आए तो ये हार उसे गिफ्ट करना। बस जल्दी से प्रतीक उसे ले आए। उधर प्रतीक और गुंजन के फेरे हो जाते हैं। पल भर में गुंजन इस छोटे घर से निकलकर बड़ी दुनिया का हिस्सा बन गई। जैसे ही प्रतीक गुंजन की मांग भरता है, उसके कानों में ढेरों शहनाइयाँ गूंज उठती हैं, जैसे कोई हिट फ़िल्म चल रही हो। आखिर में हीरो हीरोइन मिल ही गए, लेकिन ये क्लाइमेक्स नहीं, कहानी की शुरुआत थी। विदाई का समय आता है। प्रतीक गुंजन को कमरे में लेने आता है तो वो बिस्तर पर बैठी थी और उस बॉक्स को नम आँखों से देख रही थी।
आ, ये तो वही बक्सा है जिसे उस दिन आप परेशान होकर ढूंढ रही थी। अगर बुरा ना लगे तो जान सकता हूँ इसमें क्या कहीं एक्स प्रेमी के प्रेम पत्र तो नहीं?
मेरा आज तक कोई प्रेमी नहीं रहा। आप ही पहले और आखिरी। इस बक्से में मेरे सपने हैं। और गुंजन बक्सा खोलती है तो उसमें ढेर सारे नोट थे। कोई पचास का, कोई सौ का, कोई पचास का तो कोई दो हज़ार का।
ये क्या गुंजन?
ये पैसे मैंने बाबा के लिए अपनी तनख्वाह से बचाकर जोड़े थे। एक गरीब बाप अपनी बेटी की शादी के लिए शरीर का कपड़ा तक बेचने निकल पड़ता है, पर मैं उनकी थोड़ी मदद करना चाहती थी, इसलिए आज जाते हुए उन्हें ये बक्सा थमा दूँगी, अगर आपको कोई आपत्ति ना हो तो।
तुमने जो सोचा वो हर सच से अधिक सुंदर है, और मुझे भला कैसी आपत्ति। सुनो, वो माँ क्या कहती है, मैं बस लप्पू सा एक पति ही हूँ, कोई तानाशाह नहीं हूँ जो तुम पर हुकूमत कर लूँगा। ये तुम्हारी कमाई है, जाओ दे दो बाबा को।
और गुंजन विदा होते हुए सुधीर को बॉक्स देकर उससे लिपटकर खूब रोती है।
मेरा असली धन तो जा रहा है, बस बेटा जा रही है तो उस घर को अपना बना लेना। अब तू इस घर की दहलीज को केवल मेहमान बनकर ही लांग सकेगी।
जी पापा। गुंजन सबसे गले लगकर खूब रोती है और विदा हो जाती है। गाड़ी में प्रतीक गुंजन का हाथ थामता है और वो उसके कंधे पर सर रख लेती है। गुंजन एक दुनिया पीछे छोड़ चली थी और एक नई दुनिया में अब सर टिकाए हुए थी और सोचते सोचते अचानक गाड़ी रुक जाती है और गुंजन देखती है कि एक आलिशान घर के सामने गाड़ी खड़ी थी। पूरा घर ऐसे जगमगा रहा था जैसे जुगनुओं का शहर हो कोई।
ड्राइवर, तुम मेम साहब के साथ यहीं रुको। अच्छा जान, मैं अभी आया, फिर साथ में घर चलते हैं।
और प्रतीक के पीछे की ओर से घर के अंदर चला जाता है। गुंजन का मन हर पल सपनों की बगिया में हिलौरे मार रहा था। पर प्रतीक दस मिनट तक लौटकर नहीं आया। गुंजन वही गाड़ी में बैठकर इंतज़ार करके बेचैन हो गई थी। भैया, देखिए ना साहब कब तक आएँगे? और ड्राइवर भी बाहर निकलकर घर के पीछे चला जाता है। अब ना ड्राइवर लौटता है, ना ही प्रतीक। गुंजन का दिल मुँह को आ रहा था। उसके हाथ पाँव अब सुन पड़ने लगे थे और लंबा इंतज़ार करने के बाद वह गाड़ी से उतरती है और घर की ओर बढ़ती है। पर दरवाजे के बाहर खड़ी थी, तभी उसे अंदर से हंसने और ठहाकों की जोरदार आवाज़ सुनाई देती है। कितनी चिल फैमिली है ये। सब ज़रूर बातों में अपनी बहू को भूल गए होंगे।
और गुंजन एक झटके में दरवाजा खोलती है, पर वो जो देखती है वो हैरान करने वाला था। सामने हॉल में बैठा प्रतीक के माँ बाप और बहन चंचल के हाथ में ताश थी और वो लोग जुए वाली ताश खेल रहे थे। बोले तो जिसमें पैसों की बाजी लगती है। तभी ड्राइवर रसोई से बर्फ लेकर आता है और गुंजन हल्का सा दाईं ओर देखती है तो प्रतीक के हाथ में शराब की बोतल थी और वो मजे से पैक बना रहा था।
मॉम, आइस कितनी लोगे?
आइस दे तेरे बाप को, मैं तो आज नीट मारूंगी। I am so happy ये। तभी चंचल की नजर दरवाजे पर खड़ी गुंजन पर पड़ती है और वो सबको इशारा करती है और ये सब लोग एक साथ गुंजन को त्योर चढ़ाकर घूरने लगते हैं। आ गई बेटिया, हम तो देख मन मौजी लोग हैं, मौज करते करते तेरा ख्याल ही निकल गया दिमाग से। जा चंचल अपनी भाभी का स्वागत कर। चंचल लहराती सी जाती है और आरती की थाली थाम कर कुमकुम की थाल और चावल का लोटा वगैरह सब रख देती है। मनिका जैसे ही आरती करने लगती है उसे छींक आ जाती है और थाल नीचे गिर जाती है। अरे चढ़ गई लगता है। सुन बहू, आज पहली बार इस घर में आ रही है, तुझे सास का ज्ञान दे दूं। देख, पीना है तो सोडे के साथ पीना, नीट कभी मत मारना, कमबख्त उल्टी हो जाती है। और मनिका जमीन पर ही गिरा हुआ तिलक उठाकर उसे लगा देती है। गुंजन के लिए ये सब एक बुरे सपने जैसा था, पर इससे भी बुरा अभी होना बाकी था जब मनिका गुंजन के लहंगे पर ही उल्टी फेंक देती है। नहीं, मेरा शादी का जोड़ा।
अरे अरे मॉम, हाथ बेवड़ी हो तुम। अरे चंचल, जरा नींबू चटा मॉम को। और गुंजन, तुम जरा फटाफट ये सब निपटाओ और अंदर आओ, मच्छर आ रहे हैं अब।
गुंजन कुमकुम के पानी से भरे थाल में पांव जैसे ही रखती है उसकी चीख निकल पड़ती है। आह, आह माँ! और सब एक साथ हंस पड़ते हैं। आखिर ये परिवार गुंजन से चाहता क्या है? क्या सच क्या झूठ? रिश्तों में दिखने वाले इतने चमकीले रंग एकदम से काले कैसे नजर आ रहे थे। गुंजन की आह से पूरा हॉल गूंज उठा था। गुंजन उस कुमकुम के थाल से पांव बाहर निकालती है तो उसके पांव से ढेर सारा पानी निकल रहा था, पर वो जैसे ही जमीन पर पांव रखती है वो फिर से करहा उठती है। आह, माँ, ऐसा लग रहा है जैसे पाँव में किसी ने हजारों शूल चुभा दी हो। और गुंजन अपने कदम आगे बढ़ाती है तो उसके पांव से केवल कुमकुम का लाल पानी नहीं बल्कि उसका लाल खून भी बह रहा था। पूरे फर्श को खूनम खून कर रही गुंजन को उसकी सास और ननद देखती है। <laughs> देखा मैंने क्या बोला था, हमारी बहू ये रिवाज बिना कुछ बोले ही पूरा कर लेगी। क्यों चंचल? <laughs> हम्म। मनिका का इशारा पाते ही चंचल ने कुमकुम की थाल फर्श पर डोल दी, जिसमें से पचासों मोटी कीलें निकलती हैं। हाँ, ये ये क्या है माँ जी? अरे अरे मेरी सोना, घबराओ मत, ये हमारे घर के पुराने रिवाज हैं। जब नई बहू आती है तो उसे दहलीज से कीलों पर ही चलकर अंदर आना होता है। अब तू हमारे घर की दहलीज खून से सींच दी ना, अब तू धन से भी सींच ही दे। आजा आजा, अंदर आजा। मनिका प्रतीक की ओर आंख मारती है।
ये बहुत सही है लेडीज लोगों का, रीति रिवाज के नाम पर अपनी बहू से कुछ भी करवा सकती हैं। सही है मॉम, मैंने तो अब आपको बहू दे दी है, अब आगे की जिम्मेदारी आपकी है।
और चंचल फटाक से उसके पाँव के नीचे सफेद कपड़ा लाकर उसके पाँव की खून की छाप लेकर खुश होती है। अब लाओ भाभी, मेरा नेग लाओ। क्या नेग? कौन सा नेग? मुझे तो पता ही नहीं था छोटी। पता नहीं था या देना नहीं चाहती थी तुम? क्या यार भाई, हद कंजूस लुगाई उठा लाए। अरे मैडम फिल्में देखती है या नहीं? इधर ननद का नेक बनता है। लाओ मेरा डायमंड का हार। डायमंड? पर मेरे पास डायमंड का हार नहीं है बाबू, मेरे पास तो बस ये जो गले में नकली हार पहना है वो है, और एक छोटा सा ये वाला हार बाबूजी ने बनवा कर दिया है। ठीक है ठीक है, गरीब हो तुम तो, लो मैं ही तुमको दे देती हूँ, बदले में जब चाहूँ वो मांग सकती हूँ, बस ये ध्यान रखना। और चंचल मनिका का दिया हार अपनी भाभी को दे देती है। गुंजन हार देख खुश होती है। फक्कड़ों के घर की बेटी ही लानी थी तो मेरी दोस्त शालू को ही ले आती माँ। इस घर में कम से कम वो मेरे साथ तीन पत्ती वगैरह तो खेल लेती। ओ हेलो मैडम, तुमको खेलना आता है ना तीन पत्ती? क्या तीन पत्ती? धत तेरे की, ले भाई तेरी बीवी तो ज्वारन भी नहीं निकली, तेरा धंधा तो गया। अरे बहन जी, कोई बुरी आदत है भी या नहीं तुमको? हद लड़की हो तुम बे। चंचल, ऐसे बात करते हैं बड़ों से, तू हट यहाँ से और अंदर आने दे बहू को। गुंजन के पांव सीमेंट की तरह जम चुके थे, चेहरा उतर चुका था। अब तक कार में बैठकर जो ख्वाब उसने सोचे थे वो धुंधला से गए थे। जुगनुओं की तरह चमकने वाला घर असल में नकली लाइट से जलने वाला मकान था। गुंजन देखती है प्रतीक का घर तो बहुत बड़ा है। मनिका उस घर में दिखाकर कमरे में भेज देती है। चंचल, दरवाजे पर ही सब थोड़ी करना था, थोड़ा तो संयम रखती। संयम my foot, ये किस भिखारिन को ले आए आप? ना गले में हार ना जेब में औकात। लगा था भाभी आएगी तो ये मांगूंगी वो मांगूंगी, ऊपर से मेरा हार भी गया है। <laughs> ओ मेरी प्यारी लाडो रानी, कोई बात नहीं मेरी चिड़िया, ये हार क्या, अब देखना इससे तो ऐसे कितने ही हार निकलवाने हैं। <laughs> अभी तो गाय घर में आई है, धीरे धीरे उसे खूंटे से भी बांधेंगे। गुंजन कमरे में जाती है तो देखती है कमरा ताजे फूलों से जगमगाने की बजाय सूखे फूलों से सजा था।
हर जगह मुरझाए हुए काले पड़े हुए सूखे फूल बिखरे थे। तभी गुंजन के कानों में प्रतीक की आवाज पड़ती है, जो अपने ड्राइवर राजू से बात कर रहा था।
ये फूलों का इतना बिल कैसे आ गया रे? मैंने तो साफ कहा था कि बेकार छांटे हुए बासी, सड़े गले सूखे, सबसे सस्ते फूल ही लेकर आना। वैसे भी मेरी बस शादी हुई है, आसमान से परी नहीं उतरी है जो इतना खर्चा करूंगा। सुन, कल सुबह ये फूल वापस चुगना और उसके मुंह पर मार के आना। मैं नहीं दूंगा इतने पैसे।
गुंजन का दिल बैठ गया था। घर पर मिलने वाला प्रतीक यहाँ एकदम अलग सा नजर आ रहा था। लग रहा था मानो कोई फिल्म का दिखावटी स्क्रिप्ट चल रही हो। गुंजन खुद को शांत कर अपने छोटे भाई रौनक को फोन करती है।
हे दी, व्हाट्सअप?
रौनक, ये बता, वो जो तुम लोग ये प्रैंक चलते हो वो कितनी देर तक चलता है?
It depends दी, मजा आए तो शायद चार दिन भी प्रैंक चल जाए और उससे पहले ही पकड़े गए तो शायद भीड़ चार मिनट में ही आपको कूट कर चली जाए। जैसे पिछली बार मैं पार्क में कुट गया था, ऊपर से बाबा ने भी तेज कूटा था। उफ, उई माँ, अब भी पिछवाड़ा दुखता है सोचकर ही। <laughs>
चुप कर, पढ़ाई पर ध्यान दे। बड़ा आया प्रैंक करने वाला। चल रखती हूँ। हाँ, अब तो मैं समझ गई, ये सबके सब मेरे साथ प्रैंक कर रहे हैं, पर न जाने ये कब तक करेंगे। पर अब मैं फंसूंगी नहीं, अब मैं हर प्रैंक के लिए तैयार रहूंगी। <laughs> गुंजन अपने बैग से चटक लाल की सुंदर नाइटी निकालती है और तैयार होने चली जाती है। उधर प्रतीक मनिका के पास खड़ा था, तभी मनिका उसे फूलों का एक गुलदस्ता निकाल कर देती है। अपना काम ठीक से करना। हाँ मेरा राजा बेटा, दुनिया का सबसे समझदार बेटा है।
अरे ओ महारानी, पत्ते बिछ गए हैं, फटाक से आओ। जब देखो प्लानिंग प्लानिंग में ही लगी रहती हो। जल्दी आओ, इस बार पचास पचास लग रहे हैं।
मनिका जाती है ताश खेलने और प्रतीक जाता है गुंजन के साथ रोमांस करने। वह दरवाजा खोलता है मगर अंदर कोई भी नहीं था। वह थोड़ा अंदर आकर इधर उधर देखता है तो तभी गुंजन पीछे से आकर उसे थाम लेती है और उसके बदन पर हाथ फेरने लगती है। क्या हुआ, परीक्षा ले रही हो तुम मेरी? हाँ, मैं पसंद नहीं आई थी क्या तुम्हें? गुंजन प्रतीक को सहलाते हुए पीछे से आगे हो जाती है और उसकी आंखों में प्यार से देखती है। पता है, उस रोज से कहीं ज्यादा नशा है तुम्हारी आंखों में। आओ मेरे साथ बैठो प्रतीक। प्रतीक बिना कुछ बोले ही बस उसे सुन रहा था। गोरे बदन पर लाल नाइटी में गुंजन सच में लाल परी ही लग रही थी। तभी प्रतीक उसके करीब जाकर उसका चेहरा सहलाता है और उसकी गर्दन थामता है। गुंजन प्यार में चूर होकर जोर से अपनी आंखें भींच लेती है।
हम्म, सही बोली तुम।
और प्रतीक उसे घूर कर अपना हाथ उसके बालों पर ले जाकर जोर से उसके बाल खींचता है।
क्या बोली तुम? मुझे तुम करके बोली? हाँ, पति हूं मैं तुम्हारा। माँ ने यही सिखाया था क्या कि जाकर पति के साथ तू तड़क से बातें करना? हट यहां से।
और प्रतीक गुंजन को पीछे जोर से धकेल देता है, जिससे उसके कमर और हाथ पर चोट लगती है और हाथ पर नील भी आ जाता है। प्रतीक अपना तकिया उठाता है और वहां से चला जाता है। गुंजन बस उसे जाता देख रही थी। कैसा प्रैंक चल रहा है मेरे साथ। एक छुअन वो थी जो प्रतीक ने मेरी धड़कनें बढ़ा दी थी और आज इनके छूने से मेरी धड़कनें रुक सी गई हैं। ये सब क्या हो रहा है?
और वो देर रात को अपने बाबा को फोन लगाती है।
हेलो गुंजन।
ब, ब, बाबा।
गुंजन, घर की याद आ रही है क्या? रो मत बिटिया, ये ले अपनी माँ से बात कर।
पर गुंजन बिना कुछ बोले फोन काट देती है। ए जी, मेरा दिल बैठा जा रहा है। आज ही शादी हुई और आज ही इतनी रात को फोन।
हम्म, और चढ़ाओ सिर पर। इतना पकाकर ब्याह कराया था, तब भी इसकी ये बचकानी हरकत खत्म नहीं हो रही। अरे भैया, ब्याह दी बेटी, अब रहो ससुराल में।
पर मायकों को छोड़ना इतना आसान नहीं है जी। एक ही दिन में तन से पराई हो जाती है, पर मन से थोड़ी।
पराई हो या नहीं, बस तेरी बात हो तो ये जरूर कह देना कि इसके बाप की अब औकात नहीं बची है कुछ भी और झेलने की, तो अपना हिसाब से रहे ससुराल में। क्या बाप पूरी जिंदगी बस जिम्मेदारियां ही निभाता रहे?
रानी बिना कुछ बोले ही जा रही थी और सुधीर करवट मोड़कर सो जाता है। सुधीर के चेहरे को सुकून देख ऐसा लग रहा था जैसे उसकी छाती पर रखा बहुत भारी बोझ आज उतर गया हो। नहीं, आज पहला दिन है, मैं कमजोर नहीं पड़ सकती। गुंजन आंसू पोंछकर उठती है और प्रतीक के लाए हुए बिस्तर पर उसे रखे गुलदस्ते को बाहों में समेटकर सो जाती है। कुछ देर बाद गुंजन के पूरे शरीर में खुजली मच जाती है और वो पागलों की तरह उसे खुजाने लगती है। ये फूलों की वजह से मुझे खुजली कब से होने लगी? आह, ओई माँ, ये खुजली मेरी जान ले लेगी। प्रतीक खिड़की से उसे ऐसा करता देख हंस रहा था। उसी ने फूलों में खुजली पाउडर डाला था। बंदर की तरह खुजाते खुजाते गुंजन सो जाती है। मगर ये तो बस शुरुआत थी, अगली कहानी तो कल होने वाली थी। गुंजन देर से उठती है तो मनिका चंचल के साथ ही ट्रे में उसके लिए ढेर सारे बर्तन लेकर आती है। अरे मेरी सोना, उठ जा बच्चे, आज पहला दिन है, मुंह दिखाई के लिए मेरी औरतें भी आ रही हैं। मेरी चंदा को जब देखेंगी ना तो बस देखती रह जाएंगी। गुंजन मनिका की इतनी प्यारी बातें सुनकर कल का सब भूल गई थी और वो उठकर नाश्ते के लिए बर्तन के ढक्कन हटाती है तो उसमें एक के बाद एक बर्तन खाली था। फिर वो आखिरी बर्तन देखती है तो उसमें एक बड़ा सा कॉकरोच रखा था जो हिल रहा था। आ, आ, मुझे बचाओ, मुझे कॉकरोच से बहुत डर लगता है। वह घबराकर उछल पड़ती है और ये देख दोनों माँ बेटी हंसने लगती हैं। मैंने कहा था ना माँ, भाभी बहुत डरेंगी, मेरा प्लान हमेशा हिट रहता है। <laughs> गुंजन कॉकरोच से भयंकर डर जाती है और उसे चक्कर आने लगते हैं। ये देख प्रतीक को चंचल की इस बेवकूफी पर जोरदार गुस्सा आता है और वो गुंजन को संभालता है।
बस बहुत हुआ, ये कोई तरीका है क्या तुम दोनों का? देखो इस बेचारी को, मजाक की भी हद होती है गाइस। और मॉम, तुम भी इस नालायक के साथ बच्ची में बच्ची बन रही हो। सच में हद कर दी आज। आज मेरी बीवी का पहला दिन है।
और प्रतीक गुंजन का हाथ थामता है। गुंजन को हिम्मत मिलती है पर हिलता कॉकरोच देखकर वो फिर घबरा जाती है और प्रतीक की बाहों में बेहोश हो जाती है।
गुंजन, गुंजन, होश में आओ। डॉक्टर को फोन करो मॉम, अभी के अभी।
और कुछ देर में गुंजन को होश आता है। जैसे ही वो आंखें खोलती है उसके सामने एकदम नजदीकी पर प्रतीक का चेहरा था। ये देख वो मुस्कुराती है। प्रतीक भी मुस्कुराता है। बस पलक झपकते ही वो गुंजन के चेहरे के सामने वो जिंदा कॉकरोच हाथ में पकड़ा होता है। पर, पर प्रतीक, आ, आ, प्रतीक, प्रतीक जी, मुझे मुझे सांस नहीं आ रही। और ये देख तीनों साथ में खूब हंसते हैं और वो गुंजन के मुंह पर एक पर्ची फेंक मारते हैं।
सुन लड़की, ये तो पर्ची ही फेंक कर मारी है। अगर हमारी बात नहीं मानी तो इस बारी कॉकरोच फेंक कर मारूंगा। अभी जो डॉक्टर आया था ये उसका बिल है। अब बता ये कौन देगा? मेरा बाप?
तेरा बाप क्यों देगा बेटा, इसका बाप देगा ना वो तो।
इसका बाप तो भिखारी से भी बदतर निकला मॉम। कहा बेटी दो जोड़ी में दो, तो मैडम को सच में दो जोड़ी में ही भेज दिया।
और भाई एक रुपए के नाम पर भी नहीं सोना चांदी, बस एक ही रुपया। हाँ क्यों रे भाभी, तुमको तुम्हारे डैडी प्यार नहीं करते क्या? फिर आप सबने ही तो कहा था कि आपको मैं दो जोड़े में चाहिए हो। आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं?
हाँ, क्या करूं मॉम मैं इसका? अरे तुम सब समझते नहीं हो क्या? वो सब बोलने का बस आज का फैशन है। ये थोड़ी है कि तुम सच में मुंह उठाकर बस ऐसे ही आ जाओगी। अरे यहाँ इतने खर्चे हैं, वो सब कैसे पूरे होंगे? अच्छा ठीक है, बहू के ज्यादा पीछे मत पड़ो। सुनो बहू, तुम फिक्र मत करो और इनकी बातों का लोड मत लो।
चेतन गुंजन के सिर पर हाथ फेरता है और वो रोते हुए चेतन से गले लगती है और वो उसे सहलाता है।
<laughs> घबराओ नहीं बिटिया, तुम बस आराम से अपने घर जाना और फिर अपने माँ बाप से जितना हो सके पैसा ऐंठ कर ले आना। अब तुम्हारी जिम्मेदारी इस घर को भरने की है बिटिया, समझी? <laughs>
गुंजन हैरान होकर एक टक चेतन का चेहरा देख रही थी। यहाँ सबका रंग बदला सा था।
सब अच्छा है बिटिया, तुम्हें बस तुम्हारे माँ बाप ने संस्कार कम डाले हैं। इतनी भोली भी हो कि तुम्हें ये भी नहीं पता कि ससुर के गले नहीं लगते।
हट बेशरम कहीं की, ससुर के सामने नाइटी में लिपटम लिपटी कर रही है। और सब मुंह बनाकर बाहर आ जाते हैं।
यार डैड, खर्चे इतने हैं और कमाई कम, ऊपर से इसके माँ बाप ने भी कचरा कर दिया, अब क्या करें?
तभी उनके दरवाजे पर एक दस्तक होती है। बिखरे बालों का एक जवान लड़का अपना भारी बैग पीठ पर टांग कर उनकी दहलीज पर खड़ा था।
हेलो, मुझे किंग साइज रूम किराए पर चाहिए। क्या आप कमरे किराए पर देते हैं?
ये सुन मनिका, प्रतीक, चेतन सब एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराते हैं।
एक्सक्यूज मी ऑल पीपल, आप सब मुझे घूर क्यों रहे हैं? वो मेरा कॉलेज पास ही में है और इस एरिया में रहने के लिए कुछ नहीं मिल रहा था, तो मैंने सोचा एक बार यहाँ पूछ लूं। लेकिन हम लोग तो किराए पर घर देते ही नहीं हैं।
ये सुनते ही शिखर उदास होकर उल्टे पांव हो लिया। तभी मनिका चेतन की ओर घूरती है। रुको, नहीं नहीं, इन्हें तो कुछ भी नहीं पता। हम लोग किराए पर देते नहीं, मगर एक कमरा है जो तुम जैसे अच्छे घर के बच्चों के लिए ही है।
ओह वाओ, इंटरेस्टिंग। तो क्या मैं देख सकता हूँ?
पहले बताओ किराया कितना दोगे?
अरे आंटी, किराया बड़ी बात नहीं है, बस गद्दा नरम होना चाहिए और होटल से नीचे की तो फील आनी ही नहीं चाहिए। कमरा ऐसा लाजवाब हो कि देखकर दिल से निकले वाओ।
मनिका के मुंह में पानी आ चुका था और वो उसे अंदर लाती है और प्रतीक का कमरा दिखा देती है।
पर मॉम, ये मेरा कमरा है।
अरे तेरा है इसलिए तो दे रही हूँ, वैसे भी पुश्तैनी मकान कुछ तो कमा कर दे रहा है, तू थोड़े दिन उस बहू के कमरे में सो जाना, क्या दिक्कत है? दिमाग लगाओ प्रतीक थोड़ा। प्रतीक मनिका की बात मान लेता है और इस तरह शिखर कमरा फाइनल करता है और इस तरह प्रतीक और गुंजन का एक ही कमरा हो जाता है। गुंजन बाहर हो रहे शोर को दीवार की ओर से झांक कर देखती है तो शिखर की नजर उस पर पड़ती है। भीगे बालों में माथे पर छोटी सी बिंदी लगाए वो भी टेढ़ी टुकुर टुकुर शिखर को देख रही थी। शिखर को गुंजन को देख अजीब लगता है और वो उसे घूर कर देखने लगता है। तभी गुंजन का पल्लू सीने से गिर गया था और शिखर अभी भी उसे देखे जा रहा था। ये चीज प्रतीक देख लेता है।
ए लड़की, अंदर जाओ, चलो।
<laughs> माफ करना बेटा, हमारी पगली बहू है, नहीं है ना तो पता नहीं किसके सामने आना चाहिए और किसके सामने नहीं।
व्हाटएवर, मुझे कमरे से मतलब है आंटी, और ये रहा आपका एडवांस।
शिखर पंद्रह हजार रुपए मनिका के सामने लाता है। पैसे देखकर सबके मुंह में लार आ रही थी। मनिका झपट कर पैसे ले लेती है।
तो आज से ये कमरा मेरा, अब कॉलेज की चिंता नहीं।
चिंता तो है ही ना बेटा, चिंता अभी खत्म थोड़ी हुई है। वो हम ये कमरा एक दो महीने के लिए नहीं देते, तुमको छह महीने का किराया एक साथ जमा करना होगा, एडवांस, और फिर ये कमरा तुम्हारा।
अभी तो मेरे पास इतने ही हैं, पर मैं डैड से लेकर आपको कल दे जाऊंगा, और मैं रहने भी महीने भर बाद ही आऊंगा आंटी जी। आप तो बस मेरा कमरा तैयार रखिएगा।
मनिका मान जाती है और शिखर जाने लगता है। तभी उसकी नजर खिड़की में से पीछे आंगन की ओर जाती है, जहां गुंजन मरे हुए तुलसी के पौधे को पानी दे रही थी।
अजीब पागलों का परिवार है। एक ये लोग हैं जो स्टूडेंट देखा नहीं और बस लूट खसोट शुरू कर दी किराए के नाम पर, और एक ये है जो मुंह से बड़बड़ा तो रही है पर आवाज निकल ही नहीं रही। क्या पता शायद गूंगी हो बेचारी।
और शिखर वहां से चला जाता है। गुंजन पलटती है तो वहां प्रतीक खड़ा था, जो उसकी ओर देखकर मुस्कुराता हुआ उसके गीले बालों में हाथ फेरता है, फिर गालों को सहलाता हुआ उसकी पलकें चूमता है। प्रतीक का स्पर्श पाकर गुंजन के मन में गूंज उठ चुकी थी। वो प्रतीक के आगोश में पिघल रही थी। तभी प्रतीक उसके चेहरे पर लगी टेढ़ी बिंदी सीधी करता है और मुस्कुराकर दोनों एक दूसरे की ओर देख ही रहे थे कि तभी गुंजन के मुंह से जोरदार आह निकलती है। आह प्रतीक! प्रतीक गुंजन की कमर पर भयंकर चिकोटी भर रहा था। वह उसकी कमर को कस के भींच देता है।
क्या बोला प्रतीक? अरे पति का नाम जुबान से नहीं लेते हैं देहातन, तू ऐसे नहीं मानेगी। और पल्लू क्यों गिरा रही थी आज तुम? मर्दों के सामने कमर दिखाने का शौक है, हाँ?
नहीं नहीं प्रतीक जी, ऐसा कुछ नहीं है, छोड़ दीजिए, दर्द हो रहा है। और प्रतीक उसे छोड़ देता है। तमाशा खत्म हुआ तो कमरे की बात सुन ले लड़की, कल तेरी मुंह दिखाई है और आज तेरा पग फेरा है, लेकिन पग फेरे के लिए तू जा तो रही है मगर खाली हाथ नहीं आएगी, पैसा लेकर आएगी। पर मैं अपने बाबा से कैसे पैसे मांग सकती हूँ माँ जी?
यार मॉम, अब मेरा दिमाग खराब हो रहा है, मैं इसे कूट वूट दूंगा फालतू में। इतनी सी बात समझ नहीं आ रही है क्या तुम्हें कि तुम्हें हम सबकी जरूरतें पूरी करनी होंगी, यही तुम्हारा धर्म है।
बहू दहेज ना बंद हुआ है ना कभी बंद होगा, बस बेटी के माँ बाप थोड़ा मॉडर्न बनकर उसे बेटी को दिए गए गिफ्ट्स का नाम दे देते हैं, तो वो गिफ्ट्स हमें भी तो चाहिए।
और क्या माम, हमने कौन सी गधे की लात मारी है जो ये भाभी हमारे घर हाथ हिलाती आ गई? पर अगर ऐसा था ही तो आप उसी समय बाबा को क्यों नहीं बोले? शायद वो आपकी कुछ डिमांड्स पूरी कर सकते थे।
मांगा नहीं तो देंगे नहीं क्या? वैसे भी तुझ जैसी मेरी औकात के आगे कुछ नहीं है, फिर भी तुझे यहाँ उठाकर लाए हैं ना, तो एहसान मान और चल तुझे तेरे मायके फेंक आऊं। फिर कल मुंह दिखाई में लोग तेरा मनहूस मुंह भी तो देखने आएंगे।
गुंजन प्रतीक की ओर देखती है और बिना कुछ बोले गाड़ी में बैठकर उसके साथ चली जाती है। उसे प्रतीक की पुरानी बात याद आती है।
गुंजन, तुम्हारे घर में तो कोई गम होगा ही नहीं ना?
ये कैसा सवाल है प्रतीक, गम तो सबकी जिंदगी में होता है।
गम सबकी जिंदगी में है, पर तुम सबके पास नहीं होगा ना। तुम देखो खुद को, कितना शांत चेहरा, कितना खिलखिलाता सा है ये। कोई देख ले तो दिन की थकान मिट जाए, कोई चूम ले तो दिन बन जाए। पूरे घर को रोशन ही कर दोगी तुम तो।
गुंजन शर्मा जाती है। तभी प्रतीक की गाड़ी का झटके से ब्रेक लगता है और वो ख्यालों से बाहर आती है। कौन है आप? और जो मुझसे मिले थे फिर वो कौन थे? क्या सब छल है ये? पर मुझे छलकर मिलेगा ही क्या? मैं तो बस सच में आपको अपना तन मन दोनों सौंप दिया था। गुंजन की आंख से गिर रहे आंसू के मोती खिड़की से आ रही हवा में उड़ रहे थे। वह खिड़की पर हाथ टिकाए बाहर झांक रही थी और उसके आंसू हवा उड़ा ले जा रही थी। तभी उधर से गुजर रहे शिखर की नजर गुंजन पर पड़ती है और वो उसे हाय करता है। गुंजन ये देखकर चिढ़कर शीशा चढ़ा लेती है, पर हवा के झोंके से उसके आंसू की बूंद शिखर के चेहरे पर आ गिरती है।
छी छी, यही नाटक बचा है बस मेरी जिंदगी में। पर I am happy, finally मुझे कमरा मिल गया कॉलेज के पास में। ढेर सारी गर्लफ्रेंड्स भी हैं, अब तो ऐश ही ऐश होगी। <laughs> मुझे ये सब करके मजा थोड़ी ही आ रहा है गुंजन, लेकिन तुम भी तो हमारी मजबूरी समझो। पैसा नहीं आएगा तो खाएंगे क्या? सोचा था तुम लाओगी घर से, पर तुमने तो अपने पैसे की पेटी भी अपने बाप को दे दी। कोई बात नहीं, आज तुम्हारे पास गलती सुधारने का मौका है। जब लौटो तो वो सारे पैसे ले आना।
पैसा तो कमाने से आता है ना, कभी वो कमाने की कोशिश ही नहीं करी आपने। प्रतीक का मेल ईगो गुंजन की बात पर हर्ट हो गया था और वो गाड़ी झटके से रोककर गुंजन को एक करारा चाटा जड़ देता है।
ये कैंची के जैसे जुबान चलती है ना तुम्हारी, इसीलिए नफरत है मुझे तुमसे। जा, नहीं कमाता मैं, ऐसे ही नल्ला पड़ा रहूंगा। तुझे शर्म आ रही है क्या? शर्म आ रही है तो निकल यहां से।
और प्रतीक झटके से पहले गाड़ी शुरू करता है और फिर चलती गाड़ी का दरवाजा खोलकर उसे धक्का मारकर बाहर धकेल देता है और चीख कर कहता है,
घर खाली हाथ आई तो इस बार गाड़ियों से भरी सड़क पर फेंकूंगा।
गुंजन अब टूट गई थी। आज दूसरा ही तो दिन था, कोई इतना दोगला कैसे हो सकता है? उसके हाथ पर चोट थी, वो बेइंतहा बस रोए जा रही थी। ना सजना ना छोड़ मुझे, नहीं जाना परदेस रे, ले जा जिस अंगना तू सजना, मान लो अपना देस वे, मैं नहीं जाना खीड़ियां दीना, मैं नहीं जाना खीड़ियां दीना। गुंजन एकदम से उठती है और वो अपने आंसू पोंछती है और पैदल ही घर को निकल जाती है। बस बहुत हुआ, अब मैं वहां नहीं जाऊंगी, कभी नहीं। गुंजन अपने घर के बाहर पहुंचती है। उसकी पहले वाली सुंदर दुनिया ही उसे बचा सकती थी। तभी उसे अंदर से रानी और सुधीर की आवाज सुनाई देती है। ए जी, कल गुंजन से बात नहीं हुई, वो एक बार भी घर आने को नहीं बोली। मुझे तो फिक्र हो रही है।
इतनी ही फिक्र थी तो शादी ही ना करवाती, रखे रखती उसे कांधज में मड़ाकर घर में। अभी शादी का हिसाब निपटा नहीं कि तेरी बेटी वाली कुड़कुड़ शुरू। अरे मेरी भी बेटी है वो, लेकिन मैं कुछ बोल रहा हूँ।
वही तो दुख है ना जी।
देख रानी, तू जानती है लगी बंधी कम तनख्वाह में बढ़ते परिवार को पालना अब मेरे बस की नहीं है। चलो एक मेंबर तो अपने घर गया, वैसे भी जेब से निकला पैसा और घर से गई बेटी दोनों ही पराया होता है, और पराया धन जरूरी नहीं कि सही जगह जाता है, शायद वो चोर डाकू की जेब में जा रहा हो। पर अगर इतनी फिक्र करेंगे तो जिएंगे कैसे? अब तो बेटे को किस तरह सेटल करना है उस पर ध्यान दे बस। गई गुंजन, बस बात खत्म।
स्वर्ग से घिरा सुधीर किसी हिंदी फिल्म के विलन लाला की तरह साउंड कर रहा था, जो अक्सर हीरो की मां के कंगन गिरवी रखकर उसे टॉर्चर करता था। ऐसे ही लग रहा था जैसे सुधीर ने अपनी आजादी के बदले अपनी ही बेटी की शादी के रिश्ते में गिरवी रख दिया था और अब कभी वे वहां से छुड़ाने का फैसला नहीं कर सकता था। गुंजन अनजान बनकर घर में घुसती है और दोनों उसका लाड चाव करते हैं। अरे बिटिया, ये चोट कैसी? सब ठीक तो है ना? अभी गिर गई थी गाड़ी से उतरते हुए। हाँ माँ, सब ठीक है। स्वर्ग से घर में हर दिन एक नया जन्म सा लगता है वहां तो। आप दोनों के मन में कुछ है, चेहरे पर कुछ, और बाहर बाहर तो सब ठीक ही लग रहा है ना माँ बाबा? अगर आप लंग ढोंग कर सकते हैं तो मैं भी कर सकती हूँ। मैं नहीं दिखाऊंगी मेरे जख्म, फिक्र मत करो बाबा। अब ये बोझ और बोझ सा नहीं बनेगा। हाँ, अगर थोड़ी बहुत मुझे बेटी मानने की गुंजाइश बचे तो कभी कभी सिर जरूर सहला देना। गुंजन आंसू बहाती कि तभी रौनक उसे अपने कमरे में ले जाता है और अपनी सेविंग्स का बक्सा खोलता है।
दीदी, राखी आ रही है ना, पता नहीं मैं तब यहाँ रहूंगा या नहीं, पर तुम ये राखी बंधाए रख लो, अभी इतना ही है, पर मैं और बचाकर फिर से दूंगा तुम्हें।
डिब्बे में काफी पैसे थे, पर गुंजन बस एक छोटा सा नोट उठाकर रौनक का चेहरा सहलाती है। बचा कर रख बाबू इसे, पैसा सबसे बड़ी ताकत है। पैसा होगा तेरे पास तो कोई भी तुझे जूती के तले नहीं कुचलेगा। और मेरे लिए तो सबसे बड़ा जैकपॉट तू ही है। मेरा सब कुछ तेरा ही तो है, मुझे तुझसे कुछ थोड़ी चाहिए। और गुंजन और रौनक गले लगते हैं। गुंजन जान गई थी कि उसका गुजारा वहीं ससुराल में होगा, क्योंकि ये घर अब अपना सा ना रहा। गुंजन विदा होकर खाली हाथ लौटने लगती है, पर उसे रास्ते पर ससुराल वालों की डांट फटकार ताने याद आ रहे थे।
अगर पैसे लेकर नहीं गई तो वो सच में मेरा जीना हराम कर देंगी। पर मैं क्या करूं ईश्वर, तू ही बता बता मालिक। कुछ देर बाद गुंजन ससुराल पहुंचती है तो सब इसकी ओर घूर कर देखते हैं और गुंजन अपने पर्स से नोटों की एक गड्डी उन्हें देती है। ये देख सब लोग खुश थे। देखा प्रतीक, मैंने कहा था ना कि कुछ तो लेकर ही आएगी। आओ सब तीन पत्ती खेलो, आज तो बाजी लगाने बाहर की जनता को भी बुला सकते हैं। इतना पैसा है हमारे पास। चंचल, ओ चंचल, आजा तो, देख भाभी माल लेकर आई है। और नालायक लोग ऐश करने लगते हैं। पर गुंजन पैसा लाई कहाँ से? आपको क्या लगता है? उस रात प्रतीक गुंजन के साथ एक ही बिस्तर पर था। वो गुंजन से खुश भी था तो उसे प्यार करने लगता है। गुंजन तो जैसे लाश बन गई थी। अब यही उसका फर्ज है, यही कर्म। पति ही सब कुछ था और दोनों सो जाते हैं। गुंजन मुंह दिखाई के लिए तैयार होती है। उसने चंचल का दिया हार पहन लिया। बड़ी सुंदर लग रही थी। और फिर वो तैयार होकर हॉल में बैठी थी कि ढेर सारी औरतें मुंह दिखाई के लिए आ गई थीं। सबको गुंजन पसंद आ रही थी, पर पीछे खड़ी एक औरत उसे लगातार घूरे जा रही थी और पलक झपकते ही दरवाजे पर शिखर आ खड़ा होता है।
<coughs> फैमिली ड्रामा, हम आपके हैं कौन? दीदी तेरा देवर दीवाना वाली कहानी चल रही है क्या?
शिखर के हाथ में ढेर सारा पैसा था। वो घर के अंदर घुसता है कि तभी किसी आंटी की टांग में उलझकर उसका बैलेंस बिगड़ता है और वो गुंजन के ऊपर जाकर गिरता है। ये देख सब आंटियां हंस पड़ती हैं। शिखर भी हंसकर हट जाता है। गुंजन बेचारी शर्म से पानी पानी थी।
ओ oops, I am so sorry मोहतरमा।
अरे नहीं बहू तो आते ही मर्दों को अपने ऊपर गिरा लेती है। <laughs> सब बेहुदी बातें करने लगी थीं। तभी मनिका देखती है कि गुंजन की झोली में शिखर ने ढेर सारे पैसे डाल दिए थे। ये देख वो और प्रतीक चिढ़ जाते हैं। क्या शिखर गुंजन की जिंदगी का वो तूफान है जो उसकी जिंदगी को और ज्यादा मुश्किल करेगा? क्या वक्त रहते प्रतीक को गुंजन की कद्र समझ आएगी? रिश्तों को ढलते चढ़ते रंगों के बीच कौन सा रंग गुंजन पर रंगने वाला है और कौन सा आप पर? शिखर जैसे ही गुंजन के ऊपर आकर गिरता है, वहां खड़ी औरतों में खुसफुस शुरू हो जाती है। वाह मनिका, क्या बहू पाई है तूने, ये तो लक्ष्मी को आकर्षित करती है और मर्दों को भी। <laughs> मजा आ गया तो। शिखर हड़बड़ाकर खड़ा होता है और आंटी लोग हंसते हुए चली जाती हैं।
उप्स, ये तो शायद गड़बड़ हो गई। आ, वो मैं रेंट देने आया था, आ, आप गिन लीजिएगा, मैं तो चला।
और शिखर तो वहां से सरपक भाग जाता है, मुड़कर भी नहीं देखता कि वहां सहमी बैठी गुंजन पर इस हरकत का क्या असर होने वाला था। गुंजन सहमी सी नजर उठाकर ऊपर देखती है तो मनिका और प्रतीक उसे भूखे कुत्ते की तरह घूर रहे थे। गुंजन के डर के मारे सुबकियां चढ़ चुकी थी। मनिका अपने हाथ में थामी हुई थाल जोर से जमीन पर पटक कर चिल्लाती है, बस यही डर था मुझे, यही यही तो नहीं चाहती थी मैं
किस बात के डर की बात कर रही हो तुम सोना? जरा बहू को ठीक से बताओ तो।
कि मेरे स्वर्ग से घर में कोई चरित्र से गिरी हुई लड़की ना आ जाए। क्यों री, मर्द बड़ा गिर रहे हैं तुझ पर और गिरवाने के बदले इतना पैसा मिल रहा है।
तो तू सोती वोती तो नहीं है ना कहीं इधर उधर?
हाँ मॉम, ऊपर से ये तो कल जब मायके से लौटी थी तब भी इसके पास बहुत सारा पैसा था और नोट भी सारे कड़क थे। ये भिखारियों के घर में ऐसे नोट कहाँ से आने लगे? इससे तो मुझे ही पूछना होगा कि आखिर कौन से धंधे में लगी हुई है ये। बस करो तुम दोनों, बोलने की भी एक हद होती है। जब से बहू आई है इसके पीछे ही पड़ गए हो। ये पैसा लाकर दे तो भी कुड़कुड़, पैसा लाकर ना दे तो भी कुड़कुड़। ऐसे में ये जिएगी कैसे?
और चेतन गुंजन के पास जाकर उसका सिर सहलाता है। ससुर का साथ मिलते ही गुंजन रो पड़ती है और अपनी झोली का सारा पैसा जमीन पर गिरा देती है। पापा, मेरे लिए इन कागज के टुकड़ों का कोई मोल नहीं है, मुझे ये सब मत कहिए। मैं तो अभी तक जान भी नहीं सकी कि मेरे ब्याहने से पहले और ब्याहने के बाद ऐसा क्या बदला जो आप सबका बर्ताव भी मुझे और मेरे परिवार को लेकर बदल गया है।
ना मेरी बच्ची, रोते नहीं है। देख, हमारे लिए भी इन कागज के टुकड़ों से कीमती तू है। लेकिन सुन तो बेटा, अगली बार थोड़े बड़े नोट लाना। ये सौ दो सौ की बजाय पाँच सौ दो हजार के, वो रखने में आसानी होती है। और तू इनकी बात मत सुन, तू जो भी काम कर रही है वही कर और खूब पैसा लेकर आ। डैड, इसका मतलब क्या है? बाहर का कोई भी मर्द इस पर गिरता रहे?
अरे तेरे डैड एकदम सही कह रहे हैं, घर के बाहर होने वाली चीजों के बारे में क्या लड़ना। अब बाहर के दस जगह मुंह मारे या बीस जगह, हमें तो धन मिल रहा है ना। और रही बात तेरी, तो इस दहलीज के अंदर तो ये तेरी ही प्रॉपर्टी है, फिर चाहे तो इस पर अपना मुंह मार या इसके मुंह पर मार। <laughs>
<laughs> वाह, क्या बोली हो तुम, इसीलिए तुम मेरी फेवरेट हो। देखा बिटिया रानी, कितनी समझदार सास मिली है तुम्हें। अब तुम भी समझदार बनकर ये जमीन पर पड़े पैसे चुक कर हमारे हाथ में दो। और आगे से ध्यान रहे, ये लटके झटके इस घर में दिखाना इज नॉट अलाउड.
ये सुन गुंजन सबसे दूर हटती है और सब नोट चुगने लगते हैं। शिखर के दिए पैसे गुंजन के आंसुओं से भीग रहे थे, पर वो केवल आंसू नहीं थे, वो थे गुंजन की आंख से बहते सपने। गुंजन रोती हुई अंदर चली जाती है और खूब रोती है। बाहर खड़े उसके सास ससुर और पति इतना सारा पैसा हाथ में पाकर उसे उछाल उछाल कर खुश हो रहे थे। <laughs> माँ, इस बार तो ब्रांडेड पिएंगे। हाँ मेरी राजकुमारी, वैसे भी देशी पी पी कर गला छिल गया है।
सुनो सब, हिसाब से पैसे खर्च करना, अब किराया भी लेट मिलेगा और पता नहीं इस मैडम के घर वाले भी पैसे देंगे या नहीं देंगे।
पर अचंभे की बात तो ये है कि इसके फक्कड़ बाप को इसने ऐसा क्या कहा होगा कि वो इतने पैसे दे गया। गुंजन बिस्तर पर पड़ी पड़ी पंखा निहार रही थी। उसका सिर चकरा रहा था और वो कल की हुई घटना में ही कहीं खोने सी लगती है। गुंजन अपने घर से खाली हाथ लौट रही थी। क्या करती, पिता ने उसकी पैरों में जंजीर डालकर उसे ससुराल के खूंटे से बंधे रहने का ऐलान कर दिया था। माँ की बोलती पिता के आगे वैसे ही गूंगी पड़ चुकी थी।
एक भाई था जिसने अभी दुनिया देखी भी नहीं थी और एक ये पगली थी जो हर किसी को अपनी दुनिया बनाकर हर रिश्ते में धोखा खा रही थी। तभी गुंजन की गाड़ी से टक्कर होती है और वो सड़क पर गिर जाती है। गाड़ी और कोई नहीं बल्कि शिखर चला रहा था। वह नशे में था। उसने तो देखा भी नहीं था कि उसने किसको ठोक दिया है। वो अपनी गाड़ी से निकलता है और लड़खड़ाते कदमों से गुंजन की ओर जाता है। बिखरे बालों वाली लड़की उसे धुंधलाती सी नजर तो आ रही थी, मगर वो पीकर इतना सेट था कि उसे कहाँ की थोड़ा भी होश नहीं था। गुंजन के पाँव में लगी थी और वो रो रही थी। तभी शिखर उसके करीब आकर खड़ा होता है। गुंजन तुरंत अपना मुंह फेर लेती है।
हेलो, मैं कोई मर्डर नहीं किया तुम्हारा, या हिट एंड रन का केस लगेगा मुझ पर। तो तुम ना ऐसे लुक मत दो, ये लो पैसे और जाकर मरहम पट्टी करवा लो। वैसे भी मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि तुम संग जाऊं, मेरे दोस्त लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं।
और शिखर पलट कर जाने लगता है, मगर नशे से उसके भी पांव लड़खड़ा जाते हैं। संभालिए खुद को, आपकी हालत तो नहीं लग रही है कि आप कार चलाकर जाएंगे। मेरी मानिए तो टैक्सी कर लीजिए भाई साहब। गुंजन की बात सुनते ही शिखर अपने हाथ में थामी शराब की बोतल जमीन पर फेंक मारता है।
भाई साहब नहीं हूं मैं तुम्हारा, और मुझे तो तुम्हारी शक्ल तक याद नहीं रहेगी। रिश्ता क्या खाक जोड़ूंगा। और सुनो, तुम ना ही मेरी माँ हो कि मुझे ज्ञान दो, जाकर पट्टी वट्टी कराओ और निकलो।
शिखर झूमता हुआ गाड़ी की ओर बढ़ता है।
राह चलते आदमी को इतना ज्ञान दे रही है, पता नहीं इसका बॉयफ्रेंड या पति कैसे इसे झेलता होगा। ओ गॉड, मुझे तो ऐसी बहन जी से बचाना बस।
शिखर अपनी गाड़ी लेकर जा चुका था। तभी गुंजन जमीन पर पड़े पैसे उठाती है और सामने दिख रहे अस्पताल में जाती है। गुंजन अपनी सोच में उलझी थी कि तभी उसे एक अच्छा खासा रईस परिवार नजर आता है जो कि बहुत परेशान था।
नर्स, आप ढूंढिए ना, मेरे बेटे के ब्लड ग्रुप का खून बहुत जरूरी है। आप जितना चाहे मैं उतना पैसा दे सकता हूँ।
मगर हम बता चुके हैं कि हमें मैचिंग का खून नहीं मिल रहा है सर, आप जाइए वहां बैठिए। इनके बेटे को अगर मैं खून दूं तो, तो ये मुझे ये पैसे दे सकते? गुंजन जाकर उनसे बात करती है और अपना रक्तदान कर जरूरत भर के पैसे उनसे ले लेती है।
आप फरिश्ता बनकर आई है मेरे बेटे की जिंदगी में, शुक्रिया। ये रहे आपके पैसे।
हे कान्हा, आज मैंने एक मजबूर बाप को अपना खून बेचकर पैसे लिए हैं। मैं ये पाप कर तो दी हूँ, पर पता नहीं इसका हर्जाना मुझे क्या मिलेगा। जरूरतमंद की मजबूरी का फायदा उठाने वाले इंसान चैन से कभी नहीं सो सकता। और गुंजन पैसों की गड्डी लेकर ससुराल लौट जाती है। इसका मतलब बाहर नोटों को उछाल कर खेल रहे गुंजन के ससुराल वाले उसके खून की कमाई से खेल रहे थे और भीग रहे थे। गुंजन के शरीर में कमजोरी आ चुकी थी, मगर वो कहती भी किससे। वो थक कर सो चुकी थी और देर रात में उसके कमरे का दरवाजा जोर से खुलता है। वहां नशे में धुत हुआ प्रतीक खड़ा था। प्रतीक गुंजन को देख मुस्कुरा रहा था।
अरे ओ रानी, मेरी गुंजन, क्या सिर्फ बाहर के मर्दों को ही करीब आने दोगी? जरा अपने पति को भी तो मौका दो।
गुंजन डर चुकी थी। उसका शरीर किसी भी तरह की ज़बरदस्ती सहने को तैयार नहीं था। प्रतीक जी, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, हम कल बात करें प्लीज़। गुंजन का इनकार सुनते ही प्रतीक का क्रोध सातवें आसमान पर जा पहुँचता है और वो अपनी बेल्ट निकालकर ज़मीन पर पटकता हुआ गुंजन की ओर बढ़ता है।
मेरी बारी आते ही तू बहाने लगाने पर उतर गई। बता क्या चाहिए? पैसा चाहिए क्या? बिना पैसे के तू कुछ नहीं करने वाली। रुक तू।
और प्रतीक जेब से नोटों की गड्डी निकालकर गुंजन पर उड़ाने लगता है। गुंजन के पास लाचारी और रोने के सिवा कुछ नहीं था और जब वो प्रतीक के करीब जाने के लिए तब भी नहीं मानती है तो प्रतीक उसे बेल्ट से मारता है। आ, आ, प्रतीक जी मत मारिए, बहुत दुख रहा है, मत मारिए। आ, माँ, मैं कोई बेजुबान जानवर थोड़ी हूँ, मुझे मत मारो, मत मारो ना। आ, आ। गुंजन की चीख पूरी हवेली में गूंज रही थी। अरे यार प्रतीक दरवाज़ा बंद करके मारता ना, रात भर अब इसका रोना सुनो। शादी क्या कर दी लड़के की, हमारी तो शांति ही भंग हो गई है।
सो जाओ सोना, तुम चिंता बहुत करती हो एक तो। ऐसा ना हो ये चिंता मेरी मनिका को खा जाए तो तुम बिन मैं जीऊँगा कैसे?
ओ हनी सो स्वीट। और मनिका चेतन का हाथ थाम कर सो जाती है। एक ही घर की छत के नीचे दो जोड़े थे, एक स्वर्ग से सना हुआ था तो एक तो जोड़ा होकर भी जोड़ा नहीं था। प्रतीक ने गुंजन को खूब मारा और गुस्सा शांत करके चला गया। वो बेचारी रात भर रोती रही। अब दिन बीतने लगे। गुंजन घर की बहू की बजाय अब बस नौकरानी बन चुकी थी। ना वो रात में चैन से सो सकती थी, ना ही दिन में खा सकती थी। एक दिन गुंजन प्रतीक को खुश करने के लिए खीर बनाती है। माँ जी ने बताया था कि इनको खीर कितनी पसंद है और माँ भी हमेशा कहती थी कि आदमी के मन का रास्ता उसके पेट से होकर जाता है। क्या हुआ अगर हमारी अभी तक नहीं बनी तो? ये जिंदगी का अंत थोड़ी है। शायद आगे जाकर मैं और प्रतीक जी बहुत अच्छे दोस्त बन सके। हाँ, आज मैं गर्मा गर्म खीर खिलाऊँगी इन्हें। और गुंजन की खीर से पूरा आँगन महक उठता है। ससुराल वाले सब उस महक की वजह से गुंजन को मुस्कुराकर देखते हैं और सब डाइनिंग टेबल पर आ जाते हैं। आज मैंने आप सबके लिए खीर और मालपुए बनाए हैं, खाएँगे ना आप?
हमारी गुंजन ने अपने मन से इतना कुछ बनाया है तो क्यों नहीं खाएँगे? लेकिन मैं खीर बड़े प्याले में लूँगा, मेरी फेवरेट है।
गुंजन बड़ी खुश होती है। लाई ना, मैं अभी लेकर आई, दो मिनट। शिखर कॉलेज में बैठा अपने दोस्तों के साथ चिल करता हुआ फन एक्टिविटीज़ कर रहा था। तो बता शिखर, ट्रूथ लेगा या डेयर?
ट्रुथ? मुझसे ज़्यादा सच्चा तो कोई है ही नहीं।
अरे यार शिखर, तू कोई बच्चा है क्या जो ट्रुथ लेगा? डेयर लेना मर्द की तरह।
शिखर तो मर्द ही है, क्यों हनी, डेयर लोगे ना तुम?
ऑफ़ कोर्स जूली हनी, बोलो क्या डेयर है?
और सैम उसे डेयर देता है।
तू अपना फ़ोन उठा और उसमें से एक ऐसी लड़की को आई लव यू बोल जिसे तू जानता भी नहीं है और ना ही वो तुझे। अरे यार ये क्या बचकानी चीज़ें करवा रहे हो, ये तो मैं अभी कर देता हूँ।
लेकिन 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 कहानी में ट्विस्ट है। कॉल तुम्हें मेरे नंबर से करना होगा। अब तू तेरी नंबर से करेगा तो सामने वाला तो तुझे पहचान कर तेरी मदद करेगा ना।
ओके गाइस फाइन, जैसा तुम कहो। ये मर्द किसी से डरा है क्या कभी? और अब मैं कर रहा हूँ डेयर के लिए नंबर सेलेक्ट।
Let me see let me see let me see yes मिल गया। <laughs> It will be fun guys okay guys now it's ringing
Gunjan सबके लिए खीर सर्व करती है। तभी उसके फोन पर जोरदार घंटी बजती है जो प्रतीक के पास ही रखा हुआ था। ओहो, सारे स्वाद का जायका ही खराब कर दिया। क्या ही है ये फोन, देख तो प्रतीक, किसके इतना पेट में दर्द हो रहा है और वैसे भी इसे कौन ही फोन करेगा। गुंजन तो अपना काम करने में ही मस्त थी। प्रतीक फोन उठाकर स्पीकर पर डालता है और उधर से शिखर के किस करने की आवाज आती है।
जान, हाय मेरी शानी मानी, कल मुझे फ़ोन क्यों नहीं की?
ये सुनते ही गुंजन के हाथ से प्लेट नीचे गिर जाती है और वो घबराकर फोन की ओर हाथ बढ़ाती है। तभी प्रतीक उसका हाथ पकड़ लेता है और जोर से भींचता है, इतना जोर से कि गुंजन की चूड़ियां उसकी कलाई में टूट जाती हैं। फर्श पर उसका खून टपक रहा था और उधर से शिखर की प्यार भरी बातों का रस टपक रहा था। अब देखिए एक मजाक का अंजाम गुंजन को क्या भुगतना पड़ेगा। गुंजन क्या इस तरह इस दलदल में धंसती चली जाएगी? प्रतीक उधर गुंजन का हाथ भींचे जा रहा था और उधर शिखर अपने दोस्तों को जोश दिलाने से उतना ही खुल रहा था। कम ऑन शिखर, वाह मेरे शेर, आज तो तू इसे बता ही दे कि तू इसे कितना चाहता है।
मैं इसे कितना चाहता हूँ, मैं इतना चाहता हूँ कि दुनिया की कोई ताकत मुझे इससे दूर नहीं कर सकती। जी तो करता है कि आकर तुम्हारे साथ ही रहने लग जाऊँ।
और अगर इसकी शादी किसी और से हो चुकी हो तो फिर तू क्या करेगा?
तब मैं इसके पति के सामने ही इससे बेइंतहा प्यार करूँगा। इतना प्यार करूँगा, इतना प्यार करूँगा कि वो जल उठेगा और हम दोनों को अकेला छोड़ देगा।
प्रतीक ये सब सुनकर लाल पीला हो गया था। मनिका, चेतन, चंचल सब गुंजन को घूर रहे थे। गुंजन के लगातार बहते आंसू और ना में हिलता सर बार बार कह रहा था कि ऐसा कुछ नहीं है। और इसके बाद मजाक मजाक में शिखर फोन पर कुछ ऐसा बोलता है कि गुंजन के ससुराल वालों का शक एकदम सही हो जाता है।
अरे जूली, कैंटीन का बिल भी तो देना है यार। अच्छा सुनो ना जान, वो पिछले हफ़्ते तुमको मैंने जो पैसे दिए थे, अगर काम हो गया हो तो हमारे जॉइंट अकाउंट में जमा करा देना। वो क्या है ना कि थोड़ा थोड़ा जोड़ेंगे तभी तो फ्यूचर के लिए बचेगा। ओके जान।
अरे शिखर, पर तेरी जान तो कुछ बोल ही नहीं रही है।
वो शर्मीली है ना, वो एकदम भारतीय नारी टाइप्स, इसीलिए मैं तो बस उसकी खामोशी ही सुनता हूँ। खामोशी सुनेगा? रुक, तुझे मैं सुनाता हूँ खामोशी।
और प्रतीक फोन उठाकर शिखर को बकने के लिए जैसे ही मुंह खोलता है, उधर फोन कट हो जाता है और प्रतीक अपना सा मुंह बनाकर सबकी ओर देखता है। <laughs> मजा ही आ गया, लड़की तो कुछ बोल ही नहीं पा रही थी।
अरे अपने भाई धीरज की ऐसी चीजी बातों से तो उसकी घिग्गी ही बन गई होगी। इतना रोमांटिक लड़का ऐसे ही कॉल पर जो मिल गया उसे।
<laughs> सही बोला तू, ऐसे प्रैंक तो करते रहने चाहिए यार दोस्तों। वैसे सच बता शिखर, ये कॉल पर थी कौन?
अरे मुझे क्या पता कौन थी वो, मैंने जहाँ किराए पर कमरा लिया है उनमें से किसी का नंबर था, होगी कोई।
क्या पता तेरी बातों में जो कशिश थी, डेयर कम इजहार ज्यादा लग रहा था।
कुछ भी बकवास मत करो तुम, वैसे भी उस घर में सब बहन जी टाइप्स हैं, उनके लिए क्या कशिश। हाँ वो मकान मालिक की एक बेटी है, वो थोड़ी हम लोगों जैसी है।
ओहो, तो भैया क्या तुम बनोगे उसी के सैया? <laughs> शट अप डॉली, शिखर के टाइप की सिर्फ मैं हूँ और कोई नहीं, है ना हनी?
ऑफ कोर्स हनी, और वैसे भी मुझे मन नहीं, बस तन ही लगाना है, और ऐसे में मौका मिला तो उस घर में भी मैं तो बस तन ही तलाशूंगा। <laughs>
शिखर की फुल ऑन मस्ती चल रही थी। वो बेखबर जानता भी नहीं था कि उसकी इस शैतानी गूंज ने गुंजन के जीवन में कैसा तूफान ला दिया था।
कौन था ये फोन पर? मैंने पूछा कौन था ये फोन पर, जवाब दो।
प्रतीक के चिल्लाने से गुंजन कांप गई थी। प्रतीक क्रोध में फोन उठाकर जमीन पर पटकता है और उसे तोड़ देता है।
मॉम, शादी को महीना भर भी नहीं हुआ है और इसके तो यार यूं खुलेआम फोन करने लगे हैं। अरे इतनी ही आग है तुझमें तो ला, मैं अभी शांत कर देता हूँ।
नहीं नहीं प्रतीक जी, भगवान की कसम मैं नहीं जानती ये किसकी कॉल थी। मैं किसी लड़की से बात भी नहीं करती हूँ, मेरा विश्वास करें। पापा, माँ जी, आप तो मुझ पर विश्वास करते हैं ना? विश्वास? हाँ, पता नहीं किसकी कमाई का कौन सा मैल हमारे हाथ में रख दी थी ये। राम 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 राम। मनिका ने प्रतीक के भीतर लग रही आग में और घी डाल दिया था और प्रतीक ने इतनी खौफनाक हरकत करी कि हर रिश्ते का दिल दहल उठने वाला था। प्रतीक गुंजन का हाथ जोर से पकड़ता है और गर्मा गर्म खीर के प्याले के भीतर उसका हाथ डाल देता है। गुंजन की सांस दर्द के मारे टूट गई थी। वह बस चीखती चली जा रही थी। आ, नहीं, बहुत चल रहा है प्रतीक जी, मेरा हाथ बाहर निकालिए, मेरी कोई गलती नहीं है, शायद ये कोई रॉन्ग नंबर हो। भैया, अगर ये रॉन्ग नंबर होता तो वो पैसे वाली बात, उसका क्या? मुझे तो खीर में कुछ काला लग रहा है।
अच्छा, खीर में काला है तो ये सारी खीर यही खाएगी।
और प्रतीक गुंजन का हाथ खीर से निकालकर उसका मुंह ही प्याले में डाल देता है और उसका मुंह जलने लगता है। गुंजन छटपटा रही थी, तड़प रही थी, पर वहां खड़ा एक भी इंसान उसके दर्द से वाकिफ नहीं था। जिस प्रतीक ने पहली मुलाकात पर गर्म चाय से उसका हाथ तक नहीं जलने दिया था, वो आज उसे मीठी खीर से जला रहा था। और जब गुंजन के शरीर की ऊर्जा शांत हो गई तो प्रतीक उसे छोड़ देता है। गुंजन का पूरा चेहरा गर्म खीर से जल चुका था, उसके हाथ भी जल गए थे। गुंजन फर्श पर पड़ी रो रही थी और उसके ससुराल वाले एक एक कर उसे लात मार कर जा रहे थे, जिससे गुंजन के चेहरे पर नील बन गया था। वह दिन तो घर की कलेश में बीत जाता है और अगला दिन नई शुरुआत लाता है, मगर किसके लिए? आइए देखते हैं। जले हुए हाथ और चोटिल शरीर के साथ भी गुंजन घर का सारा काम कर रही थी। तभी प्रतीक आता है और फ्रिज से बर्फ लेकर गुंजन के हाथ पर लगाता है। गुंजन प्रतीक को प्यार से देख रही थी। क्या हो आप, कभी करीब आते हो, कभी दूर ही कर देते हो। ये कैसा प्यार है, ये कैसा रिश्ता है? और प्रतीक गुंजन को पीछे से जकड़ता है और उसके कंधे पर सिर टिकाकर बड़े ही रोमांटिक अंदाज में कहता है,
सुनो ना, वो कल मैंने गुस्से में वो सब कर दिया था, तुम मुझसे नाराज तो नहीं हो ना?
कोई बात नहीं प्रतीक जी।
कितनी अच्छी बीवी है मेरी। अच्छा सुनो, कल मुझे कुछ दोस्तों के साथ बाहर जाना है, तो तुम्हारे पास जो थोड़े बहुत पैसे हैं क्या वो मुझे दे सकोगी?
देखो वैसे मैं तुमसे तुम्हारे पैसे नहीं मांगता, बहुत खुददारी है मुझमें, पर मॉम कहती है पति पत्नी में क्या तेरा मेरा।
ठीक है प्रतीक जी, सही कहती है माँ, पति और पत्नी में क्या तेरा मेरा, सब आपका ही तो है, अलमारी से ले लीजिएगा।
और प्रतीक पैसे के लालच में पूरा होते ही बर्फ मलना छोड़कर वहां से चला जाता है। गुंजन बेचारी एक टक कठपुतली की तरह उसे जाता देख रही थी। प्रतीक घर से निकल जाता है और तभी दरवाजे पर शिखर आकर खड़ा होता है।
हेलो गाइस, मैं कम इन।
अरे अरे बेटा आ जा, तेरा ही तो घर है, तुझे ये सब पूछने की क्या दरकार। अच्छे घर का लगता है, किराया भी एडवांस दे चुका है। तो फिर ये ले बेटा, तेरे लिए एक एक्स्ट्रा की रख ले और इसे अपना ही घर समझ। शिखर तो चौड़ा होकर अंदर आकर अपना बस्ता टिका देता है। उसका कमरा गुंजन के कमरे के ठीक सामने था। वह झांक कर देखता है तो वहां कोई भी हलचल नहीं थी।
ओ हेलो, यहाँ कोई पानी वानी भी पिलाएगा या नहीं? उफ, कितनी गर्मी है यहाँ, और ये एसी कैसे ऑन होता है?
अरे किराएदार है ये तूफान, आते ही शोर मचा रहा है। अब मैं क्या इसकी मचमच में उलझूंगी भला। अरे मेरे पास नौकरानी है तो सही। ओ बहू, ओ बहू, जरा देख तो शिखर बेटे को क्या चाहिए। और फिर उस बंद कमरे का दरवाजा खुलता है और घूंघट में गुंजन अपना जख्मी चेहरा लिए हुए शिखर के कमरे में पानी लेकर जाती है। शिखर तभी अपने दोस्तों को वीडियो कॉल करके कैमरा सेट कर देता है।
गाइस गाइस, अभी तमाशा देखना।
लीजिए पानी।
अरे आपने क्यों तकलीफ की, आपकी तो नई नई शादी है ना। भैया के लिए दूध का गिलास ले जाने वाले समय में एक किराएदार के लिए पानी का गिलास क्यों ला रही हैं आप?
गुंजन को शिखर की बातों से थोड़ा असहज महसूस होता है और वो पलट कर जाने लगती है।
अरे अरे रुको तो, कोई जल्दी है क्या आपको? अच्छा बाबा चले जाइएगा, पहले मेरा एसी तो ऑन करिए ना प्लीज।
वो मुझे एसी ऑन करना नहीं आता, मैंने कभी एसी का रिमोट भी नहीं देखा। आप माँ जी से करवा लीजिएगा, नहीं तो फिर प्रतीक जी बाहर से जब लौट आए तब उनसे करवा लीजिएगा।
गुंजन ने शिखर से इतना सब कहा मगर एक बार भी घूंघट नहीं हटाया। शिखर ने झांक कर बहुत बार देखना चाहा मगर तब भी उसे दिखाई नहीं दिया।
अच्छा ओके जी, मैं प्रतीक जी से ही करवा लूंगा, आप जाकर काम कीजिए।
गुंजन वहां से कमरे में लौटकर घूंघट हटाती है।
कैसा मनचला लड़का है ये, मैं सब जानती हूँ। वो जानबूझकर मेरी नकल कर रहा था। मुझे इससे दूर ही रहना चाहिए। प्रतीक जी को बताकर इसे यहाँ से जाने को कहती हूँ।
उधर शिखर के दोस्तों को गुंजन का बहन जी पना दिखाकर उसका मजाक बना रहा था। अरे यार शिखर, तू तो क्या मस्त मजे ले रहा है यार। वैसे ये आंटी जी थी कौन?
अरे मकान मालिक के बेटे की बीवी है, तो वहां इतना बड़ा घूंघट करना होता है क्या? <laughs> How funny यार, आज भी शहर में ये सब गांव का कल्चर चल रहा है यार। <laughs>
और शिखर फोन रख देता है और सोचने लग जाता है।
नहीं नहीं, जब मैं पिछली बार मिला था इससे तब तो घूंघट नहीं था, तो अब ये घूंघट निकाल के क्यों भटक रही है?
शिखर को गुंजन का बर्ताव अजीब लगता है। शाम को गुंजन सबको खाना परोस रही थी और कमरे में सो रहे शिखर को बर्तन गिरने की जोर से आवाज आती है। वह बाहर आकर देखता है तो गुंजन के हाथ से दाल का प्याला जमीन पर गिरा हुआ था और प्रतीक ने गुंजन का हाथ जोर से थामा हुआ था।
तुम ना कभी नहीं सुधर सकती हो।
प्रतीक गुंजन पर हाथ उठाने ही वाला था कि तभी मनिका की नजर शिखर पर पड़ जाती है और वो प्रतीक को शांत रहने का इशारा करती है। शिखर जिज्ञासावश बाहर आ जाता है।
गाइस, यहाँ क्या चल रहा है? अरे कुछ नहीं यंग बॉय, ये मेरी डार्लिंग बीवी है ना, इतना लापरवाही से काम करती है, अभी अपना हाथ दाल से जलवा लेती। बेबी ध्यान रखना चाहिए ना, ऐसी भी क्या जल्दी रहती है काम की। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? देखो तो शिखर, अपनी लापरवाही के चलते ये जगह जगह से खुद को चोटें दे चुकी है।
और शिखर तब गुंजन के चेहरे की ओर झांक कर देखता है तो उसका जख्मी चेहरा देख वो सहम जाता है।
डूड, ये क्या हाल कर रखी है तुमने? You are such a crazy girl. जाओ जाकर डॉक्टर वगैरह को दिखाओ, और बस की ना हो तो छोड़ो ये घर का काम वगैरह। <laughs> मैं भी इसे यही कहता हूँ। लाओ जान, अपना हाथ दो।
और प्रतीक गुंजन का हाथ चूमता है। सब शिखर के सामने शरीफ बनकर गुंजन को ही पागल बनाकर रखते हैं। शिखर अब अक्सर गुंजन को देख चिढ़ने लगा था।
अजीब ही लड़की है ये, इतना अच्छा परिवार है, इतनी अच्छी जिंदगी है, तब भी हमेशा कुड़ती रहती है। ऐसा ही रहा तो निपट जाओगी बहन एक दिन।
फ्रस्ट्रेट हुआ शिखर एक दिन हाउस पार्टी का फैसला करता है। उस दिन प्रतीक घर पर नहीं था और चेतन और मनिका वगैरह लोग भी सब सो चुके थे। घर का दरवाजा बंद था। तभी शिखर बाहर से आता है और उसके साथ उसकी दो हॉट लड़कियां थी जो शिखर की ही दोस्त थी, एक डॉली और एक जूली। ये ले, घर तो लॉक है, अब बेल बजाएंगे तो वो हमें अंदर नहीं आने देंगे।
एक मिनट, तुम्हारे यार के पास है पूरी हवेली की चाबी।
<laughs> आफ्टर ऑल तू इस घर की बड़ी बहू जैसा ही तो है, कमर पर चाबी का गुच्छा जो लटकाए घूम रहा है। <laughs> आई I mean mean, बड़े जवाई जैसा है। शिखर सबको अंदर ले आता है और कमरे में ले जाकर म्यूजिक के साथ खूब पार्टी करने लगता है। आवाज के शोर से गुंजन की नींद टूटती है।
शिखर जी, ये क्या, इस घर में ये सब अलाउड नहीं है।
शिखर नशे में था और उसकी दो सखियां भी झूम रही थी। वो सखियां शराब का झूठा गिलास गुंजन के चेहरे के सामने लहराने लगती हैं। अब आगे देखिएगा कि क्या होगा गुंजन का रिएक्शन और क्या इस रसीले माहौल का शिखर भी जमकर फायदा उठाने वाले हैं। जानने के लिए रंगिए आप भी हमारे रंग बदलते रिश्तों के रंग में केवल love city पर। Thanks for watching. Gunjan Shikhar से डरते डरते हुए ये पूछ ही रही थी
शिखर जी, क्या इस घर में ये सब अलाउड है?
कि तभी पीछे से घर के दरवाजे के खड़कने की एक और आवाज आती है और सब मुड़कर देखते हैं तो शिखर का दोस्त सैम था। सैम भी रंग में रंग घोलने घर के अंदर झूमता सा चला जा रहा था।
ए जरा सा झूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना, ਸਾਡੇ ਨਾਲ रहोगे तो ऐश करोगे, जिंदगी के सारे मजे कैश ओ कैश। क्यों पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे तू मरती है, क्या बोलती क्या चीज है पैसा, क्या बोलती।
और बेवड़ा सैम गुनगुनाता हुआ गुंजन के सामने आकर खड़ा हो जाता है।
अरे लालची, तू यहाँ खड़ी है, मेरे पैसे लेने आई है? हट हट, मैं नहीं दे रहा तुझे पैसे मेरे। साइमन गो बैक, अंग्रेजों भारत छोड़ो, भारत माता की जय।
और बेवड़ा सैम तो भारत की आजादी के नारे ही लगाने लगा था।
अरे अरे मेरे लाल, भारत तो कब का आजाद हो चुका है। अभी तो इस पंद्रह अगस्त पर चौक पर झंडे को सलामी दे रहा था तू। <laughs> गुंजन जी, लगता है इसकी थोड़ी ज्यादा हो गई। आहिस्ता बोल बे, बड़े लोग उठ गए तो पार्टी का मजा किरकिरा हो जाएगा।
ए शिखर, ये तूने पार्टी में नाचने के लिए लड़की बुलाई है क्या? ए हसीना, मैं तो मूड बनाने को तैयार हूँ, चल तू भी जरा कमरिया मटका कर मेरा मूड बना देना।
गुंजन सैम की ऐसी बातें सुनकर सहम जाती है। तभी शिखर सैम के मुंह को दबोचकर उसे अंदर ले जाने लगता है।
अरे चुप हो जा मेरे बाप, चुप हो जा।
अबे यार, तू क्या लड़कियों के सामने हवा बना रहा है? मैं तेरा बाप थोड़े ही हूँ, तू तो पहाड़ी है और मैं कभी पहाड़ों में गया ही नहीं, ना ही तेरी मम्मी कभी इधर।
Shut up, now you are crossing your limits.
Shikhar Sam को कमरे में फेंक देता है।
वो गुंजन जी, एक नींबू ला दीजिए, लगता है इस गधे का मुंह नींबू ठूस कर बंद करना पड़ेगा।
गुंजन अजीब सा मुंह बनाकर किचन की ओर चली जाती है। वो मुड़ ही रही थी कि ठीक उसके पीछे पटाखड़ी सी जूली खड़ी थी और उसे अजीब तरह से घूर रही थी। हम्म, ऐसा तो कुछ नहीं है तुझमें कि शिखर तुझसे इम्प्रेस होगा। बहन जी सी तू, चाल तेरी झिंगुर सी, जी के अलावा बोलना तुझ पे आता ना, तू आशिकी लड़ाएगी शिखर से, हैं? तू लप्पू सी शक्ल की।
ये सब आप क्या बोल रही हैं?
<laughs> अरे डॉली, ये तो ये भी नहीं समझी। और मैं सोची थी कि कहीं सच में इस मीना कुमारी के अंदर शिखर ने कुछ ऐसा वैसा तो नहीं देख लिया जो इससे प्यार कर बैठा हो।
जी आपको मुझसे क्या चाहिए?
एक जी आगे लगाती हो, एक जी पीछे लगाती हो, इतनी जी लाती कहाँ से हो? हाँ, <laughs> कहीं किसान की बेटी तो नहीं जो सारा जी खुद ही उगाती हो। <laughs> वाह डॉली, क्या बोली तुम। तभी वहां शिखर आ जाता है।
किसान नहीं, गुंजन जी तो टीचर की बेटी हैं। अरे टीचर से अच्छा तो कोई कारोबार ही नहीं। दो चार चीज रटकर बच्चों को पढ़ाकर बिना कुछ खर्चे बस पैसा कमाते रहो, वो भी सारी उम्र। <laughs>
गुंजन को शिखर की बात का बेहद बुरा लगता है।
टीचर क्या होते हैं ये आप सब शायद समझते भी नहीं हैं। जानते हैं, एक माँ भी एक टीचर होती है। बच्चे की पहली टीचर, बच्चे का बोलना सीखना उसका पहला सबक होता है जो उसे अपनी माँ से मिलता है। और शिक्षक के बारे में आप जानते ही क्या है? आज तक जो सीखा है ना आपने, ये अंग्रेजी के चार शब्द
चपट चपट कर जो बोल रही हैं,
अगर कोई शिक्षक ना सिखाता तो ना बोलने के काबिल नहीं बनते। और माँ अगर पैदा होती ही कह देती ना कि जाओ मैं तुमको बोलना सिखाऊंगी ना, ना उठना ना बैठना ना चलना, तो आज आप सब यूं मेरे सामने खड़े ही नहीं होते। जी हाँ, शिक्षक की बेटी हूँ इसलिए नजरें झुकाए रखना भी जानती हूँ और नजरें उठाकर बात करना भी। इज्जत देने के लिए जी लगाना भी जानती हूँ और इज्जत छीनने के लिए वही जी हटाना भी जानती हूँ। अगर खुद को मिली शिक्षा का मान नहीं रख सकते तो कम से कम अपनी जो पहली शिक्षक माँ है उनके अस्तित्व का तो मान रख लीजिए। और हाँ शिखर जी, ये लीजिए नींबू। वो बाबा ने मुझे दांत खट्टे करना हमेशा सिखाया है।
गुंजन के मुंह से निकली बोली से सबका मुंह खुला रह गया था। भीगी बिल्ली जो कोने में दुबकी हुई थी आज उसने पंजे खोले थे और गुंजन पलट कर जाने लगती है तभी उसके कानों में हंसी की आवाज पड़ती है। <laughs> अरे यार शिखर, यहाँ कोई स्टेज लगाओ और मैडम को स्पीच देने के लिए फर्स्ट प्राइज दो। अरे मैडम, तुमको लप्पू क्या बोल दिया, तुम तो हम ही को लप्पू समझने लगी। मैं तो अभी भी बोलूंगी। <laughs> बिगाड़ क्या लेगी, क्या बिगाड़ेगी? चल अब सुन, हे यू, तुझसे कह रही हूँ, हमारी मेहमान नवाजी करने के लिए रखा है तुझे। क्यों शिखर? चल अब आइस ला, जा आइस लेके आ। गुंजन रिएक्ट ही नहीं करती है। एक अबारन आइस लाना। बर्फ बोलकर देख तो, हिंदी मीडियम की होगी ना, तो शायद समझ नहीं आ रहा होगा। <laughs> शिखर तुम बोलो, शायद तुम्हारा कहा माने।
ओ कम ऑन गुंजन जी, ले आइए ना थोड़ी सी बर्फ, क्या हो जाएगा? प्यासे लोग थोड़ा सा नशा कर लेंगे, आप भी लगा लीजिएगा लिटिल लिटिल।
गुंजन बेचारी बाहर आती है तो प्रतीक को फोन करती है। प्रतीक उसका फोन नहीं उठाता तो वो मनिका के पास जाती है।
माँ जी, वो नीचे किराएदार, वो पार्टी शराब।
मनिका नींद में ही उस पर झल्लाकर दरवाजा उसके मुंह पर दे मारती है। अरे फोकटी, वो तो किराया दे रहा है, तो जो उसके जी में आए उसे करने दे, पर तू क्या दे रही है हमको? कुछ दे नहीं सकती तो उसकी खातिरदारी ही कर दे, करम जली। गुंजन बेचारी अपना सा मुंह लेकर मनिका की बात मानकर बर्फ लेकर शिखर की पार्टी में जाती है। अब जूली भी गुंजन का सुंदर रूप देखकर थोड़ा जलने लगती है। अरे सिर्फ हम ही पियेंगे क्या? ये बहन जी कुछ खास है? क्यों ये नहीं पिएगी?
जी नहीं मैडम, हम नहीं पीते हैं, प्लीज ये सब मत करिए।
पर दोनों लड़कियां गुंजन की साड़ी से लेकर उसके बालों को खींचते हुए उसका मजाक बनाकर हंस रही थी। और हद तो तब हुई जब जूली ने अपनी शराब का गिलास गुंजन के सिर पर खाली कर दिया। शिखर ये देख हंस रहा था। गुंजन वहां खड़ी खड़ी रो रही थी। क्या शिखर गुंजन के आंसू को पहचान पाएगा या फिर वो भी उसकी जिंदगी में कांटे ही बिछाने आया है? देखिए आगे क्या रह। गुंजन के शरीर पर शराब की बूंदें टिप टिप कर लहरा रही थी और गुंजन उतनी ही तेज सुबकियां लेकर रो रही थी।
ये क्या, ये क्या कर दिया आप लोगों ने? मेरे खानदान में भी आज तक किसी ने शराब की बूंद तक को हाथ नहीं लगाया और आपने मुझे शराब से ही नहला दिया।
अब मैं ये पाप कैसे धोऊँगी, कैसे धोऊँगी?
उप्स, ये शायद ज़्यादा हो गया ना हनी, बस करो अब।
और शिखर गुंजन की पीड़ा पहचान जाता है और वो तौलिया उठाकर गुंजन को देता है।
गुंजन जी आप साफ़ कर लीजिए, मेरे यार लोग दारू पीकर जानवर बन जाते हैं, पर मैं ऐसा नहीं हूँ। I know how to behave with girls. हाँ बस थोड़ा मजाकिया हूँ, तो हँसी मज़ाक तो चलता रहता है। <laughs> अरे नलायकों, सोफे पर कूदना बंद करो, मेरा सारा कमरा तहस नहस कर दिए हो।
शिखर देखता है तो जूली डॉली सोफे पर उछल रहे थे, झूम रहे थे। वो दोनों को वहाँ से हटाता है।
इनके दोस्त कैसे भी हों, पर शिखर जी ने ये तौलिया देकर अपनी शालीनता को बता दिया है।
उसके जोकर दोस्तों की हरकतें देख गुंजन के आँसू सब हल्की हँसी में बदल गए थे। जूली डॉली नशे में झूमकर अब कभी इधर तो कभी उधर जा रही थी। अरे इधर चली मैं उधर चली, जाने कहा मैं किधर चली, अरे फिसल गई धम। <laughs> और जूली फिसलती है तो उसके हाथ में पकड़ी शराब भी उछलकर गुंजन के चेहरे पर फिर से गिरती है। उप्स, ये मैंने क्या किया, बहन जी तो भीग गई। <laughs>
जूली बस, this is the limit now, अब तुम कुछ ज़्यादा कर रही हो।
ओ हनी, इसके साथ क्या ज्यादा कर रही हूँ, तुमने जो किया था उसमें तो ज्यादा ही मजा था। वैसे बताऊं एक बात, यहाँ आने से पहले एक बार तो मेरा मन बैठ गया था कि उसी घर में जा रहे हैं जहाँ ये रह रही है। सोचा कि पता नहीं क्या पता वो इतनी सुंदर या हॉट भाभी टाइप होगी कि मेरा हनी उस पर फिसल गया होगा।
बस बस baby, now you are going off track, लगता है तुमको चढ़ गई है।
गुंजन जूली की बातें सुन रही थी और रो रही थी। Hey honey, let me speak ना, इसे पता तो चले कि आखिर how lucky she is कि मेरा शिखर इसके यहाँ रह रहा है। वो उस दिन जब कॉल करके तुमने इसे I love you and all कहा था तो एक बार तो मैं भी थोड़ा आउट में आ गई थी कि हाँ ये कहीं मेरा बेबी इस पर फिदा तो नहीं हो गया। <laughs> तुमने इतने प्यार से बात की थी उस दिन, पर now I am very clear कि ऐसी लड़कियां कभी तुम्हारे टेस्ट की हो ही नहीं सकती। <laughs> Enjoy the party guys. Gunjan अब जान गई थी कि वह कॉल करने वाला शिखर ही था। एकदम से गुंजन का नजरिया शिखर के लिए फिर से बदल गया था। उसके चेहरे की हँसी आंसुओं में फिर से बदल गई थी। गुंजन उसके चेहरे की ओर देख रही थी। जैसे जैसे शिखर का चेहरा उसकी निगाहों के सामने घूम रहा था, वैसे वैसे प्रतीक की लातें उसे अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। गुंजन फूट फूट कर रोने लगती है।
यानी कि वो कॉल करने वाले आप थे? शायद इसीलिए शिक्षा वाली बात मैंने आपको सही बोली थी। क्या मिला आपको वो सब करके? क्या मिला? क्या?
और गुंजन भयंकर रोते हुए वहाँ से तेज दौड़कर अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर पड़ जाती है।
क्यों क्यों क्यों? अपने तो अपने, कोई भी अजनबी आकर मेरी ज़िंदगी को नर्क बनाने पर क्यों तुल रहा है? ऐसा क्या लिखवा कर आई हूँ मैं अपनी लकीरों में भगवान?
अरे हटो यारो, तुम लोगों ने तो आज मुझे मजा ही नहीं करने दिया। Dolly, Julie, come with me.
और सैम डॉली जूली को लेकर जाने लगता है। शिखर अभी भी गुंजन की बातों के बारे में ही सोच रहा था।
हनी, क्या हुआ? बहन जी के बारे में सोच रहे हो? अरे she is just over reacting की दुकान। एक प्रैंक कॉल पर इतना क्या तमाशा करना? उसे बस तुमसे अटेंशन चाहिए और कुछ भी नहीं। चलो बाय ना। जूली शिखर के गाल पर एक किस करके वहां से चली जाती है
एक प्रैंक कॉल पर इतना क्या बिगड़ी है यार ये औरत? ऐसा भी क्या हो गया? इतना ही बुरा लगा होता तो कॉल बैक करके सुनाती ना। अब इतने दिन बाद क्या रिएक्ट कर रही है? पागल औरत। खैर, थक गया रे, अब सोता हूँ।
और उधर शिखर भी सो जाता है। अगली सुबह होती है, शिखर की आंख खुलती है
हाँ, भूख लग गई यार। देखो तो घूमकर घर में क्या चल रहा है।
और शिखर घर में राउंड लगाने लगता है। तभी वह गुंजन के कमरे के पास से गुजरता है। उधर गुंजन की भी आंख खुलती है तो प्रतीक उसके पास बैठा होता है। प्रतीक उसके चेहरे की ओर देखकर मुस्कुराता हुआ उसका चेहरा सहलाता है और उसे किस करता है।
गुड मॉर्निंग माय बेबी, आज आंख देरी से खुली। हम्म, उफ, ये लव बर्ड भी हर तरफ। ओ my, सुबह सुबह ही शुरू। अरे गेट तो लगा लो आंटी अंकल। <laughs>
और शिखर वहां से हट जाता है।
आप आ गए? कब आए?
वो उठने लगती है पर प्रतीक उसे उठने से मना करता है।
अरे सोई रहो, इतना काम करती हो थक जाती हो ना। देखो तो कहीं बुखार तो नहीं है।
और प्रतीक गुंजन की गर्दन छूकर देखता है और अचानक से उसका गला जकड़ लेता है।
अ, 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 प्र, प्र, प्रतीक जी, ये क्या कर रहे हैं आप? छोड़ो, मुझे सांस मुझे सांस नहीं आ रही।
तुम अब शराब भी पियोगी बेबी? पार्टी करोगी घर में? हाँ बोलो बेबी, बोलो ना, मुंह से आवाज नहीं निकल रही है।
और प्रतीक अपनी चमड़े की बेल्ट निकाल लेता है। शिखर के पार्टी कांड के बाद क्या शिखर ने ही प्रतीक से गलत तरीके से कह दी थी, या प्रतीक जैसा सन की पति बस अपनी पत्नी को पीटने का मौका ही ढूंढ रहा था?
उठ गई बेबी, पार्टी कर ली।
ये सुनते ही गुंजन की आंखें बाहर आ जाती हैं और प्रतीक का दरिंदा। प्रतीक गुंजन का गला दबोच देता है। वो चीखने ही वाली थी कि तभी प्रतीक उठता है
जोर से ना बोलो जानू, बाहर हमारा मेहमान आया है ना।
और वह म्यूजिक प्लेयर पर जोरदार म्यूजिक बजा देता है ताकि उसकी आवाज बाहर ना जा सके।
प्रतीक जी, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने कोई पार्टी नहीं की थी।
शरीर से शराब की बू आ रही है, कमर पूरी चिपचिप हो रही है। और मुझे तो ये भी पता चला कि कल कुछ मेहमान घर में आए थे जिनके आगे तुम्हारी जुबान भी बहुत पटपट चल रही थी।
गुंजन उससे शिखर की हरकत की शिकायत करती कि उससे पहले ही प्रतीक के कान मनिका और चेतन भर चुके थे और वो उस पर भड़क उठता है।
जी, मैंने कल कोई पार्टी नहीं की थी, मैं तो शराब को हाथ तक नहीं लगाती हूँ।
अच्छा जी, आपने कल कोई पार्टी नहीं की, तो ये क्या परफ्यूम भी तुम दारू फ्लेवर का छिड़कती हो क्या? पूरा कमरा महक रहा है, बिस्तर महक रहा है, ये क्या है? ऐसा तो नहीं चुपके चुपके तुम अपने पति को छोड़ कहीं और जाम से जाम भिड़ा रही हो। हाँ बोलो बोलो। जब भी मैं पूछूं Gunjan darling let's have some दारू शारू, तो राम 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 मुझे पाप लगेगा कहकर भाग जाती थी। और आज देखो शराब में नहाई हुई हो, ये माजरा क्या है?
वो प्रतीक जी, वो जो किराएदार है ना,
गुंजन कुछ बोलती कि उससे पहले ही प्रतीक निकाल बेल्ट उसे कूटने लग जाता है।
वो किराया देकर यहाँ रह रहा है। अगर उसने एक दो बात तुम्हें कह भी दी तो कौन सा तुम्हें फ़र्क पड़ेगा? अरे फ़र्क उसे पड़ता है जिसका कोई सम्मान, आत्मसम्मान हो। अब बताओ, तुम्हारी कोई रिस्पेक्ट है इस घर में? नहीं है ना? और तुम्हारी खुद की कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है? ऑफ़ कोर्स not baby.
इतना सब बोल रहे हैं, इससे अच्छा मार ही लीजिए प्रतीक जी।
और प्रतीक गुंजन की बात से भड़क कर उसे बेल्ट ही बेल्ट से मारने लगता है। थक हार कर वो बाहर चला जाता है और गुंजन कोने में पड़ी रोती रहती है और फिर अपने आँसू पोंछकर नहाने जाती है। उसकी पीठ पर गर्दन पर लाल निशान थे।
कोई देखेगा तो गड़बड़ हो जाएगी। ये बात पति पत्नी के बीच की है, इसका फ़ायदा बाहर वाले तुरंत उठा लेंगे। रिश्ता अगर बचाना है तो चार दीवारी की बात हमेशा अंदर ही रखनी चाहिए।
और गुंजन पूरी बाजू का ब्लाउज पहनकर खुद की चोटी ढक लेती है। कितनी आसानी से हर तरीके से अपना गम छिपा लेती है ना घर बचाने वाली औरतें। गुंजन तैयार होकर बाहर किचन में आती है और काम करना शुरू ही कर रही थी कि तभी शिखर वहाँ से गुजरता है और उसके गले पर लाल भयंकर निशान देखता है।
हे, आपके गले में निशान कैसा? क्या हुआ? कुछ बोलो तो। कल भी आप ऐसे भागी थी जैसे प्रैंक कॉल नहीं, मैंने कोई पाप कर दिया हो। अरे this is also casual, college में चलता रहता है। ये ना किया तो दोस्त कैसे?
दर्द बांटकर दोस्त तो एक दूसरे का गम बांटकर बन सकते हैं ना। साथ बैठकर ऐसे प्रैंक करने की बजाय एक बार पूछा होता अपने दोस्तों से कि दोस्त होकर भी सब अंदर से इतने अकेले क्यों हैं।
शिखर के मन पर गुंजन की बात सीधे चोट करती है।
अच्छा बाबा, मान लिया, हम बस फैंसी दोस्त हैं और आज के टाइम में दोस्त मिलना आसान है, मगर एंटरटेनमेंट मिलना कहाँ आसान है। वैसे आजकल लगता है भैया तो आपका एंटरटेनमेंट का पूरा ध्यान रख रहे हैं। हम्म, गले पर लाल निशान, लव बाइट्स। <laughs>
गुंजन जैसे ही ये सुनती है उसके हाथ कांप उठते हैं और वो उसे थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाती ही है कि तभी वहाँ प्रतीक आ जाता है और वो डर कर पीछे हट जाती है। मगर शिखर जान गया था कि गुंजन उसे चाटा लगाने वाली है। गुंजन अपना गाल ढक लेती है और वहाँ से चली जाती है।
हेलो यंग बॉय, और सब ठीक चल रहा है घर में? कोई दिक्कत तो नहीं? कोई भी दिक्कत हो, कुछ भी चाहिए हो तो रात के तीन बजे भी गुंजन से कह देना, उसे तुम अपना पर्सनल असिस्टेंट ही समझो। भैया असिस्टेंट, वो आई I mean mean, घर आए मेहमान के हम सब नौकर ही हैं और मेहमान तो भगवान होता है। और बताओ, कॉलेज में मस्ती वस्ती चल रही है या नहीं? हाँ भैया, हम लोग तो खूब प्रैंक कॉल्स भी करते हैं। एक तो चेंज द टॉपिक प्लीज़, ये कॉल की बात सुनते ही मुझे घबराहट होने लगती है।
और प्रतीक झल्ला कर वहाँ से चला जाता है।
अरे यार, यहाँ सब ओवर एक्टिंग का डिप्लोमा करके आए हैं क्या? चल, क्या कर रहा है यहाँ?
तभी वहाँ से चंचल गुजरते हुए अपने कमरे में जा रही थी।
मेरे नौटी सैया जी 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 क्यों पीते हो इतनी नीनी।
चंचल गुनगुना ही रही थी कि शिखर सीधे उसके कमरे में एंटर कर उसका मुँह बंद कर देता है।
चीखना मत, मैं हूँ मैं, तुम्हारा किराएदार शिखर।
शिखर के ऊपर तो चंचल पहले से ही दिन से फिदा थी।
अरे और तेज से दबोचिए ना हमको, ऐसा टाइट टच पाने को तो ये चंचल कहाँ कहाँ नहीं मछली, तो भी कुछ ना मिला। आज आपने टच किया, लगा इस लाश जैसे शरीर में बिजली कौंध गई हो। <laughs>
शिखर चंचल की रसीले बात सुनकर पीछे हट जाता है।
अरे चंचल, मैं तो बस कुछ जानने आया था। वो अभी कुछ रोज पहले यहाँ तुम्हारी भाभी के फोन पर एक कॉल आई थी। रुको, मुझे याद करने दो।
अरे इसमें क्या याद करना है, एक तो उसके फोन पर कोई कॉल नहीं आती है, दूसरी चीज वो कॉल आई थी ना, वो तो वैसे भी हिस्ट्री बना चुकी है। <laughs>
हिस्ट्री? कैसे हिस्ट्री? और क्या था ऐसा उस कॉल में?
अरे डूड, हम सब खाने की टेबल पर बैठे थे, तभी उस गुंजनिया का फोन बज गया। भैया सोचे वो भी तो देखें कि इस फकीर को कौन कॉल करने लगा है, तभी वो फोन स्पीकर पर डाल दिए। और जब उस तरफ से भाभी का आशिक लिबलिब बोलने लगा तो भैया की बुद्धि फिर गई। फिर वो भाभी को घूरे और भाभी की तो चोरी पकड़ी गई ना, तो उनकी तो गिग्गी बन गई थी।
ओ नो, फिर फिर क्या हुआ?
फिर क्या,
भाभी की ही बनाई खीर भाभी को ही चखा दी भैया ने, सीधे मुंह डालकर। <laughs> बेचारी काफी दिन मुंह छुपाए घूम रही थी इधर उधर।
ओ, तो वो तब की बात है जब वो घूंघट में थी और मैं उनका मजाक बना रहा था। ओह शिट, फिर क्या हुआ?
अरे थम जाओ शिखर जी, क्या पूरी टेलीकास्ट ही जानोगे? और नहीं बता रही मैं, जाओ। और मैं फ्री में पिक्चर क्यों दिखाऊं, इसमें मेरा क्या फायदा? और चंचल मुंह फेर कर कल्टी हो गई, मगर शिखर के मन में बहुत बड़ा तूफान पैदा करके चली गई।
ये मैंने अनजाने में उस मासूम के साथ क्या कर दिया? कितना इडियट है तू, मजाक की भी हद होती है यार। मगर इसके बाद हुआ क्या था? जो भी है, मुझे गुंजन जी से माफी मांगनी ही।
शिखर अपने डैड को फोन करता है।
Dad, I am in some trouble. अनजाने में किसी मासूम लड़की का मैंने दिल दुखा दिया, और दिल ही नहीं डैड, उसकी शादीशुदा जिंदगी में मैंने आग लगा डाली शायद। बेटा, जो कोई भी ट्रबल हो, मैंने तुमको हमेशा एक बात सिखाई है ना, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवताः। और आग लगाई है तो उसे देखने की बजाय अब उसे बुझाने की कोशिश करो। Try to make her happy बेटा। मैं नहीं जानता वो कौन है, तुम किसकी बात कर रहे हो, मगर उस औरत का मन यानी मोम का पुतला आग लगकर पिघला है, बहा है, तब उसे फिर से सुंदर आकार देना तुम्हारा काम है बेटा। वाओ डैड, कितनी इजीली you did it. आप कितना समझते हो, हम दोनों की जोड़ी बेस्ट है। हाँ बेटा, एकदम गदर के तारा सिंह और जीते की तरह। <laughs> अरे मेरे सनी पाजी के फैन, चलो चलता हूँ मैं। सुन, तेरी माँ ने तुझे फोन किया था, बात हुई क्या? डैड मुझे बहुत काम है, अब मैं चलता हूँ।
और शिखर चिढ़कर फोन काट देता है और गुंजन को मनाने की कोशिश में लग जाता है।
प्रतीक भैया गुंजन जी को इतना चाहते हैं और मेरी एक हरकत की वजह से उनका इतना प्यारा रिश्ता कहीं ढह ना जाए।
वो काम से बाहर चला जाता है और उसके पीछे से मनिका ने अपनी एक सहेली को नाश्ते पे बुलाया था। गुंजन उसे परोसी रही थी कि तभी वो गुंजन के गले में झांकती है और उसे घूरने लग जाती है।
गुंजन को अजीब लगता है और जाकर मनिका से कहती है,
माँ जी, शायद आपकी ये दोस्त मुझे देख कुछ गलत सोच रही है। बार बार इनकी नज़र मेरे जेवर पर ही पड़ रही है।
कुछ तो याद आ रहा है, हाँ कुछ तो याद आ रहा है, हाँ याद आ गया। और सक्सेना जोर से चिल्लाती है, याद आ गया, चोर चोटी, मनिका ए मनिका, तेरी बहू तो बहुत चोटी है रे, ये नेकलेस तो मेरा है मेरा। थोड़ा सा भूल रही, उस दिन मुंह दिखाई पर भी रह रहकर याद आ रहा था कि आखिर इसे कहीं तो देखा है। ये तो मेरा ही नेकलेस है जो चोरी हो गया था। मुझे क्या पता था चोरी हुआ हार मुझे ही मेरी दोस्त के घर में मिलेगा, वो भी उसी बहू के गले में। अरे सक्सेना, तुझे कोई गलतफहमी तो नहीं? हमारी बहू तो अच्छे घर से है, वो ऐसा क्यों करेगी भला?
आंटी जी, ये सब आप जो भी कह रही हैं मुझे इसके बारे में खबर तक नहीं है। ये हार तो मुझे चंचल ने।
मनिका गुंजन की ओर आंख दिखाकर आगे बढ़कर उसे चाटा लगाकर चुप कर देती है। बदतमीज, अपनी ही ननद पर इल्जाम लगा रही है। अरे बेशरम तो तू घर बसा चुकी है, मगर मेरी बेटी का घर बसना तो बाकी है अभी भी। सक्सेना, मैं तो इसे बचाने की ही कोशिश कर रही थी और ये है कि मेरी ही बेटी को फंसा रही है। तभी दरवाजे पर शिखर आ जाता है और सारा तमाशा समझने की कोशिश करता है।
भाभी, आप ऐसा क्यों कर रही हैं? ये हार मैंने आपको कब दिया? मैं तो ये हार, जेवर, सोना चांदी इन सब का शौक ही नहीं रखती हूँ। आप मुझे को फंसा रही हैं। भाभी तो माँ समान होती है ना।
गुंजन की हर बात उलट गई थी। सक्सेना जोर से खींचकर हार गुंजन के गले से निकाल लेती है और गुंजन का वहां से खून रिसने लगता है। ये देख शिखर के सीने में दर्द उठ जाता है।
आंटी आहिस्ता, अगर ये हार आपका है तो आप ले लीजिए और इन सबको अकेला छोड़ दीजिए।
अकेला छोड़ दूं? अरे मेरे पति का लाया हार है, वो भी नेपाल से। सुना है बेशकीमती शाही हार है ये। इसने देखा और इसकी नीयत खुल गई। हाँ, मैं चोरी का केस नहीं करूं, इसके लिए मुआवजा कौन देगा बोलो? गुंजन सिर झुकाए मुंह को सिले हाथ जोड़कर खड़ी खड़ी बस रो रही थी और वहां होती है प्रतीक की एंट्री। गुंजन प्रतीक को देखते ही उसके सीने से लग जाती है।
प्रतीक जी, वो ये कह रही हैं मुझे जेल भेज देंगी अगर इन्हें पैसे नहीं दिए तो। पर आप जानते हैं ना मेरी गलती नहीं है। बोले ना प्रतीक जी।
मेरी पत्नी है ये और इसे कोई हाथ लगाए उससे पहले ही मैं हर इल्जाम अपने सर ले लूंगा। प्रतीक भैया गुंजन जी के लिए एक अच्छे पति हैं। मैं खामखा इतना परेशान था। ये हर बार सब संभाल लेते हैं। मुझे इनके परिवार के मैटर में पड़ना ही नहीं चाहिए।
और शिखर अंदर चला जाता है।
प्रतीक जी, दे दीजिए इनको मुआवजे के पैसे और मिटा दीजिए मुझ पर से ये लगा कलंक।
ओ जान, मैंने कहा इल्जाम मैं ले सकता हूँ, सिर्फ तुम्हें मैं हाथ लगा सकता हूँ, ये सब कर सकता हूँ। ये थोड़ी कहा कि पैसे भी दे सकता हूँ। पैसे और तुम्हें से चुनना हो तो ऑब्वियसली मैं पैसे को ही चुनूंगा। इल्जाम तुम्हारा है तो हर्जाना भी तुम्हें ही देना होगा ना। मुझ पर क्यों आ रही हो? जाओ मायके से लेकर आओ, निकलो यहाँ से।
गुंजन की अब उम्मीद छन हो गई थी। वो जमीन पर गिरकर फूट फूट कर रोने लग जाती है और बेबस होकर चली जाती है।
फिर से खून बेचकर अपने सिर से कलंक उतार दूंगी।
और कुछ देर में गुंजन ढेर सारे पैसे लाकर सक्सेना को देते हुए हाथ जोड़ती है। उसका सिर चकरा रहा था। वो कमरे की ओर बढ़ने लगी थी। सक्सेना, तुझे पैसे मिल गए ना, अब इस मामले को यही रफा दफा कर। सक्सेना जाती हुई गुंजन को घूर रही थी। तभी वो जोर से हंसती है और आधे पैसे मनिका को थमा देती है और थोड़े थोड़े प्रतीक और चंचल को। <laughs> ये नकली हार असली कमाई करा ही देता है। क्या सही प्लान चल रहा है हमारा। अब इसी हार से किसी दूसरे घर की सास बहू के मजे लूंगी। पर मेरा कमीशन मत भूलना, आखिर आइडिया और ये हार मेरा ही है। बहुएं भी ना सास के बेहल फिसल जाती हैं, पर सास के इस चक्र से बाहर नहीं आ सकती।
और माँ मेरी तारीफ?
अरे तू तो मेन हीरोइन थी इस नाटक की, अब खूब ऐश करेंगे इन पैसों से। <laughs> गुंजन लड़खड़ाती से अपने कमरे में जाती है। खून निकलने से उसके शरीर में बिजली कौंध रही थी। वो फटाफट अपनी साड़ी खोलने लगती है, पर तभी उसे पर्दे के पीछे से किसी के पांव नजर आते हैं। नीचता की हद को त्यागते हुए ये औरतें और ये पति की खाल में नाच रहा गीदड़ प्रतीक ने फैसला कर लिया था कि अपनी हर अय्याशी का मजा गुंजन के माध्यम से करने का। मगर क्या गुंजन की जिंदगी के रंग बदलने वाले हैं या हर कोई इस छल फरेब के रंग से रंग जाएगा? गुंजन कमरे में आती है और सुहागन की निशानी सिंदूर, काजल, बिंदिया, टिकिया और साड़ी के बंधन से खुद को आजाद करती है।
ये सिंदूर उनके नाम का है या मेरे ही खून से मेरी मांग भरी गई थी? और ये काजल जो मेरे रिश्ते के लिए नजर का टीका बनना था, लगता है ये मेरे रिश्ते को निगल तो नहीं गया। ये बिंदिया जो चमकने वाली थी, लगता है ये ग्रहण बन गई है मेरे जीवन पर। अरे ऐसा कोई तो श्रृंगार बना हो जिसके करने पर मेरे पति मेरी ओर देखे, एक बार तो प्यार से देखे। और एक कहना, इन नैनों को कब चैन नसीब होगा।
गुंजन की आंखों में आंसू का समंदर उमड़ा था, मगर उधर गुंजन की सिसकियों के अलावा भी कोई और था। पर्दे के पीछे छिपे शिखर की आंखों से टप-टप आंसू गिर रहे थे।
ये मेरी आंखें क्यों भर आई हैं? और ये शांत सी दिखने वाली गुंजन जी इतना विलाप क्यों कर रही हैं? गुंजन जी, अपनी हंसी के पीछे कौन सा गम छिपाए हो आप?
और गुंजन की चमड़ी से लिपटने वाली ये भारतीय नारी की पहचान बनी साड़ी उसे काटने लगती है।
माँ ने मेरे हाथ में ये साड़ी थमाते ये बात कह दी थी कि सुहागन औरत की मर्यादा की पहचान बनती है ये साड़ी। मगर सिर्फ क्या मेरी ही मर्यादा है? एक पुरुष की मर्यादा नहीं है? क्या एक पति की भी कोई मर्यादा नहीं होती? जब वो सास दूसरे घर की बेटी को ब्याह कर लाती है, क्या उस सास के लिए कोई रूल बुक नहीं होती? क्या ससुर को हक होता है सास की तरह जुल्मी होने का? क्या ननद को हक होता है अपनी भाभी को जख्मी करने का? सारी मर्यादा मेरे लिए ही क्यों, क्यों, क्यों?
गुंजन अपनी साड़ी के पल्लू को सीने से हटा देती है। तभी शिखर को छींक आ जाती है और वह जान जाती है कि पर्दे के पीछे कोई है।
गुंजन पल्लू को फिर से ढकने की कोशिश करती है, मगर वह गेट में फंस जाता है।
कौन है यहाँ पर्दे के पीछे? देखो तुम जो कोई भी हो मुझे अकेला मत समझना, मेरे पति बाहर ही है, सुन रहा है ना तू?
और शिखर पर्दे से बाहर आता है तो गुंजन उसे देखकर लाल पीली हो जाती है।
आप आप मेरे कमरे में क्या कर रहे हैं आखिर? आप जानते हैं ना मैं शादीशुदा हूँ, फिर भी।
गुंजन जी, आप गलत समझ रही हैं। मैं बस आपसे माफ़ी मांगने आया था और ये कार्ड जो आपके लिए लाया था वो बस रखने आया था।
शिखर गुंजन की ओर कार्ड देने बढ़ता है और गुंजन जैसे ही पीछे हटती है उसके हाथ से एक और लाइट ऑन हो जाती है और शिखर गुंजन का साड़ी का पल्लू गिरा हुआ पाता है।
शिखर जी, आप ऐसे वक्त पर मुझे घूर रहे हैं?
नहीं गुंजन जी, मैं सच में किसी गलत इरादे से नहीं आया था। मैं तो बस जानना चाहता हूँ कि आप इतनी मायूस क्यों रहती हो। मैंने वो कॉल बस हंसी मजाक में किया था। ऐसा क्या हो गया कि आप माफ तक नहीं करना चाह रही? मुझे पता होता कि आप इतना नाराज होंगी तो मैं ऐसा कभी नहीं करता।
आप जानना चाहते हैं क्या हुआ? तो देखिए क्या हुआ था आपकी एक कॉल की वजह से।
और गुंजन अपनी साड़ी के पल्लू को और नीचे करके अपनी पीठ कमर सब दिखाती है, जहां प्रतीक की दी गई चोटों के ढेर सारे निशान थे। वह अपने चेहरे पर हाथ फेरकर सारा मेकअप हटाती है, जिसके नीचे छिपी ढेरों चोटें, नील से भरी आंखें और गुंजन की आंखें नम थी। तो दूसरी ओर शिखर की आंखें नम होने लगी थी। वो अपने आंसू जैसे तैसे छिपा लेता है।
गुंजन जी, ये सब ये सब किसने किया? क्या आपके सास ससुर आप पर हाथ उठाते हैं? अगर ये बात है तो आप प्रतीक भैया से क्यों नहीं कह देती हो? This is not good actually. आप चलिए, मैं बताता हूँ प्रतीक भैया को सब सच।
गुंजन दोनों हाथों से अपने सीने ढके हुए थी कि तभी शिखर गुंजन का हाथ उसके सीने पर ही थाम कर उसे बाहर ले जाने को आगे बढ़ता है। इस हरकत पर गुंजन उसका हाथ झटक देती है, जिससे गुंजन की चूड़ियां उसकी कलाई में ही टूट जाती हैं और गुस्से के मारे वह शिखर पर हाथ उठा देती है। बेचारी गुंजन कहीं तो अपना गुस्सा निकाले, किराएदार पर ही सही।
ठीक है, मैं चला जाता हूँ यहाँ से, और आप सहमो मत, मुझे आपका ये सीना देखने में कोई रुचि नहीं है। आप यूं ही खड़ी रहो, मैं पल्लू निकाल देता हूँ।
और शिखर जैसे ही गुंजन का पल्लू हाथ में थामता है, वैसे ही दरवाजा खुलता है और सामने मनिका और प्रतीक खड़े थे। प्रतीक देखता है गुंजन के सीने का पल्लू तो शिखर के हाथ में था। शिखर घबराकर पल्लू छोड़ देता है और गुंजन खुद को तुरंत ढक लेती है।
प्रतीक भैया, वो मैं मैं वो बस मैं समझ गया क्या बात है। ये लड़की अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगी। अरे गिरी हुई औरत, पहले बाहर आशिकी चलाई, फिर चोरी की और आज घर के किराएदार को ही फंसाने पर उतर आई है।
नहीं प्रतीक जी, ऐसा कुछ नहीं है, ये तो बस
सब तेरे बस से ही होता है, इसलिए मैं ना कहती थी सीधे दिखने वाला परिवार के बजाय अपने बराबर वाले परिवार की लड़की लानी चाहिए थी।
हाँ मॉम, होती है कुछ लड़कियां जो फुली लोडेड लड़कों को लटके झटके दिखाकर फंसा लेती हैं। शिखर, तुम तो इसके चक्कर में मत ही फंसना, मगर ये तुम्हारा गाल इतना लाल क्यों है? भाभी, कहीं तुमने उसकी गालों पर किस तो नहीं किया ना? ओ गॉड, यस मॉम, ये तो लिपस्टिक का ही निशान लग रहा है।
ये सुन मनिका वहीं फर्श पर बैठकर अपना माथा पकड़कर बैठ जाती है। हाय राम जी, ये क्या सत्यानाशी लड़की हाथ लगी है हमारे। अरे मुई, तुझे तेरा पति काफी नहीं है क्या जो बाहर भी पप्पियां बांट रही है?
माँ जी ऐसा कुछ नहीं है, आप सब अपना अपना अनुमान ही लगा रही हो। पर नहीं, मैं अब कुछ भी नहीं कहूंगी, क्योंकि मैं कुछ कहूंगी भी तो आप मुझे गलत ही मानेंगे। पर सच यही है, मैं अपने पति के सिवा किसी और को देखती तक नहीं हूँ। शिखर, तुम सच बताओ कि इसने तुम्हारी इज्जत पर हाथ डाला ना?
What rubbish, stop blaming her. मैं इस कमरे में बस प्रतीक भैया से मिलने आया था और अचानक गुंजन जी आ गई। गुंजन भाभी बोलो छोटे, तभी शायद इस लड़की को मर्यादा का पता चलेगा। ओह ठीक है, तो गुंजन भाभी आ गई और फिर उनकी साड़ी दरवाजे में आ गई और ये गाल तो मच्छर के काटने से लाल हो रहा है। आप सब इतना ड्रामा भी ना करो, और अगर मेरे रहने से यहाँ कोई दिक्कत है तो मैं खाली करके चला जाता हूँ।
और शिखर अपने कमरे में चला जाता है। मनिका, चंचल, चेतन, प्रतीक सब गुंजन को घूर रहे थे। अब तो उसके शरीर में चोट और आने के निशान तक नहीं थे। मनिका क्रोध में आकर गुंजन को जोर जोर से धक्के मारकर हिला डालती है। अरे कुटुंब को खाने वाली, मुश्किल से एक किराएदार हाथ लगा था, उसे भी तेरी हरकतें भगा रही हैं। प्रतीक बेटा कुछ तो। और प्रतीक अपना जूता निकालकर उसकी ओर बढ़ता है। गुंजन डर के मारे आंखें मीच लेती है।
अगर चाहती है कि मैं तुझे हाथ ना लगाऊं तो जाकर उस किराएदार से माफी मांग। वो पैसे वाला मुर्गा हाथ से अगर निकला तो तेरे शरीर से तेरी चमड़ी निकल जाएगी।
गुंजन प्रतीक के डर से शिखर के कमरे में जाती है, जहां वो अपना सामान पैक कर रहा था। गुंजन बिना कुछ बोले उसके सामने घुटने टेक कर हाथ जोड़कर रोने लगती है।
गुंजन जी ये
ना जाओ शिखर जी, अगर आप आज चले गए तो ये मेरी जिंदगी नरक से भी ज्यादा भयंकर हो जाएगी। <laughs> ना जाओ, ना जाओ, ना जाओ।
नहीं जाऊंगा। मेरे रुकने से अगर आपका फायदा है तो मैं रुकूंगा। मैं तब तक रुकूंगा जब तक अपना किया सब गलत ठीक ना कर दूं।
शिखर गुंजन को थामता है और बिस्तर पर बिठाकर उसकी कलाई पर लगी चोट पर मलहम लगाने लगता है, मगर गुंजन सहम जाती है।
जी मैं नहीं छू रहा आपको, ये लीजिए मलहम, लगा लीजिए। कुछ जख्म वक्त पर भर जाए तो राहत मिलती है, वरना जख्मों को नासुर बनाना हमारे ही हाथ में होता है।
कुछ जख्म कभी नहीं भर सकते शिखर जी।
कुछ जख्मों को सही इंसान की छुअन लगती है गुंजन जी। खैर अब मैं जान गया हूँ, सारे फसाद की जड़ मेरा वो फोन कॉल ही था ना, तो आपका मुजरिम हाजिर है आपके कदमों में। अब मैं सब ठीक कर दूंगा।
इस बार शिखर गुंजन के सामने घुटनों पर था। तभी बाहर खिड़की से चंचल सब देख रही थी।
मेरा शक सही था, ये डायन काला जादू करके मेरे इस हैंडसम को फंसाना चाह रही है, मगर मेरे होते हुए ये नहीं होगा। हाँ,
भाभी नहीं,
असुरा है तू, हट, राक्षसी कहीं की।
शिखर मुस्कुराकर गुंजन की माफी का इंतजार कर रहा था कि तभी गुंजन बिना कुछ बोले उठकर अपने कमरे में जाने लगती है। वह पलटकर कहती है,
कुछ खाओ, किसी की छुअन को नहीं तलाशते, बल्कि हर छुअन से दूर जाना चाहते हैं, हमेशा हमेशा के लिए। वो वो जगह चाहे मौत की गोद ही क्यों ना हो, कम से कम मर्द के स्पर्श से अच्छा तो मौत को छूना होगा।
गुंजन चली जाती है। शिखर गुंजन के जवाब से हिल गया था। वह ज्यादा कुछ सोचता कि तभी उसे जूली का फोन आता है, जो फोन पर बहुत रो रही थी।
Shikhar, honey, I am feeling so lonely. वो डॉली ने मुझे गुस्से में ब्लॉक कर दिया। मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ।
क्या? अभी आ रही हो? अभी तो
तो तुम भी मुझे अवॉइड ही कर रहे हो ना? तुम क्या चाहते हो? मैं ना आऊँ? नोबडी लव्स मी ना। <laughs>
ओके बाबा, आ जाओ। रोना धोना बंद करो और अभी आओ, पर यहाँ ज़्यादा शोर मत करना। इधर थोड़ा स्यापा पे आ गया है।
और जूली शिखर के पास आ जाती है। दोनों एक दूसरे से लिपट जाते हैं। शिखर जूली को देख हर बार जिस तरह मदहोश होता था, आज उस तरह फील नहीं कर पा रहा था। क्या हुआ तुम्हें? तुम्हारा टच कुछ अलग अलग सा लग रहा है।
वो शायद मैं थक गया हूँ ना, इसीलिए।
और जूली म्यूज़िक ऑन कर शिखर की बाहों में झूमते हुए रोमांटिक डांस करने लगती है। गुंजन भी कांपती टाकों के साथ अपने कमरे में जाती है। वह जानती थी कि आज भी प्रतीक की बेल्ट उसका इंतज़ार कर रही होगी। वह जैसे ही दरवाज़ा खोलती है, प्रतीक बेड पर लेटा हुआ उसे देख मुस्कुराता है और अपने पास बुलाता है। गुंजन उसके पास जाकर सो जाती है
अरे डरो मत, मैं क्या सिर्फ़ गुस्सा ही करूँगा? मुझे प्यार भी तो करना आता है। हम्म इधर आओ।
और प्रतीक गुंजन को आगोश में लेता है।
प्रतीक जी, मेरा मन नहीं है।
इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा मन है ना तो बस ये काफ़ी है। वैसे भी हम पति लोग हैं, चलेगी हमारे मन की ही। <laughs>
दरिंदगी से भरा प्रतीक गुंजन के हाथों को जकड़ता हुआ उसे पति नाम के लाइसेंस के साथ नोचने लगता है। उसका बदन टूट रहा था। प्रतीक गुंजन की जख्मी कलाई को ही दबोचे हुए था। शिखर की दी हुई मलहम फर्श पर बिखरी पड़ी थी। कितना अजीब होता है जब कोई चाहकर भी मलहम ना लगा सके और कोई जानबूझकर बस जख्म देता चला जाए। गुंजन दर्द से चीख रही थी, बिलख रही थी। उसकी आह केवल उसकी अकेली ही आह नहीं थी। हर लड़की, हर औरत की आह थी जिसे बिना उसकी मर्ज़ी के रात में नोचा जाता है। हवस की खरोचे मारी जाती हैं।
आह, मेरी कलाई। प्रतीक जी, मुझे छोड़ दीजिए।
गुंजन की चीख शिखर के कमरे तक बाहर आकर दरवाज़ा खटखटा रही थी। शिखर दरवाजे की ओर देखता चला जा रहा था, लेकिन जूली के चलाए म्यूज़िक की आवाज़ ने गुंजन की चीखों को कहीं दबा डाला था। शिखर, हेलो, तुम्हारा ध्यान कहाँ है हनी? वहाँ दरवाजे की ओर क्या देख रहे हो? तभी जूली शिखर का चेहरा थामकर अपनी ओर करती है और एकदम से शिखर को जूली में गुंजन का जख्मी चेहरा नज़र आता है, जहाँ होठ से खून बह रहा था, आँखें नीली हो चुकी थी, सिर फूटा पड़ा था, हर जगह से बस खून और दर्द ही रिस रहा था।
हेलो शिखर, कहाँ खो गए? हेलो हनी।
और शिखर जूली में गुंजन को देखकर घबराकर उसे धक्का दे देता है और जूली ज़मीन पर जाकर गिरती है। उसका सिर टेबल पर जाकर बजता है। आ, ouch! Have you got mad Shikhar? Shikhar Julie की चीख सुनकर ज़मीन पर कान बंद करके बैठ जाता है।
नहीं नहीं नहीं, ये आवाज़ नहीं चाहिए मुझे। बंद करो इन चीखों को। नहीं!
गुंजन का दर्द तो किसी भी दरवाजे को नहीं खटखटा सका, लेकिन क्या शिखर का कोई दर्द छिपा है जो आज तक उसने नहीं बताया?
राज गहरे हैं इन रिश्तों के, फिर भी सब रंग बदल रहे हैं। तो आप भी इन रंग बदलते रिश्तों के रंगों में बिना किसी देरी के रंग जाइए, केवल love city पर। और अगले कुछ भाग में आपके कुछ पसंदीदा किरदार छोटी माँ यानी कसक और अंबुज, अफसर बीवी यानी स्वरा सार्थक भी आ रहे हैं। इसी जगह आपसे फिर मिलने। अगली सुबह होती है। गुंजन की स्क्रीन पर एक मैसेज आता है।
भाई का मैसेज? बहन, तू मुझे भूल गई क्या? नहीं भाई, भूली नहीं हूँ, बस बहन होने की आज़ादी खो बैठी हूँ।
शायद ये सुबह सबके लिए कुछ अलग लाए न लाए, मगर जूली और गुंजन के लिए तो एकदम अलग थी। जब शिखर सो रहा था तो जूली उसे बिना बताए बगल के बाथरूम में नहाने चली जाती है। उसके बगल में एक और बाथरूम था जहां गुंजन पहले से ही नहा रही थी। इस बात का फायदा चंचल उठा लेती है।
ला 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 ला।
ओहो, ये धिंचक कपड़े जरूर शिखर के दोस्त के होंगे। और ये बहन जी टाइप्स मेरे भाई की बीवी की तो शक्ल भी कहाँ है ऐसी फटाकरी बनकर घूमने वाली। हील डाल तो लचकती घोड़ी लगेगी। अरे वाह चंचल, क्या आइडिया आया है तुझे, आज कुछ तूफानी करते हैं। अरे बाबा, आज कुछ तूफानी करते हैं। चंचल बाथरूमों के पास जाकर खड़ी होती है और खीखी हंसते हुए जूली के छोटे वाले कपड़े तो गुंजन की ओर रख देती है और उसकी साड़ी जूली के पास रख देती है। जूली नहाकर कपड़ों पर हाथ मारती है तो उसके हाथ में साड़ी आती है और वह वही लपेटकर सती सावित्री बनकर घूंघट डाल शिखर के पास जाती है।
आप इतनी सुबह यहाँ?
मैं तो आपसे ही मिलने आई हूँ जी, कैसे लग रही हूँ मैं जी, बोलिए जी।
एक मिनट, ये आवाज तो उनकी नहीं है।
शिखर घूंघट हटाता है तो जूली तुरंत उसके गालों को चूम लेती है। हनी, तुम अपनी हनी की आवाज भी नहीं पहचान सके? ओके, मैं कैसी लग रही हूँ ये तुम मुझे कॉल पर बताना जी। Now I am getting late ji, bye. <laughs> और जूली सिर पर साड़ी का पल्लू रख बड़ी ही नजाकत से बाहर आती है। मनिका चेतन भी हॉल में थे। वाह जी, ये किराएदारों के दोस्त तो बड़े ही संस्कारों वाले हैं, मुझे तो लगा खुले विचारों वाले होंगे।
शाबाश शिखर बाबा, एकदम सही लोगों के साथ उठ बैठ रहे हो। साड़ी तो संस्कार की पहचान है। अच्छा अंकल जी, तो जरा आप चंचल को भी पहनाइएगा।
ये सुनकर मनिका और चेतन सक पकाकर इधर उधर मुंह कर लिए और शिखर चिढ़कर अंदर जाने लगा।
अपनी बहू को टॉर्चर करने वाले संस्कारों की बात कर रही है, बड़ी आई। एक मिनट, आखिर ये जूली के पास साड़ी आई कहाँ से और ये इतनी जानी पहचानी क्यों लग रही है?
उधर गुंजन नहाने के बाद कपड़े के लिए जैसे ही हाथ मारती है तो उसके हाथ में जूली की छोटी सी ड्रेस आती है और वो उसे देखकर घबराकर रो देती है।
हे ईश्वर, ये मेरी साड़ी, मेरी साड़ी कहाँ गई? ये इतने से कपड़े किसके हैं? अब मैं बाहर कैसे आऊंगी? ये सब क्यों कर रहे हैं आप मेरे साथ?
गुंजन सुबकियां लेते हुए वही छोटी सी ड्रेस पहन लेती है और दरवाजा खोलकर बाहर आती है। बाहर सामने हॉल में बैठे प्रतीक, चेतन, मनिका, चंचल सब हंस रहे थे। वो जूली तो कब की गई, पर ये महारानी अब तक बाहर क्यों नहीं आई? क्या आज ही सारा मैल उतारेगी? जल्दी आना यार भाभी, कितना टाइम हो गया है तमाशा देखे हुए। और जब मेरी शिखर के सामने तू कूट पड़ेगी ना तो सारी आशिकी निकल जाएगी तेरी। <laughs> गुंजन सहमी सहमी खुद को उस छोटे कपड़ों में समेटे हुए जैसे ही बाहर आती है, तभी शिखर फटाफट अपने कमरे से एक चादर लेकर आता है और गुंजन को चादर से लपेट देता है और बाहों में थामकर अपने कमरे में ले जाता है। हलचल सुनकर प्रतीक मुड़कर देखता है तो वहां कोई नहीं था। गुंजन और शिखर एक ही चादर से लिपटे थे। गुंजन की कोमल खाल शिखर के शरीर में झंझनाहट पैदा कर रही थी। दोनों की आंखें एक दूसरे के चेहरे पर लिखे सवालों को एक टक पड़ रही थी। तभी गुंजन की आंख से एक मोती सा आंसू गिरता है और दोनों होश में आते हैं। गुंजन शिखर का ऐसा करने पर गुस्से से धकेल देती है।
शिखर जी, आपकी हिम्मत कैसे हुई ऐसा करने की? आप जानते हैं ना मैं शादीशुदा हूँ।
और धक्का मारते हुए गुंजन से लिपटी चादर जमीन पर गिर जाती है और गुंजन घबरा उठती है।
नहीं, यहाँ नहीं देखिएगा, मेरे कपड़े, मेरा सीना।
और गुंजन पलटकर फूट फूट कर रोने लगती है।
गुंजन जी, अगर मैं चादर नहीं लाता तो वो लोग आपको देख लेते और फिर आपके पीठ के जख्म और ताजा उठते। मैं जूली की साड़ी देखकर समझ गया था कि कुछ तो माजरा है, इसलिए मैं आपको ढकने के लिए फटाफट चादर लेकर आया।
मगर आप गैर हैं और गैर का स्पर्श मेरे लिए नरक की आग जैसा है। देखो, अभी से मेरा बदन जलने लगा है। आ माँ, गैर की छुअन पाप है। मैं बहुत ही बुरी औरत हूँ।
शिखर गुंजन को यूं तड़पता देख चादर उठाता है और जाकर गुंजन की पीठ से लपेट देता है।
आपसे पवित्र कोई नहीं है और पाप पुण्य का हिसाब तो हम आम इंसानों के हाथ में नहीं है। हाँ, मगर अगर छूने से पाप हो रहा है तो शायद प्रतीक भैया ही सबसे बड़े पापी साबित होंगे। देखो तो कैसे आपको चोटें दी हुई हैं।
शिखर जी, वो मेरे पति हैं, आप उनके लिए कुछ नहीं बोलेंगे। मुझे तो आज खुद से घृणा आ रही है। नहीं नहीं, मैं ही बुरी हूँ। एक बुरी बेटी, एक बुरी बहन, एक बुरी पत्नी और अब एक गैर मर्द के साथ उसी के कमरे में आधे कपड़े पहनकर अपनी आबरू ढके हुए खड़ी हूँ। हाँ, मैं ही एक बुरी औरत भी हूँ। क्यों क्यों क्यों?
गुंजन खुद के शरीर को पागलों की तरह नोचने लगती है, बिलखने लगती है। तभी शिखर चादर को गुंजन से लपेटते हुए खुद भी गुंजन से लिपट जाता है। शिखर की भी आंखें नम थी। गुंजन उसके सीने से लगी थी।
दूर हटिए मुझसे।
ऐसे ही रहिए।
और चंचल दरवाजे से अंदर आती है तो वो शिखर को ऐसा खड़ा पाती है और उसने चादर सीने से लगाया था।
अरे मेरे मनचले, तुम ये ऐसे क्यों खड़े हो?
वो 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 ठंड बहुत ज्यादा लग रही है ना एसी की वजह से, इसीलिए। तुम बाहर जाओ, मैं आता हूँ।
कमरे के अंदर बुलाने से पहले ही जाने की बात कर रहे हो हैंडसम? क्या बात है, मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती क्या? मैंने आज मॉम डैड जब घर पर नहीं होंगे तो हम साथ में कुछ रंगीन मिजाजी फिल्म देख लें।
हाँ देखेंगे, हाँ देखेंगे, बस तुम अभी जाओ यहाँ से।
ठीक है ठीक है, इतना भी भाव मत खाओ, भूलो मत, आखिर इस घर की मालकिन मैं भी हूँ, छोटी मालकिन। और हाँ, वो तुमने मेरी पागल भाभी को देखा है क्या? सुबह से उन्हें देखने को बेताब हो रही हूँ, पता नहीं मेरी भाभी कहाँ गई।
ओ स्वीटी, मैं उस गुंजन भाभी की ओर क्यों देखूँगा जब तुम जैसी हॉटी शॉटी मेरे आसपास रहती है तो। अब तुम जाओ यहाँ से, अ, मुझे ना चेंज।
चंचल खुश होकर बाहर जाने लगती है, तभी गुंजन छींक देती है और चंचल शकी नजर से पलटती है। गुंजन अभी भी घबराई सी शिखर की चादर के अंदर उसके सीने से चिपकी हुई थी।
ये आवाज, ये आवाज तो।
अच्छी अच्छी अच्छी। अरे मुझे तो छींके भी आने लगी हैं। अब जाओ स्वीटी, मैं मिलता हूँ तुमसे।
और चंचल चली जाती है। तभी शिखर गुंजन को चादर थमाकर दरवाजा लगाता है और देखता है कि घबराहट से गुंजन की साँसें चढ़ी हुई थी।
वो चंचल दीदी अंदर तक आ गई थी मुझे ढूंढते हुए। अगर वो मुझे यहाँ देख लेती आपकी बाहों में, प्रतीक जी को भी पता चल जाता और वो चीज उन्हें पसंद नहीं आती। हाँ, ये सब, ये सब हो क्या रहा है? आह, क्यों हो रहा है?
शिखर गुंजन का चेहरा थाम उसे शांत करने की कोशिश करता है।
बस बस शांत हो जाओ गुंजन जी, किसी को पता नहीं चला ना, और मैं अपना मुंह कभी नहीं खोलूंगा। सब ठीक है, बस बस। और ये सब आपकी ननद चंचल दीदी की वजह से ही हुआ है।
गुंजन ये सुन शिखर से दूर हटती है।
क्या, क्या बोल रही हैं आप? और पहली चीज, आप मुझसे दूर रहकर बात कहिए। मुझे मर्दों की छुअन से दिक्कत होती है। देखा ना आपने मेरी सासू को ढूंढते हुए।
जी, तो आज से पहले कभी आपने चंचल को आपको लेकर इतना बेचैन देखा था क्या, जो वो आपको ढूंढे? मैंने तो नहीं देखा। तो हो ना हो चंचल ने ही आज कुछ ऐसा कांड किया है जिसकी वजह से आपकी ये हालत हुई है, और उसी को देखकर वो मजा लेना चाहती थी। मगर गुंजन जी, जब तक मैं यहाँ हूँ ये सब नहीं होने दूंगा।
क्यों, आप क्यों रोकेंगे सब?
ये सवाल सुनकर शिखर एकदम सुन पड़ गया। बात में दम तो था। एक शादीशुदा पतिव्रता औरत के लिए शिखर मकान मालिकों से क्यों ही भिड़ेगा?
और हाँ, चंचल दीदी को ये करके क्या मिलेगा? ये खूंटे से बंधी गाय अभी तक दुधारू है, तो मुझसे और कैसे मनोरंजन चाहिए? ये सब आपकी कल्पना है। ये जरूर कोई भूल हुई होगी मुझसे ही। आगे से मैं ध्यान रखूंगी। चलती हूँ।
रुकिए, मैं आपको साड़ी ला कर देता हूँ, ऐसे मत जाइए।
और शिखर आहिस्ता से उनके कमरे से साड़ी ले आता है।
गुंजन जी, मुझे चंचल की वजह से कमरे में ही रहना होगा, पर मैं पीट कर रहा हूँ और यहाँ चादर टांग देता हूँ, आप फटाफट से चेंज कर लीजिए।
गुंजन चेंज करके बाहर चली जाती है। शिखर के कानों में अभी भी गुंजन का ही सवाल था। शिखर देखता है तो उसकी आंखें फिर से नम थी, मगर क्यों?
किस माटी की बनी है आप? ये सब आपको दर्द दे रहे हैं और आप वो दर्द कर्तव्य समझकर लेती जा रही हैं गुंजन जी। पर जितना मैं इस दर्द को कम कर सकूंगा उतना करूंगा, मगर क्यों ये तो मैं भी नहीं जानता।
गुंजन बाहर आती है तो चंचल उसे साड़ी में देखकर हैरान थी।
ओ शिट, ये प्लान कैसे फेल हो गया? कोई नहीं भाभी, कब तक बचेगी तो साड़ी की आड़ में, कभी तो फटेगी ये भिंडी बाजार में। <laughs>
माँ जी, एक चीज़ पूछनी थी आपसे। वो मैं शादी से पहले मेरे एक मुंह बोले भाई को राखी बांधती थी, पर अब शादी हो गई है ना, तो आपसे पूछे बिना कैसे भाई को घर बुलाऊं? प्रतीक जी को अच्छा ना लगे तो?
ये सुन मनिका प्रतीक एक दूसरे की ओर देखकर गुंजन को घूरते हैं और प्रतीक खड़ा होकर गुंजन के पास आता है। शिखर भी दूर से सब देख रहा था। प्रतीक गुंजन की ओर मुस्कुराता है और उसका माथा चूम लेता है। पागल बिटिया है हमारी, अरे पगले राखी है, राखी पर ये सब भूल जाते हैं।
मुझ में गुस्सा है, क्रोध है, बुरी आदतें हैं, सब है, मगर मैं इतना बड़ा पापी नहीं कि एक बहन को उसके भाई से दूर रखूं। बुला लो उसे घर।
गुंजन को प्रतीक पर बहुत प्यार आता है और वो खुशी से उसके सीने से लगती है। ये देख शिखर दीवार पर जोर से पंच मारता है। न जाने उसे क्यों तकलीफ हो रही थी, जैसे गुंजन अब उसकी जिंदगी का हिस्सा बन रही हो। गुंजन खुश होकर अपने भाई को न्योता देने कमरे में चली जाती है। उसके जाते ही मनिका और प्रतीक एक दूसरे को ताली मारते हैं और शैतानी हंसी हंसते हैं।
भाई आ रहा है, यानी राखी बधाई देगा। कड़क नोट, शायद दो हजार दे या फिर पांच। बहन पर तो भाई खर्च करेगा। मजा आ गया मॉम।
हाँ बेटा, ऊपर से बहन का ससुराल से आएगा तो हमें भी पैसे देगा, मिठाइयाँ लाएगा। ऐसी कमाई तो सोची भी नहीं थी। वाह।
और कपड़े भी तो लाएगा, वो पागल क्या करेगी पहनकर, मैं ही सब ले लूंगी।
कंगले नीच लोग नीचता थोड़े ही छोड़ने वाले थे। अपने लालच के चलते उन्होंने गुंजन को हाँ कही थी। और अगले दिन राखी आती है। गुंजन बहुत प्यारी लग रही थी। शिखर और गुंजन जाते हुए टकरा जाते हैं और जैसे ही शिखर उसे देखता है तो बस वही जम जाता है।
नहीं नहीं शिखर, फोकस मत खो, तू बस किराएदार है। एक काम कर, कमरे में ही रह, वहां गुंजन जी नजर नहीं आएंगी।
दरवाजे की घंटी बजती है और मनिका खुश होकर दरवाजा खोलती है तो सामने एक फकीर जैसा लड़का खड़ा था, जिसके हाथ में एक फटा पुराना थैला था, पुराने कपड़े और घिसी हुई चप्पल। वो सार्थक था। दरवाजा खुलते ही वह हाथ जोड़ता है और मनिका मुंह बना देती है। अरे हमारे पास नहीं है अभी, हमारी हालत भी तेरे जैसी ही है, चल जाए यहाँ से।
अरे भैया आप आ गए, आइए ना अंदर आइए।
भैया शब्द सुनकर तो मनिका और चंचल की आंखें फिर गई थी। दोनों एक दूसरे को देखती हैं। क्या भैया बोला इसने?
ये है भैया, ये फकीर।
गुंजन सार्थक के पांव छूती है, गले लगती है, हाथ थामकर उसके साथ बैठती है। दोनों बातें करती हैं। तभी दरवाजे के बाहर लाल बत्ती की गाड़ी खड़ी होती है। प्रतीक उसे देख घबरा जाता है और उसमें से निकलती है अफसर स्वरा। वह घर की ओर आती है तो प्रतीक डर के मारे उसके आगे हाथ जोड़ता है।
मैडम, आप जैसी बड़ी लेडी यहाँ? वो मैंने ट्रैफिक सिग्नल तोड़ा, वो इतना बड़ा केस बन गया क्या? माफ कर दो मैडम, मैं आगे से दारू नहीं पीऊंगा, माफ कर दो।
वो प्रतीक जी रुकिए, ये तो।
ये है मेरी अफसर बीवी, मेरी स्वरा।
तभी शिखर हॉल की चहल पहल में आता है तो स्वरा को वहां खड़ा देखता है।
अरे मैम आप यहाँ?
स्वरा शिखर को पहचानने की कोशिश करती है।
आप यहाँ कैसे?
तुम
मैं पहचानी नहीं।
पर मैं पहचान गया दीदी आपको। मैं शिखर, आपके ही कॉलेज में जूनियर हूँ। आपने मेरी नोट्स में मदद की थी और मैं पास हो गया था। एक बार तो मैंने आपको कॉल भी की थी मेरे डैड के किसी लीगल काम के लिए। और गुंजन जी, इनकी एक खास बात बताऊं, ये इतनी विनम्रता से बात करती हैं कि लगता ही नहीं कोई बड़ी ऑफिसर है। ऐसी ही है मेरी स्वरा, जहां पहुंची है वहां का श्रेय भी खुद नहीं लेती।
शिखर, एक बात याद रखना, ये सफलता ये असफलता सब वक्त का फेरबदल है, मगर आपकी विनम्रता तो आपके स्वभाव में ही घुली रहनी चाहिए। किसे कब पता कोई कहाँ औंधे मुंह आकर गिर जाए। प्रतीक और मनिका पीछे बने टिकट के दर्शक की तरह खड़े हुए टुकुर टुकुर सब देख रहे थे।
बेटा, इस भिखारिन की जान पहचान इतनी बड़ी अफसरनी से आखिर हुई कैसे?
वही तो मैं भी सोचूं कि ये एजी ओजी सुनोजी का उठना बैठना ऐसे लोगों में कैसे हुआ। पर जरा भाई को तो देखो, फटीचर है फटीचर। हाँ, मगर भाभी तो माँ लग रही है।
ये सुन मनिका और प्रतीक खीखी करके हंसते हैं।
अरे आप सब खड़े क्यों हैं, बैठिए ना, बैठिए।
और गुंजन किचन की ओर जाने लगती है, तभी शिखर उसके बीच में आकर खड़ा हो जाता है।
प्रतीक बेटा, वो उधर तो देख जरा, इस किराएदार और इस भिखारिन के बीच कौन सी खिचड़ी पक रही है।
ये बिना लगाम की घोड़ी शायद रात में आज फिर से कुटकर ही सोएगी। इतनी बार कहा है इससे दूर रहना, कहीं किसी बात का बुरा मानकर घर छोड़ गया तो उतनी कमाई से भी जाएंगे, फिर वो पैसा कौन देगा, उसका बाप। गुंजन जी, ये क्या कर रही हैं आप? आज तो संभल जाइए, कब तक ऐसा बचकानापन करती रहेंगी?
गुंजन शिखर को आंख निकालकर घूर कर देखती है।
आज आपके भाई आए हैं ना घर में, तो भी आप काम करने जा रही हैं। क्या हम इस लायक भी नहीं हैं? तो जाइए वहां बैठिए। गुंजन जी जाओ और आपकी राखी को एंजॉय करो।
गुंजन के लिए पहली बार किसी ने कुछ किया था, वो जानती नहीं थी कि किस तरह से रिएक्ट करे। शिखर गुंजन को कांधे से थामता है और दूसरी दिशा में भेज देता है।
ओ छिपकली, तमाशा देख लिया हो तो आओ मेरे साथ, किचन में जरा हाथ बटा दो।
और चंचल मटकती लरजती हुई उसके पीछू पीछू चल देती है।
बहना कैसी है तू? तू ठीक तो है ना? यूं ऐसे अचानक शादी कर ली कि मुझे तो मेरी बहन के ब्याह में एक चुनरी उड़ाने तक को नसीब नहीं हुआ।
गुंजन सार्थक के सवाल पर तुरंत साड़ी से अपनी कमर की चोटों को ढकते हुए कहती है,
भैया, वो बाबा चाहती थी मेरी शादी समय पर हो जाए और फिर अच्छा लड़का मिलने पर कौन बाप देरी करता है। प्रतीक जी इतने अच्छे हैं ना कि मुझे प्यार की कोई कमी नहीं है। एक बगीचे में लगे नाजुक फूल की तरह लाड करते हैं मुझे।
आप प्रतीक जी पेट पे मत मारिए, दर्द हो रहा है। आह, आह, माँ, आह।
और भैया, कभी मैं जरा सा भी बीमार हो जाऊँ ना तो ये मुझे अपने बिस्तर से जरा भी हिलने तक नहीं देते हैं कि तुम बस आराम ही करो। और मैं पागल आराम करती करती थक जाती हूँ। <laughs> इतने दीवाने हैं अपनी बीवी के। आह, मेरी कमर बहुत दुख रही है। माँ होती तो कहती बाम लगा दूँ क्या?
सुनो, मेरे लिए अभी मेरी पसंद का कुछ बना कर लाओ, मुझे आज का खाना पसंद नहीं आया है।
प्रतीक जी, पर मेरी कमर।
तोड़ दूंगा उसको, जुबान लड़ाई तो।
गुंजन डरते हुए किचन में जाती है और रात तक घंटों लगकर प्रतीक के लिए बनाकर लाती है। उसके शरीर में जरा सी भी ऊर्जा नहीं बची थी। वो टूटकर बेड पर आ जाती है। गुंजन को 104 डिग्री बुखार हो चुका था। वो ठंड से कांप रही थी।
प्र-, प्रतीक जी, थोड़ी देर एसी बंद कर दीजिए ना, मुझे बुखार हो गया है।
तो मरोगी तो नहीं ना? पर तुम तो चाहती हो तुम्हारी इस नौटंकी बीमारी के लिए मैं गर्मी में मर जाऊं। एसी पर अपनी मर्जी चलानी थी तो दहेज में लेकर आती ना एसी, तब तो खाली हाथ आ गई मेमनी सी शक्ल की।
और प्रतीक एसी नहीं बंद करता। अगले दिन गुंजन का बुखार चरम पर था। पूरा बदन गर्म होकर लाल हो चुका था। हाँ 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 हाँ, आराम करने का बहाना मिल गया रानी साहिबा को। अरे चलो उठो, घर का सारा काम पड़ा है। बुखार में तपती गुंजन तब भी बेचारी रोती हुई घर का सारा काम करती है।
कभी डांटते नहीं, फटकारते नहीं, कभी मेरी किसी बात पर उफ तक नहीं करते हैं ये। इतना चाहते हैं मुझे ये भैया, आप तो चिंता ही मत करो, मैं बहुत खुश हूँ।
स्वरा को गुंजन की किसी भी बात पर एतबार नहीं हो रहा था। गुंजन की बातें और सामने बैठे प्रतीक के रिएक्शन मिल नहीं रहे थे। हम्म, इतना प्यार करता है ये तुम्हें। Nice, very nice. इतना तो पता है सार्थक भी नहीं करता था, यानी सार्थक से भी सौ गुना पति मौजूद है धरती पर। और मुझे लगता था मेरा ही पति मेरा देवता है। <laughs> स्वरा गुंजन की निगाहों में देखती है। गुंजन की आंख से एक आंसू छलकने को था कि गुंजन उससे नजर बचाकर साफ कर लेती है और स्वरा की ओर देख सुंदर सा मुस्कुराती है। वो जगजीत साहब गाकर चले गए ना, आंखों में नमी हंसी लबों पर। बस दर्द सहकर मुस्कुराने वाले इंसान की जिंदगी ऐसी ही होती है। और उनकी एक खासियत देखना, वो जब मिलेंगे हंसते मिलेंगे। मगर आप लोगों में अगर जरूरत से ज्यादा कोई हंसता इंसान अगर दिखे तो उससे जरूर पूछना कि
वो जो इतना मुस्कुरा रही है, क्या गम है जिसको छुपा रहे हैं।
क्या छिपा रही हो तुम गुंजन? किस चीज से मुंह फेर रही हो? ये सब जो तुमने कहा वो सच नहीं है, तो फिर आखिर सच है क्या?
मैं जानती हूँ भाभी आप क्या सोच रही हैं, पर सच तो यही है। भले ही मैं अपनी कहानियों में ही प्यार जी रही हूँ, मगर मुझे उम्मीद है कि मेरे एक भी शिकायत ना करने की वजह से ही एक दिन प्रतीक जी मुझे समझ जाएंगे और शायद तब हमारे बीच सब कुछ ठीक हो जाए। उम्मीद पर तो दुनिया कायम है ना। मैं तो फिर भी बस पति के प्यार की उम्मीद में।
तभी वहां शिखर नकचड़ी चंचल के साथ आता है। शिखर के हाथ में ट्रे थी जिसमें राखियां, खीर, बर्फी, तिलक, नारियल और भाई बहन का ढेर सारा प्यार था। हाय हाय बेटा, तू इतना क्यों परेशान हुआ? बहू थी ना वो कर लेती, तू भी तो हमारा मेहमान ही तो है।
कभी इनको भी तो आराम मिले ना आंटी, और मुझे ये सब करना आता है, मैं तो अपने घर में भी करता था। अब बातों में समय मत बर्बाद करो और राखी बांधो।
गुंजन उठकर अपने भाई सार्थक को राखी बांधती है और मुंह मीठा कराती है। तभी सार्थक पीछे से लिफाफा निकालता है। देख तो प्रतीक, जरूर बहुत सारा कैश होगा, मजा ही आ जाएगा। इनके जाते ही बस तू झपट्टा मार लेना इस गधी से। गुंजन लिफाफा खोलती है तो उसमें और भी राखियां निकलती हैं।
भैया ये तो मैंने आपके पते पर भिजवाई थी ना?
हाँ छोटी, पर तेरा ये नालायक भाई खुद लापता हो गया था।
चुप करो तुम। वो गुंजन सार्थक को जेल हो गई थी, तब क्या राखी क्या दिवाली। और तो और मुझे अफसर बनता भी नहीं देख पाया बेचारा। मगर फिर ना जाने किसने इसको आजाद करा दिया, मैं नहीं जानती। जानती हूं तो बस इतना कि तुम बिन रस से भीगा जीवन भी फीका लगता था, तुझ बिन ताजी रोटी भी बासी लगती थी, तुम बिन ये जिंदगी जीते हुए भी आधी लगती थी। और स्वरा की आंखें नम हो जाती हैं। सार्थक उसे गले से लगा लेता है।
<laughs> राखी पर इन बातों को लेकर बैठ गए आप।
पर ये थाल में एक राखी और
वो चंचल भी मनाएगी ना राखी मेरे साथ।
ओ गॉड, तुम्हारे साथ? ओ नो, जिसे बनाने चली सैया वो बनना चाहे भैया। अरे भागो रे भागो।
चंचल तो सरपट भाग जाती है। तो अब शिखर स्वरा के सामने कलाई करता है। स्वरा उसे आश्चर्य से देखती है। शिखर ये
क्यों, क्या मैं आपके छोटे भाई जैसा नहीं हूँ? दीदी बांध दो राखी, मौका है, फायदा आपको ही है। हमेशा रक्षा करूंगा आपकी, छोटी मोटी तकलीफें तो छूने भी नहीं दूंगा, जैसे सार्थक जीजू को जेल से बाहर निकाला।
ये सुनते ही गुंजन, स्वरा, सार्थक सब शिखर को हैरान होकर देखते हैं।
<laughs> अब लुक मत दो, मैं कहानी सुनाता हूँ। कॉलेज में जब बच्चा जाता है तो वो कुछ ज्यादा बड़ा नहीं होता। उस समय अगर सीनियर उसकी मदद कर दे तो वो गिफ्ट जैसा लगता है। आपने मेरे लिए वो किया और फिर आपकी सफलता, आपका संघर्ष, मैं सब पढ़ने लगा और मैं आपका फैन बन बैठा दीदी। उस दिन जब आप कैफे में आई थी तो पीछे बैठा एक लड़का आपको घूर रहा था, याद है? जब स्वरा गाड़ी से उतरकर जाती है तो कॉफी गर्ल तो अंदर चली जाती है, मगर उसके पीछे बैठा लड़का उसे लगातार घूर रहा था। स्वरा को अजीब लगता है और वो सार्थक से मिलने जेल चली जाती है। ये स्वरा दीदी इतनी परेशान क्यों नजर आ रही हैं?
शिखर स्वरा का पीछा करता है तो सार्थक को जेल में देख हैरान होता है। स्वरा के जाने के बाद वो इंस्पेक्टर कुमार से सारी बात पूछता है।
और बेल इसलिए नहीं मिल रही क्योंकि इन्होंने जहां चोरी की थी वो शहर के एमपी की गाड़ी है और वो इन्हें नहीं छोड़ेंगे। अरे उस एमपी की ऐसी की तैसी, नाम बताओ।
नाम सुनते ही शिखर को हंसी आ जाती है और बाहर आकर अपने डैड को फोन करता है।
डैड, वो जरा आपके एमपी दोस्त को फोन लगाकर कहिए कि थोड़ा ठहर जाए, ईगो में आकर वो किसी मासूम का गला ना रौंदे। जेल के पीछे खड़ा आदमी मेरी मुंह बोली बहन का पति है, जो को मेरे आका, और कुछ? No dad, you are super cool.
और कुछ देर में कुमार के पास फोन आता है।
इंस्पेक्टर, छोड़ दो उस लड़के को, मैं कोई कंप्लेंट नहीं कर रहा। और हाँ, कागजी फॉर्मेलिटी में शाम में आकर करता हूँ, अभी जाने दो उससे। Okay sir.
और सार्थक यूं छूटकर स्वरा के पास आ जाता है। स्वरा की आंखें नम थी, सार्थक का गला तर था। प्रतीक और मनिका की आंखें फिर गई थी। प्रतीक बेटा, ये सब तो बहुत ही बड़े लोग लग रहे हैं, हम तो अब छोटे प्राणी लग रहे हैं। अब तो लगता है इनके आगे जमीन पर ही बैठना होगा। और मनिका और प्रतीक सकपकाकर जमीन पर बैठ जाते हैं, पर होश में आकर झट खड़े होते हैं। राखी बांधी नहीं और फर्ज भी अदा करने लगे तुम। भगवान ऐसा भाई सबको दे। तुमने तो ये करके अपनी राखी का कर्ज उतार दिया पगले। आज तुम नहीं, मैं दूंगी तुम्हें कुछ। मांगो।
हम्म, सच में मांग लो। <laughs> मैं थोड़ा लालची हूँ दीदी, अगले सेमेस्टर के लिए पढ़ा दो। इन लॉ वालों ने जान ले रखी है कसम से।
<laughs> मेरा बैक बेंचर भाई, thank you so much Shikhar. Swara Shikhar का चेहरा सहलाकर उसे राखी बांधती है। सार्थक भी शिखर के गले लगता है।
देखा स्वरा, इस बार भी मेरी अफसर बीवी की बदौलत ही बचा हूं मैं। <laughs> ऐसी बीवी भगवान सिर्फ मुझे ही दे।
गुंजन शिखर को देख मुस्कुरा रही थी।
छोटी, मेरे पास तो तुमको देने के लिए।
तभी शिखर सार्थक का हाथ खींचकर उसे अपने कमरे में ले जाता है।
जीजू, क्या मैं आपसे कुछ मांग सकता हूँ? हम्म, बोलो। मैं जानता हूँ गुंजन जी को अपने भाई से भी कुछ नहीं चाहिए होगा, पर फिर भी क्या आप उन्हें तोहफा दे सकते हैं?
शिखर सार्थक को एक सुंदर सी साड़ी का डिब्बा देता है।
पर मैं ये कैसे? जीजू, गिफ्ट ही तो है, कोई भी दे दे, सामने वाले का फायदा होना चाहिए बस।
और स्वरा भी आ जाती है।
देखो, तुम्हारा भाई मस्ती मस्ती में सब बातें मनवा लेता है। ठीक है, मैं गुंजन को ये दे दूंगा।
सार्थक बाहर चला जाता है।
चलो दीदी, इसी बहाने बेचारी गुंजन जी कभी तो नहीं साड़ी लेंगी। चलो बाहर चलते हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। वैसे कितना प्यार करते हो गुंजन से? जाते हुए शिखर से स्वरा कहती है तो वो तपाक से बोलता है,
शायद बहुत, शायद नहीं भी।
और शिखर ये बोल घबराकर स्वरा की ओर पलट जाता है।
वो क, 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 क्या बोली आ, आ, आप द, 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 दीदी?
क्या गुंजन की जिंदगी में आज का दिन कोई बदलाव लाने वाला था, या फिर कुछ रिश्तों के रंग कभी नहीं बदलते जो हमेशा मक्कारी में ही रंगे होते हैं? अफसर बीवी और इस कहानी के संगम के बाद अफसर बीवी को लेकर आप सबकी शिकायतें दूर हुई होंगी कि सार्थक को किसने निकाला। तो अब जब कहानी पूरी है तो इसे प्यार देने में कैसी कंजूसी। इसलिए कीप वॉचिंग love city. बताओ, कितना प्यार करते हो तुम गुंजन से?
दीदी क्या आप भी, वो शादीशुदा है और मैं कॉलेज का एक बच्चा हूँ। और वैसे भी गुंजन जी तो प्रतीक भैया की बीवी है, यानी मेरी भाभी।
अच्छा, क्या तुम ये सब मानते हो? क्या गुंजन तुम्हारे लिए सिर्फ गुंजन नहीं है? अगर नहीं है तो फिर जाने दो, शायद मैं ही गलत हूँ। पता नहीं क्यों मुझे तुम्हारी आंखों में वही बेचैनी दिखी जो प्रतीक की आंखों में होनी चाहिए थी। ओह, शायद मैं ही ज्यादा देख बैठी। सच कहा तुमने, तुम्हारे दिल में कुछ भी तो नहीं है, नहीं है ना शिखर?
हम्म हाँ कुछ नहीं।
स्वरा बाहर जाती है और सब फैमिली पिक लेने लगते हैं। अरे प्रतीक, आओ गुंजन के पास, आखिर तुम दोनों ही तो हमारे नए कपल हो, लव बर्ड्स। <laughs> प्रतीक, अब तुम ऐसे क्यों खड़े हो, जरा सा चिपकने वाला पोज दो। और प्रतीक गुंजन को बाहों में लेकर फोटो खिंचवाता है। उधर किचन में दूर खड़ा शिखर सब देख रहा था। उसके सीने में दर्द हो रहा था। वह अपना हाथ जोर से कांच के गमले पर मारता है जो गिरकर टूट जाता है और प्रतीक गुंजन से अलग हो जाता है।
I am sorry, वो मेरा ध्यान।
ये गमला मुझे बाबा ने दिया था, ये तोड़ दिया। हाय हाय, एक गमले के लिए शिखर बेटा से जुबान लड़ा रही है। बहू ऐसे मत कर, मेहमान है घर में। स्वरा सार्थक गुंजन से विदा लेकर चले जाते हैं और गुंजन टूटे गमले को छोड़ बिना कुछ आगे बोले उदास मन से अंदर चली जाती है। शिखर को गुंजन का उदास चेहरा देखकर गमले से ज्यादा टूटा महसूस हो रहा था।
ओह शिट, ये मैंने फिर से क्या कर दिया। हेलो अंबुज, भाई यार मुझसे गड़बड़ हो गई है यार, किसी खास की एक बहुत खास चीज मेरे हाथ से टूट गई। शिखर मेरे दोस्त, टूटी ही है, मिटी तो नहीं है। जब तक कोई चीज मिटती नहीं है तब तक टूटे हुए को तो जोड़ा जा सकता है। और हाँ एक बात और, टूटे हुए टुकड़े जब जुड़ते हैं ना तो वो पहले से खूबसूरत लगते हैं। और सुन, अब हमारे मिलने का समय आ गया है।
शिखर समझ गया था उसे क्या करना है और कुछ देर बाद गुंजन सारा काम करके जब अपने कमरे में जाती है तो उसे टेबल पर वही कांच का गमला जुड़ा हुआ दिखता है, जिसके हर टुकड़े के बाद एक रंग बिरंगा टुकड़ा लगा था जो उसे पहले से भी सुंदर बना रहा था। साथ में एक नोट भी लिखा था।
जरूरी नहीं हर टूटी चीज खराब होती है, अगर कोई जोड़ने का मौका दे तो उसे नए रंगों के साथ जोड़ देना चाहिए, उसके बाद वो पहले से भी ज्यादा निखर के सामने आएगी।
गुंजन नोट पढ़कर मुस्कुराती है। तभी वह देखती है कि दरवाजे पर प्रतीक खड़ा था। ये तो प्रतीक जी ने किया, शायद ही मन से कोमल और तन से कठोर हैं, इसलिए दिखाते नहीं हैं, पर प्यार तो ये भी मुझसे बहुत करते हैं। और गुंजन दौड़कर प्रतीक के गले लगती है। Thank you so much Prateek ji, thank you. बिन बोले आप काफी कुछ कर देते हैं। शिखर ये देख उदास होकर वहां से चला जाता है। अरे प्रतीक बाहर आ तो, जल्दी, तेरा दोस्त आया है। और प्रतीक बाहर जाकर देखता है तो वहां विक्रांत खड़ा था।
क्या बे नालायक, तूने शादी कर ली और मुझे बताया भी नहीं।
शिखर उनकी हंसी की आवाजें सुनकर आता है तो विक्रांत को देखकर चौंक जाता है।
विक्रांत तुम तुम यहाँ?
तुम इसको भी जानते हो? अरे ये लड़के है या फोन डायरी, हर किसी को ही जानता है।
<laughs> नहीं आंटी जी, वो इसके डैड और मेरे डैड दोस्त हैं, तो घर आना जाना रहता है। तो आजकल यहाँ रह रहा है तू, किसी हूर की तलाश में या फिर वैसे ही?
जस्ट शट अप यार, तू भी ना। मैं यहाँ पढ़ने के लिए रह रहा हूँ। वैसे भी अब मेरी हूर वूर में रुचि नहीं रही। अब लड़की बाजी की बजाय मैं तो बस सेटल होना चाहूँगा। क्या सेटल? अबे तू बस बाईस का ही है। खेल कूद, गर्लफ्रेंड वगैरह बना। अभी से जनाब सेटल होना चाह रहे हैं। अच्छा मैं तो यहाँ इनविटेशन देने आया था। हाँ, वो डैड ने आज शाम को घर में पार्टी रखी है। माधुरी की प्रोजेक्ट सक्सेस पार्टी रखी है। तो तू और भाभी इनवाइटेड हो।
बेटा, क्या हम लोगों ने गधे की लात मारी है जो हमको नहीं बुला रहा?
<laughs> नहीं नहीं आंटी जी, वो पार्टी सिर्फ़ बच्चा लोग की है। उसमें सीनियर सिटीजन क्या करेंगे?
सीनियर, अरे प्रतीक, इसको जरा मेरा आधार कार्ड तो दिखाना। मैं सिर्फ़ बत्तीस की हूँ बेटा।
अरे वाह, मैं छब्बीस का और आप बत्तीस की। <laughs> शुक्र है, आप प्रतीक से तो छोटी हैं। अच्छा आप सब इनवाइटेड हैं। और शिखर, तू तो खास कर दोस्त, तुझे मैं आज मेरी छोटी माँ से मिलाऊँगा। <laughs> क्यों नहीं क्यों नहीं?
सार्थक भाई ने जो साड़ी दी है वही पहन लो।
ये जान शिखर बहुत खुश हुआ। वे बेसब्री से शाम का इंतज़ार कर रहा था कि संध्या में गुंजन शिखर की दी हुई साड़ी पहनकर आएगी। तभी गुंजन के कमरे का दरवाज़ा खुलता है और वो मोर पंख नीले रंग की साड़ी पहनकर निकलती है। उसके बाल उड़कर उसके चेहरे पर आ रहे थे। वह झटक कर अपने बालों को उड़ा रही थी, मगर तभी उसकी जुल्फें उसे सता रही थी। उसका रूप चेहरे पर फैली मासूमियत देख शिखर से रुका नहीं जाता और वो उठकर गुंजन की ओर बढ़ता है। पीछे खड़े सब लोग दोनों को घूर रहे थे। जैसे ही वह गुंजन के करीब जाकर खड़ा होता है, गुंजन घबराकर सामने देखती है और उसके कदम लड़खड़ा जाते हैं। वह गिरने लगती है और तभी शिखर उसे बाहों में थाम लेता है। शिखर के दोनों हाथ गुंजन की कमर को लिपटे थे। दोनों की नज़रें एक दूसरे में गड़ी थी। दोनों के लबों पर हया की बोली थी। पीछे खड़े प्रतीक चंचल मनिका, गुंजन और शिखर को देखकर किलस रहे थे। तभी शिखर अगला कदम उठाता है और उसका हाथ गुंजन के चेहरे पर ले जाकर उसके गाल सहलाने लगता है।
उफ, ये जुल्फें कमबख्त सुंदर भी लगती हैं, मगर तंग भी बहुत करती है ना आपको। लाइए, मैं इन्हें जरा समेट देता हूँ।
और शिखर गुंजन के बालों को कानों के पीछे ले जाने लगता है। अचानक दरवाज़ा बजता है।
शिखर शिखर शिखर, क्या हुआ?
और शिखर होश में आता है तो देखता है कि वो अभी भी सोफे पर ही बैठा था और प्रतीक उसे आवाज़ दे रहा था।
क्या हुआ? कहाँ खो गए थे? यूँ एकटक कॉरिडोर के पायदान को क्यों घूर रहे थे?
ये सब शिखर का वहम ही था। दरवाजे की आवाज़ के साथ गुंजन आहिस्ता कमरे से बाहर निकलने लगती है। पहले वह एक कदम बाहर रखती है, शिखर की धड़कनें बढ़ रही थी। उसका दिल मुँह को आने ही वाला था कि तभी गुंजन चलकर आती है और वह पाता है कि उसने शिखर की दी हुई साड़ी नहीं, बल्कि एक आम सी लाल रंग की साड़ी बांधी थी। शिखर गुंजन को घूर कर देखता है।
मगर ये आखिर हुआ कैसे?
जी शिखर,
जी, आप कुछ बोले क्या? और चंचल के कमरे का दरवाजा खुलता है तो शिखर के होश उड़ जाते हैं। चंचल ने वही नीली साड़ी पहनी थी जो शिखर ने गुंजन के लिए ली थी। ये गोलमाल उसकी समझ से बाहर था।
ज्यादा तो मैं नहीं समझा, मगर मैं इतना जानता हूं कि इस त्याग की मूर्त गुंजन जी ने ही चंचल को ये दी होगी। सच कर तो ऐसे आई है जैसे परी लग रही हो। अरे बंदरिया लग रही है, बंदरिया।
कैसी लग रही हूँ शिखर?
बंदरिया।
क्या?
वो मेरा मतलब अगर जरा सी लाली, जरा सी गाढ़ी लाल लिपस्टिक और लगा लो तो शहर की लड़कियां बंदरिया लगेंगी तुम्हारे आगे।
ये सुनकर चंचल चने के झाड़ पर चढ़कर ऐसी चमचम करती तैयार होती है कि उसे देख शिखर को हंसी आ रही थी। गुंजन अपनी सादगी को अब भी ओढ़े हुए थी और सब विक्रांत के घर पहुंचते हैं।
आ गया आप सब?
सब अंदर आते हैं कि तभी प्रतीक को तो शराब खाना दिखता है और वो उधर को निकल लेता है। मनिका की नजर अपने जैसे ही किसी पर पड़ जाती है। गेस करिए कौन है? हम्म, आपकी अपनी पसंदीदा संतोष। संतोष अपने अंदाज में चटकीली साड़ी लपेटे खड़ी थी। पास में उसका पति खड़ा था। तभी वो मनिका को आते देखता है। तुम अभी भी यहीं खड़े हो? अरे सजनवा, तनिक मेरा पीछा छोड़ो और मर्द लोगों के बीच जाओ। क्या जब देखो लुगैया के पल्लू से बंद कर रहोगे? ये सुन उसका पति वहां से चला जाता है। अरे आपने उनको भेज क्यों दिया, मैं भी मिल लेती। अरे वो तो गड़बड़ कर देता ना मिलना। कैसी गड़बड़ी? वो हमारे सजनवा थोड़ा करेक्टर वासे स्लिपवा हो जाता है। वो थोड़ी सी पराई औरत को देख कर ना बात बात कर ली तो उससे जरा सी अपनी बीवी समझ बैठते हैं और फिर समझ रही है ना। <laughs> मनिका का तो सिर संतोष की बात सुन घूम गया था। आप सब कोई हमारी तरह सुंदर सुशील पतिव्रता बीवी थोड़ी होती है जो अपने पति के अलावा किसी को ना देखे। और संतोष तुरंत कनखी आंखों से अपने जेठ विनायक को घूर लेती है, ऊपर से नीचे तक। उफ, दिल जलता है तो चलने दो, आंसू ना बहाओ, उसे याद न करो। हाय क्यों बहन जी, लाओ ग्लास में से दो चार बर्फ का टुकड़ा ही डाल दो मेरे ब्लाउज में, ये ससुरा दिल जलना भी बंद कर दे। मनिका संतोष के पगलैट बातें सुनकर वहां से हट जाती है और प्रतीक के पास जाकर खड़ी हो जाती है। अरे जहर बातें हैं उस औरत की तो बाबू, लाला मेरे को भी एक पैक बना दे। और दोनों माँ बेटे मस्त मुफ्त की दारू खींचने लगते हैं। जब पति पत्नी का जोड़ा कहीं शामिल होता है तो पति उसे अपने साथ साथ रखता है, लेकिन गुंजन तो घर में अकेले ही घुस रही थी। तभी विक्रांत की नजर शिखर पर पड़ती है।
अरे शिखर फटाफटा, मैं छोटी माँ से मिलाता हूँ। छोटी माँ।
शिखर अंदर जाने लगता है तभी उसकी गुंजन से टक्कर हो जाती है और वह उसकी बाहों में आ जाती है। गुंजन सकपकाकर हटती है, तभी उसके बाल शिखर की शर्ट में उलझ जाते हैं और विक्रांत की छोटी माँ कसक का हाथ पकड़कर उसे शिखर के पास ले जाता है।
विक्रांत कुछ बोलता कि कसक बोल पड़ती है।
मैं समझ गई, ये तुम्हारे दोस्त है ना? कितना प्यारा जोड़ा है। देखो तो, वक्त की हर घड़ी दोनों को एक दूसरे के करीब करती जा रही है। अंबुज, जरा इधर तो आओ।
हाँ कसक, अरे वाह, एक और रोमांटिक कपल हमारी पार्टी में। तो मैडम, वैसे आपको अपने बाल सर की शर्ट में फंसाए रखकर घूमना है क्या पार्टी में?
गुंजन, शिखर बहुत बार बाल निकालने की कोशिश में एक दूसरे के सिर से टकरा जाते हैं। दोनों की नजरें हाथ सिर तो कभी उंगलियां मिल रही थी।
नहीं, मेरी बात तो सुनो आप सब।
और बाल निकालते हुए गुंजन जाने लगती है।
भाभी रुकिए, ये हमारी छोटी माँ कसक है। इनका आशीर्वाद और सिर पर हाथ पड़ते ही हमारी काया पलट हो गई। आप भी आशीर्वाद ले लीजिए, मगर जोड़े से।
<laughs> चुप करो तुम, इस पागल का बस चले तो मुझे संसार की छोटी माँ बना दे। अरे ये तो मेरी ही उम्र की है।
हाँ, मगर ओहदा आप वाला नहीं है। आओ दोस्तों।
और गुंजन झुककर कसक का आशीर्वाद लेने लगती है।
ओ हीरो, तू भी।
विक्रांत कसक को पागल बनाने के लिए शिखर और अंबुज को आंख मारता है, मगर क्या ये प्रैंक गलत जाने वाला था? शिखर भी गुंजन के साथ झुकता है तो कसक पहले ही उनको उठाकर उन दोनों का चेहरा सहलाती है और दोनों का हाथ एक दूसरे के हाथ में देती है।
सदा शिखर की सुहागन रहो और ये जोड़ा हमेशा ऐसा ही बना रहे।
ये सुनते ही गुंजन की आंखें फट गई थी। प्रतीक के हाथ से शराब का गिलास गिर जाता है और वो क्रोध में आकर गुंजन की ओर बढ़ता हुआ चिल्लाता है,
गुंजन मेरी पत्नी है।
और वह आकर शिखर और गुंजन का हाथ जोर से छुड़ाता है और शिखर को जोरदार धक्का देता है। क्या छोटी माँ के घर में भी प्रतीक और गुंजन के रिश्ते के बीच एक और युद्ध शुरू होना था, या कसक और अंबुज की प्यार की सीख गुंजन की जिंदगी का अंधेरा दूर करेगी?
प्रतीक शिखर को खींचकर हटाता है और गुंजन के साथ खड़ा हो जाता है। शिखर को प्रतीक का जोरदार धक्का लगता है और उसका सिर कांच पर जाकर बजता है। शिखर के सर से खून आ रहा था।
दोस्त अंबुज, ये तो प्रैंक गलत हो गया। वो छोटी माँ, वो क्या है कि गुंजन शिखर की नहीं, प्रतीक की बीवी है। हम तो बस थोड़ा आपके साथ मस्ती कर रहे थे।
कसक को शिखर के सर में चोट लगी देखकर प्रतीक और विक्रांत दोनों पर गुस्सा आता है।
अंबुज, ये विक्रांत तो बालक बुद्धि है, मस्ती कर बैठता है, मगर तुम तो अच्छे खासे बड़े हो यार, क्या तुम में भी बैल बुद्धि है? जश्न के रंग में ये कैसा भंग डलवा दिया। शिखर, तुम ठीक तो हो ना?
प्रतीक तो अपने नशे में ही सेट हो रखा था।
अरे छोटी डार्लिंग, तुम शिखर को छोड़ो, अब मुझको दो आशीर्वाद। ये मेरी बीवी है, मेरी ट्रॉफी, मेरे घर की औरत। उस शिखर की क्या लगती है जो वो हाथ पकड़ेगा? मैं पकड़ूंगा हाथ। ये देखो, देखो, तू भी देख शिखर। <laughs> तू भी देख गुंजन। अरे हाथ तो क्या, मैं इसकी कमर भी पकड़ लूं तो ये मना थोड़ी करेगी। मेरी बीवी है ये। प्रतीक होश में आओ, तुम बात को कहां से कहां लेकर जा रहे हो? चलो मेरे साथ उधर चलो। ना मेरे भाई, सबको तो दिखाना पड़ेगा ही ना कि ये मेरी पत्नी है। <laughs>
और प्रतीक गुंजन की कमर पर तगड़ी सी चिकोटी भर लेता है और उसकी कमर को मसलने लगता है।
आह,
माँ।
हाय, कितनी नरम मुलायम है मेरी बीवी की कमर।
प्रतीक बहाने से शिखर को जला रहा था, जैसे गुंजन सचमुच कोई ट्रॉफी ही हो कि ये देख, ये मैंने जीत ली है और तू लूजर है और मैं विनर। प्रतीक गुंजन को गोद में उठाकर इधर से उधर घुमाता है, तभी उसके कदम लड़खड़ा जाते हैं और वह गुंजन को जमीन पर धम करके गिरा देता है। कसक गुंजन को उठाने के लिए झुकती है कि तभी प्रतीक अब कसक से भिड़ने के मूड में आ गया था।
अरे सबकी छोटी डार्लिंग, जरा मुझको आशीर्वाद तो दो। लाओ, कहाँ है हाथ तुम्हारा? वैसे तुम खुद तो पिद्दी सी हो, फिर ये क्या छोटी माँ बने घूम रही हो? जिस दिन सच में इतनी बड़ी औलादें कर बैठोगी ना, उस दिन पता चलेगा कैसे बनते हैं माँ। जब ये कमर लचक जाएगी, ये रूप की चमड़ी फिसल जाएगी, तब पता चलेगा। <laughs>
ये सुन विक्रांत और माधुरी को जोर से गुस्सा आता है
प्रतीक, तूने अपनी हद पार कर दी है।
और वो जैसे ही प्रतीक के कॉलर पकड़कर उसे थप्पड़ मारने वाला होता है, तभी गुंजन जोर से चिल्लाती है, नहीं, वो मेरे पति हैं, उनकी ओर से मैं माफी मांगती हूँ, उन्हें मत मारिए प्लीज। कसक विक्रांत को मना कर देती है और प्रतीक का मीटर भी डाउन हो जाता है। उसने इतनी पी ली थी कि वो बेहोश हो गया था।
लो जी भाभी, अब बताओ आपके पति को उठाकर कहाँ रखना है? विक्रांत, प्रतीक हमारे मेहमान हैं, इन्हें ऊपर के कमरे में सुलाकर पार्टी कंटिन्यू करते हैं।
उधर माधुरी संतोष को आंख मारकर इशारा करती है और वो मनिका को बिजी कर लेते हैं। अब गुंजन पूरी तरह आजाद थी। लो, पति बेहोश, सास व्यस्त, और अब बहू करेगी डांस मस्त।
क्या नाच? ना बाबा ना, कसक जी मुझे नाचना नहीं आता। अच्छा अच्छा, घबराओ मत, तुम एक काम करो, कुछ ठंडा वगैरह पी लो। अब विक्रांत के पापा विनायक जी के पार्टी में शामिल होने का समय भी हो रखा है। वो तुम्हें ऐसे स्ट्रेस में देखेंगे तो विक्रांत की खैर नहीं। और शिखर, तुम अंबुज के साथ जाकर पट्टी करवा लो। शिखर अंबुज के साथ कमरे में जाता है।
तो कब से जुड़े हो इस कार्टून की फैमिली से तुम? कार्टून? <laughs> हाँ, थोड़े तो क्रैक हैं ये, अजीब लोग हैं। डैड कहाँ रहते हैं पता नहीं, कब रहते हैं पता नहीं। जो माँ है वो बेटे से पूरे टाइम चिपकी रहती है, इतना तो उसकी बीवी भी नहीं चिपकती। और जो बेटी है वो तो वाह वाह माशाअल्लाह है, एक से एक नमूने हैं नमूने। <laughs> ये घर भी ऐसा ही था। फिर कसक के यहाँ कदम पड़े और देखो अब सब फूल जहाँ एक साथ खिले ऐसी बगिया बना डाली है। वैसे उस घर में जब सब ऐसे ही हैं तो मन कैसे लगता होगा? और क्या सारे ही पेड़ खाज खुजली वाले ही हैं? क्या वो लड़की जिसकी वजह से चोट आई वो भी क्या?
शिखर शर्मा जाता है।
नहीं नहीं गुंजन जी, गुंजन जी तो गुलाब हैं गुलाब। वो बिना कांटों वाला गुलाब है, यानी जो चाहे आराम से चोट पहुंचा सकता है उनको। अच्छा, अगर उसकी चोटों की इतनी ही फिक्र है तो तुम क्यों नहीं उसको बचाने वाला कांटा बन जाते हो? हम्म, सोचना इस बारे में छोरे, ये इश्क नहीं इतना आसान। कभी फूल पर भंवरा बनना है तो कभी फूल का कांटा बन जाना है।
शिखर के मन में अंबुज की बातों ने घर कर लिया था। दोनों बाहर आते हैं। विनायक आ चुका था। हंसी खुशी का माहौल था। माधुरी अब भी कसक से ऐसे चिपकी थी जैसे कोई बेबी। तुम तो इस कसक से ऐसे चिपकी हो जैसे छोटी बच्ची हो। अरे छोटी बच्ची हो क्या जो इसे छोड़ ही नहीं रही?
अबे चल हट यहाँ से, अपने घर में बुलाकर मुझे बेइज्जत करना चाह रहा है। हट चल।
जब तुम माँ बनोगी ना तब तुम्हें पता लग जाएगा।
इसकी बातों से लग रहा है छोटी माँ, ये शायद माँ बनकर भी माँ न बन सके, क्योंकि माँ होने के माँ बनना नहीं, माँ जैसा महसूस करना चाहिए। चंचल माधुरी की बात से भयंकर चिढ़ जाती है और सबका शिकार एक ही होता है जिस पर अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन निकाली जा सकती है। वो थी गुंजन। गुंजन चुपचाप दूर काउंटर पर बैठी जूस पी रही थी।
ओह my God, ये पार्टी बड़ी ही बोरिंग हो रही है। मुझे तो मेरी मॉम को ढूंढना होगा।
और बहाने बहाने से आंख बचाकर चंचल गुंजन के जूस ढेर सारी शराब मिला डालती है। गुंजन बेखबर सी घूंट मारने लगती है, पर उसे अजीब स्वाद आता है। लेकिन मेहमानों के घर में शिकायत करना उसे भाता नहीं था, इसलिए वो बिना कुछ बोले पीने लगती है।
मॉम तुम कहाँ हो?
हेलो मॉम, कोई है?
अरे यार, इतने बड़े घर में उसे कैसे ढूंढे?
तभी चंचल की नजर कसक के कमरे पर जाती है, जहां ड्रेसिंग पर एक चमचमाता हीरो का हार रखा था। नियत से गिरी हुई चंचल वो हार चुरा लेती है। थोड़ी आगे चलती है तो उसे संतोष के कमरे से हंसने की आवाजें आ रही थी। वो झांक कर देखती है तो उसकी माँ मनिका और संतोष दोनों अपनी साड़ी बिछाकर तीन पत्ती खेल रहे थे।
अरे ये लगी मेरी दोस्तों की बाजी। बता मनिका, मेरे बादशाह से बड़ा है जो इसे मात दे।
मनिका अपने पत्ते खेलती है तो ये बाजी भी हार जाती है। अरे संतोष, ये दो सौ तो छोड़ दे, रिक्शा करके जाने के लिए चाहिए होंगे। हमारा ड्राइवर बेटा तो बेहोश होकर पीकर गिर गया है। दे देना बहन, ए बहन, ए तो माफ कर दे। संतोष मनिका के मुंह पर वो पैसे फेंक कर मारती है।
ले ले भिखारिन, कंगली कहीं की।
हाँ, और आइंदा मुझसे ताश में भिड़ियो मत। अपनी पंचायत की वर्ल्ड चैंपियन थी मैं ताश में। रम्मी, हाथ, तीन पत्ती, कुछ भी खेलेगी तो बिक जाएगी रे तू। ये सब देख चंचल अपना माथा पीट लेती है।
अरे मेरी जुआरिन माँ, तो यहाँ ये सब क्या कर रही है? तमाशा तो बाहर होने वाला है।
संतोष, मनिका, चंचल सब बाहर आते हैं। माधुरी चंचल के हाव भाव से एक चीज तो समझ गई थी कि उसने कुछ तो गड़बड़ की है। गाइस गाइस गाइस, ये पार्टी मेरी सक्सेस की है, तो यहाँ मजा भी मेरे अनुसार होगा। सो हाउस द जोश?
Hi ma'am.
How's the जोश?
Hi madam. <laughs>
आप सब यहाँ आ जाइए, एकदम खाली हाथ, जैसे हो वैसे के वैसे, और एक घेरे में खड़े हो जाइए। चंचल देखती है कि सब आ गए हैं, मगर गुंजन तो वहीं बैठ घूट घूट जूस पी रही थी।
अरे भाभी जी,
आप झूमे उससे पहले इनका ध्यान आप पर नहीं पड़ना चाहिए, वरना मेरा इंप्रेशन शिखर पर खराब पड़ जाएगा। थोड़ी देर झेल लो बस बस। और चंचल गुंजन को उठाकर वहां ले आती है। चंचल और गुंजन पास खड़े थे और बाकी सब सर्कल में खड़े हो जाते हैं। तो करना यह है कि इस खेल का नाम है जेब खाली करो, और जब भी मैं ऐसे बोलूंगी सबको अपनी जेब में से कुछ निकाल कर रखना है। जिसकी जेब से सबसे आखिर तक सामान निकलता रहेगा वो जीत जाएगा। माधुरी, मगर ये तो चीटिंग हुई ना, हम लड़कियों के पास जेब कहाँ से आएगी? अरे हम लड़की लोग अपना बटुआ उठाएंगे ना। अरे कसक बहुत माल है बटुए में, गेम लंबा चलेगा। चल चल। ए मनिका भिखारन, तेरे पास बटुआ है या तू भी गांव की आंटियों की तरह अपने दो चार पैसे ब्लाउज में रख लेती है, हैं? <laughs> संतोष तो मनिका को एक बार भी ऊपर जाने नहीं दे रही थी। लग रहा था शेर को सवा शेर ने ऐसा शिकंजा कसा है कि मनिका तो अब मेमना बन गई थी। और माधुरी गेम शुरू करती है। राउंड बाय राउंड गेम शुरू होना था। सब लड़कियां पर्स से लिपस्टिक निकाल कर रखती हैं तो सब लड़के रुमाल। फिर सबसे पहले जेब खाली होती है विक्रांत की। अरे रे विनायक जी, कितना सीधा लड़का है हमारा विक्रांत भी, देखो तो रुमाल के अलावा कुछ नहीं रखता। छोटी माँ, वो आज ही नहीं रखा, इसे पता था ना गेम खिलाऊंगी तो पकड़ा जाएगा भाई।
चल चल तू आगे खेल, बड़ी आई।
<laughs> हम्म, जेब खाली करो, जेब खाली करो। और इस बार विनायक जी भी बाहर हो जाते हैं। अगले राउंड में शिखर की जेब से सिगरेट निकलती है। ये देख गुंजन उसे घूर कर देखती है। शिखर शर्मिंदा हो गया था, तभी वह झट से उसे उठाकर तोड़ देता है।
ये बस गलती से कभी कभी। I am sorry, you all carry on decent ladies.
Vinayak Shikhar की ओर देख रहा था। शिखर पीछे आ जाता है। अब गेम से बाहर होने की बारी आई कसक की। सादगी से भरी कसक के बैग में इतना कुछ नहीं था, पर उधर संतोष, चंचल और मनिका के बैग से तो भर भर कर लाली पाउडर निकलते जा रहे थे और गुंजन के बैग से केवल हल्की छोटी बिंदियों के पत्ते। वो मुझे बिंदी लगाना बहुत पसंद है ना, इसलिए बिंदी लगाने के बाद ऐसा लगता है जैसे सारा श्रृंगार पूरा हो गया हो।
सच, आप पर जचती भी है बिंदी। हाँ, तुम्हें पसंद है क्या ये लड़की? नहीं नहीं, मैं तो बस बता रहा था। पसंद है तो वक्त रहते बोल देना। मैंने भी मेरे भीतर मेरी भावनाओं का दम घोंट दिया था।
विनायक नम आंखों से हंसती हुई कसक को देखता है।
मगर कैसे? वो शादीशुदा है अंकल। शादीशुदा होने में और शादी में खुश होने में दोनों में बहुत फर्क है यंग बॉय। गुड लक बच्चे।
और फिर मनिका भी बाहर हो गई। फिर से हार गई भिखारिन। हाँ, पहले जुए में खाली हुई, अब इसमें भी। <laughs> विनायक संतोष को घूर कर देखता है और वो चुप हो जाती है। अब खेल चंचल और गुंजन में बचा था। जेब खाली करो का ये आखिरी पड़ाव है। देखते हैं कौन जीतता है। मेरे बैग में अब सामान खत्म होने वाला है। मुझे हारना मंजूर है, मगर अगर वो हार बाहर आ गया तो मुझे यहाँ छित्तर पड़ेंगे। मुझे कुछ तो करना ही होगा, करना ही होगा। और चंचल अचानक सामने इशारा करती है। वो सीढ़ियों के पास मुझे एक परछाई नजर आ रही है, देखो वहां। सबका ध्यान उधर जाता है और चंचल फटाफट से हार निकालकर गुंजन के पर्स में डाल देती है। हमें तो वहां कुछ नहीं दिखा, क्या पता। चलो अब आगे खेलते हैं। और ये रहा आखिरी राउंड। ओह नो, मेरा बैग तो खाली ही हो गया।
मेरा भी सामान खत्म होने वाला है। एक मिनट, ये क्या? और गुंजन बैग से हार निकालती है तो सब हैरान हो गए थे। गुंजन का भी चेहरा सफेद पड़ गया था। छोटी माँ, ये तो बिल्कुल आपके हार जैसा है ना, जो डैड ने आपको दिया था। मेरी बहू ने फिर से चोरी करी। अरे कुलक्षणी, अरे नास पीटी, दूसरे घर भी नाक कटवा दी। गुंजन सुबकियां ले रही थी। मैंने चोरी नहीं की, नहीं की मैंने चोरी, मेरा विश्वास करिए आप सब। पर क्या सब गुंजन की बात मानेंगे या माँ बेटी मनिका और चंचल की ये कलेशी जोड़ी अपने मकसद में कामयाब हो जाएगी? एक मिनट, हाथ छोड़ो गुंजन का, ये हार मैंने ही उससे दिया था। क्यों चौंक क्यों रही हो चंचल? अरे ये तो तुम्हारी भाभी है ना, उसको इतना मान सम्मान मिलने पर खुशी नहीं हो रही क्या? पर तुमने ये कब दिया? सब तो यहीं खड़े थे। जरूर तुम इसे चोरी के इल्जाम से बचाने के लिए ऐसा कर रही हो। <laughs> चोरी जैसा शब्द तो तुम ही बार बार इस्तेमाल कर रही हो, ऐसा तो नहीं है कहीं मेरा हार ये तुमने ही? <laughs> चंचल सक पकाकर वहां से जाने लगी। एक मिनट, तुम्हारा भाई जो ऊपर सो रहा है उसके बिना ही जाओगी? हाँ, हमने मेहमानों को पार्टी देने के लिए बुलाया है, बेवड़ों की उल्टियां साफ करने के लिए नहीं। कसक के चेहरे पर इतना तेज आ चुका था कि वो लाचार बेबस छोटी माँ कोसों दूर निकल गई थी। अब कसक अपनों के लिए लड़ भी सकती थी और अपनों से भी लड़ सकती थी। चंचल वहां से चली जाती है। गुंजन सिर झुकाए, आंखों में मोती से आंसू लिए बस चुपचाप हाथ जोड़े खड़ी थी। मैंने चोरी नहीं की, मैंने चोरी नहीं की, मैंने चोरी नहीं की। कोने में खड़ी मनिका भी चुपचाप पर्स लेकर जाने लगती है, तभी उसे संतोष रोक देती है। ए चट्टी, बटुए में जो मेरे पैसे लिए घूम रही है वो निकालेगी या अभी लगाऊं संतोष का एक कनपुरिया स्टाइल का झापड़? एक पड़ते ही यूं यूं लट्टू की तरह घूमकर सीधे चंद्रयान बन जाएगी। होना फिर जाकर अपने चांद पर लैंड। <laughs> उप्स, तनिक मैं तो भूल ही गई कि तुझ जैसी के हिस्से में तो चांद नहीं आया होगा। मनिका भी चंचल के साथ ऊपर प्रतीक के कमरे में चली जाती है। गुंजन, हम जानते हैं सच क्या है, तुम घबराओ मत। चोर के चेहरे पर लिखा होता है कि वही चोर है, और तुम्हारे चेहरे पर तो इतनी मासूमियत है ना कि कोई देखे तो इस मासूमियत का दीवाना हो जाए। क्यों शिखर? और गुंजन के कंधे पर पीछे से हाथ आता है तो वो घबराकर पलटकर उसके सीने से लग जाती है। मुझे माफ करना प्रतीक जी, पर मैं नहीं जानती थी हार कहाँ से आया है। मैं चोर नहीं हूँ। वो प्रतीक नहीं शिखर था। शिखर ने भी गुंजन को बाहों में थाम लिया था। अंबुज और कसक गुंजन और शिखर को करीब देखकर एक दूसरे को थाम लेते हैं।
देखा कसक, दो प्यार करने वालों को रास्ता अपने आप मिल जाता है।
हाँ हाँ, दो प्यार करने वाले रास्ता अपने आप बना ही लेते हैं। तभी गुंजन देखती है कि वो शिखर था जो उसे लिपटा है, तो वो गुस्से में आकर उसे थप्पड़ लगा देती है। दूर रहिए मुझसे। गुंजन आधी नशे में थी और वहां से जाते हुए अपना रखा गिलास भी गुस्से में पूरी तरह खींच जाती है और प्रतीक के पास जाने के लिए सीढ़ियों में दौड़ती है। प्रतीक जी, मुझे प्रतीक जी के पास जाना है। तभी गुंजन का पांव लड़खड़ा जाता है और वो सीढ़ियों में गिर जाती है। ये देख शिखर को तकलीफ होती है, मगर कसक उसे मदद करने से मना कर देती है।
नहीं शिखर, कुछ कदम पर चोटों का लगना भी जरूरी है, वरना गुंजन कभी भी मलहम की ताकत और असर को नहीं पहचान सकेगी। आह, प्रतीक जी, दर्द हो रहा है।
गुंजन दर्द में लड़खड़ाती सी उसके कमरे तक जाती है, जहां प्रतीक भी जागा हुआ था और मनिका और चंचल भी वहीं बैठे थे। तीनों उसे घूर रहे थे।
खूब मान सम्मान मिला तुम्हारी वजह से हमको। अब मुझे और मेरे परिवार को एक मिनट भी यहाँ नहीं रहना है। चलो मम यहाँ से।
रुक जाओ, मैं भी साथ चलूंगी। मुझे अकेले छोड़कर कहाँ जा रहे हैं आप लोग?
रुक जा बेटा, बहू जैसे भी है उसे यहाँ अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। पर गुंजन तेरी ऐसी हालत में तुझे घर ले जाएंगे क्या? बाल बिखरे हुए हैं, आंख पर काजल फैला है, जा जाकर पहले मुंह धो ले। और ये सुनकर वो खुश होती है और कमरे में ही बाथरूम में मुंह धोने अंदर घुसती है। ये देख मनिका और चंचल मुस्कुराकर आंख मारती हैं और चंचल बाथरूम में जाकर पीछे गुंजन को धक्का मार देती है।
धप्पा भाभी। <laughs>
जिससे उसका सिर बेसन से टकराता है और वो बेहोश हो जाती है।
खेल खत्म, अब तुम यहीं पड़ी रहो। हाँ।
चंचल गुंजन को बाथरूम में लॉक कर देती है और सब हंसते हुए चले जाते हैं। शिखर, ये लोग बाहर गए पर गुंजन तो इसमें नजर नहीं आई। ये सुनते ही शिखर के चेहरे पर ढेरों चिंताएं आकर पसर जाती हैं। वो भागा भागा जाता है और देखता है कि बाथरूम में तो पानी गिरने की आवाज आ रही थी। शिखर दरवाजा खोलता है तो जमीन पर गुंजन बेहोश पड़ी थी। पानी से वह पूरी भीग चुकी थी।
गुंजन जी नहीं, कुछ नहीं हुआ, सब ठीक है, सब ठीक है।
शिखर ने गुंजन को बाहों में उठाया, तभी अंबुज कसक भी आ गए थे। शिखर गुंजन को बिस्तर पर लेटाता है, मगर गुंजन अपनी बाजुएं शिखर की गर्दन से लपेटे रहती है।
नहीं नहीं, मत छोड़ो मुझे, प्यार करो ना प्लीज।
शिखर मुस्कुराकर उसका चेहरा सहलाता है और कंबल उड़ा देता है। पर यह हुआ कैसे?
गुंजन जी तो शराब भी नहीं पीती हैं। ये सब उस चंचल और प्रतीक भैया का क्या धरा होगा। वो लोग गुंजन जी को सताने के लिए किसी भी नीचता की हद तक जा सकते हैं। कैसे जालिम लोग हैं यार।
गुंजन अब भी नशे में बड़बड़ा रही थी। तभी वह शिखर का हाथ खींचकर उसे अपने ऊपर गिरा लेती है और दोनों हाथों से उसका हाथ थामकर गाना गाने लगती है।
ओ, मैंने पी नहीं है जी, मैंने पी नहीं है, ज्यादा हो गई है। <laughs> कितने क्यूट हो तुम, है ना? मेरे भालू के जैसे। My cutie beauty honey bunny, Sweetu, Chhotu Motu, Guglu Guglu.
शिखर तो गुंजन का यह अंदाज देखकर ही दीवाना हो गया था, मगर वो जानता था कि गुंजन तो नशे में है।
ठंड लग रही है, बहुत ठंड लग रही है।
तुम हटो शिखर और सब बाहर जाओ। माधुरी तुम यहीं रुको, हम गुंजन के कपड़े बदलते हैं। माधुरी तुम्हारा सूट ले आओ कोई। सब बाहर चले जाते हैं और कसक और माधुरी उसके कपड़े बदल देते हैं। दरवाजा खुलता है, कसक बाहर आती है और शिखर को मुट्ठी में कुछ देती है, जो कि एक एस का लॉकेट था।
ये तुम्हारा है?
नहीं तो शायद इनके परिवार में से किसी का हो। अब वो कैसी हैं?
जाकर देख लो, रात भर तुमको ही ख्याल रखना है।
क्या?
नहीं, पर मैं कैसे? मैं तो एक लड़का हूँ। नहीं, मैं क्यों?
क्यों? प्यार नहीं करते इससे? तो ख्याल भी तो रखोगे। और सुनो, प्यार अगर कर रही हो तो टूट कर करना, प्रतिष्ठा के साथ करना, चाहे उस प्रतिष्ठा के लिए तुमको भूख से गुजरना पड़े या पानी में डूबना पड़े या फिर चाहे अंगारों पर भी चलना पड़े, मगर पीछे मत हटना, कभी नहीं।
कसक अंबुज का हाथ थामकर मुस्कुरा देती है और अब उस कमरे से बाहर आ जाते हैं। दरवाजा बंद हो जाता है। अब कमरे में शिखर था जो सामने सोफे पर बैठे हुए बिस्तर पर लेट रही गुंजन के चेहरे को लगातार घूर रहा था। तभी उसके पास उसके दोस्तों की कॉल आती है। हाय हनी, तुम तो मुझे भूल ही गए। पता है मैंने नई शॉर्ट ड्रेस ली है। मेरी फायर देखने के लिए कब मिल रहे हो हनी? हाँ तो उसकी फायर देखना और उस तंदूर में मैं और सैम बटर नान सेक लेंगे। हट, तू बता शिखर, फिर उस किराएदार वाली भाभी के और मजे लिए या नहीं?
कौन? गुंजन जी? वो अभी मेरे सामने ही सो रही हैं। क्या बात कर रहा है ड्यूड तू? तू तो स्टड निकला। वाह, तू उसे अपने बिस्तर तक ले आया।
ओ my God शिखर, तू और वो बहन जी भाभी एक साथ एक बिस्तर में? सब हो गया या सब होगा? <laughs> शिखर, खबरदार जो तुमने उस बहन जी को हाथ लगाया। तेरा कोई स्टैंडर्ड वगैरह है या नहीं? वो तो इतने ज्यादा कपड़े पहनती है कि तू कुछ करेगा तो शुरू करने से पहले ही सुबह हो जाएगी। दूर रहे उस बहन जी से। शिखर तो बस गुंजन का चेहरा देख रहा था। तभी उसका ध्यान दोस्तों की बातों पर गया और वो लाल पीला हो गया।
बकवास बंद करो। तुम्हारी नजर और सोच इतनी सड़ चुकी है कि हर औरत को उसके कपड़े और कपड़ों के अंदर झांक कर ही तुम बताओगे कि वो क्या है। अरे वो तुम सबसे अच्छी है जूली, तुम जानती ही क्या हो उनके बारे में? पता है, इनको चाहे कुछ भी कह दो, कुछ भी कर लो, पर कभी अपनों के खिलाफ नहीं बोलती हैं। और तुम और डॉली एक दूसरे को दोस्त कहते हो ना, मगर एक दूसरे की बुराई करते नहीं थकते हो। यह है तुम्हारा अपनापन। और सैम, तू स्टड बनना लड़की को बिस्तर तक लाना नहीं होता है, बल्कि लड़की को महफूज रखना होता है। अबे यार, प्रैंक कर रहा है ना तू? प्रैंक? <laughs> एक प्रैंक किसी के साथ क्या बुरा कर सकता है, ये तुम जैसे लोग कभी नहीं समझेंगे। मैं समझ गया, जहां औरत का सम्मान नहीं, ऐसी दोस्ती अगर खाक भी हो जाए तो क्या गम।
बदल गया है तो शिखर, आखिर ऐसा हुआ क्या है जो तू इतना बदल गया है? शिखर फोन रख देता है।
प्यार, हाँ हाँ हो गया मुझे आपसे प्यार, और कैसे ना होता। आज के जमाने में अपनी आवाज के लिए लड़ने वाली लड़कियों के बीच कैसे छिपकर रह रही हैं आप? इस तरह की लड़की जो अपनों की खुशी के लिए अपनी आवाज ही दबाने लग गई। कोई एक चोट देता है तो उसे मलहम तक नहीं मांगती। कोई इतना सीधा कैसे हो सकता है गुंजन जी?
शिखर अपने आप उठकर गुंजन के बिस्तर के बगल में आकर बैठ गया था।
मैं तो खुद ही खिंचा चला जाने लगा आपके करीब। अब आप शादीशुदा हैं, इसमें मेरा क्या कसूर? जानता हूँ एक शादीशुदा औरत से आशिकी लगाना पाप है, मगर अब मैं ये पाप कर चुका हूँ। अंजाम को जानता हूँ, मगर फिर भी इस आग में जलने को तैयार हूँ। हाँ, जमाना आपको अबला कहता होगा, मगर मैं कहता हूँ चट्टान है आप। एक ऐसी चट्टान जिसको नफरत के भालों से बार बार हटाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर तब भी वो प्यार करना, फ़र्ज़ निभाना नहीं छोड़ रही। अपने पति से प्यार करना नहीं छोड़ रही। बिंदी लगाई कसक ने एक मिनट रुको।
शिखर उठकर ड्रेसिंग से बिंदी लेता है और उसके माथे पर लगाता है। तभी गुंजन शिखर का हाथ थामकर खुद के सीने पर समेट लेती है और नींदों में कहती है,
मत जाओ ना, यहीं बैठो मेरे पास।
पूरी उम्र बैठूँगा यहीं आपके पास। जानती हो गुंजन जी, आप गुलाब हैं, जिसे हर कोई तोड़ना चाहेगा। उस गुलाब के चारों ओर रक्षा के लिए जो कांटे होते हैं, मैं वही कांटे बनूँगा आपके लिए। किसी को चोट नहीं पहुँचाने दूँगा आपको।
हम्म हम्म, प्यार करो ना, दूर क्यों हो?
और गुंजन उसे अपने चेहरे के पास खींच लेती है। शिखर की धड़कनें सारे हाईवेज पार कर चुकी थी। शिखर उसका माथा देखता है और हौले से उसे चूम लेता है। तभी वह पीछे हट जाता है।
नहीं, आप मेरी अमानत है। मुझे आपके तन से कोई लालच नहीं है गुंजन जी।
शिखर हटने लगता है मगर गुंजन उसका हाथ थामे रखती है।
मत जाइए ना प्रतीक जी, बोलो ना, आप क्यों प्यार नहीं करते मुझसे?
शिखर ये सुनकर किला उठता है और खींचता हुआ अपना हाथ ड्रेसिंग के कांच में ले जाकर मारता है।
प्रतीक प्रतीक प्रतीक! क्यों करती हो आप हमेशा प्रतीक से प्यार? मेरी ओर भी देख लो ना एक बार गुंजन जी। नशे में ही पुकार लो मेरा नाम, प्लीज़।
शिखर रोता हुआ गुंजन के पास आता है, उसके हाथ से खून बह रहा था। वो गुंजन के सीने से लगकर रोता है, उसका चेहरा हाथों में थामता है और अपना चेहरा उसके होठों के करीब लाता है।
कह दो ना एक बार शिखर, प्लीज़।
तभी गुंजन की आँख खुलती है।
शिखर जी?
क्या गुंजन और शिखर में बढ़ती है नजदीकियाँ लेकर आएगी एक नए रिश्ते का पैगाम? गुंजन शिखर का चेहरा अपने चेहरे के पास पाकर ज़ोर से चीखती है।
बचाओ बचाओ, ये आप ये आप क्या करने जा रहे थे? ये मेरा सिर इतना भारी कैसे हो रहा है?
वो गुंजन जी शराब की वजह से।
ये सुनते ही पूरी बात को जाने बिना गुंजन शिखर के जोरदार चाटा जमा देती है और उसे ज़ोर से धक्का मारती है।
आप मुझे चूमने वाले थे, मेरी नींद में होने का फ़ायदा उठाने वाले थे, और ये मेरे कपड़े, ये किसने बदले? मैं यहाँ कैसे आई? प्रतीक जी प्रतीक जी, बचाओ मुझे, बचाओ!
शिखर गुंजन को ऐसे देखकर घबरा जाता है।
गुंजन जी कुछ गलत नहीं हुआ। मैं अभी कमरे से चला जाता हूँ। आप याद करने की कोशिश करिए कि आखिर सोने से पहले क्या क्या हुआ था। मैं यहीं दरवाजे के बाहर खड़ा हूँ।
और शिखर दरवाजे के बाहर चला जाता है।
ये मेरे कपड़े क्या शिखर जी ने बदले? और मेरे कपड़ों पर ये खून कैसा? कहीं कोई ज़बरदस्ती तो नहीं हुई? ओह, मुझे कुछ याद क्यों नहीं आ रहा? पर मैंने तो आँख खुलने पर उनको मेरे इतने करीब पाया था। आह, माँ, ये मेरा सिर इतना भारी क्यों लग रहा है?
गुंजन को तभी ड्रेसिंग का टूटा कांच नज़र आता है। वो उठकर जाने लगती है तो उसकी टांगों में भयंकर दर्द होता है, क्योंकि वह सीढ़ियों से गिरी थी। मगर गुंजन किसी भी कीमत पर अपने ससुराल वालों के लिए खराब नहीं सोच सकती थी, इसलिए वो आँखों देखे पर विश्वास करती है और अपनी एक कहानी बना लेती है।
मैं समझ गई, कल रात को क्या हुआ था, मैं सब जान गई, याद आ गया मुझे। मुझे आखिरी चीज़ याद है कि मैं नीचे खड़ी थी, तभी पीछे से आकर शिखर जी ने मुझे गले लगा लिया था। उसके बाद उसके बाद हाँ, उसके बाद शायद वो मुझे सीढ़ियों में जबरदस्ती पकड़ कर लाए होंगे। कमरे में लाकर मुझे बेड पर फेंक दिया होगा।
ये लड़की चल, बड़ी मुश्किल से तो हाथ लगी है, ऐसे में भी तुझे छोड़ दूंगा क्या? प्रैंक कॉल के बदले में मुझे इतने दिन से एटीट्यूड दिखा रही है, अब आई ना बेलगाम घोड़ी मेरे काबू में। चलना बेबी, जरा लात मारकर तो दिखा, दिखा ना।
और गुंजन छटपटाती हुई कमरे से बाहर भागने लगती है। तभी शिखर उसका सर पकड़कर ड्रेसिंग में जोर से बजा देता है। आह, मेरा सिर, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो मुझे।
चुपचाप अपने कपड़े खोल, वरना वरना मैं।
नहीं नहीं नहीं। और शिखर गुंजन के करीब आकर उसकी साड़ी पकड़कर खींचता है और वो खुल जाती है। गुंजन चीखे जा रही थी। बचाओ, बचाओ मुझे प्रतीक जी, माँ जी, चंचल, कोई तो बचाओ। अरे कोई नहीं है क्या यहाँ? सबके सब हैवान हैं, सारे मर्द हैवान हैं, सब मुझे मेरी मर्जी के बिना छूते हैं। नफरत है, नफरत है मुझे सबसे। आह, मत छुओ ना, तुम्हारी ये खरोच मेरी आत्मा पर लगती है। मुझे किसी मर्द की छुआ नहीं बर्दाश्त, किसी की भी नहीं। शिखर हंसता हुआ गुंजन को बिस्तर पर धकेल कर उस पर टूट पड़ता है। मत करो, मत करो, मत करो, नहीं। इसका मतलब ये सब कल मेरे साथ हुआ, वो भी उस किराएदार ने किया। नहीं नहीं नहीं। गुंजन की दुनिया हिल गई थी। वो शिखर को एकदम गलत मान बैठी थी। वो भागकर बाहर जाती है और शिखर के सीने पर सैकड़ों वार करती है। गुंजन की कांच की चूड़ियां टूटकर शिखर की गर्दन में चुभने लग गई थी। क्या किया आपने कल मेरे साथ? क्या क्या क्या? मेरा पूरा बदन टूट रहा है, सिर फूट रहा है। दरिंदे हैं क्या आप? शिखर के मुंह से एक शब्द नहीं फूटता। ये जान गुंजन उसे कसूरवार मान बैठती है। तभी पीछे से आकर कसक गुंजन को थामती है और अपने सीने से लगाती है। श, बस चुप हो जाओ, शांत हो जाओ। आपने देखा ना इसने मेरे साथ क्या किया? एक बात जान लो शिखर जी, मेरी बेहोशी की हालत में आपने न सिर्फ मुझे नंगा किया है, बल्कि मेरी आत्मा भी नग्न कर दी आज। बस गुंजन, कोई तुम्हें नग्न नहीं कर सकता है। किसी ने तुमको नंगा नहीं किया है। शिखर तो तुम्हारा ख्याल रख रहा था, वो तो मैं और माधुरी थी जिसने तुम्हारे कपड़े बदले। और ये चोटें, मेरा भारी सर, और ये दर्द कैसा? ये चोटें तुमने खुद को दी है, कभी सीढ़ियों पर गिरकर तो कभी बाथरूम में गिरकर। कल तुम्हारी ननद ने तुम्हारे जूस में शराब मिला दी थी और वो खुद तो चले गए, पर चंचल ने तुमको बाथरूम में बंद कर दिया और तुम बेहोश हो गई। उसके बाद शिखर ने तुम्हारी देखरेख की। ट्रस्ट मी, तुम आज भी पवित्र हो। और अगर कोई भी तुम्हारी पवित्रता पर अग्नि परीक्षा मांगे तो कहना जग भला मुझे बुरा कहे। मेरे ईश्वर ने देखा मेरा पाक मन है, मुझे कोई अग्नि परीक्षा नहीं देनी। गुंजन कसक के बाद से हिल सी गई थी। वो बड़बड़ाती हुई बेसुध सी नीचे आती है और दरवाजे की ओर बढ़ती है। मेरी ससुराल वाली ये कैसे कर सकते हैं? नहीं, ये सच नहीं हो सकता। शायद एक गलत फहमी होगी। प्रतीक जी अपनी पत्नी को छोड़कर थोड़ी जाएंगे। शिखर, तुम ऐसे क्यों खड़े थे? तुमने कोई जवाब क्यों नहीं दिया?
क्या जवाब देता? आज मैंने पहली बार गुंजन जी को अपने लिए आवाज उठाते देखा। लगा जैसे वो जीना चाह रही हो। भले ही वो आवाज मेरे लिए थी, मगर उसमें चीख दर्द उनके लिए था। काश वो ऐसा एक बार फिर से करे और खुद के लिए आवाज़ उठाए उस घर में।
हम्म, हर चीज का एक सही समय आता है। जब तक माटी का कच्चा घड़ा आंच में पकेगा नहीं, तब तक वो खुद में पानी को कैसे समा सकेगा। गुंजन अभी पक रही है, पर एक दिन वो घड़ा बनकर सारी पीड़ा को शीतल मीठे जल में बदलकर तुम्हारे जीवन की राहत जरूर बनेगी। लेकिन तुम्हें बस हर कदम पर उसका कुम्हार बनना पड़ेगा। जाओ उसके पास। और शिखर दौड़कर गुंजन के पास जाता है।
चिंता मत करिए, मैं दूर ही रहूँगा। चलिए घर चलिए, अकेले आप चल नहीं सकोगी।
<laughs> जो हम अपनी दास्तां सुनाने लगेंगे तो आप रो देंगे। ये कदम कहाँ तक अकेले चले हैं। ओ मुसाफिर तुम क्या जानो। और गुंजन पैदल ही घर निकल गई। शिखर नम आंखों से बस गुंजन को जाते हुए देख रहा था।
आप थाम लें हाथ अगर इस मुसाफिर का, तो आपके हर दर्द की दास्ता को चूम लूंगा, आपका दुख भी चुनूंगा, आपके लिए मीठे ख्वाब भी बुनूंगा। मेरा हाल जान लो बस एक बार गुंजन।
उधर प्रतीक, मनिका, चेतन और चंचल क्रोध में बिलबिलाकर सामान इधर उधर फेंक रहे थे। तभी प्रतीक खाली शराब की बोतलों को फर्श पर फेंक रहा था। अब कैसे होगा भैया?
मेरी खुद की ये सोचकर हिम्मत फटी पड़ी है कि कैसे होगा।
दो मिनट बाद दरवाजे पर गुंजन आती है, पर अचरज की बात थी कि कोई उसे एक सवाल तक नहीं पूछता।
प्रतीक जी, कल आप लोग मुझे वहां छोड़कर क्यों आ गए थे?
प्रतीक उसे मुंह फेर लेता है। अरे तो बहुत चिंता की क्या बात थी, वो किराएदार था ना उधर, वो था ना तेरा ध्यान रखने को।
मॉम, मुझे तो लगता है कुछ ज्यादा ही ध्यान रख लिया शिखर ने उसका। देखो तो कितनी थकी हुई नजर आ रही है। भैया लगता है शिखर ने तो आपके हिस्से का भी ख्याल रख लिया है कल रात में। <laughs> ये ना कुल्टा भाभी है, कुल्टा। उप्स, गुंजन भाभी है।
गुंजन को कसक की बात तुरंत याद आती है, मगर अब भी प्रतीक कुछ नहीं बोलता। मनिका हंस पड़ती है। <laughs> अरे चंचल की तो आदत है मजाक करने की। क्यों चंचल? अरे शिखर तो हमारे घर जैसा है, अगर इधर उधर हाथ लगा भी दिया तो क्या हुआ, कोई दिक्कत थोड़ी है। अरे अच्छे घर का लड़का है, अमीर है, तू तो बिटिया बस उसे नाराज मत करना। अच्छा उसने कुछ किया तो बदले में उससे पैसे मांग लेना, मुफ्त में कुछ मत करना।
गुंजन के लिए ये आज तक की सबसे हिला देने वाली प्रताड़ना थी। वो मनिका को डबडबी आंखों से एक टक देख रही थी। किस माटी की बनी है ये औरत? माँ जी, छूने के लिए मैं पैसे मांग लूं तो सोने के लिए बंगला ले लूं? अरे मुझे छूने वाले की जान भी ले लूं तो भी ये शरीर वो कभी हासिल नहीं कर सकता।
आज पहली बार गुंजन ने ससुराल वालों के सामने आवाज उठाई थी। ये देख सब हैरान थे। गुंजन इस घर में इसलिए टिकी हुई थी क्योंकि उसने कभी मुंह नहीं खोला था।
ओ भाभी, तेरी तो आवाज कैसे निकल गई आज? तू मेरी मॉम की इंसल्ट कर रही है। नहीं चंचल, मैं किसी का अनादर नहीं कर रही। मैं कह रही हूँ कि औरत की देह की अगर कीमत लगाने पर उतर रहा है जमाना, तो माँ जी बेटे तो कंगाल हो जाएंगे ना।
प्रतीक अब पलटता है और गुंजन को घूर कर देखता है।
प्रतीक जी ने तो बिना मर्जी मुझे ना जाने कितनी बार नोचा है।
इनसे कितना पैसा लूं मैं माँ जी?
बदतमीज लड़की, तू पत्नी है मेरी।
इसलिए आपकी छुअन सह लेती हूँ, मगर किसी गैर की छुअन नहीं सह सकूंगी। आपकी सुहागन हूँ, आपकी ही रहूंगी मरते दम तक। पर ये देह बिकाऊ नहीं है प्रतीक जी, बिकाऊ नहीं है।
गुंजन रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है और बिस्तर पर सुबकियां लेती रहती है। ये कुछ बदली बदली सी लग रही है ना बच्चों?
ये शुभ संकेत नहीं है।
हाँ भैया, जिस काम के लिए हम इसे लाए थे वो हुआ भी नहीं। ऊपर से घर में एक इंसान का खर्चा और बढ़ गया। हाँ, हमारे कर्जदार हमसे वसूली की मांग कर रहे हैं और ये है कि जो असल सिरदर्द दे रही है। लगता है हमारी मुश्किल तो अब बैंक लूटने पर ही खत्म होगी।
उस शिखर के दिए पैसे भी खत्म हो गए, अब मांगे भी कैसे? वो तो किराया भी दे चुका है, किराया बढ़ा दे क्या?
मॉम, दो चार हजार से कोई फायदा नहीं। अब इस चिंदीपन से ऊपर उठकर कुछ बड़ा करना होगा, कुछ बड़ा गेम।
कैसा गेम भाई?
ऐसा जिसमें सांप भी मरे और लाठी का इस्तेमाल भी ना करना पड़े। कुछ बहुत बड़ा।
भाई बैंक लूटने का प्लान तो आप सीरियस तो नहीं ले गए?
<laughs>
सब हंसकर अंदर चले जाते हैं। बिस्तर पर पड़ी गुंजन के कंधे पर हाथ आता है और वो बिलख कर रोते हुए सीने से लगती है।
मैं आपके अलावा किसी आदमी के बारे में सोच भी नहीं सकती। मुझे किसी का भी छूना नहीं पसंद। नफरत है मुझे मर्द जात से, पर फिर भी आपका दिल दुखाया हो तो मुझे माफ कर दो।
जानता हूँ, पर मैंने आपके लिए कभी गलत नहीं सोचा। मुझे माफ कर दो।
शिखर की आवाज सुनते ही गुंजन उसके सीने से हटती है।
हर बार प्रतीक जी की जगह आप आके क्यों खड़े हो जाते हैं?
शायद इस जगह के लिए मैं ही बना हूँ गुंजन जी, वरना किस्मत दो अलग तरह के लोगों के रंगों को आपस में क्यों मिलाती।
जिसे आप रंग कह रहे हैं वो इस सुहागिन के लिए कालिक बन जाएगा शिखर जी। आपके यहाँ होने से मेरे लिए ये जीवन भार बनता जा रहा है। आप जो करना चाह रहे हैं वो संभव नहीं हो सकता। मैं प्रतीक जी की पत्नी हूँ। काजल नहीं इश्क है कालिख पिया, हजारों में किसी को तकदीर ऐसी मिली है एक रांझा और हीर जैसी, न जाने ये जमाना क्यों चाहे है लगाना। काजल नहीं इश्क है कालिख पिया, पिया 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 रे पिया रे पिया रे।
गुंजन फूट फूट कर रोने लगती है और शिखर मायूस होकर वहां से जाने लगता है।
ये मलहम आपके घाव के लिए थी। आपके अंदर के घाव अगर आप खुद ठीक नहीं कर सकती तो किसी को तो मौका दो। शायद वो इस कालिक को काजल बना सके, काजल बना सके। <laughs>
गुंजन पलट जाती है, उधर शिखर भी पलट जाता है। दोनों विपरीत दिशाओं में चलने लगे, जैसे नदी और आसमान, जो चाहकर भी ना मिल सके, पर दोनों के रंग बदलते रहते हैं हमारी इस कहानी की तरह। शिखर गुंजन की चुप्पी को हाँ समझकर मलहम लेकर उसको लगाने लगता है। गुंजन की चोटों में दर्द तो था ही, मगर शिखर का ये स्पर्श न जाने क्यों उसके मन के घावों को भी भर रहा था। शिखर और गुंजन आहिस्ता आहिस्ता भावनाओं में पिघलते जा रहे थे और एक दूसरे की बाहों में जा सटे। दोनों की गर्म साँसें धड़कते दिल भी एक दूसरे से लिपटे हुए थे। तभी अचानक गुंजन के जहन में आता है कि वो तो प्रतीक की सुहागन है। वो चौंक कर आँखें खोलती है। शिखर उसे अभी भी थामे हुए था।
दूर हटिए मुझसे, ये आपकी नीयत मुझे साफ समझ आ रही है कि आप चाहते क्या हैं। मलहम लगाने के बहाने अपनी मर्जी से मुझे छू रहे हैं, मुझसे लिपट रहे हैं। कल के आए हुए किराएदार ही तो हैं आप। मेरे इतने करीब आने का क्या हक है आपको? हाँ, मैं आपकी हकीकत जानती हूँ, सब समझ रही हूँ।
गुंजन जी, सब समझ रही हैं आप? अरे क्या समझ रही हैं मुझे आप? जो लड़की अपने आप को नहीं समझ सकी वो मुझे खाक समझ रही है। अगर आपको मन की आंखों से कोई देखता है ना तो वो सिर्फ मैं हूँ। आपका ये तन मेरे लिए केवल माटी है, आपका ये सीना मेरे लिए केवल मांस का लोथड़ा है, और आपकी ये काया, इसका कोई मोल नहीं मेरी नजर में, क्योंकि इन सबसे ऊपर आपकी आत्मा है। ये सोने का मन है जिसे मैं स्पर्श करना चाहता हूँ, आपकी देही को नहीं। मुझे समझने की बात कर रही है। आपको तो ये तक समझ नहीं आ रहा कि आपके मन में कौन बसा है और कौन नहीं।
शिखर जी, एक बात दिमाग में बिठा लीजिए कि ये मेरे गले में जो मंगलसूत्र है ना, ये प्रतीक जी की निशानी है और इसने मेरे मन का पूरा हिस्सा घर कर रखा है। इस मन को आपके स्पर्श की कहीं भी दरकार नहीं है। चाहिए यहाँ से, नहीं है, नहीं है आप मेरे मन में।
शिखर गुंजन के एकदम करीब जाता है और उसकी बाहें थामकर जोर से उसे अपने चेहरे के पास लाता है।
अच्छा नहीं हूं मैं, जरा सा भी नहीं हूं गुंजन जी। अगर नहीं हूं तो ये मेरे छूते ही आपकी सांसें गर्म क्यों होने लग जाती हैं? आपके हाथों के रोम खड़े क्यों हो जाते हैं? आपकी पलकें झुक क्यों जाती हैं? क्या ये हर किराएदार के लिए हो सकता है? बताइए मुझे, क्या मैं आपके लिए सिर्फ एक किराएदार हूँ? ये चीज आप मेरी आंखों में आंखें डालकर कहिए कि मैं आपके मन का जरा सा भी भाग नहीं हूँ। बोलिए गुंजन जी, अब आप नजरें क्यों चुरा रही हैं?
गुंजन शिखर की आंखों में देखती है और जोर से चीखती है।
हाँ हाँ हाँ, नहीं है मेरे मन में आपके लिए कुछ भी। लो, आपकी आंखों में देखकर बोल दिया, मेरे मन में केवल प्रतीक जी है, बस प्रतीक जी। अब छोड़ो मुझे।
झूठ, झूठ बोल रही हैं आप मुझसे, खुद से सिर्फ झूठ बोलती हैं आप। सच क्या है जानती हैं? चलो बताइए सच। प्यार करती हो उससे, अपने प्रतीक जी से प्यार करती है ना आप?
ये सुनते ही गुंजन का मुंह बंद हो जाता है और वो पलट और वो पलट जाती है। शिखर उसका हाथ पकड़कर अपने सीने पर लगाता है।
बस ऐसे ही खड़े रहना, एकदम ऐसे ही, हिलना नहीं, ना आंखें खोलना। अपने ये कुछ पल मुझे उधार दे दो गुंजन जी।
शिखर जी, आप क्या कर रहे हैं? प्रतीक जी ने देख लिया तो तूफान आ जाएगा।
बस जरा सा सह लो और यूं ही खड़ी रहो।
गुंजन शिखर के सीने पर हाथ लगाए खड़ी थी, उसकी आंखें बंद थी। शिखर दूसरे हाथ में थामी मलहम की कटोरी से मलहम निकालकर गुंजन की गर्दन पर हौले हौले नर्म हाथों से लगाता है और गुंजन की आहें निकल जाती हैं।
आह, शिखर जी, ये आप।
अब आप आंख बंद करके प्रतीक भैया को याद करिए। उनसे जितना प्यार करती हैं सब डाल दीजिए। मैं बस आपके जख्मों पर मलहम लगाता रहूंगा और एक लफ्ज तक नहीं बोलूंगा। आप बस उनका चेहरा उकेरिए।
शिखर गुंजन के माथे की चोट पर मलहम लगाकर अपना चेहरा करीब करता हुआ धीरे धीरे उसकी पलकों पर फूंक मारता है। गुंजन बेचैन हो रही थी। वह प्रतीक का चेहरा मन में उकेरने की हजार कोशिशें कर रही थी। गुंजन के मन पर जो चेहरा छपता है वो बार बार बस शिखर का होता है। कैसे उसने शुरू में तंग किया था, कैसे उसने चादर में लपेटकर उसे बचाया था, हर बार शिखर का चेहरा मन पर बनता है।
गुंजन जी, जख्म हरा है, मैं मलहम लगा दूं?
गुंजन अपने जहन में एक ही चेहरा बार बार आता देख पगला जाती है। वह घबरा कर आंखें खोलती है। शिखर समझ गया था कि वो उसकी ओर मुस्कुरा कर देखता है, पर गुंजन उसे धक्का मारती है।
क्या करना चाह रहे हैं आप? मेरी जिंदगी से चले जाइए आप, निकल जाइए यहाँ से। मैं भीख मांगती हूँ आपसे, चले जाओ यहाँ से।
इसका मतलब आपको कोई और चेहरा नजर आया है ना? नहीं प्यार करती ना आप प्रतीक से? बोलो गुंजन जी, बोलो। बोलती क्यों नहीं हो? बोलो ना।
और जबरदस्ती करने पर गुंजन शिखर को एक चाटा लगा देती है और बिलख बिलख कर रोती है।
मैं हाथ जोड़कर भीख मांगती हूँ, मेरी जिंदगी को नरक मत बनाइए, चले जाइए यहाँ से। मेरे पति को मुझसे प्यार है या नहीं, मैं इस सच के साथ जी सकती हूँ, मगर अपने पवित्र रिश्ते पर कलंक लेकर नहीं जी सकती, नहीं जी सकती, नहीं जी सकती।
गुंजन शिखर के सामने हाथ जोड़े हुए रोकर भीख मांग रही थी और शिखर मलहम थामे उसके जख्म भरने की विनती कर रहा था, पर अब उसने कदम पीछे ले लिया था। वो गुंजन के हाथ में मलहम की कटोरी थमाता है और पलटकर जाने लगता है।
उम्मीद है आप खुद ही अपने जख्मों पर मलहम लगा लेंगी। कुछ रिश्तों का बनने से पहले ही शायद बिखर जाना तय होता है। मैं आपकी जिंदगी नरक बनाने नहीं, बस इस नरक को फिर से जिंदगी बनाने की एक नाकाम कोशिश कर रहा था। खैर, मेरा जाना ही सही है।
और शिखर रोती हुई गुंजन को छोड़ अपने कमरे में जाकर बैग पैक करता है और देर रात बिना किसी से कुछ कहे घर छोड़कर चला जाता है। उधर गुंजन लैंप की लाइट कभी जला रही थी तो कभी बुझा रही थी और बार बार शिखर की बातें याद कर रही थी।
शिखर जी ने जो भी कहा था वो बस उनकी जवानी का जोश था, उसमें कुछ भी सच नहीं था, कुछ भी नहीं। मामला शांत होने के बाद मैं खुद जाकर उनसे बात करूंगी कि जो वो सोच रहे हैं वो बस आकर्षण है जवानी का और कुछ भी नहीं। अपनी पढ़ाई लिखाई पर ध्यान दे।
तभी पीछे से उसके कंधे पर हाथ आता है।
मैं जानती थी आप लौट आएंगे, मुझे भी आपसे बात करनी है।
वो पलटी तो वहां मनिका थी। कौन लौट आएगा? क्या बोल रही है? बावली हो गई है क्या? अच्छा सुन, कुछ पैसे की दरकार होगी महीने के अंत तक, तो बंदोबस्त कर। उस दिन गुंजन को मनिका का लालच हद पार लगा और वो अपने शरीर की कमजोरी देखकर इनकार करती है। पहली बार।
माँ जी, और पैसे देने की मेरी गुंजाइश नहीं है अब। अगर इनकी मांग यूं ही पूरी करती रहूं तो मेरे शरीर में खून का कतरा भी नहीं रहेगा। खून बेचकर कैसे पैसे दूं मैं इनको?
अच्छा, तो आखिर में निकल ही गई ना तेरी जुबान। ठीक है, तेरा ये जवाब मैं प्रतीक को बता दूंगी।
तू सो महारानी, सो जा, खूब सो। अच्छा जवाब दिया तूने। मनिका मुंह बनाकर चली गई। गुंजन को आवाज उठाकर आज पहली बार अच्छा लग रहा था। वे शिखर की बात याद करती है।
ये लो मलहम गुंजन जी, और आप खुद ही इसे अपने जख्मों पर लगा लो।
गुंजन सब पीड़ा भूलकर सो जाती है और अगले दिन उठकर तैयार होकर बाहर आती है। सब लोग इधर उधर लगे थे, मगर उनमें शिखर कहीं नजर नहीं आ रहा था।
शायद वो कमरे में होंगे।
पूरा दिन बीत गया, लेकिन शिखर गुंजन से नहीं मिला। अब वह उदास होकर सोने चली गई। रात भर बिस्तर पर करवट बदलते हुए वह बार बार शिखर को याद कर रही थी और उससे रहा नहीं जाता। गुंजन उठकर शिखर के कमरे के बाहर खड़ी हो जाती है।
रात काफी हो गई है, इस समय एक लड़के के कमरे में जाना सही होगा क्या? नहीं नहीं, ये गलत होगा।
गुंजन पलटकर दस कदम पीछे चली जाती है, मगर उसका दिल तो अभी भी शिखर के कमरे के किवाड़ पर ही अटका हुआ था। उससे रहा नहीं जाता और शिखर के कमरे में नॉक करती है। दरवाजा सीधे ही खुल जाता है।
शिखर जी, आप जाग रहे हैं? दरवाजा क्यों खुला है?
अंदर से कोई जवाब नहीं आता और वह बत्ती जलाकर देखती है तो कमरा एकदम खाली था, बिल्कुल गुंजन की जिंदगी की तरह। गुंजन हैरान थी यह देखकर। गुंजन टेबल पर एक चिट्ठी रखी देखती है और उठाकर पढ़ती है।
आप चाहती थी मैं चला जाऊं, तो मैं बहुत दूर जा रहा हूं आपसे। कुछ कहकर आपको मजबूर नहीं करूंगा कि आप भी बदले में मुझसे प्यार करें। बस आप खुश रहें, यही काफी है। हाँ, थोड़ा पागल हूँ जवानी के जोश में, गलतियां भी कर बैठता हूँ। एक गलती आपसे प्यार करने की भी कर चुका हूँ, एक सुंदर गलती। कितना करता हूँ ये नहीं बता सकता। हाँ, बस आपके बिना ये जिंदा जमीन भी अब बंजर लगने लगेगी, पर आपके हिस्से में हमेशा हरियाली ही आए गुंजन जी। आपका और आपसे बहुत दूर शिखर।
गुंजन की आंखों से आंसू नदी के बहाव से भी तेज बह रहे थे। वह नहीं समझ पा रही थी कि चार दिन के आए इस किराएदार ने आखिर ऐसा क्या बदल दिया जो उसे इतना फर्क पड़ रहा था। वो बिना कुछ बोले ही अपने कमरे में जाकर रोते रोते सो जाती है। अगले दिन वो उठती है तो देखती है कि रात भर वो शिखर की चिट्ठी को ही सीने से लगाए सो रही थी।
नया दिन है, जो मेहमान था वो अपनी जिंदगी में लौट चुका है, तो मुझे भी मेरी जिंदगी में फिर से लौटना होगा। कुछ नहीं सोचना, कुछ भी नहीं।
गुंजन चिट्ठी को अलमारी के बहुत अंदर रख देती है और शिखर को भूल जाने का फैसला लेती है। गुंजन तैयार होकर घर के कामों में लग जाती है। चंचल वो गया, चंचल वो गया, वो गया चंचल।
अरे मॉम, कौन चला गया?
हमारा बैंक, हमारा एटीएम, अरे हमारी कमाई का जरिया, हमारा किरायादार चला गया।
क्या शिखर चला गया? ऐसे कैसे चला गया? ओह शिट, नहीं यार मॉम, अभी तो मैंने गोल्डन फेशियल लेना शुरू किया था, सोचा चिकनी बनकर उस अमीर लड़के को फंसा ही लूंगी, पर वो चला कैसे गया अचानक?
अरे तीन महीने का किराया छोड़कर ही चला गया, ऐसी क्या बात हो गई भला? मनिका चंचल बात कर ही रहे थे तभी उनकी नजर रसोई में खड़ी गुंजन पर पड़ती है और दोनों गुस्से से उसके पास जाती हैं।
चंचल गुंजन का हाथ पकड़कर उसके बाल जोर से पीछे खींचती है और मनिका गर्म चिमटे से उसकी नाक पकड़ने की कोशिश करती है।
नहीं माँ जी, मैं जल जाऊंगी, ऐसा मत करो।
अरे मरती ही तो नहीं है तू, तेरी वजह से ही गया है ना वो किराएदार। तूने ही अपने लटके झटके दिखाकर फंसाना चाहा होगा।
और क्या मॉम, इस लालची को लगा होगा कि मेरा शिखर बाकी लड़कों जैसा होगा जो इन चीजों से पट जाएगा, लेकिन तुझे क्या पता कि उसे तो मेरी जैसी सादगी वाली लड़कियां ही पसंद थी और इसे उसने भगा दिया मॉम। हाँ,
रुला दिया ना मेरी बेटी को, करम जली, तुझे तो मैं बताती हूँ।
और चंचल उसके बाल फाड़ती है और मनिका गर्म चिमटे से उसका हाथ जला देती है। गुंजन रोते हुए कमरे में भाग जाती है। मैंने क्या किया था, मेरी क्या गलती, हर बार मुझ पर ये सजा क्यों दी जाती है इस घर में? अपनी बेटी के आंसू दिखे माँ जी को, मगर किसी और की बेटी को जब चाहे रुला देती है।
तभी उसे शिखर की आवाज आती है जो कि सामने मलहम लेकर खड़ा था।
बहुत जल रहा है ना गुंजन जी, ये लो मलहम।
गुंजन फटाक से उठकर उसके पास जाती है तो वह हवा होकर गायब हो जाता है। अब गुंजन को पूरे कमरे में हर जगह शिखर नजर आने लगता है जो हर बार छूने पर हवा हो रहा था। गुंजन शिखर की याद में रोते हुए बिस्तर पर लेट जाती है।
आज जब सचमुच मलहम की जरूरत है, आप मेरी कल्पना में आकर मुझे केवल सता रही हैं शिखर जी, पर क्यों याद आ रही हैं आप मुझे, क्यों क्यों? मैं नहीं चाहती आपको याद करना। हो इश्क में तेरे पूछो न हाल मेरा, नहीं लगता दिल तेरे बिना, नहीं लगता दिल तेरे बिना। धीरे धीरे चुपके से चोरी चोरी हुए इंतजार मुझे तेरा, धीरे धीरे चुपके से चोरी चोरी हो इंतजार मुझे तेरा।
और गुंजन रोते रोते सो जाती है। आगे का जबरदस्त ट्विस्ट अब देखेंगे अगले भाग में, इंतजार करिएगा। गुंजन के सामने दो रास्ते थे, एक दर्द का हाथ थामना और एक खुशी का हाथ थामना। प्रतीक जो हर समय उसे केवल लेदर की बेल्ट से मार तोहफे में देता था, वही शिखर हाथ में मलहम थामे उसे सुकून का स्पर्श देता था। अब आप बताइए, इनमें से कौन सही, एक पतिव्रता औरत जो नरक को जी रही है या एक गैर मर्द जो स्वर्ग का रास्ता दिखा रहा है? रंग बदलते रिश्ते को आगे देखने के लिए जुड़े रहिए love city से। Thanks for watching. Gunjan को अंदर से इतना टूटा लग रहा था जैसे कुछ बहुत खास चीज उससे छूट गई हो। वह समझ ही नहीं पा रही थी इस बेचैनी को। दूसरी ओर शिखर ने गुंजन की जिंदगी से मुंह फेर लिया था। वह अपने घर लौट चला था। यूं तो शिखर आधी रात के अंधेरे में पर केवल एक ही बस्ता टांगे सड़क पर अकेला चल रहा था, मगर वो एक बस्ता भी उस रोज पहाड़ से भारी लग रहा था, जैसे उसमें बिछड़न भरे ढेरों पत्थर किसी ने डाल दिए हों। तभी उसके बगल से एक बस गुजरती है और वो जैसे तैसे दौड़कर उस बस में चढ़ जाता है। शिखर सबसे पीछे जाकर खिड़की वाली सीट पर बैठता है और जेब से ईयरफोन लगाकर गाने सुनने लगता है। वह खिड़की पर हाथ टिकाए बाहर झांक रहा था। गुजरती हवा के हर झोंके से उसे गुंजन की उतनी ही याद आ रही थी। कैसे यही ठंडी हवा के झोंके गुंजन के चेहरे पर जुल्फे उड़ाया करते थे। उफ, कितनी परेशान हो जाती थी वो। कैसे काम करते समय गुंजन का साड़ी का पल्लू हवा के झोंके से उड़कर शिखर के चेहरे पर आ ढक जाता था। शिखर ये सब याद करता हुआ फोन में आओगी जब तुम साजना गाना बजाता है और गाना सुनते ही उसकी आंखों से टिप टिप आंसुओं की बौछारें बहने लगती हैं। सच ही कहा है किसी ने, प्यार करना जितना आसान है उससे कहीं ज्यादा मुश्किल उस प्यार से दूर जाना है, उसे भूल पाना है। देर रात को कमरे की खिड़की की आवाज से गुंजन की अचानक नींद खुल जाती है और वो चौंक कर उठती है तो पाती है बाहर तेज हवाएं चल रही हैं। यह जान वह भी खिड़की के पास चली जाती है।
गुंजन जी, हमारा मिलना तो कोई घटना जैसा था ना। मैं तो नहीं सोच कर आया था कि मुझे वहां एक टूटी बिखरी फिर भी एक मजबूत लड़की मिलेगी और मुझे उससे प्यार हो जाएगा। मेरी क्या गलती थी, क्या गलती थी मेरी? हे मालिक, खुश है ना तू, खुश है ना एक हंसते खेलते लड़के को यूं खराब करके? क्यों रचते हो ऐसी kahaniyan भगवान, जिसमें मिलना ही नहीं लिखा होता, क्यों रचते हो? अगर मेरे प्यार में अभी भी जरा सी भी जान बची है ना, तो ये हवाएं जो मुझे छू रही है, ये जाकर मेरी गुंजन जी के मन को भी छू ले। <laughs>
गुंजन खिड़की के पास खड़ी अपने विचारों में खोई हुई थी कि तभी तेज हवा का झोंका आकर गुंजन के चेहरे से टकराता है। उसकी उड़ती जुल्फें उसके चेहरे पर आ जाती हैं और जो हवा का झोंका शिखर को छूकर आया था वह सीधे उसके मन पर जा टकराता है। गुंजन अपने चेहरे से बाल हटाती है तो उसकी आंखें एकदम नम हो जाती हैं।
आह, ये एहसास, ये मुझे इतना बेचैन क्यों कर रहा है? लग रहा है जैसे मेरे सीने से सांस आनी ही बंद हो गई है। लग रहा है जाने वाला मेरी सांसें भी अपने साथ ले गया है। मेरे सीने में इतना दर्द क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है?
आओगे जब तुम साजना, अंगना फूल खिलेंगे, बरसेगा सावन, बरसेगा सावन, झूम झूम के दो दिल ऐसे मिलेंगे। आओगी जब तुम साजना, अंगना फूल खिलेंगे।
उधर शिखर की बस ब्रेक लगाती है, इधर गुंजन खिड़की बंद कर सोने चली जाती है। शिखर अपना बस्ता उठाता है और अपने घर चला जाता है। रात काफी हो चुकी थी, उसके डैड चौंक कर दरवाजा खोलते हैं।
शिखर बेटा, तू इतनी रात को अचानक, सब ठीक तो है ना बच्चे?
तूने कोई फोन भी नहीं किया बेटा?
क्या मैं अंदर आ सकता हूँ डैड? ये मेरा घर है ना अभी भी? अरे सन, ये पूछना होता है क्या? अंदर आ, पता नहीं कब निकला होगा वहां से। आ बैठना बेटा, बैग मुझे दे।
अशोक शिखर को सोफे पर बिठाता है। मैं खाना लगाती हूँ तेरे लिए।
<laughs> खाना रहने दो मिसेस सिंह, मेरा चेहरा देखकर आप पहचान ही नहीं होंगे ना कि मैं कितना थका हूं।
शिखर बेटा, मैं तो बस खाने के लिए।
एनीवेज डैड, मैं थक गया हूं, कमरे में जा रहा हूं। आपकी पत्नी की बातों से मेरी सारी भूख मर गई।
और शिखर कमरे में चला जाता है। जानकी की आंखों में आंसू थे। मैं तो बस उसकी फिक्र कर रही थी अशोक।
कोई बात नहीं जानकी, उसे वक्त लगेगा नॉर्मल होने में, तुम उदास मत हो।
और कितना वक्त लगेगा अशोक? उस बात को दस साल बीत गए हैं। दस साल से उसने मुझे मॉम तक कहकर नहीं बुलाया। जानकी रोते हुए अशोक के सीने से लगती है और वहीं से गुंजन शिखर दोनों की जिंदगी के रंग कुछ गायब से होने लगते हैं। गुंजन तो अब भी उस ससुराल में अपने भरे पूरे परिवार में थी। वह सुबह उठती है, तैयार होती है, अपने पति सास ससुर के लिए नाश्ता बनाती है, सबको खाता देख हल्का मुस्कुराती है, मगर वह अंदर से खुश नहीं थी।
मैं आज अपने कमरे में ही नाश्ता कर लेती हूँ।
गुंजन नाश्ते की प्लेट कमरे में ले जा रही होती है कि तभी उसकी नजर शिखर के कमरे पर पड़ती है और वह वहीं रुक जाती है। गुंजन से अब एक और भी नहीं खाया जा रहा था, वह खाना छोड़ देती है। दूसरी ओर शिखर अपने पेरेंट्स के साथ खाने के टेबल पर बैठा था, मगर वह थाली में बस चम्मच ही चला रहा था, कुछ खा नहीं रहा था। अशोक देखो तो।
शिखर, आखिर तुझे हुआ क्या है बड़ी? तू मेरा चैम्प बनकर गया था ना, तो इतना लूजर वाला चेहरा क्यों वापस लेकर आया है? सब ठीक है ना सन?
अशोक ने शिखर के कंधे पर हाथ रखा और शिखर फूट फूट कर रोता हुआ अपने बाप के सीने से लिपट गया।
नहीं डैड, मैं लूजर ही हूँ। मैं हार गया डैड, मैं हार गया। मुझे प्यार ने हरा दिया डैड। अब कुछ अच्छा नहीं लग रहा, उसके बिना सब फीका लग रहा है। ना मुझे कोई स्वाद महसूस हो रहा है और ना ही कहीं कोई रंग नजर आ रहा है। ये सब क्यों हो रहा है डैड, क्यों? मैं मर जाऊंगा उसके बिना डैड। शिखर नहीं मेरे बच्चे, नहीं, मरना नहीं है, लड़ना है, लड़ना है अपनी इस फीलिंग से। हार नहीं मानते मेरे चैम्प। तू कहे तो उस लड़की को तेरे सामने ला खड़ा कर दूं, इतनी औकात तो तेरे बाप ने बना ही ली है। नहीं डैड, हासिल नहीं करना, प्यार पाना है, साथ जीना चाहता था। यहाँ सीने के भीतर बहुत दर्द हो रहा है डैड, बहुत दुख हो रहा है। मुझे अपने सीने से ही लगे रहने दो डैड, प्लीज कुछ देर।
जानकी भी अपने बेटे को ऐसे दर्द में देखकर तड़प रही थी। आखिर माँ से ज्यादा किसने अपने बच्चे की पीड़ा महसूस हो सकती है। दिन बदलने लगे। गुंजन के पास तो सीने से लगाकर रुलाने वाला भी कोई नहीं था। उसकी बेरंग जिंदगी में वह बस एक मशीन बन चुकी थी। मनिका चंचल उसे दुनिया भर का ताना मारती रहती थी, मगर उसे एक भी सुनाई नहीं देता था। और फिर एक दिन गुंजन कमरे में अकेले सो रही थी। आधी रात बीत गई थी। अचानक उसकी आंख खुलती है और उसे अपने दरवाजे के बाहर से हंसने की और बात करने की आवाजें आ रही थी।
जिसमें से उसे एक जानी पहचानी आवाज सुनाई देती है, जिसे सुनकर बड़े दिन बाद गुंजन के चेहरे पर हंसी आई थी। आज फिर से दीवारों के रंग रंगीन हो चले थे।
ये आवाज तो ये आवाज तो शिखर जी की है, यानी वो लौट आए।
वह उठकर बाहर जाने लगती है पर रुक जाती है।
वो मुझे ऐसे सोचेंगे तो समझेंगे कि कितनी बेसब्री लड़की है, ऐसे ही बिखरे बालों में और रात के कपड़ों में उठकर बाहर आ गई। नहीं नहीं, उन्हें इस बात का एहसास भी नहीं होना चाहिए कि इन दिनों मैंने उनको कितना याद किया। वैसे भी ये सब गलत है। नहीं नहीं, ये जो भी है मैं मन के भीतर ही रखूंगी, पर एक बार उनको देखना तो कोई पाप नहीं होगा ना। बस थोड़ा सा पिलर की आड़ में से झांकने जितना ही देखूंगी, लेकिन थोड़ा ठीक से बाल बनाकर तैयार हो जाती हूँ।
गुंजन मुंह धोकर बाल संवार कर अच्छे से तैयार होकर बढ़ती धड़कनों के साथ अपने कमरे का दरवाजा खोलती है। दरवाजा खुलते ही हंसी की आवाज तेज होने लगती है।
<laughs> सच बता यार, ये बात सच है क्या? अरे हाँ, एकदम सच बात है यार।
प्रतीक जी बाहर ही हैं, मुझे उनके सामने कोई भी गलती नहीं करनी है। याद रखना गुंजन, आज बहुत दिनों बाद ठीक से सांस आ रही है, अच्छा लग रहा है, जल्दी बाहर चल।
और गुंजन सहमी सहमी नजरें झुकाए बाहर निकलकर पिलर के पास जाकर हॉल में झांकती है तो वहां पर प्रतीक, मनिका, चंचल और चेतन बैठे थे। सबके हाथ में शराब के गिलास थे। तभी वह बगल झांकती है तो वहां चार बड़ी दाढ़ी मूछ वाले मवाली किस्म के लड़के बैठे थे। गुंजन का चेहरा एकदम से फीका पड़ गया था।
शिखर जी, शिखर जी कहीं नजर क्यों नहीं आ रही हैं? तो वो आवाज किसकी थी?
तभी वह देखती है कि उन्हीं में एक लड़की की शिखर से मिलती जुलती आवाज थी, जिसे गुंजन थोड़ा धोखा खा बैठी। वह मायूस होकर पलट कर जाने लगती है, तभी उसे अपने पीछे चंचल खड़ी नजर आती है।
शिखर जी को ढूंढ रही थी आप भाभी? हाँ, चार दिन से भैया से नहीं मिली, उसकी तो चिंता नहीं हुई आपको, पर शिखर जी की बड़ी याद आ रही है। हम्म, ये लेटेस्ट न्यूज तो भैया को देनी ही पड़ेगी। नहीं चंचल, ऐसा कुछ नहीं है, मैं सोने जाती हूँ, आप सब पार्टी करो।
तभी चंचल उसका हाथ मरोड़ कर उसे रोक लेती है।
अरे तुम ही तो हमारी पार्टी हो छमिया। भैया ये रही आपकी बीवी, भाग रही थी, मैंने पकड़ लिया, अब बताओ क्या करे इसके साथ।
चंचल गुंजन को गर्दन से पकड़कर पूरी महफिल के सामने फर्श पर फेंक देती है। वहां बैठे शिखर के दोस्तों के मुंह से गुंजन के अस्त व्यस्त कपड़ों में से दिखते ही उसके पांव और कमर वगैरह देखकर पानी आ जाता है।
भैया कह रही थी कि पार्टी एंजॉय करो, अब इस बेजान माहौल में यही तो बताएगी कि पार्टी कैसे करते हैं।
मनिका भी हाथ में शराब का ग्लास थामे इन सब का आनंद ले रही थी। हाँ यार चंचल, वैसे भी इसने पैसे वैसे तो देने बंद कर दिए, कम से कम मजे ही करवा दे।
वैसे क्या मजे चाहिए मेरी इस बहू से? हाँ।
और चेतन गुंजन के सिर पर हाथ फेरता है। गुंजन को बहुत खराब लगता है। वह चेतन का हाथ झटक देती है।
ये लड़की, तेरी अकड़ अपने बाप के घर में छोड़ के आना था ना। ये घर हमारा है और यहाँ आए मेहमानों को खुश करने के लिए हम सब कुछ भी कर सकते हैं, तो तुझे भी कुछ भी करना पड़ सकता है, समझी? प्रतीक भाई, कुछ भी मतलब हमें कुछ भी मिलेगा क्या?
ये सुन गुंजन अपना सीना तुरंत ढक लेती है।
<laughs> बड़े नालायक हो तुम सब, वासना के कीड़ों, रुक जाओ, मैं सुहागरात की बात नहीं कर रहा था। <laughs> ये मेरी बीवी तो नाच कर दिखाएगी। नाच बसंती नाच।
हाँ नाच बसंती नाच। Come on Basanti, we want भाभी का नाच। <laughs>
और गुंजन जब नहीं नाचती तो प्रतीक अपना बेल्ट निकालकर उस पर दो बार मारता है। गुंजन वैसे ही अलग ही गम में जी रही थी। वह उठकर नाचने लग जाती है। ना भैया, मजा नहीं आ रहा, कुछ तो कमी है। हाँ समझ गई। चंचल अपने कमरे में जाकर अपना मेकअप बॉक्स लेकर आती है और उसमें से चटक लाल लिपस्टिक, रंग बिरंगे आंखों के रंग और ढेर सारा काजल और लाली उसके चेहरे पर पोत देती है। और हमारी भाभी पहनेगी ये वाली ड्रेस। गुंजन बिना कुछ कहे चंचल के हाथ से ड्रेस लेकर अंदर जाने लगती है, तभी प्रतीक उसका हाथ पकड़ लेता है।
अंदर कहाँ जा रही हो? यही बदलो सबके सामने। इसमें क्या शर्म, ये सब अपने ही तो हैं।
गुंजन चौंक उठती है। वह प्रतीक का चेहरा देखती है।
नहीं नहीं नहीं, बस बहुत हुआ, बहुत ज्यादा हो गया। मेरी आबरू को सरेआम खोल दो, ये मोल मांग रहे हैं आप मुझसे? नहीं प्रतीक जी नहीं।
मुझको ना बोलेगी तू अपने पति को? रुक, तू क्या तेरी माँ भी पहनेगी कपड़े तो?
और प्रतीक गुंजन का कांधे से कपड़े पकड़कर फाड़ देता है। वह रो रही थी मगर वहां बैठे सब लोग हंस रहे थे। देखो तो कैसे बिलबिला रही है मेरी बहू। <laughs> अरे पहन ले री।
मत करो, मत करो आप सब ऐसे, मैं हाथ जोड़ रही हूँ, ना करो यूं, ना करो।
और उधर शिखर के सीने में दर्द उठ रहा था।
हाँ गुंजन जी, आप ठीक तो है ना? ये कैसी बेचैनी हो रही है मुझे।
आज गुंजन का रिश्ता सचमुच काजल नहीं कलंक नजर आ रहा था। एक ही जिंदगी में कित, कितने रंग बदलेंगे ये रिश्ते। प्रतीक एक एक कर गुंजन के शरीर पर लिपटे कपड़ों को फाड़े जा रहा था। गुंजन खुद को बचाने की हर कोशिश में जुट रही थी।
यार प्रतीक, ये हमें भी करने का मौका दे यार।
मुफ्त में कुछ नहीं मिलेगा। <laughs> अरे यार ये लो दो हजार की पत्ती, तू एक बार हाथ लगाने का मौका तो दे।
प्रतीक हंसता हुआ गुंजन को उसके दोस्त की ओर धकेल देता है।
बचाओ मुझे माँ पापा, कोई तो बचाओ, प्रतीक जी प्लीज बचाओ।
और दोस्त जैसे ही हाथ लगाने लगते हैं तभी प्रतीक उसे धक्का मारता है।
हट यहाँ से, तुझे क्या लगता है मेरी बीवी दो हजार में बिकाऊ है? नहीं, कभी नहीं। भूल कर भी दोबारा हाथ नहीं लगाना। हंसी मजाक अपनी जगह और मेरी बीवी की इज्जत अपनी जगह।
और प्रतीक गुंजन को अपने सीने से लगाकर उसका माथा चूमता है।
घबराओ नहीं, मेरे होते हुए तुम्हें कोई भी हाथ नहीं लगाएगा। तुम मेरी बीवी हो, कोई गैर की जागीर नहीं कि कोई भी ऐरा गैरा तुम्हें छू सके। ये मेरे बेहुदे दोस्त पिछले एक घंटे से तुम्हारे बारे में उल जलूल बातें कर रहे थे, इसलिए मैंने सब नाटक किया ताकि इनको इनकी औकात दिखा सकूं। निकलो यहां से सबके सब, भागो।
और प्रतीक अपने आवारा दोस्तों को लात मार कर निकाल देता है। फिर प्रतीक बेटा, ये मेहमान थे ना,
बस, चुप एकदम आप। आप तो कुछ बोलो ही मत। बहुत हो गया आपका ये सासपना। अरे मेरी गुंजन कोई कठपुतली है क्या, जिसे हर कोई नचा रहा है? चार दिन से जब मैं इससे मिला नहीं था, तब मुझे पता चला कि मैं तो मेरी पत्नी से कितना प्यार करता हूँ।
गुंजन के कानों में प्रतीक के ये शब्द मिश्री से घुल गए थे। एक ही पल में वो अपने शरीर की चोटें और मन पर लगे जख्मों को भूल गई थी। वो शिखर का ख्याल भी मन से निकाल बैठी थी। वह प्रतीक की आंखों में देखती है और प्रतीक उसके आंसुओं को चूम लेता है। गुंजन उसे कसकर गले लगाती है।
जाओ गुंजन, कपड़े बदल लो। आज के तमाशे में मैं तुम्हें बहुत तकलीफ दे चुका हूँ। मुझे माफ कर दो गुंजन, माफ कर दो। <laughs>
नहीं प्रतीक जी, नहीं नहीं, आप हाथ मत जोड़िए।
गुंजन नहीं, मुझे आज मत रोको। यही वो हाथ है ना जो तुमको चोट दिया करते थे। इन्हें जोड़ने दो तुम्हारे आगे। प्यार देने की जगह मैंने तुम्हें हमेशा अपनी हवस दिखाई है, पर आज से सब बदल जाएगा, सब कुछ।
गुंजन की आंखों में दुनिया के सारे रंग, सारी चमक आ चुकी थी। गुंजन आंसू पोंछकर कमरे में जाने लगती है और पलटकर प्रतीक को देखती है। प्रतीक उसकी ओर मुस्कुराकर उसे फ्लाइंग किस देता है।
जान, मेरे लिए बस तुम ही काफी हो।
गुंजन के जाने के बाद प्रतीक अपने घर वालों को घूर कर देखता है।
इसे अगर किसी ने कुछ बोला ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, कोई भी नहीं, समझे सबके सब।
मनिका, चेतन, चंचल सब डरकर शांत हो जाते हैं। गुंजन आज जमाने बाद खुश थी। वह अपनी सबसे पसंदीदा साड़ी निकालती है और तभी उसका फोन बजता है जो कि शिखर का था।
Gunjan ji please pick up the phone. Gunjan ji, मेरा मन बेचैन हुआ जा रहा है।
हेलो हेलो शिखर जी।
गुंजन जी कैसी हैं आप? पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे आप ठीक नहीं हैं। ये आपकी आवाज को क्या हुआ? सब ठीक तो है?
हम्म।
नहीं, कुछ तो गड़बड़ है। मुझे नहीं लगता आप सच बोल रही हैं। मैं आ रहा हूँ वहां आपसे मिलने। जो भी दिक्कत होगी हम मिलकर उससे लड़ लेंगे। मैंने कहा था ना गुंजन जी, आपका हर जख्म मेरा जख्म है। मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगा, आप फिक्र मत करो।
शिखर जी रुको, मेरी बात सुनो। यहाँ आने की कोई दरकार नहीं है। समझ आ रही है मेरी बात? मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश। अब से सारे दुखों का अंत हो गया है। आज प्रतीक जी ने कहा वो मुझे बहुत प्यार करते हैं और एक पत्नी के लिए यही दुनिया की सबसे बड़ी खुशी होती है जो मुझे कोई दूसरा आदमी नहीं दे सकता। मेरे पति ने आज मेरा माथा चूमते हुए मेरी झोली में सारी खुशियां डाल दी हैं। मैं खुश हूँ। आपको मेरी फिक्र करने की कोई दरकार नहीं है। आप अपनी पढ़ाई और अपने परिवार की चिंता करिए। और हाँ, आज के बाद इस नंबर पर दोबारा कभी कॉल मत करिएगा। गुंजन आपकी जिंदगी में ना कभी आई थी ना कभी आएगी। समझ आई मेरी बात?
और गुंजन ने एक सांस में सब कहते हुए एक झटके में फोन रख दिया। उधर चिंता में डूबे शिखर के हाल के बारे में एक बार उसने पूछा तक भी नहीं। शिखर के कानों में बार बार गुंजन के मुंह से लिया प्रतीक का नाम गूंज रहा था। दर्द के मारे शिखर के कदम लड़खड़ा जाते हैं। वह जमीन पर बैठकर सीने को भींचते हुए दर्द में रो रहा था, विलाप कर रहा था।
जानता हूं मैं, आप मेरी जिंदगी में नहीं आएंगी, पर बार बार मुझे इस बात का एहसास दिलाकर मुझसे जीने का भ्रम भी क्यों छीन लेती आप? क्यों गुंजन जी, क्यों क्यों क्यों?
क्यों? ओ!
और उधर गुंजन अपनी पसंदीदा साड़ी लेकर सीने से लगाकर खुश होकर झूम रही थी। क्या खूब नजारा है। एक प्यार में तड़प कर मर रहा है और एक हद से ज्यादा प्यार करके मरने को तैयार है। गुंजन तैयार होने लगी। वहां फर्श पर पसरे हुए शिखर के कानों में फोन की घंटी बजती है। वह काट देता है। फिर से फोन बजता है और वह झल्ला कर उठता है।
क्या है, समझ नहीं आता क्या? बात नहीं करनी, फिर क्यों बार बार मुझे फोन कर रहे हो?
तभी उधर से शिखर की दोस्त तारा का फोन आता है। हाँ हाँ दोस्तों, मैं ही हूँ आप सबकी तारा। उस जालिम समाज ने जो तवायफ बना दी थी वही तवायफ तारा। क्या हुआ, मुझे पहचान नहीं रहे हो आप सब? मेरा चेहरा भूल गए या मेरा नाम? ओह, तो आप में से कुछ ही लोग मुझे जानते हैं। ऐसे ना करो दोस्तों, मैं इसी परिवार का हिस्सा रही हूँ। आप सबकी अपनी पसंदीदा कहानी तारा एक तवायफ की व्यथा में आई थी मैं, अपने प्यार को ढूंढने, और उस प्यार को ढूंढते ढूंढते कितने लोगों के बिस्तर से होकर गुजर गई। और फिर मेरी जिंदगी में हर्ष आया। हाथ थाम कर उसने मुझे अंधेरे से बाहर निकाला। और एक तवायफ कभी किसी की पत्नी, किसी की बहू और एक सुहागन बन सकती थी, इस सपने को सच कर दिया। आज मैं आई हूँ आप सबके बीच ऐसे ही दो प्यार करने वालों को इस जालिम दुनिया की टॉर्चर से बचाने के लिए, शिखर को उसके प्यार तक पहुंचाने के लिए और गुंजन की आंखें खोलने के लिए। तो आइए इस सफर में आपके साथ तारा भी चलती है रंग बदलते रिश्ते की कहानी के अंदर।
हेलो, कौन?
हेलो शिखर, मैं बोल रही हूँ तारा।
तारा, तुम? तुमने किस नंबर से फोन किया है?
वो सब छोड़ो, मैंने तुम्हें एक बहुत ज़रूरी बात बताने को फ़ोन किया है। वो तुम जिस लड़की से प्यार करते हो वो खतरे में है। जाओ जल्दी उसे बचा लो शिखर।
क्या बोल रही हो तारा तुम ये? मेरी उससे अभी बात हुई थी, वो अपनी जिंदगी में बहुत खुश है। पर एक मिनट, तुम्हें गुंजन के बारे में कैसे पता?
अरे दो रात पहले तुम ही शराब के नशे में मुझे फ़ोन करके अपनी पूरी प्रेम कहानी सुनाई थी। कौन है गुंजन, क्या करती है, कितने साल की है, उसके पास कितनी साड़ियां हैं, किस किस रंग की, कब कब वो खुले बाल करती है, रोटी बनाते समय बांध लेती है, उसकी नेल पेंट का रंग से लेकर उसकी लिपस्टिक का शेड सब सुन चुकी हूँ। वो कहाँ रहती है, तुमने उसके पता बताते हुए पिनकोड भी बता दिया था। तुमको याद नहीं होगा, दीवानों की यही हालत होती है। ये सब छोड़ो, अभी तुम उसे बचाने जाओ जल्दी।
बचाऊं? मगर किससे?
मैं माला ताई से मिलने तवायफ खाने में गई थी। वहां मैंने गंगा ताई को एक आदमी से बात करते हुए सुना था।
गंगा ताई? पर वो तो जेल चली गई थी ना?
हाँ, पहुंची हुई औरत है, जैक जुगाड़ से निकलकर आ गई है और जो मैंने सुना वो तुम्हें जानना बहुत जरूरी है। तारा छिपकर सब देख रही थी। गंगा एक भीखू नाम के आदमी से बात कर रही थी। नई लड़कियां जब तक आएंगी नहीं तब तक कस्टमर कैसे बढ़ेंगे?
मैं जरा सा सैर पर क्या निकल गई? यहाँ की तवायफें सोची कि शेरनी के इलाके में मन मुताबिक राज कर लेंगी, पर नहीं, अब मैं फिर से तवायफ खाने की नींव रखूंगी मेरे दम पर। पर फ्रेश माल आएगा कहाँ से?
गंगा ताई, मेरे पास है माल, हमारा एक कर्जदार है। आ, क्या नाम है उस छोकरे का? हाँ प्रतीक। उसने भर भर के हमसे कर्जा लिया हुआ है। आज उससे लेन देन की बात करनी है। उसने कहा था कि कर्जा नहीं उतार सकूंगा तो जो चाहे ले लेना। तो पिछली मीटिंग में उसने अपनी बीवी को जुए में लगाया था।
उस रात जब गुंजन छोटी माँ के घर पर रह गई थी तो प्रतीक और मनिका चंचल घर तो लौट आए थे, मगर जुआरियों और बेवड़ियों की तलब मिटती कहाँ है। बेटा सारे पैसे खत्म हो गए हैं।
चिंता मत करो मॉम, मेरे पास जुगाड़ है एक। आज एक बड़ा जुआ खेल लेते हैं। मैं बड़ी पार्टी बुलाता हूँ आज, और तू तो है ही तीन पत्ती एक्सपर्ट, हरा देना उनको।
और प्रतीक गंगा ताई के आदमी भीखू और उसके तीन दोस्त को घर बुला लेता है। सब लोग बैठकर जुआ खेलने लगते हैं, पर प्रतीक का परिवार सारी बाजी हार जाता है।
सारे पैसे, अंगूठी वगैरह तो तू हार ही चुका है। अब ये घर बचा है, इसे दाव पर लगाकर खेलेगा क्या? नहीं नहीं, घर नहीं, ये घर हमारे नाम नहीं है। मैं जुए में उससे बड़ी चीज दाव पर लगाता हूँ, मेरी बीवी।
ये सुनकर भीखू और मनिका दोनों की आंखों में चमक आ जाती है। चंचल बेटिया, कोड़ियों की छोकरी लाखों के भाव चली भी जाएगी तो क्या गम है। हाँ, ये सही दाव खेला प्रतीक बेटे तूने तो, प्राउड ऑफ you. और सब एक बाजी फिर से खेलते हैं, मगर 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 महाभारत का वही दृश्य एक बार फिर दोहराया गया और प्रतीक जुए में अपनी बीवी गुंजन को हार गया था।
आज मैं जा रहा हूँ, मगर मैं और मेरा आदमी तेरी बीवी उठाने जल्दी आएंगे। गंगा ताई तेरी बीवी जैसी चिकनी लड़की ही ढूंढ रही है धंधे के लिए। अगर धंधा चल पड़ा तो तुझे बख्शीश अलग से देंगे। <laughs> चलो भाई लोगों।
प्रतीक के चेहरे का रंग उड़ा हुआ था। परेशान क्यों है बेटा, देख घर तो बच गया ना, और बीवी का क्या है, नहीं ले आएंगे, तू परेशान मत हो।
मैं परेशान इस बात से हूं कि गुंजन इस बात के लिए मानेगी थोड़ी, और अगर वो पुलिस तक चली गई तो?
और अगर पुलिस को पता ही नहीं चला तो? भैया मेरी बात सुनो, हम सब कुछ प्लानिंग से करेंगे।
और प्लान सेट कर हंसते हैं। तभी दरवाजे पर गुंजन आ गई थी। एक बार इससे पैसे मांग कर देखती हूँ, अगर ला देगी तो तो बच जाएगी, वरना तो बन जाने दे इसे तवायफ। हाँ,
वैसे भी शी इज जस्ट वेस्ट ना भैया। तारा ये सब बात सुनकर हैरान थी। ये पता तो मेरे दोस्त शिखर की प्रेमिका गुंजन का ही है, यानी कि ये लोग वहीं जा रहे हैं। हे माँ, ये क्या अनर्थ होने जा रहा है? मुझे शिखर को बताना ही होगा। जल्दी करो शिखर, हमारे पास समय बहुत कम है।
तारा की बात सुनकर शिखर के हाथ पांव फूल चुके थे।
उनके गुंजन जी के पास पहुंचने से पहले मुझे वहां जाना होगा।
तुम चिंता मत करो, मैंने हर्ष को तुम्हें लाने भेज दिया है, वो बस दरवाजे पर आता ही होगा।
शिखर तेजी से बाहर भागता है और हर्ष भी बाहर गाड़ी लेकर आ चुका था। वो हर्ष के साथ गाड़ी में बैठ जाता है।
तो आशिक भैया चले बचाने भाभी को, चिंता मत करो शिखर, गुंजन को कुछ नहीं होगा।
गुंजन तैयार होकर बाहर आती है तो बाहर एकदम अंधेरा था।
प्रतीक जी, ये सब क्या है? मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, इतना अंधेरा क्यों है?
<laughs> अंधेरा नहीं जान, ये तो रोशनी की शुरुआत है, जरा सा आगे तो आओ।
गुंजन खुश होकर आगे कदम बढ़ाती है कि तभी पीछे से उसकी आंखों पर पट्टी आ जाती है और उसके दोनों हाथ भी बांध दिए जाते हैं। सरप्राइज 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 भाभी, ओहो बड़ी सुंदर साड़ी पहनकर आई हो तुम तो, पर ये तो मुझ पर अच्छी लगेगी ना। प्रतीक बत्ती जला देता है और चंचल गुंजन की साड़ी वहीं खोल देती है।
नहीं नहीं, क्यों कर रही हो आप सब ये ऐसे? नहीं मेरे कपड़े।
गुंजन की आंखों पर पट्टी थी। घर में भयंकर अंधेरा था, तभी उसकी दुष्ट ननद चंचल के हंसने की आवाज आती है।
सरप्राइज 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 भाभी।
और सारी बत्तियां एक साथ जलती हैं। घर के दरवाजे से भीखू और उसके तीन आवारा दोस्त मुस्कुराते हुए अंदर घुसते हैं। गुंजन चंचल की बात सुनकर छटपटाकर प्रतीक को ढूंढती है, मगर आंख पर पट्टी होने से वह तो कुछ देख ही नहीं सकती थी।
प्रतीक जी, प्रतीक जी, मुझे डर लग रहा है, कहाँ हैं आप?
प्रतीक गुंजन को छटपटाता देख बहुत खुश हो रहा था। वह उसके मजे लेना शुरू कर देता है।
हाँ जान, इधर ही तो हूं मैं। मेरी आवाज का पीछा करो और आ जाओ मेरे पास, फिर तुमको एक सरप्राइज मिलेगा।
प्रतीक वही है, ये जान गुंजन की जान में जान आती है। मनिका, चेतन, चंचल सब गुंजन को देख हंस रहे थे।
मेरे पति है ना यहाँ पर, बस अब मेरे पास चाहे ये आंखें भी ना हो, ये हाथ पैर, बोली कुछ भी ना हो, तो भी मेरे प्रतीक जी बनेंगे मेरा सहारा, मेरी आंखें।
और गुंजन प्रतीक की आवाज को फॉलो करने लगती है।
हाँ थोड़ा और आगे आओ, मैं यहाँ हूँ बेबी।
और प्रतीक भीखू के पीछे जाकर खड़ा हो जाता है।
हाँ और अब चली आओ पास मेरे, थोड़ा और, थोड़ा और।
गुंजन इठलाती सी प्रतीक की ओर बढ़ती है और सामने खड़े विशाल भीखू को पकड़ लेती है।
कहा था ना, मेरी तो आंखें आप ही हो। <laughs>
भीखू गुंजन की कमर पर हाथ फेर रहा था और वह शर्मा रही थी।
प्रतीक जी, ये सब यहाँ नहीं, अगर माँ जी या बाबा ने देख लिया तो हाय दैया, मुझे तो लाज आ रही है।
और ये सुन प्रतीक भीखू को आंख मारता है। भीखू दांत फाड़ता हुआ गुंजन की कमर पर जोर से चिकौटी काट लेता है।
इश।
और वो भीखू की आगोश में आकर जैसे ही उसके कांधों और बाजुओं पर अपना हाथ रखती है, उसे कुछ अजीब लगता है।
ये प्रतीक जी तो नहीं है, मैं उनका शरीर पहचानती हूँ, ये मेरे प्रतीक जी नहीं है।
अरे बाबा मैं ही तो हूँ, वो तो रात रंगीन होने की वजह से शायद ज्यादा जोशीला लग रहा हूँ।
नहीं नहीं नहीं, तुम प्रतीक जी नहीं हो।
गुंजन जैसे ही पट्टी खोलने को थी, प्रतीक का इशारा पाकर भीखू उसे उठाकर अपनी गाड़ी में पटक देता है और गुंजन का पत्ता कट जाता है। चंचल मौके का फायदा उठाकर गाड़ी में जाकर गुंजन को तवायफ के कपड़े पहनाकर लाली पाउडर खूब चुपड़ देती है। मोटे मालदार कस्टमर को ही कमरे तक लाना भाभी। उप्स, भाभी नहीं, एक्स भाभी हो तुम तो अब। <laughs> I miss you love. Chanchal Gunjan के गले लगती है, गुंजन रोने लगती है। गुंजन को जो विश्वास था कि एक रोज उसका पति उसे जरूर प्यार करेगा, वह विश्वास भी अब नीलाम होकर बिक गया था।
क्यों कर रहे हो आप सब ऐसे? पैसे के लिए मेरी जान, पैसे के लिए। पैसे के लिए हम तो किसी की भी चड्डी तक बेच सकते हैं।
और गुंजन का इमोशनल विलाप देख भीखू अपने लोगों को इशारा करता है और वो गुंजन की गर्दन में एक इंजेक्शन घुसा डालते हैं।
भाई अब इससे इसे सुनाई दिखाई तो सब देगा, मगर धीरे धीरे इसका शरीर सुन्न होता जाएगा।
उधर प्रतीक, मनिका, चंचल, चेतन सब झूम झूम कर शराब पीते हुए गुनगुना रहे थे।
ला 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 ला, अरे भाभी का कट गया पत्ता, भैया लगाए हैं सुट्टा। <laughs> वाह भैया वाह, बिना लाठी का इस्तेमाल किए ही सांप भी मार दिया और मरा हुआ सांप बेच भी दिया। तुम तो जीनियस हो, जीनियस। अब आगे का क्या प्लान है?
आगे का प्लान? <laughs> अभी तू इंतजार कर थोड़ा सा।
उधर शिखर को लेकर हर्ष जितनी फास्ट हो सकता था उतनी फास्ट गाड़ी चला रहा था। तभी शिखर के पास तारा की कॉल आती है।
हाँ तारा, कुछ खबर मिली?
शिखर, जहां भी हो गाड़ी वहीं रोको। मेरा मानना है कि पुलिस की रेड पड़ने के बाद तो गंगा ताई तवायफों को उसी जगह तो रखेगी नहीं, मगर हम लोगों का एक गुप्त ठिकाना था जहां नई लड़कियों को रखते थे।
तो तारा तुम अभी उसका पता भेजो।
वो मैं मेरी जान भेज चुकी हूँ। शिखर चिंता मत करो, हर्ष है ना, उसके होते तुम्हें देर नहीं होगी। हर्ष पता मिलते ही गाड़ी को रॉकेट के माफिक उड़ाता है। उधर भीखू के दोस्त लोगों ने गुंजन को अपने बीच बिठाया हुआ था और उसकी आंखों पर पट्टी होने का पूरा फायदा उठाते हुए कभी उसके सीने पर हाथ मार रहे थे तो कभी कमर पर। बेचारी गुंजन बेबस सी बस चीख रही थी और चिल्ला रही थी और तभी भीखू को सामने से गाड़ी आती हुई नजर आती है। टकराने से घबराकर भीखू जोर से गाड़ी रोकता है। सामने खड़ी गाड़ी का दरवाजा खोलता है और उसमें प्रतीक निकलता है। उसे देख सब हैरान थे।
अबे ये बुड़बक यहाँ क्या कर रहा है? इसकी बीवी के साथ तो हिसाब बराबर हो गया था ना।
क्या प्रतीक जी आ गए आप? प्रतीक जी देखना, अब वो तुम सबको सबक सिखाएंगे। प्रतीक जी बचा लो मुझे, इन बदमाशों ने आपकी पत्नी को अपवित्र करना चाहा है।
ए, चुप चुप एकदम। कै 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 कितना प्रतीक जी प्रतीक जी करती है तू। एक बात भेजे में घुसा ले, तुझे कोई क्या पवित्र करेगा? तू तो गरीब है और इस देश में गरीब की कोई पवित्रता नहीं होती, पैसे की पवित्रता होती है। पैसा फेंका तो सब पवित्र, ना तो कपड़े भी फटेंगे, आदमी नंगा भी होगा। <laughs> बेच दिया है मैंने इनको इसी पैसे के लिए। सौदा कर चुका हूं तेरा, सुना तूने? अब दोबारा चैचे चैचे करी ना तो ये लोग तुझे कसाई खाने में भेज देंगे।
गुंजन की आत्मा हिल गई थी। उसके पति ने सचमुच अपनी पत्नी का सौदा किया था।
अपना हिसाब बराबर हो गया ना? गंगा ताई को बोलना, इससे चिकनी लड़की आपके पूरे कलेक्शन में नहीं होगी, और वो भी इतने सस्ते में मिल गई। <laughs>
गुंजन कुछ और करती कि तभी उस दवाई का असर शुरू होता है और गुंजन का शरीर हल्का सुन्न हो जाता है।
प्र, त, ए, प्र, त, एक, मुझे, मुझे
मत बेचो। भीखू गाड़ी आगे चलाता है और उस पते पर पहुंच जाता है। तभी एक और गाड़ी आती है जो शिखर की थी।
एक्शन टाइम हो गया यंग मैन, क्या बोलता है, लगा दे पंच। ये कहानी इस हीरो की है, इसलिए तुम स्टीयरिंग संभालो और मैं इन मच्छरों को।
भीखू और उसके दोस्त गुंजन को गाड़ी से निकाल कर ले जाने वाले ही थे, तभी शिखर उनके सामने आ खड़ा होता है।
जो जहां है वहीं खड़े रह जाओ, तुमको पता नहीं है अब तुम्हारे सामने मौत खड़ी है, इस लड़की को छोड़ दो। मौत, वो भी पिद्दी सी। <laughs> भाई तू जा वरना पिट विट जाएगा।
ये सुन शिखर अपनी मुट्ठी भींचता है और भीखू के मुंह पर एक पंच मारता है, पर भीखू हिलता भी नहीं है और वो शिखर को अच्छे से कूट पीट देता है। शिखर का चेहरा फूट गया था।
अरे हीरो, तू तो तेरी ही कहानी में पिट रहा है, बैकअप चाहिए तो मैं आऊं क्या? ना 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 ना, डोंट अंडर एस्टिमेट मी, हम आशिक हैं जनाब, इस चट्टान से भी लड़ जाएंगे। <laughs> ये पिटेगा आज तू, खूब पिटेगा।
और शिखर उठकर भीखू के सामने खड़े होकर उसके कान में कुछ बोलता है। वह सुनकर भीखू हंसता है और शिखर से हाथ मिलाता है। ये देख हर्ष को बड़ा आश्चर्य होता है।
ए भाई लोगों, छोड़ दो इस छमिया को, जाने दो।
गुंजन को सब सुन रहा था, तभी उसके कानों में शिखर की आवाज पड़ती है। वह जैसे तैसे हिम्मत कर अपनी पट्टी हटा रही होती है कि तभी वह देखती है कि शिखर ढेर सारे पैसे भीखू को दे रहा है। ये देख गुंजन शिखर की ओर दौड़कर आने लगती है, मगर उसका ढीला शरीर उसे गिरा देता है और वह जमीन पर धम जा गिरती है, जिससे गुंजन के सिर में भयंकर चोट लगने से वो बेहोश हो जाती है।
गुंजन नहीं, हर्ष मेरी मदद करो।
और हर्ष और शिखर उसे उठाकर गाड़ी में रख देते हैं। शिखर भीखू को इशारा करता है और सब वहां से चले जाते हैं। शिखर गुंजन को अस्पताल ले जाता है।
आप दोनों यहीं रुको, मुझे अपना काम करने दीजिए। यार एक बात बता, तूने उसके कान में ऐसा क्या बोला कि वो गुंडा सीधा तेरा यार ही बन गया था? <laughs> मैं समझ गया था कि कभी-कभी हीरो बनने का कोई फायदा नहीं होता, थोड़ा स्मार्ट खेलना भी आना चाहिए। जब जेब में हो पैसा तो ऐसे लोगों को उसी की बोली सिखानी चाहिए। मैंने उसे कहा, ये लड़की जितना तुझे कमा कर देगी उससे ज्यादा मैं तुझे दे दूं तो तू गंगा ताई को भी खरीद सकता है। और बस इतना सुनकर भीखू समझ गया कि वो मालामाल होने वाला है।
उधर भीखू गाड़ी लेकर गंगा ताई के पास पहुंचता है।
ले आया छमिया को।
और क्या, मेरी छमिया तो कहीं गई ही नहीं थी।
और भीखू गंगा के लिए चटक तवायफ के कपड़े लाता है और उस पर ढेर सारे पैसे फेंकता है। लालची गंगा भी भीखू के पैसे देख उसे अपनी अदाएं दिखाने लगी। तारा भी अस्पताल पहुंचती है और उसे पूरी बात पता चलती है। <laughs> तवायफों की मलिका खुद उसी के नौकर की रखेल बनकर रह गई। वाह, क्या खेल खेला है शिखर तुमने।
वैसे तुम दोनों एक दूसरे को जानते कैसे हो?
<laughs> अरे ये वकालत की पढ़ाई कर रही हैं जनाब, ये चाहे तो भगवान तक के पास पहुंच सकते हैं। ये कहने कि गुंजन मुझे दे रही हो या आपकी भी फाइल कोर्ट में डालूं, तो बस ऐसे ही एक मामले के चलते हम दोस्त बने।
<laughs>
अब ये खतरे से बाहर है, आप इन्हें घर ले जा सकते हैं, मगर अभी इन्हें कोई भी शौकिंग खबरें मत देना, अब ये कमजोर है।
शिखर बेहोश गुंजन को बाहों में थामे जाने लगता है। तारा और हर्ष उसे सहलाते हैं। जिस तरह हर्ष मेरे लिए सबसे लड़ गया, तुम भी अपने प्यार के लिए सबसे लड़ जाना, मगर कभी उम्मीद मत छोड़ना। और शिखर बेहोश गुंजन को गोद में उठाए घर का दरवाजे पर खड़ा होता है। उसकी माँ जानकी दरवाजा खोलती है तो वह हैरान थी। अशोक, देखो तो हमारा बेटा ये क्या कर लाया है। बेटा, तू लड़की भगा लाया है या किडनैप करके?
चुप भी हो जाओ जानकी, बेटा हमारा ऐसा है क्या जो तुम ऐसे सवाल पूछ रही हो? अरे उसे अंदर तो आने दो।
और शिखर अंदर आकर गुंजन को अपने कमरे में लिटा देता है। जानकी गुंजन की मांग में सिंदूर और गले में मंगलसूत्र देखती है। शिखर बेटा, तू शादीशुदा लड़की भगाकर लाया है या लड़की भगाकर शादी कर ली है? अरे अपनी माँ को कुछ तो बता।
बस हो गई आपकी हवाई बातें शुरू मिसेस अशोक। क्या मिलता है ऐसी फिल्मी बातों से? कोई अवार्ड या ढेर सारा पैसा? बेटा शांत हो जा और बता ये क्या मामला है? डैड, यह है गुंजन, वही गुंजन जिसके होने से मैं हंस लेता था और ना होने से रो।
शिखर अपने डैड को पूरी बात बताता है।
नहीं, मैं इसे भगा कर नहीं बचा कर लाया हूँ और अब से ये यहीं रहेगी। जब तक आगे क्या करना है ये नहीं समझ आए, ये यहाँ रह सकती है ना dad? Of course my son, मुझे तुम पर पूरा विश्वास है, तुम गलत कर ही नहीं सकते, ये पक्का यहीं रहेगी।
कमरे में सो रही गुंजन के कानों में आवाज पड़ती है।
भाभी, ज्यादा चोट लगी क्या तुम्हें? कोई बात नहीं भाभी, सो जाओ।
और गुंजन आवाज से जागती है, पर आंख खुलने पर उसे वहां कोई नहीं दिखता और सर भारी था। तभी शिखर कमरे में आता है।
उठ गई आप, अब कैसी हैं?
गुंजन अपनी आंखें मसलती है, सामने लगी ड्रेसिंग में खुद को देखती है। बिंदी, सिंदूर, मंगलसूत्र, चूड़ियां सब कुछ सलामत था। शिखर कमरे में आ चुका था। वह खिड़की के पास खड़े शिखर को घूर कर देखती है।
आप, मैं यहाँ?
क्या गुंजन के साथ हुई इस घटना के कारण अब शिखर और गुंजन को अपनी नई जिंदगी शुरू करने में मदद मिलेगी?
आह, मेरा सर बहुत दुख रहा है। मैं यहाँ, आप, ये जगह।
गुंजन के चेहरे पर हजारों सवाल पसरे थे। वहीं शिखर किस मुंह से कहता कि वो गुंजन को उसके ससुराल से बचाकर तो लाया है, मगर क्यों? क्योंकि जुए में उसका पति उसी को दाव में हार गया था, या कहे तो बेच दिया था।
हाँ, आप यहाँ, और अभी आपकी हालत नहीं है कि मैं आपको सारी कहानी सुनाऊं। और वैसे भी क्यों सुनाऊं मैं आपको? आपको तो जो कहना था आप कॉल पर कह ही चुकी है।
गुंजन शिखर की ओर हाथ बढ़ाती है।
आप, आप चुप मत होइए, बोलिए, मैं सुनना चाहती हूँ, बोलिए ना।
गुंजन जी, ये अजीब जिद है आपकी। मैंने कहा अभी आपको आराम करना चाहिए, छोड़िए ये सब, और आप है कि सुन ही नहीं रही हैं। अरे छोटी बच्ची हो क्या?
शिखर के डांट से गुंजन सहम कर सुबकियां लेने लग जाती है।
अच्छा बस ना, तो
हाँ, अब आप सुरक्षित हैं और मेरे होते हुए आपको कोई कुछ कर दे तो मेरा जिंदा रहना व्यर्थ है गुंजन जी। जब तक शिखर है गुंजन को कोई हाथ भी नहीं लगा सकता, कोई भी नहीं। हाँ, बस ये पाँव फिसलने से आपको थोड़ी चोट लग गई है, उसके लिए हाँ।
शिखर दीवार पर अपना सिर मारता है और खुद का सिर भी फोड़ लेता है।
अब हिसाब बराबर है।
इधर आओ, छुओ मुझे, जल्दी करो।
शिखर सहमता सा जाकर गुंजन के करीब जाता है और उसका चेहरा सहलाता है। गुंजन की धड़कनें आसमान छू चुकी थी, वह उसे और करीब खींचती है।
नहीं, ये सब गलत है, ये सब ठीक नहीं है।
शिखर खिड़की के पास जाकर खड़ा हो जाता है। गुंजन उठती है और उससे पीछे से लिपट जाती है।
शिखर जी दूर मत जाइए ना, पता नहीं क्यों कुछ नया सा लग रहा है, जैसे सब आज ही शुरू हुआ हो, हमारी शादी जैसे आज ही हुई हो। कल का तो मुझे याद भी नहीं आ रहा। वैसे कब हुई थी हमारी शादी?
ये सुनकर शिखर के होश उड़ जाते हैं।
आपको कुछ याद नहीं है?
याद है ना, आपका चेहरा और कुछ धुंधले एहसास, लेकिन जैसे ही आपको छुआ तो ये याद आ गया कि मंगलसूत्र सिंदूर आप ही के नाम का है, क्योंकि एक पत्नी केवल अपनी पत्नी के पास ही इतना महफूज हो सकती है। I love you Shikhar ji.
आज पहली बार गुंजन ने प्रतीक नहीं शिखर का नाम लिया था। गुंजन शिखर के सीने से लिपट जाती है, मगर शिखर अभी भी सदमे में था।
इस दिन के लिए तो मैं तड़प रहा था आज तक कि कब आप मेरे सीने से लगकर मेरा नाम पुकारेंगी, और आज जब आप मेरे इतने करीब हैं तो आप अपनी याददाश्त भूल बैठी हैं। नहीं, ये सही नहीं है, बिल्कुल सही नहीं है।
और शिखर गुंजन को झटक कर दूर कर देता है।
दूर हटो मुझसे, ये मेरा हक नहीं है।
शिखर जी क्या हुआ? आप ऐसे क्यों बर्ताव कर रही हैं जैसे मैं कोई गैर हूँ? एक पत्नी अपने पति के ही तो गले लगेगी ना।
आप नहीं हो मेरी पत्नी, नहीं हो, नहीं हो, नहीं हो।
शिखर आगे कुछ बोलता कि तभी उसकी छोटी बहन चुलबुल वहां आ जाती है और शिखर को चुप रहने का इशारा करती है।
भाई तुम बाहर जाओ। भाई डॉक्टर ने मना किया था ना उन्हें स्ट्रेस मत देना, तो आप अभी उन्हें सच बताकर क्यों और झटका देना चाह रही हैं? मुझे डैड ने सब बताया। बेचारी कितना कुछ सहकर आई है। अगर भूले में ही सही वो हमें अपना परिवार मान बैठी है, तो हमारे नाटक करने से अगर उन्हें खुशी मिले तो हम नाटक कर लेंगे ना, और तुम भी चुप रहोगे।
मगर वो मुझे अपना पति मान रही है।
तो क्या हो गया, तुम प्यार करते रहो ना उससे। पत्नी बनाना चाहते थे ना उसे, तो इसमें क्या गलत है भाई?
गलत? ये सब गलत ही है। मैंने उसकी रक्षा करने का वचन दिया है, ना कि धोखे से उन्हें हासिल करने का। नहीं नहीं, मुझसे छल नहीं होगा।
भाभी आप ठीक है ना? तुम तुम शिखर जी की बहन हो? हाँ, मैं भाई से ज्यादा आपकी छुटकी हूँ भाभी, आपकी अपनी चुलबुली चुलबुल। मुझे सब ठीक से याद क्यों नहीं? चुलबुल ये नाम कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है।
गुंजन की ननद का नाम चंचल था और शिखर की बहन गुंजन को उसकी याद दिला रही थी। मगर क्या ये एक जैसे नाम होने के साथ साथ चुलबुल और चंचल दोनों एक जैसी ही होंगी? आपको क्या लगता है?
ये तुम्हारे भाई मुझसे किस बात पर नाराज हैं चुलबुल? <laughs> भाभी भाई तो पागल है। तुमको आइसक्रीम खाने का मन कर रहा था और भाई थका हुआ था, पर तुमने जब कहा खाना है तो झल्ला कर बोला जाकर खुद ले आओ, और जब तुम स्कूटी निकालकर खुद लेने गई तो सड़क पर तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया। ये जान भाई की तो और ही सांस अटक गई थी।
अब एक और तो वो तुम्हारी नादानी पर नाराज हुआ है और दूसरा वो खुद से गुस्सा है कि तुम्हें अकेले कैसे जाने दिया। पर चिंता मत करो, वो ठीक हो जाएगा। अभी तुम सो जाओ।
और चुलबुल वहां से चली जाती है। गुंजन भी सो जाती है। उस दिन गुंजन को बहुत सुकून की नींद आई, मगर शिखर करवटें बदल रहा था। उसे गुंजन की याद आती है और वो उठकर उसे देखने के लिए कमरे में चला जाता है। सिरहाने बैठकर उसका चेहरा सहलाते हुए शिखर के आंसू निकल जाते हैं।
गुंजन, आप कैसा चांद बनकर आई हैं मेरे जीवन में, जो मेरे जीवन को रोशन तो कर सकता है, मगर मैं चांद को देखने के लिए खिड़की नहीं खोल सकता। नहीं, मुझे मेरी मर्यादा समझनी होगी। चांद को निहार सकूं वही काफी है। अगर हासिल किया तो चांद कहीं इस इश्क के जुनून की आग में जल ना जाए।
और शिखर कदम पीछे लेकर जाने लगता है, तभी गुंजन उसका हाथ पकड़कर उसे अपने ऊपर बिस्तर पर गिरा देती है और उसका हाथ अपनी कमर पर रखती है।
ऐसे ही लिपटे रहिए शिखर जी, थोड़ी देर सहला दो ना। ऐसे लग रहा है जैसे बरसों में किसी ने सहलाया नहीं हो और मैं सो भी नहीं सकी हूँ।
शिखर गुंजन को सहलाने लगता है और वो शिखर के सीने से लगकर सो जाती है। अगले दिन गुंजन अंगड़ाई लेती हुई उठती है।
हाय दैया, इस मीठी नींद के कारण मैं आज लेट उठी। अब तक तो सूरज परवान चढ़ चुका होगा, घर का काम भी फैला होगा, सब भूखे होंगे, मुझे बाहर जाना चाहिए।
कहते हैं ना, दिमाग का एक हिस्सा भले ही सो सकता है, लेकिन जो इंसान कामकाजी होता है उसका शरीर उसे अपने आप सुबह उठा देता है। गुंजन बिस्तर से उठी ही थी कि तभी जानकी और चुलबुल नाश्ते की प्लेट लेकर अंदर आते हैं।
भाभी, नाश्ता तैयार है।
आहा आहा, बैठे रहिए,
खबरदार जो कदम नीचे रखे तो। अभी तक चोट ठीक नहीं हुई है और आप टहलने निकल पड़ी। फिर माँ जी, आपने क्यों तकलीफ करी?
हम कोई गैर है क्या जो हमें तकलीफ होगी? अब तो बारी हमारी आई है तुझे खुशियां देने की।
माँ जी, पता नहीं क्या चल रहा है, लगता है जैसे मैं आप सबसे पहली बार मिल रही हूँ। तो कभी लगता है कि इतना अपनापन, इतना प्यार, इतनी परवाह कोई गैर तो नहीं दे सकता। कल रात मुझे जीवन की सबसे मीठी नींद आई। दिल किया कि बस सोती रहूं और कभी उठूं ही नहीं।
भाभी ने चुलबुल बिलख कर गुंजन से लिपट जाती है।
दोबारा ऐसा मजाक में भी मत करना कि आप सोकर कभी ना उठो। आप रोज उठो और अपना खिलखिलाता चेहरा हमें दिखाकर खुश कर दो।
गुंजन इतना प्यार पाकर इमोशनल हो गई थी। अच्छा बेटा, नहा धोकर तैयार हो जा, मंदिर में दीपक तेरे हाथों से ही जलेगा। तेरे कपड़े इधर रखे हैं, जो साड़ी सुंदर लगी पहन लेना। गुंजन खुश होकर कपड़े देखती है और एक सुंदर साड़ी निकाल कर नहाने चली जाती है। कुछ समय बाद शिखर कमरे में आता है तो उसे सुबकियों की आवाज सुनाई पड़ती है।
कौन रो रहा है? ये आवाज तो बाथरूम से आ रही है। गुंजन जी, क्या आप रो रही हैं?
हाँ, मैं ही रो रही हूँ। ये सब ठीक नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है।
प्रतीक अब आजाद हो चुका था, ना पत्नी का बंधन ना पैसों का कर्जा। वह आवारा कुत्ते की तरह घर में ही चक्कर लगा रहा था इधर से उधर। कभी सोफे पर बैठ जाता तो कभी कमरे में लेट जाता, पर उसका टाइम पास नहीं हो रहा था। आजा बेटे ताश खेले, आज तो मैं पैग बनाती हूँ।
नहीं माँ, बहुत बोरिंग बोरिंग सा हो रहा है।
हाँ भाई, पहले वो एंटरटेनर बीवी थी ना तेरे पास, कुछ ही कहो आइटम तो थी तेरी लुगाई। पीट लो कूट लो तब भी प्रतीक जी प्रतीक जी करना नहीं छोड़ती थी। <laughs>
छोड़ उसकी बातें अब, जो बीत गया सो बीत गया। अब तो आगे क्या करना है वो सोचो। अय्याशी के लिए पैसे चाहिए और उसके लिए काम।
पैसे हमारे खत्म और काम तुम बाप बेटों को कुछ आता नहीं है।
मॉम, हम दोनों नकारा है, तुम दोनों कुछ करो।
हम? <laughs> अरे हम तो औरत हैं, हमको क्या जरूरत पड़ी, सामने वाला अपने आप पेट भरेगा। <laughs>
आ गई ना औकात सामने। तुझसे अच्छी तो गुंजन ही थी, कमाती नहीं तो क्या, उड़ाती भी नहीं थी। और वो तो मैंने उसे काम करने ही नहीं दिया, वरना वो तो दो चार पैसे कमा कर ही ले आती।
माम, इसका तो बहुत ज्यादा गुंजन गुंजन हो रहा है।
<laughs> ऐसा कुछ नहीं है लिटिल सिस, ये रही डेटिंग साइट, इस पर बना लिया मैंने अकाउंट और अब पटाऊंगा मैं लड़कियां। जिस काम के लिए उस बहन जी को लाया था, अब वही काम फिर से करना है।
हाँ भाई, और इस बार थोड़ी सी दिमाग वाली और सीधी लड़की लेकर आना, ताकि गांव की जमीन पर साइन लेकर उससे भी लात मार सके।
अरे चेतन धन्य है तुम्हारे बाप जी भी, खुद तो मरे पर मरते मरते हमें मार गए कि मेरी सारी जमीन जायदाद मेरे पोते की बीवी के नाम होगी। तब से तीन शादियां तो करवा चुकी हूँ इसकी, पर कमबख्त पेपर बनने से पहले ही शादी टूट जाती है।
<laughs> जैसा दादा वैसा पोता, यूजलेस।
तो असल में गुंजन से शादी का यह मकसद था, बहला फुसलाकर वसीयत अपने नाम करना। बेचारी गुंजन तो बेखबर थी कि वो प्रतीक की पुश्तैनी जमीन की मालिक बनी बैठी थी। ऊपर से प्रतीक गुंजन से पहले भी शादीशुदा ही था। राम जाने उन बेचारियों का क्या हुआ होगा।
मिल गया मैच। <laughs> क्या जोरदार लड़की लग रही है मॉम ये तो। लग रहा है जैसे खूब पैसे हैं इसके पास तो। कुछ दिन मजे करने के लिए तो सही लग रही है ना। देख छोटी, तू देख। गु, गुंजन जी, क, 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 क्या हुआ? आ, आपको कुछ पता चला क्या?
और गुंजन बाथरूम का दरवाजा खोलकर बाहर आती है।
हाँ, पता चला ना कि मुझे साड़ी बांधनी नहीं आती है। <laughs>
और शिखर गुंजन की ओर देखता है तो उसे देख माथा पीट लेता है। गुंजन ने पूरी साड़ी आड़ी टेढ़ी करके टांगों के बीच में से निकालकर कहीं गांठ मारकर अजीब ढंग से बांधी थी।
<laughs> गुंजन जी, ये क्या हुलिया बना रखा है आपने?
शिखर जी, आप मेरा मजाक बना रहे हैं। पूजा का समय हो रहा है और मैं एक साड़ी तक नहीं बांध सकी। I am useless.
Shikhar Gunjan के होठों पर उंगली रखता है।
नो, you are not. आप सबसे कीमती हैं, मेरी जान से भी अधिक।
पर ये साड़ी।
पास आओ मेरे।
और शिखर गुंजन के कमर में हाथ लपेटकर उसे अपनी ओर खींचता है और कमर हल्के से सहलाता हुआ साड़ी वहां से निकालता है। गुंजन ने ऐसा स्पर्श पहले महसूस नहीं किया था। प्रतीक तो उसे नोचा करता था। शिखर आहिस्ता आहिस्ता करके उसकी कमर से खुद साड़ी लपेटता है और उसे पहना देता है। गुंजन बला की खूबसूरत लग रही थी। शिखर भावनाओं में बहता हुआ उसकी कमर को चूम लेता है, लेकिन सही गलत का पता चलते ही वो दूर हो जाता है। गुंजन मुस्कुराकर बाहर आती है और सब मिलकर पूजा करते हैं। जानकी शिखर को आरती देने लगती है तो वो मुंह फेर लेता है। जानकी मायूस हो जाती है। गुंजन सब देख रही थी, तभी जानकी गुंजन की सूनी मांग देखती है। अरे गुंजन, मांग सूनी है बेटा तुम्हारी।
माँ, ये कैसे? वो माँ जी, माफ करना, मैं भूल गई थी।
जानकी गुंजन को सिंदूर की डिब्बी देती है और गुंजन सिंदूर शिखर के सामने करती है। शिखर हैरान होकर उसे देख रहा था।
ऐसे क्या देख रही हैं शिखर जी? ये लो सिंदूर और भर दीजिए मेरी मांग में।
शिखर कांपते हाथों से सिंदूर की चुटकी भर गुंजन की मांग की ओर ले जा रहा था।
नहीं, ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये मैं क्या कर रहा हूँ? गुंजन जी की मांग में तो प्रतीक के नाम का सिंदूर है।
क्या शिखर आज गुंजन की मांग में अपने सपने सजा देगा या सही गलत के चक्कर में इनका ये इश्क सिंदूर रंग में ढलने की बजाय कहीं कालिक सा काला ना पड़ जाए? गुंजन आंख बंद किए शिखर के हाथ से अपनी मांग में सिंदूर भरने का इंतजार कर रही थी, मगर शिखर के हाथ कांपते चले जा रहे थे।
भर भी दो भाई भाभी की मांग, ये तो सिर्फ मांग भरना है। सोचो जब मांग पूरी करनी हुई तब क्या हाल होगा फिर। भाभी आप तो नौ लखा हार से कम कुछ मांगना ही मत। <laughs> बदमाश। शिखर जी आपकी अपनी ही तो हूँ, भर दीजिए ना मांग।
कैसे भर दूं? आप मेरी होकर भी मेरी नहीं कहलाओगी। कल जब आपको सब याद आ जाएगा तो आप ही मुझसे अधिक नफरत करोगी गुंजन जी। हे ईश्वर, तेरे दर पर खड़ा होकर ये छल कैसे करूं मैं? तू अगर मुझे सुन रहा है तो ये छल होने से रोक दे। कुछ कर कान्हा, कुछ कर।
तभी दरवाजे पर खटखट होती है और सब पलट कर देखते हैं। शिखर घबराकर हाथ से सिंदूर की डिब्बी छोड़ देता है और वो फर्श पर गिरने वाली होती है। ये देख गुंजन जोर से चिल्लाती है,
नहीं मेरा सिंदूर नहीं!
और झट से अपना सिर सिंदूर के नीचे कर लेती है और गुंजन की मांग में सिंदूर बिखर जाता है। आखिर छलिया कान्हा ने अपनी लीला रच ही दी थी। गुंजन की आंखें खुशी से छलक जाती हैं और वो मुस्कुराकर शिखर को देखती है और उसके पांव को छूने लगती है।
ये क्या कर रही हैं आप? आप बड़ी हैं मुझसे, बहुत बड़ी।
क्या बड़ी?
अरे बेटा, हमारा शिखर औरों जैसा नहीं है, वो संस्कारों से भरा लड़का है। ऐसा पति जो पत्नी को बड़ा मानता है और खुद को छोटा।
सच में मुझसे ज्यादा भाग्यशाली तो कोई नहीं होगा।
और मुझसे ज्यादा दुर्भाग्यशाली भी।
हेलो, किसी को मुझे अंदर बुलाने का इरादा है भी या नहीं? अरे अरे बिटिया, आ तो। नहीं मासी, मैं तो बस देख रही थी ये स्टार प्लस के serial असली जिंदगी में कैसा लग रहा है। और ये हमारे छोटे ने शादी कब कर ली? कल तक तो कुंवारा था।
हाँ, ओहो शिवानी दीदी, what a surprise. आज ही भाभी की तबीयत ठीक हुई है और आज ही शिवानी दीदी भी आ गई। भाभी ये शिवानी दीदी है, मेरी मासी की बेटी
और मेरी सबसे अच्छी दोस्त भी।
शिखर जी, ये सब आपका परिवार है तो मैं इनको पहचान क्यों नहीं पा रही? इनको तो क्या, मैं खुद को ही नहीं पहचान पा रही।
चुलबुल मौके का फायदा उठाकर शिवानी को कोने में ले जाकर सब बताने लगती है।
दीदी आप ही ऐसा जताइए कि गुंजन को आप जानती हैं, भाई इससे बहुत प्यार करता है।
ओह, इश्क में हम तुम्हें क्या बताएं किस कदर चोट खाए हुए हैं। <laughs> सच में छोटू तो बहुत बड़ा हो गया। शिवानी गुंजन को सहलाती है। हम मिले हैं पहले भी, जब तुम अस्पताल में बिस्तर पर बेहोश पड़ी थी तभी मैं वहीं बैठी थी, तुम्हारा सिर सहलाती हुई। तो इतना क्यों परेशान हो रही हो? ये सब तुम्हारे अपने ही तो हैं।
इनसे कैसी उलझन? और हाँ, एक बात पर विश्वास करो, ये चारों लोग शिखर, चुलबुल, मासा, मासी, ये तुम्हारे चार पिलर हैं। इनके रहते तुम्हें कोई भी खरोच भी नहीं लगा सकता, कभी नहीं। शिवानी की बातों में इतना विश्वास खुला था कि गुंजन का सब डर दूर हो गया और वह शिवानी को गले लगाती है। शिखर अपने कमरे में चला जाता है और वह मायूस होकर बैठ जाता है। शिवानी उसे बेचैन देखकर उसके पास आती है। क्या हुआ भाई, तुम्हारे मन में आखिर चल क्या रहा है?
बहन, मुझे सही गलत कुछ समझ नहीं आ रहा। जिस दिन गुंजन को सब याद आ जाएगा और वो जानेगी कि वो मेरे साथ मेरे ही कमरे के बिस्तर पर सोती थी, तो वो मुझसे घृणा करेगी और मुझसे ज्यादा खुद से घृणा कर बैठेगी। वो अपने मांग के सिंदूर के लिए बहुत ईमानदार लड़की है। वो किसी गैर मर्द के साथ रुकने वाली बात जानेगी तो कहीं वो खुद को खत्म ना कर ले। मैं फंस चुका हूँ दीदी।
तो उसे छोड़ आओ किसी जगह फिर से, अंधेरा कुआं ही सही, मगर आखिर है तो उसका अपना घर, उसका ससुराल।
नहीं दीदी नहीं, वो ससुराल घर नहीं, वो कसाई खाना है, जहां पर बहू लड़की ना होकर मोटे गोश्त वाली बकरी होती है, जो जब तक अपना मांस बेचकर पैसा देगी तब तक काम की, और जैसे ही मांस खत्म पैसा खत्म, हड्डियों की तरह उसे कचरे में फेंक दिया जाता है। गुंजन जी के साथ ऐसा ही किया, आपने देखा था ना बाहर उन्हें। इधर आइए एक बार।
शिखर शिवानी का हाथ पकड़कर उसे दरवाजे के पास लाकर बाहर खड़ी गुंजन को देखने के लिए कहता है।
दीदी एक बार देखो उस लड़की को, लग रहा है तन से साड़ी नहीं दुनिया भर के दुख लिपटे हो। उसके कोमल हाथों को देखो, जहां एक हमसफर का हाथ मिलना चाहिए था वहां बस चूल्हा चौका ही मिला। उसकी नरम नाजुक कलाइयां देखो कैसे चूड़ियों से खनक रही हैं, मगर वहां केवल कलाई मरोड़ने के निशान पड़े रह गए। उसके माथे की बिंदी उसे सबसे सुंदर बनाती है, पर वहां चिपक गया दुर्भाग्य। जी करता है दीदी उसकी आंखों का काजल बनकर उसे पूरी दुनिया की नजर से बचा लूं, मगर मैं बस उसके जीवन का कालिक बनकर रह गया, और मैं नहीं चाहता कि वो कालिक मेरी गुंजन जी को बदनाम करे।
इधर देखो, मेरी गुंजन भी कहते हो और इश्क जताने का हक भी नहीं रखते। क्या हुआ अगर वो इस गुजरी जिंदगी में तुम्हारी होकर नहीं रही? क्या हुआ अगर उसे पिछली जिंदगी में सिर्फ दुख मिला, पर अब तो सुख मिल सकता है ना? तो फिर डर कैसा? मैं जानती हूँ तुमको डर ये है कि कहीं तुम भी उसके लिए एक बुरी कहानी ना बन गए तो। तुम डरते हो कि प्यार की जगह गुंजन तुमसे नफरत तो नहीं कर बैठेगी। तुम डरते हो उसे पाकर फिर खोने से, इसलिए तुम पाना ही नहीं चाह रहे हो, है ना शिखर? यही डर है ना तुम्हारा? शिवानी के मुंह से हर किस्म का सच सुनकर शिखर के मन का दरिया बाहर बह पड़ा था।
हाँ, यही डर है मेरा। अभी वो मेरी नहीं है, पर अगर वो मेरी बन गई तो फिर मैं उन्हें खो नहीं सकूंगा, नहीं जाने दूंगा कहीं, चाहे उसके लिए मुझे दुनिया को आग लगानी पड़े या खुद को।
फिर हम हमेशा साथ ही रहेंगे परछाई की तरह। मैं फिर उन्हें खो नहीं सकूँगा, नहीं खो सकूँगा, नहीं खो सकूँगा, नहीं।
शिखर, खोने या पाने के लिए क्यों प्यार करना? तुम सिर्फ जीने के लिए प्यार करो ना, प्यार देने के लिए प्यार करो, जिंदा रहने के लिए प्यार करो। दरवाजे पर एक और खटखट और मयंक भी वहां आ जाता है।
ओ, तो गुरु ज्ञान हासिल कर रहे हो साले साहब।
शिवानी मयंक के पास जाकर उसका चेहरा सहलाती है। शिखर, तुम्हें मेरी और मयंक की कहानी पता है? शायद तुम ठीक से जानते नहीं हो। और क्या आप क्या आप जानते हैं शिवानी और मयंक की कहानी क्या थी? उनके विवाह की कहानी नहीं जानते ना? या शायद हमें भूल गए लगते हो। वो एक ऐसी कहानी थी जिसने मरी हुई शिवानी के शरीर में सांस डाल दी थी। करोड़ों लोग अभी तक उसे देख चुके हैं, तो आप क्यों पीछे हैं? नए किरदारों के आ जाने से पुरानों को नहीं भूलें। रंग बदलते जरूर हैं, मगर पुराने रंगों को भूलना नहीं चाहिए। जाइए अभी जाकर देखिए हम दोनों की कहानी विवाह, क्योंकि किसी रिश्ते में मरकर फिर से जिया कैसे जाता है ये आप उस कहानी में देख सकेंगे। और उसके लिए आपको यमुना पार जाने की भी आवश्यकता नहीं है। बस यहीं इसी चैनल पर देखिए विवाह, एक सामाजिक कहानी, केवल Love City. मयंक को शिवानी सारी दास्तां सुना देती है।
शिखर, तुम जहां खड़े हो मैं भी वहीं खड़ा था। किसी और की अमानत से दिल लगा बैठा था, और ये जिससे मैं प्यार करता था, इसको लगने लगा कि मैं एहसान कर रहा हूँ।
मगर फिर भी मयंक रुका नहीं। मैं क्या सोचती हूँ, लोग क्या सोचते हैं, घर वाले क्या सोच रहे हैं, ये सब साइड करके उसने सिर्फ इतना जाना कि उसका काम सिर्फ मुझे प्यार करना है, बदले में प्यार की उम्मीद करना नहीं। मैं भी डरी रहती थी, कदम आगे बढ़ाने से सहम जाती थी, मगर कहीं पहुंचने के लिए कहीं से निकलना तो पड़ता ही है ना। शुरुआत तो करनी ही पड़ती है। कदम बढ़ाने से डरने लगोगे तो तुम वहीं खड़े रह जाओगे। और फिर हम दोनों ने लंबी उलझन से निकलकर एक दूसरे की ओर कदम बढ़ाए और पहुंच गए विवाह के मंडप तक। शिखर को शिवानी की बात समझ आती है। गुड लक नहीं कहूंगी, क्योंकि मोहब्बत करने वाले लोग अपना लक खुद चुनते हैं। तुम भी कुछ सुंदर चुनाव ही करोगे। मुझे मेरे भाई पर पूरा विश्वास है। अब तुम और मयंक बात करो, मैं मासी के पास जाती हूँ। शिवानी बाहर जाती है और गुंजन के पास खड़ी हो जाती है। खुश हो तुम गुंजन?
हाँ बहुत, बस डर है एक अजीब सा
कि कहीं ये कोई सपना तो नहीं जो आंख खुले और सब ओझल।
हाँ दीदी, आपको कैसे पता? यही डर लग रहा है।
अच्छा, पर इस डर भरे सपने के बीच तुमको सबसे बड़ा सच क्या लगता है वो बताओ। गुंजन ये सुनकर मुस्कुराती है और सिंदूर की डिबिया मुट्ठी में थामती है।
इस पर सब सपना हो सकता है पर ये नहीं, सब ओझल हो सकता है पर ये नहीं, सब छूट सकते हैं पर ये नहीं। मुझे विश्वास है कि मैं नींद में हूँ या जागी हुई हूँ, हर जगह मेरे पीछे शिखर खड़े होंगे। पता है दीदी, मुझे उनके साथ बहुत महफूज महसूस होता है।
शिवानी हंसकर गुंजन का चेहरा सहलाती है। बस ये विश्वास काफी है, दोनों की जोड़ी बनी रहे।
चलो शिखर, आज के लिए इतना काफी है। मुझे लगता है तुम्हें हमारी बात ज्यादा सुनने के बजाय अपने रास्ते खुद बनाने चाहिए। बाकी हिम्मत तो तुम्हें खूब है ही, अपने प्यार को बिकने से बचा लिया, इससे बड़ा और क्या सबूत होगा। मगर वीर, तुम बढ़ते चलो, मंजिल तुम्हारे सामने है। Thank you जीजू, जल्दी मिलते हैं।
शिवानी और मयंक जाने लगते हैं।
एक बार फिर से याद दिला दे इन्हें।
क्यों नहीं, ये चेहरे याद रखना दोस्तों, और vivah kahani को बार बार प्यार देते रहिए। नई कहानी आती रहेगी, मगर पुरानों को भूलना नहीं है। जल्द ही फिर से मिलते हैं। Love you all.
दीदी ने सही कहा, मेरा कर्म गुंजन जी का ख्याल रखना है, बस मुझे मेरी मर्यादा नहीं भूलनी चाहिए।
हमारे दरमियान जो दूरियां आई हैं उसकी वजह तो नहीं जानती, मगर एक पत्नी हमेशा अपने पति की ही रहेगी, वो भी पूरी की पूरी, मन से भी और तन से भी। आज रात मैं ये तन की दूरियां ही मिटा दूंगी शिखर जी।
गुंजन खुश होकर बेडरूम में चली जाती है। चुलबुल अपने कमरे में बिस्तर पर पड़ी पड़ी अपना फोन चला रही थी।
शिवानी दीदी की भी कहानी सेट हो गई, भैया भी महान love story बनाने का इंतजाम में लगा है। सब कहीं ना कहीं सेट है
और एक मैं हूँ कि बस कैंगरू की तरह उछल ही रही हूँ, मगर कोई ढूंढ ही नहीं पा रही हूँ। और तभी चुलबुल की स्क्रीन पर नोटिफिकेशन आती है जिस पर लिखा था वन मैच फाउंड। चुलबुल की आंखों में तारों जैसी चमक थी और वो जैसे ही नोटिफिकेशन खोलकर देखती है और स्क्रीन पर प्रतीक जी की फोटो आती है जिसका नाम था मिस्टर पीके।
हम्म, मिस्टीरियस नाम है पीके। क्या मतलब होगा पीके का? कहीं प्रेम कुमार तो नहीं, या फिर पोंगा कुमार, या फिर पानाराम कुमार, या फिर पलटा कुमार। <laughs> जरा फोटो तो देखो इसकी।
और चुलबुल स्क्रॉल करके प्रतीक की फोटो देखती है जिसमें उसने एक ऐसे शरीफों वाली और स्मार्ट फोटो डाली हुई थी।
हम्म हम्म, दिख तो जबरदस्त रहा है। अरे चुलबुल कंट्रोल, ये तो सिर्फ डेटिंग आईडी है, क्या पता असली में कौन हो कैसा हो। नाम भी तो देख पीके। वैसे इसकी प्रोफाइल पर लिखा क्या है वो देखती हूँ। नाम पीके, काम बड़ा बिजनेसमैन, परिवार में माँ बाप बहन और खुद, बस। हम्म, स्टेटस इसका सिंगल है। ओके, तो मिस्टर बैचलर है, रिच भी है, तो मैच तो हर तरह से हो रहा है। अब जरा मैसेज आ जाए तो देखो बात करने में कैसा है। वैसे भी मैं तो लड़की हूँ, मैं क्यों पहले मैसेज करूँ, मैं तो भाव खाऊंगी। <laughs>
तभी टिंग की आवाज आती ही उधर से मैसेज आता है, चुलबुल के लिए मैसेज, हेलो सिस्टर। ये पढ़कर चुलबुल के तन बदन में आग लग जाती है और वो भड़क कर उसे अपनी एक सुंदर हॉट फोटो भेजती है।
सिस्टर, क्या बोला तुमने? ये लड़की तुमको बहन जी लगती है क्या?
सोफे पर बैठा प्रतीक अपना वही छल करने वाला चार्म यूज करता हुआ चुलबुल के मैसेज पढ़कर हंस रहा था। वह चुलबुल की फोटो जूम करता है और उसे चूमता है।
अब आएगा मजा। I just love hot rich girls.
सिस्टर।
अब कहानी का ट्रैक फिर से बदल रहा है। रिश्तों का एक नया रंग घुल रहा है। क्या चुलबुल प्रतीक का शिकार बन जाएगी या बचेगी? जानने के लिए देखते रहिए रंग बदलते रिश्ते केवल love city पर। Thanks for watching. चुलबुल और प्रतीक डेटिंग साइट पर रात भर बातें करते रहते हैं। मिस्टर पीके आखिर इतना बुरा या बोरिंग नहीं है। तभी एक और मैसेज आता है जिसमें प्रतीक उसे अपना फोन नंबर भेजता है।
ये मेरा नंबर है, अगर मैं तुमको बोरिंग ना लगा हूं तो कॉल कर लेना।
<laughs> इसको कैसे पता चला कि मैं क्या सोच रही हूँ? सच में पीके, तुम तो जादूगर लग रहे हो। अचानक से मेरी जिंदगी में होने वाला कोई जादू। लगता है इसे पीके को थोड़ा और जानना ही होगा। उधर सोफे पर बैठा हुआ प्रतीक चुलबुल को फंसाकर बड़ा खुश हो रहा था। सब बेखबर थे कि चुलबुल किस दलदल में धंसने जा रही थी और प्रतीक बेखबर था कि चुलबुल उसी शिखर की बहन है जिसके पास उसकी पत्नी गुंजन रह रही है। शिखर कमरे में जाता है तो वहां एकदम अंधेरा होता है। वह लाइट्स ऑन करता है तो वो भी ऑन नहीं होती।
गुंजन जी, ये सब आप कर रही हैं क्या? ऐसा मत करो, मैं थका हुआ हूँ।
<laughs> थकान ही तो दूर करने के लिए कर रही हूँ।
और अंधेरे में गुंजन शिखर को पीछे से आकर गले लगाती है। दोनों की धड़कनें एकदम तेज हो गई थी। गुंजन की गर्म सांसें शिखर की पीठ पर चल रही थी।
गुंजन जी, ये सब गलत है, गलत है, गलत है।
और शिखर गुंजन को झटक कर खिड़की के पास चला जाता है। गुंजन दोनों के दरमियान एक कैंडल लेकर खड़ी हो जाती है।
क्या मैं आपको सुंदर नहीं लगती? या क्या मुझसे आपका मन भर गया है शिखर जी? आप मेरी ओर देखते तक नहीं हैं, ना मुझे छूते हैं ना प्यार करते हैं। तन तो दूर, मुझे तो लगता है कि हमारे मन के बीच भी बहुत फासला हो रहा है शिखर जी। क्यों कर रही हैं ऐसे? हाँ, क्यों? दिल मेरा पूछ रहा है तुमसे, क्या प्यार करोगे मुझसे? हाँ मुझसे।
गुंजन की सिसकियों से शिखर का दिल मोमबत्ती की तरह पिघल उठता है और वो उसका चेहरा थामता है।
नहीं गुंजन जी नहीं, आप कोई सजाने की चीज नहीं जिसे देखकर मन भर जाए। आप तो सुबह का उजाला, शाम की राहत और रात के सुकून जैसी हो। आपसे भला मन भर सकता है किसी का?
तो फिर आज मेरी मांग भरते हुए आपके हाथ क्यों कांप गए थे?
वो मैं वो मैं इस काबिल नहीं हूँ गुंजन जी, बस बहुत हुआ, अब ये सब और नहीं कर सकता मैं। मुझे अब ये छल नहीं करना।
तो मत करिए ना छल, सच क्या है वो करिए, दिल में क्या है वो कहिए।
और गुंजन शिखर के होठों पर अपना हाथ रखकर उसे चुप कर देती है। कमरे में शांत अंधेरे के बीच जल रही मोमबत्ती की आंच में इन दोनों का प्यार पकने लगता है। गुंजन शिखर का हाथ लेकर आहिस्ता से अपनी कमर पर जकड़ देती है और खुद उससे चिपक जाती है।
जाने ना तू तो ये जाने ना, कितना मेरे दिल ने चाहा तुझे, दीवाने मैंने तो अनजाने चुपके दुआओं में मांगा तुझे। जाने ना तू तो ये जाने ना कितना मेरे दिल ने चाहा तुझे। दीवाने मैंने तो अनजाने चुपके दुआओं में मांगा तुझे। धड़कन पूछ रही है तुझसे क्या प्यार करोगी मुझसे, हाँ मुझसे।
और शिखर गुंजन की मासूमियत देखकर उसकी आंखों से बह रहे आंसुओं को चूमकर उसे अपने आगोश में ले लेता है। शिखर गुंजन को बाहों में उठाता है और बच्चे की तरह संभाल कर थामता हुआ हौले हौले झुलाता है।
शिखर जी, आपकी बाहों में मुझे सबसे ज्यादा सुकून मिलता है, बहुत महफूज महसूस होता है, जैसे इस जहान की कोई भी बुराई मुझे छू तक नहीं सकती।
और शिखर गुंजन को थामे हुए बिस्तर पर लेटता है और दोनों चादर तले चले जाते हैं। कहते हैं ना, रब भी प्यार करने वालों को मिलाने का रास्ता ढूंढ ही लेता है। और देखते हैं कि इस रास्ते में कांटे कितने हैं और क्या सब कांटों को शिखर गुंजन के पाँव में चुभने से पहले चुग लेगा या फिर खून बहने का सिलसिला ऐसे ही जारी रहने वाला है। देखिए आगे। अगली सुबह होती है। उस रोमांटिक रात के बाद आराम से सो रही गुंजन के कमरे में प्रतीक घुसता है। वो बेखबर सी शिखर के सीने से लगकर सो रही थी। तभी प्रतीक गुंजन के चेहरे के पास आकर उसे सहलाता है और पागलों की तरह हंसता है।
तो तुम यहाँ छिपकर बैठी हुई हो। <laughs> हाय हनी, सरप्राइज। उठ जाओ ना हनी, किसी गैर मर्द के साथ तुमको सोता देख मुझे तो आग लग रही है ना। अब मेरी आग तो तुम ही बुझाओगी ना। उठो, उठ जाओ, उठ जा लड़की, वरना।
और प्रतीक अपनी बेल्ट निकालकर गुंजन के मुंह पर मारता है जोर से और गुंजन हड़बड़ाकर उठती है तो वहां कोई भी नहीं था। शिखर भी उठता है।
क्या हुआ, सब ठीक तो है ना?
यहाँ कोई आया था अभी एकदम मेरे इतने करीब, और फिर उसने बेल्ट निकालकर मेरे मुंह पर मारी। देखो तो कितना खून बह रहा होगा शिखर जी।
शिखर समझ गया था कि गुंजन को बीती जिंदगी के बुरे सपने आने लगे हैं।
पता नहीं, एक अजीब सा आदमी था, ऐसे बात कर रहा था जैसे कि वो मुझे जानता हो। पता नहीं क्या बोल रहा था कि गैर के साथ सो रही है, आग बुझा दे मेरी, पता नहीं, मुझे बहुत डर लग रहा है शिखर जी।
और गुंजन शिखर के सीने से लगकर रोने लगती है।
बस एक बुरा सपना ही था। बस बस रोना नहीं। आप मेरे पास हैं और यहाँ हमेशा सुरक्षित रहेंगी। अब तैयार होकर बाहर हॉल में चलते हैं, थोड़ा मन ठीक हो जाएगा।
गुंजन तैयार होकर बाहर आती है तो सोफे पर एक बूढ़ी औरत बैठी थी। गुंजन जानकी का इशारा पाकर उसके पांव छूने लगती है। ये शिखर की दादी शारदा है। पाँव तो छू लेना, पर पहले ये बता मुझे, ये मोड़ी कौन सी जात की है और क्या नौकरानी है क्या इस घर की? पहले तो नहीं देखी यहाँ। वो माँ जी, आप बड़े दिन बाद आई हैं, इसलिए आपको पता नहीं। ये हमारे शिखर की बीवी है, इस घर की बहू। गुंजन को शारदा की बात से ठेस पहुंचती है। बहुत दिनों बाद? अरे पिछला ही हफ्ते गई थी मैं धाम यात्रा पर, तो क्या एक ही हफ्ते में मोड़ा हमारी लड़की ब्याह लाया? ये क्या बोला है भैया? गुंजन ये सुनकर हिल जाती है। वो चुलबुल की ओर देखती है।
भाभी आप ज्यादा लोड मत लो, दादी को तो भूलने की आदत है। एक दिन महीना बताती है तो एक साल को सप्ताह। आप तो मत।
शिखर और जानकी शारदा के पास जाकर उसे सारा मैटर समझाते हैं और चुलबुल गुंजन को अंदर ले जाती है। उस बच्ची की दिमागी हालत कमजोर है अभी माँ जी, बस कुछ दिन की बात है। एक मिनट, ये का मतलब है कि दूसरा घर की बहू उठा लाया हमाऊ मोड़ा? ई का मतलब हुआ भैया? माँ जी बस एक मेहमान समझ लो इसे, और फिर जब ये ठीक हो जाएगी तो। जानकी शिखर की ओर देखकर चुप हो जाती है। ठीक हो जाएगी तो इस पगली को बांध दियो हमारे शिखर के साथ, है ना? यही प्लानिंग है ना सबकी? मैं सब समझ रही हूँ बिटुआ, ये दादी बोली में ही कच्ची है, बुद्धि में ना। कान खोल कर सुन ले, ई लुगाई सेकंड हैंड है और सेकंड हैंड ही रहेगी, भले ही पागल हो या डेढ़ शानी, मुझे इससे मतलब नहीं।
हाँ माँ, तू एकदम सही है, पर वो सब बात की बात है। अभी तो तू शांत रह, उसे ठीक होते ही हम उसके मायके छोड़ाएंगे।
शारदा अशोक की बात से शांत हो गई थी। उधर बेचारी गुंजन से तो ना उसका ससुराल छूटते से छूटा, ना ये ससुराल घर बन सका, और मायका वो तो कब का उसे भूल चुका था। रानी और सुधीर जान गए थे कि बेटी पराया धन होती है और एक दिन समाज को कोई तगड़ा लाला आकर आपसे वो धन ले जाता है। ऐसे में उनको बार बार इस बात की चिंता करना ठीक नहीं लगा। ए जी, काफी दिन हो गए हैं गुंजन से बात किए हुए। छोटू भी बोल रहा था कि दीदी ने उसे मना किया था कॉल करने से। वो ठीक तो होगी ना?
वो ठीक ना भी हुई तो हम क्या कर लेंगे रानी, ये बता। एक लोअर मिडिल क्लास की यही तो मजबूरी होती है कि बेटी को ससुराल में सुख मिले, इस चीज की गारंटी मांग नहीं सकते, और अगर दुख मिला तो उसे उठाकर घर में वापस नहीं ला सकते। ऐसे में सही यही होता है कि मन में सोच लो सब बढ़िया है, सब ठीक है, और वो अपने परिवार में है और हम अपने परिवार में।
ये तो वही बात है ना जी, आंख बंद किया और अंधेरा। ऐसे लगे जैसे हम किसी को देख ही नहीं रहे हैं, तो कोई हमें भी नहीं देख रहा।
सो जाओ अब तुम, मुझ में बहस करने की हिम्मत नहीं बची है अब।
रानी और सुधीर वैसे ही सो जाती हैं जैसे गुंजन की किस्मत सो चुकी थी। सुबकती हुई सी अपनी मेहंदी को निहारती सी ये बच्ची आखिर थी कौन?
मैं सिया हूँ।
एक और बेटी जो ब्याहने जा रही है, ये मेरे हाथों की मेहंदी है जो मैंने खुद ने रचाई थी। ये मेरा दुल्हन का जोड़ा है जो मैंने ही पहना है। ये मेरा कन्यादान है जिसे मैं खुद करूंगी। क्यों? क्योंकि मेरे पिता नहीं है, मेरी माँ नहीं है, पर मैं दुखी नहीं हूँ, क्योंकि जिनके हैं उनमें से कुछ सब कुछ होने पर भी मुझ जैसे ही है। आप मुझे नहीं जानते तो जाकर मेरी कहानी ढूंढिए, खोजिए बालिका वधू की दुनिया में। पर आप गुंजन को तो जानते हैं ना, उसके तो माँ बाप भी थे, मगर इस जगह सुधीर का ऐसा सोचना एकदम गलत था। वो एक डरपोक बाप था जो बेटी को बेटी नहीं जिम्मेदारी वाला बोझ समझ रहा था, जिसे उसने अंधे कुएं में धकेलने के बाद एक बार भी टॉर्च चलाकर ये भी नहीं देखा कि वो तैरना जानती भी है या नहीं, या फिर डूब चुकी है। बल्कि बेटी के माँ बाप का घर तो उसके लिए दुनिया की सबसे सुरक्षित जगह होती है। जब ससुराल भा जाए तो माँ को हंसते हुए बताने आए, और जब ससुराल सताए तो माँ की गोद में सिर रखकर रोने को आ जाए। लेकिन कुछ बाप सोचते हैं कि बेटी घर अगर लौटकर आ गई तो लोग क्या कहेंगे। अरे जब बेटी वहां कुट पिट रही थी, लोग तो तब भी कुछ नहीं कह रहे थे। मैं तो बस इतना कहूंगी कि बेटी पराई नहीं, बेटी को हमेशा अपनी ही कहिए। अपने घर के दरवाजे हमेशा खुले रखिए, और जब उसे विदा करें तो ये जरूर कहना कि बेटी तेरे बाप के कंधे इस पूरे समाज से मजबूत है, तो चिंता मत कर, मैं यहाँ हूँ। जब लगे अब नहीं लड़ सकती तो बचपन की तरह इन कंधों पर आकर सिर टिकाना, फिर तेरे बाबा और तू दोनों साथ मिलकर लड़ेंगे। देख लूंगा कौन सताएगा फिर मेरी बेटी को। बस इतना विश्वास अगर बिटिया को मिल जाए ना जिस दिन, तब बेटी का सताई हुई बहू बनकर आत्महत्या करने वाले मामले कम हो जाएंगे। याद रखना, बेटी आपका वह धन है जो खर्चने पर भी दुगना होता चला जाएगा। जा रही हूँ मैं विदा होकर, पर लौटूंगी फिर कभी, जब आप लोग ढूंढेंगे इस बालिका वधू को फिर से। Happy daughters day.
चलो बहुत हो गई बातें, कितने दिनों बाद सब इकट्ठे हुए हैं, एक फैमिली फोटो तो हो जाए।
सब फोटो खिंचाने लगते हैं कि तभी जानकी और शिखर अगल बगल खड़े हो जाते हैं। शिखर माँ के पास खड़ा होकर चिढ़ जाता है और जगह बदल लेता है।
आखिर इन माँ बेटे की कहानी क्या है? माँ बेटे से बात नहीं कर पाती और बेटा माँ को माँ नहीं बुलाता। मुझे पता करना ही होगा।
और गुंजन अपने मिशन पर लगती है। वह चुलबुल से पूछती है,
पता नहीं भाभी, मैंने जब से होश संभाला है तब से ही भाई और माँ के बीच स्ट्रेस देख रही हूँ। वजह क्या है ये तो मुझे भी नहीं पता और मुझे किसी ने बताया भी नहीं। बाबा से पूछती हूँ।
बेटा ये घाव इतना बड़ा कभी नहीं था। जानकी के जब शिखर हुआ था तो उस समय वो कच्ची उम्र में थी और माँ बनना कैसा होता है ये बात नहीं समझ सकी, खोई खोई रहती थी।
शिखर के पैदा होने के बाद जानकी डिप्रेशन में चली गई थी। वह आईने में खुद को देखती तो उसे गुस्सा आता था। मैं ऐसी नहीं थी, मैं इतनी अजीब दिखने लगी हूँ अशोक। माँ बनने से मेरा पूरा शरीर खराब हो गया है। <laughs> मुझे घिन आने लगी है खुद से अशोक।
श्श्श,
बस बस बस, तुम आज भी सुंदर हो जानकी। तुमने एक नई जान को जन्म दिया है, तुमसे सुंदर और कौन औरत होगी?
बच्चा? नहीं, ये मेरा बच्चा नहीं है, नहीं है, मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है। देखो मैं कैसी हो गई हूँ इसकी वजह से। अशोक जानकी को बाहों में थामकर काबू में करता है, मगर जानकी की हालत दिन ब दिन खराब ही होती जा रही थी। लोग बस कहना जानते हैं कि माँ बन जाने से औरत का नया जन्म होता है, लेकिन औरत के शरीर के बदलाव उसके दिमाग पर कैसा असर डालते हैं, इसके बारे में कोई भी बात नहीं करता। जानकी खोई खोई रहने लगी थी। जितनी शिखर को जानकी की जरूरत थी, उतनी ही जानकी को भी किसी की जरूरत थी। एक रोज जानकी शिखर को बाथ टब में नहला रही थी और तभी वह बाथ टब में शिखर को छोड़कर उठकर बाहर चली जाती है। वहां टब में डूब रहा शिखर जोर जोर से रो रहा था। पानी का स्तर बढ़ता जा रहा था, पर जानकी बेखबर नंगे पांव बाल बिखरे सड़क पर चलती जा रही थी। तभी सामने से एक कार आती है और दोस्तों, हमारी कहानी हर उस मुद्दे पर बात करेगी जिस पर कोई नहीं करना चाहता। वो नई नवेली बनी माँ के मन पर जो बदलाव आता है उसके बारे में ही क्यों ना हो। मैं राइटर के साथ एक खाली जगह भी हूँ जहां आप अपने मन की सब बात चुपके से लिख सकते हैं और मैं सबकी सुनकर आपको जरूर समझूंगी। कमेंट बॉक्स खुला है। जानकी सड़क पर खड़ी हाँफ रही थी। सामने चेतन की गाड़ी आ रही थी। चेतन को आता देख जानकी डरकर बेहोश हो जाती है।
जानकी, तुम बाहर ऐसे क्या कर रही हो? अंदर चलो।
और चेतन जानकी को गोद में उठाकर घर के अंदर ले जाता है। तभी वह देखता है कि चारों ओर पानी था। वह दौड़कर बाथरूम में जाता है तो शिखर को बाथ टब में डूबता पाता है। वह उसे बचा लेता है।
जानकी, अनजाने में तुम क्या कर बैठ रही थी? मुझे तुम दोनों की बहुत फिक्र सता रही है।
चेतन जानकी को मानसिक डॉक्टर के पास ले जाता है। मैंने आपकी पत्नी से बात कर ली है, उनकी हालत गंभीर है मिस्टर चेतन। इसे पोस्टपार्टम प्रेगनेंसी डिप्रेशन कहते हैं। बच्चे के जन्म के बाद माँ को जो डिप्रेशन होता है ये उसी दौर से गुजर रही हैं। ऐसे में माँ को बच्चे से कनेक्शन नहीं फील होता। इसमें उनका कोई दोष नहीं है, बस शरीर में अचानक इतने परिवर्तन हो जाते हैं कि एक औरत वह झेल नहीं पाती। ऐसे में आपको इनका डबल ध्यान रखना होगा सर।
कितना अजब खेल है ये विधाता का कि एक औरत ही सारी दिक्कतें उठाती है। सब ये तो कह देते हैं कि माँ बन गई है, मगर कोई पूछता नहीं है कि अंदर से कैसा महसूस कर रही हो तुम। जानकी, जब तक तुम ठीक नहीं हो जाती, शिखर और तुम मेरी ही जिम्मेदारी रहोगी।
चेतन जैसा सुलझा पति पाकर जानकी का जीवन थोड़ा पटरी पर आने लगा। शिखर भी अब बड़ा हो चला था और जानकी एक बार फिर से माँ बनी, जब उसे बेटी चुलबुल हुई थी। मगर इस बार जानकी को माँ बनने का एहसास महसूस हुआ। जानकी चुलबुल को सीने से लगाती है। शिखर बेचारा खड़ा खड़ा देख रहा था और धीरे धीरे चुलबुल को जानकी से मिलने वाला प्यार को देखकर शिखर को अपनी माँ से नफरत होने लगी।
आज से तुम मेरी माँ नहीं, सिर्फ मेरे डैड की बीवी ही रहोगी, मिसेस जानकी।
और माँ बेटे के बीच दरार पड़ गई। जानकी वक्त के साथ ठीक तो हो गई, मगर शिखर ठीक नहीं हो सका।
और जितना शिखर अपनी माँ के लिए तरसा था, अब जानकी अपने बेटे के लिए तरस रही है। भाग्य विधाता का खेल भी कितना निराला है। खैर, अब यही नियति है, इसी के साथ रहने की आदत पड़ चुकी है मुझे तो बेटा।
जानकी माँ, आप किस दौर से गुजरी हैं ये वही समझता है जो खुद उस दौर से गुजरा हो। हाँ दोस्तों, पोस्टपार्टम प्रेगनेंसी कोई नज़रअंदाज करने वाली समस्या नहीं है। बहुत सी माई तो जानती भी नहीं है कि उनके साथ ऐसा होता है, जैसे दिमाग में सूनापन या आपके बच्चे की रोने की आवाज़ से चिढ़ होना, खुद के शरीर को कमज़ोर होते हुए डिप्रेशन में चले जाना। ऐसे में किसी से सही सलाह ज़रूर लें। और शिखर जी, आप, आपने जो सहा है वो तो मैं सोच भी नहीं सकती। एक हंसमुख चेहरे के पीछे कितनी पीड़ा छिपाए हैं आप। फिर बस एक माँ बेटे के रिश्ते को फिर से एक होना ही होगा।
और गुंजन कमरे में जाकर चुलबुल का हाथ थामकर उसे बाहर ले जाती है। कुछ समय बाद चेतन भी शारदा को लेकर घर के बाहर चले जाते हैं और घर के दरवाजे को बाहर से लॉक कर देते हैं।
मॉम भैया, लगता है दरवाजा जाम हो गया है, खोलो कोई।
तभी जानकी और शिखर आवाज सुनकर दरवाजे के पास आते हैं और खोलने की कोशिश करते हैं। तभी जानकी का आंचल शिखर के चेहरे को ढकता है और वहीं शिखर का शरीर ढीला पड़ जाता है। चुलबुल गुंजन खुश हो रही थी। ये दरवाजा कैसे जाम हो गए? सब बाहर ही हैं। बाहर कितने मच्छर हैं। चुलबुल को खा जाएंगे तो बीमार हो जाएगी।
आपको चुलबुल की हमेशा ही फिक्र रहती है ना मिसेस जानकी?
मुझे मेरे दोनों बच्चों की फिक्र रहती है बेटा।
<laughs> ओह, आपको याद है कि आपकी दो औलादें हैं जानकी जी? मुझे लगा आप भूल गए होंगे।
बाहर खड़े लोग सब कुछ सुन रहे थे।
गुंजन बेटा, माँ बेटे के अंदर का गुबार फूटना बहुत जरूरी था। शायद आज या तो ये दोनों एक दूसरे का मुंह माथा कभी नहीं देखेंगे, या फिर शायद ये आज सब ठीक कर लेंगे।
मेरी हालत खराब थी बेटा।
कौन सी दुनिया की माँ रही हैं आप? अरे संसार में क्या आप अकेली माँ बनी थी जो आपको अपनी हालत पर तरस आया, लेकिन अपने बेटे की कच्ची उम्र पर नहीं?
सब कुछ शायद ठीक हो भी जाता, मगर शिखर को इतना जोर क्रोध आया कि उसने जोर से दरवाजा को धक्का देकर कुंडी ही तोड़ दी और बाहर चला गया। जानकी की आंखें नम थी। वो गुंजन की ओर देखती है और चुपचाप कमरे में चली जाती है। कुछ अच्छा करने के चक्कर में घर में रायता फैल गया था।
भाई आखिर कब तक माँ को सुनाते रहेंगे यार, मुझसे भी अब और नहीं देखा जाता।
और चुलबुल फोन उठाकर प्रतीक को मैसेज करती है।
हेलो पीके, मिलोगे मुझसे अभी?
जहां बोलोगी जब बोलोगी बंदा हाजिर हो जाएगा।
उधर प्रतीक के मन में लड्डू फूट रहे थे।
मॉम, अब तो टीवी, फ्रिज, महंगी दारू सब पसंद कर लो, लिस्ट बना लो। एक अमीर मालदार बहू पटा कर आ रहा हूं आज। वहां काम बन जाएगा तो बस इस घर में सोने का अंडा देने वाली मुर्गी ही आ जाएगी।
पर भाई अगर वो भी पहली वाली की तरह दहेज के खिलाफ हुई तो मुंह ताकते रह जाना अपने सब। हाँ।
अरे बहन मेरी, दहेज के खिलाफ होगी तो दहेज नहीं लेंगे, पर उसका अमीर बाप जो उसको तोहफे देगा, जैसे एसी, फ्रिज, बड़ी गाड़ी, बेटी के जेवर और कैश, ताकि उसे कोई तकलीफ ना हो, तो उन गिफ्ट्स को साइड में पटके रखेंगे तो डैडी को बुरा लग जाएगा ना। और हम लोग इतने शैतान तो है नहीं जो किसी पापा की परी का या उसके पापा का दिल दुखाए। <laughs>
ना ना, बिल्कुल नहीं, हम किसी का दिल कभी नहीं दुखा सकते। पापा की परी जो भी महंगी गिफ्ट लाएगी सब बेचना ही हमारा काम होगा। जाओ भाई, आज तो बड़ी मछली फंसा ही आओ।
मनिका प्रतीक की आरती करती है और तिलक लगाती है। पैसों नहाओ दारू फलो। <laughs> जा बेटा जा। प्रतीक कैफे में जाकर बैठ जाता है। तभी कुछ देर बाद चुलबुल भी आकर उसके सामने खड़ी हो जाती है। चुलबुल प्रतीक को देखती है तो देखती ही रह जाती है।
तुम तो तस्वीर से ज्यादा हैंडसम हो लड़की।
और तुम भी तुम्हारी तस्वीर से ज्यादा असल में सुंदर हो और बिना मेकअप के तो और भी प्यारी लगती हो।
चुलबुल प्रतीक की सिंप्लिसिटी देखकर फैन हो रही थी।
ओ हेलो वेटर, जल्दी इधर आओ।
नहीं चुलबुल, ये तुम्हारा अंदाज थोड़ा रूड है।
तो तुम ही बता दो।
सुनिए भैया, जरा हमारा ऑर्डर ले लीजिए।
और वेटर ऑर्डर लेकर खुश होता है। प्रतीक उसे टिप भी देता है। ये देख चुलबुल तो प्रतीक की दीवानी हो उठी थी।
मैं यही देखना चाह रही थी कि ये अपने पास के छोटे लोगों को कैसे ट्रीट करता है।
हे, कहाँ खो गई बताओ? आज फोन पर कुछ परेशान लग रही थी। तुम्हारे मैसेज चीख चीख कर कह रहे थे I am not okay, please help. अब बताओ क्या हुआ?
पीके, तुम क्या सबकी बात बिना बोले ही समझ जाते हो?
हाँ, सबकी नहीं, बस खास लोगों की।
<laughs> नहीं कुछ नहीं, बस फैमिली इश्यूज पर। अब मैं तुमसे मिलने के बाद एकदम ठीक हूँ।
तभी वेटर जूस ले आता है और गिलास रखते हुए चुलबुल पर जूस गिर जाता है।
ओह शिट, पीके तुम यहीं रुको, मैं क्लीन करके आती हूँ।
और चुलबुल के अंदर जाते ही उसका फोन बजता है, जिस पर गुंजन का फोन आ रहा था। वह फोन उठाकर स्क्रीन देखता है जिस पर लिखा था भाभी। प्रतीक फोन उठाता है और उधर से गुंजन की आवाज आती है।
हेलो चुलबुल, गुड़िया कहाँ चली गई तुम इतने गुस्से से? देखो माँ भी परेशान है, तुम फटाफट घर वापस आ जाओ। हेलो हेलो, तुम सुन रही हो ना?
हेलो, हाय, वो चुलबुल तो वॉशरूम गई है, फोन मैंने उठाया है, उसका दोस्त प्रत उप्स आई मीन पीके ने।
गुंजन प्रतीक की आवाज सुनते ही सुन पड़ जाती है। एकदम उसका सिर घूम गया था। प्रतीक के शब्द उसके सिर में हथौड़े की तरह बज रहे थे।
Hello madam, hello, are you there?
हाँ, कहाँ है वो? वह ठीक तो है ना? मुझे चिंता हो रही है। आप जो भी बोल रहे हैं पीके जी जवाब दीजिए ना।
ये आवाज मुझे उसके जैसी क्यों लग रही है? अंदाज भी गुंजन के जैसा ही है।
तभी चुलबुल वॉशरूम से लौटकर प्रतीक के हाथ से फोन ले लेती है।
वो तुम्हारा फोन आया हुआ है, कौन है ये?
हाँ भाभी, मैं आ रही हूँ घर, आकर आपको कुछ बताती भी हूँ। चुलबुल, तेरे साथ कौन है वो? उसकी आवाज।
कड़क है ना आवाज इसकी? <laughs> चलो मैं आकर बात करती हूँ आपसे भाभी।
हम्म, टेक केयर।
ओहो, तो भाभी थी तुम्हारी, मैं तो कोई और समझ बैठा।
<laughs> कोई और कौन, तुम्हारी एक्स? प्रतीक ये सुनते ही आंखें नम करने का मस्त नाटक करता है।
मेरी एक्स? आज वो जिंदा होती तो शायद उसे कभी एक्स होने ही नहीं देता। सच तो ये है कि मैं प्यार में इतना पागल हो गया हूं कि एक मरी हुई लड़की के लिए ईमानदार रहा हूं कि चाहूंगा तो सिर्फ उसे, और शायद तुम मानोगी नहीं, पर मेरी एक्स के जाने के बाद सिर्फ तुम ही हो जिससे मैंने बात की है चुलबुल। वो एकदम तुम जैसी थी, इतनी ही चंचल।
तुम अच्छे इंसान हो पीके, तुम्हारी तरह प्यार करने वाला इंसान हर किसी को मिले। भैया भाभी भी एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, बस सबकी जोड़ी बनी रहे।
और तुम तुम करती हो किसी से प्यार?
ये सुनकर चुलबुल शर्माती है और नजरें झुकाकर ना का इशारा करती है।
करती नहीं हूँ पर करना चाहती हूँ, और शायद एक दो मुलाकात में और कर बैठूं।
और चुलबुल अपना बैग उठाकर प्रतीक को गले लगाकर शर्माते हुए अपनी लंबी गाड़ी में बैठकर वहां से चली जाती है। प्रतीक ये देख बड़ा खुश होता है।
फंस गई मुर्गी, आई इतनी बड़ी गाड़ी में है तो और ऐसी कितनी गाड़ी होंगी इसके पास।
तभी प्रतीक वेटर को आवाज लगाता है।
ओए नौकर, इधर आ तो जरा।
और वेटर जैसे ही आता है प्रतीक उसकी गर्दन में एक लगाता है।
जूस गिराता है बे, इसका पैसा तेरा बाप देगा क्या? और मेरी टिप मुझे वापस कर चल।
प्रतीक अपने असली रूप में आ गया था। उधर शिखर अपनी नकली पत्नी और असली प्यार के लिए आज फूल लाता है। गुंजन ये देख बहुत खुश होती है और दोनों में नजदीकियां बढ़ने लगती हैं। शारदा ये देख किलस उठती है। अरे मोड़े, इतना क्या पागल हो रहा है तू प्यार में, जो किसी और की झूठन खाए जा रहा है। मुझे इस लड़की का तो कुछ करना ही होगा। कमरे में खिड़की के पास खड़े शिखर और गुंजन एक दूसरे के सीने से लगकर बात कर रहे थे।
शिखर जी, आपको हवा कैसी लगती है?
ठंडी ठंडी झुरझुरी उठाती सी।
मजाक मत करिए ना, बताइए ना, मतलब हवा छूती है तो कैसा लगता है?
सच सुनोगी, ऐसे लगता है जैसे मेरी माशुका का दुपट्टा मेरे चेहरे से छू गया हो। ऐसा लगता है जैसे प्यार का एक कतरा मुझे रेगिस्तान में मरने से बचा रहा हो। गुंजन जी, हवा का स्पर्श मुझे आपके स्पर्श की याद दिलाता है।
है ना शिखर जी, मुझे भी। बस काश मेरे पंख होते और मैं उड़कर इस हवा को छू सकती, महसूस कर सकती। इसका मलाल कभी कभी मुझे उदास कर देता है।
और गुंजन उदास होकर सोने चली जाती है। शिखर को गुंजन के चेहरे की उदासी देख दुख होता है और वह वहीं खड़ा होकर कुछ सोचता है। अचानक उसे ख्याल आता है और वह भी सोने चला जाता है। अगले दिन गुंजन जब उठकर नहाती है तो वह अपने गीले बाल सुखाने लगती है, तभी शिखर उसे रोक देता है।
इन्हें गीला ही रहने दो ना और मेरे साथ चलो।
पर कहाँ?
उड़ने को, आसमान छूने चलते हैं, चलो।
<laughs> शिखर जी आप ही ना,
और शिखर गुंजन को गोद में उठाकर सब घर वालों के सामने से ले जाता है। जानकी चेतन ये देख मुस्कुरा रहे थे। तभी चुलबुल उन दोनों की फोटो ले लेती है और शारदा और अधिक चिढ़ जाती है। शिखर गुंजन को घर के बाहर बगीचे में ले जाता है, जहां एक घने पेड़ पर झूला बंधा हुआ था। शिखर गुंजन को गोद में लेकर उस पर बिठा देता है और जोर से हिलाकर झूला झूलने लगता है। हवा में गुंजन का पल्लू उसके बाल खुद ब खुद लहरा रहे थे।
<laughs> बहुत मजा आ रहा है।
आपके लिए कुछ भी गुंजन जी, कुछ भी।
Thank you Shikhar ji. ये मौसम का जादू है मितवा, ओ मितवा, ना अब दिल पे काबू है मितवा। <laughs> बहुत मजा आ रहा है Shikhar ji. I love you Shikhar ji, I love you.
और अचानक से झूले की रस्सी टूट जाती है।
शिखर जी।
गुंजन शिखर की गोद से फिसलकर जमीन पर गिर जाती है और उसकी दर्द से चीख निकलती है।
आह, शिखर जी।
गुंजन जी नहीं।
और शिखर बेहोश हुई गुंजन को उठाकर कमरे में ले जाता है। डॉक्टर मैडम को बुलाया जाता है। शिखर, मैंने कहा था ना कि गुंजन को किसी भी तरह का स्ट्रेस मत देना, तो फिर ये सब कैसे? और तब डॉक्टर गुंजन का चेकअप करती है और गुंजन को भी होश आ गया था।
डॉक्टर, क्या हुआ था मुझे?
बहुत बड़ी बात हो गई थी मैडम। <laughs> तो मेरा मुंह मीठा आप लोग कराएंगे या मैं ही ज़ोमैटो से कुछ ऑर्डर कर दूं? अरे शिखर, तुम बाप बनने वाले हो और तुम्हारी गुंजन माँ बनने वाली है, इसलिए उसे चक्कर आ गए होंगे। और ये कैसी लापरवाही है, ये एक महीने से गर्भवती है और तुम सबको पता तक नहीं है। So weird. खैर, दवाइयां दे रही हूँ, ये टाइम पर इसे दे देना। शिखर और बाकी सबके चेहरे सफेद भूत की तरह थे। गुंजन का चेहरा कली की तरह खिल गया था। गुंजन बिस्तर से खड़ी होती है और उसके लड़खड़ाने पर शिखर आकर उसको थामता है। गुंजन उसका चेहरा सहलाते हुए उसका हाथ अपने पेट पर रखती है।
शिखर, हमारा बच्चा, हमारा बच्चा शिखर।
ये सुनते ही शिखर गुंजन को बिस्तर पर धकेल देता है।
नहीं, ये बच्चा मेरा नहीं है, नहीं है ये हमारा बच्चा।
शिखर बाहर चला जाता है। शिखर की इस हरकत से हिलकर गुंजन बेहोश हो जाती है। लो देखो जी, सांप के पेट में पाप पल रहा है और तुम लोग इसे मेरे मोड़े की बींदनी बनाना चाह रहे थे। मेरे रहते हुए तो ये कभी नहीं होगा। आज तो सिर्फ इसके झूले की रस्सी कमजोर की थी, अगर इसने दोबारा पंगा लिया तो इसका मैं क्या क्या कमजोर करने वाली हूँ, इसका तुम सबको अंदाजा भी नहीं होगा।
शिखर बाहर आता है तो जानकी उसके पास जाती है। बेटा, मैं जानती हूँ तू मुझसे नाराज है, पर मेरी नाराजगी की वजह से मेरी बात सुनना बंद मत कर। गुंजन की ये हालत नहीं है कि वो और सदमा बर्दाश्त कर सके, पर ये बच्चा तुम दोनों का ही है तो तुम दोनों शादी क्यों नहीं कर लेते हो?
नहीं नहीं नहीं, ये बच्चा मेरा नहीं है, नहीं है मेरा बच्चा।
ये बच्चा प्रतीक का है।
पर तुम और गुंजन तो प्यार करते हो ना एक दूसरे से, तो शायद ईश्वर का आशीर्वाद हो ये।
ओ फो डैड, प्यार है गुंजन जी से, लेकिन जिस्माना नहीं, आत्मा का प्यार है। और मैंने उनकी आत्मा छुई है, ना कि जिस्म।
ये क्या बोल रही हो शिखर? क्या बोल रहा है? समझ नहीं आ रहा है क्या इसका मतलब? हमारे छोरे ने इस उल्टा के साथ डिंग ना किया। जानकी, मैं तो बहुत खुश हूँ, बहुत।
तो फिर ये बच्चा?
गुंजन जी और उनके पति प्रतीक भैया का है। जिस इंसान ने इनके औरत होने का हर सुख, हर पहचान छीननी चाहिए, उसी इंसान ने इनकी कोख में एक जान दे दी।
तभी चुलबुल आकर गर्म माहौल देखती है। ये सब बातें हो रही हैं तो आप लोगों से मेरी क्या ही कहूँ।
ना मेरी मोड़ी, तू बोलना, क्या बात हो गई बता।
वो माँ, भाई, दादी मुझे कोई पसंद है, बहुत पसंद है।
कौन है छोटी और कैसे मिला, सब बता।
अगर इनको पीके के बारे में सच बता दिया तो ये कभी हाँ नहीं बोलेंगे। आखिर एक डेटिंग साइट पर भी भला कोई प्यार होता है क्या किसी को? मुझे कोई कहानी बनानी ही होगी। वो भैया मेरी कॉलेज में है और मैं वो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं।
शिखर शादी के बाद गुंजन की हालत देखकर सहम गया था। वो किसी भी लड़के को अपनी बहन के साथ ऐसा करते नहीं देख सकता था।
भाई, तो मैं उसे कब बुलाऊं?
नहीं, वो यहाँ नहीं आएगा, मैं उसके घर जाऊंगा और वो भी अकेले। अपने घर में वो कैसे रहता है, क्या खाता है, वही तो मुझे जानना है। यहाँ हमारे घर में आकर तो कोई भी ढोंग कर सकता है।
चुलबुल खुश होकर पीके को बताती है।
मगर उससे पहले आज शाम को मिलेंगे ना जान, मिलकर बताना कि तुम शादी को लेकर कितनी सीरियस हो।
और शाम होती है। उधर गुंजन को होश आ रहा था तो कभी वह फिर से बेहोश होती जा रही थी। चुलबुल शाम में प्रतीक से मिलने कैफे में जाती है। दोनों मिलकर बात कर ही रहे थे, तभी प्रतीक ने चुलबुल का हाथ थाम लिया।
चुलबुल, इतने कम समय में कोई मेरे मन में जगह कर सकता है, ये नहीं सोचा था मैंने। हाँ, मैं मेरी ये जिंदगी ताउम्र तुम्हारे नाम करना चाहूंगा।
चुलबुल खुशी से झूमते हुए प्रतीक को गले लगाती है। कैफे के बाहर खड़ा शिखर ये सब देख लेता है और उसके पांव तले से जमीन सरक गई थी।
चुलबुल, उस जल्लाद प्रतीक के साथ आकर क्या कर रही है?
प्रतीक चुलबुल को गले लगाकर उसे चूमने वाला ही था, ये देख शिखर के तन बदन में आग लग गई थी और वो अंदर जाने लगा। तभी प्रतीक का फोन बज गया और वह वहां से जाने लगा।
Oops honey, I am sorry, I need to go.
क्या पीके, ये हमारी पहली किस थी ना, उसमें भी ये फोन मेरी सौतन बन गया है। हाँ।
प्रतीक हंसता हुआ चला जाता है और तभी चुलबुल जैसे ही पलटती है वह पीछे अपने भाई शिखर को खड़ा पाती है, जिसकी आंखें गुस्से से लाल हो रही थी।
अरे भैया आप आप देरी से क्यों आए? दो मिनट पहले आती तो मैं आपको पीके से मिलवाती, मेरे प्यार से।
शिखर ये सुनकर चुलबुल का हाथ जोर से पकड़कर खींचता है और उसे घर ले जाता है।
आह, आउच भाई, ये क्या कर रहे हो तुम? माँ देखो ना, भाई मुझे जानवरों की तरह खींच कर लाया है।
क्या हुआ शिखर बेटा?
मिसेस जानकी बस, तुम बीच में ही पड़ो। अपनी बेटी की खुशियां प्यारी थी ना तुम्हें, अब देखो क्या खुशियां ढूंढ रही है आपकी ये चुलबुली।
अरे भाई आखिर हुआ क्या है बताओ तो।
तू आज के बाद उस लड़के से कभी नहीं मिलेगी और ना ही तेरी शादी होगी उस लड़के से।
क्यों क्यों क्यों?
क्यों नहीं होगी मेरी शादी उससे? आपका खुद का घर बस नहीं रहा तो मुझ पर गुस्सा निकाल रहे हो? नहीं, मुझे जानना है कि पीके में आखिर दिक्कत क्या है। शारदा, अशोक, जानकी सब भाई बहन की बातों को आंखें फाड़कर सुन रहे थे। जवाब तो मुझे भाई, आखिर क्या दिक्कत है पीके? घर में इतना शोर सुनकर गुंजन की आंख खुल जाती है और वो सीढ़ियों के पास आती है तो नीचे चल रहा तमाशा देखने के लिए वहीं खड़ी होकर सब देखने लगती है।
बस मैंने बोल दिया ना, जो मैं कह रहा हूं वो जरूरी नहीं है क्या? बस दूर है उस आदमी से।
नहीं रहूंगी दूर, और वह कोई आदमी नहीं, उसका नाम पीके है।
वो पीके नहीं, प्रतीक है, प्रतीक, मेरी गुंजन का पति प्रतीक। जो आदमी पहले ही शादीशुदा है, क्या तू उसके पास जाएगी? तू समझ क्यों नहीं रही छोटी, वो आदमी अच्छा नहीं है।
गुंजन सीढ़ियों के पास खड़ी होकर सब सुन लेती है। ये सुनकर उसे जोर का सदमा लगता है। नहीं, उसने मुझसे अगर ये बात छिपाई है तो जरूर कोई वजह होगी। नहीं, ये सच नहीं हो सकता।
बहन बहन बहन, मेरी बहन, उसने कोई मंत्र फूंक दिया क्या तुझ पर, जो आज मेरी बहन मेरी बात ही नहीं मान रही है? उस प्रतीक से दूर रह। पहले वो गुंजन जी की जिंदगी नरक बना चुका है, अब मैं तेरी नरक होते नहीं देख सकता।
क्या पता गुंजन ने ही कुछ गलत काम किया हो भाई। आप भी गुंजन को इतना ही जानते हैं ना जितना मैं पीके को, तो फिर वो गलत तो ये गुंजन कैसे सही हो सकती है? ये सुनते ही शिखर के पांव तले से जमीन खिसक जाती है। चुलबुल चुलबुल अब प्रतीक की बोली बोल रही थी, जैसे उसने इस पर कोई जादू कर दिया हो।
छोटी, बकवास बंद कर।
शिखर चुलबुल पर हाथ उठाने वाले होता ही है कि तभी गुंजन ऊपर से बोलती है,
शिखर जी रुकिए, ये सब आप लोग क्या बात कर रहे हैं? प्रतीक, ये ना मैंने सपने में भी सुना था, क्या कोई मुझे बताएगा?
और गुंजन सीढ़ियों से जैसे ही उतरती है उसका पांव फिसल जाता है और वो गिरती लुढ़कती नीचे आने लगती है। शारदा को ये देख बड़ी खुशी हो रही थी। ये कलेशी मर जाए तो पीछा छूटे। हाँ, सत्यानाश कर रखा है इस घर के माहौल का, ड्रामेबाज कहीं की। गुंजन बेटा, शिखर के हाथ पांव तो गुंजन को गिरता देख सुन हो गए थे। भाई चलो ना, गुंजन गिर गई है।
गुंजन नहीं!
गुंजन का सर जमीन से लगता है और वह बेहोश हो जाती है। शिखर उसे बाहों में थामकर कमरे में सुला देता है। कुछ देर में गुंजन को हल्का सा होश आता है।
मेरा बच्चा, मेरा मेरा बच्चा, मेरा बच्चा।
और गुंजन शिखर का जोर से हाथ भींच देती है और फिर से बेहोश हो जाती है। उधर चुलबुल को शिखर की बात पर बहुत गुस्सा आ रहा था और वो प्रतीक को फोन करके खूब रोती है।
मुझे मिलना है तुमसे अभी के अभी।
और चुलबुल जाते हुए मंदिर से सिंदूरदानी उठा लेती है। उधर प्रतीक को चुलबुल ने मंदिर में मिलने बुलाया था।
पीके, क्या तुम मुझसे प्यार करते हो?
ऑफ कोर्स डार्लिंग, बहुत करता हूँ।
तो शादी करोगे मुझसे? बोलो पीके।
हाँ हाँ हाँ, मैं सिर्फ तुम्हारे साथ जिंदगी बिताना चाहता हूँ।
ये सुनकर चुलबुल सिंदूरदानी प्रतीक के सामने करती है।
तो मेरी मांग भरकर मुझसे सुहागन कर दो प्रतीक।
प्रतीक अपना पूरा नाम सुनकर सक पका गया था।
तुमको मेरा नाम कैसे पता चला?
मैं बस दस तक ही गिनूंगी, या तो तुम मांग भरोगे या फिर आज के बाद कभी मेरा मुंह नहीं देख सकोगे।
इसे अभी मेरा नाम पता चला है, अगर बाकी चीजें भी पता चल गई तो ये हाथ से निकल जाएगी। और अब मेरे हाथ में कम समय बच रहा है, तो जब बकरी खुद हलाल होने आई है तो मैं क्यों ना अपना रोजा तोड़ूं। शाबाश प्रतीक, इस शिकार में मजा आया।
और प्रतीक मुस्कुराकर चुलबुल की ओर देखता है। शिखर गुंजन का हाथ थामकर उसके पेट को सहलाने लगता है।
चिंता मत करो गुंजन, कुछ नहीं होगा हमारे बच्चे को, मैं कुछ नहीं होने दूंगा, कभी नहीं।
और वह गुंजन के पेट को चूमने लगता है कि तभी गुंजन की आंख खुलती है और
शिखर जी, ये क्या बदतमीजी है?
और शिखर का हाथ झटक कर उसके चेहरे पर एक तमाचा रसीद करती है।
आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की? और ये कौन सी जगह है? मैं कहाँ हूँ? आह, मेरा सर।
और गुंजन आंख बंद कर सब याद करती है, तभी जानकी उससे बात करती है। तुम सब कुछ भूल गई थी बेटा, और तब से अब तक शिखर ने ही तुम्हारा ख्याल रखा है।
ख्याल रखा है या फायदा उठाया है? मेरी याददाश्त जाने का फायदा। हाँ, आप ही थे ना जिसने मुझे तवायफ खाने पर बेचना चाहा था। मैंने बेहोश होने से पहले आपको उन्हें पैसे देते देखा था। मैं आपको हासिल ना हो सकी तो इस कदर तक गिर गए आप। और उस दिन मैं आपसे ही भाग रही थी, पर किस्मत का खेल देखो, नरक से दूर जा रही थी और नरक में ही आकर फंस गई।
गुंजन बेटा, हमारी बात तो सुनो।
नहीं, मुझे जाना है, मुझे मेरे प्रतीक जी के पास जाना है। वो परेशान हो रहे होंगे, उन्हें इस बच्चे की खबर दूंगी तो सब ठीक हो जाएगा।
कुत्ते की दुम फिर से टेढ़ी होकर लहरा रही थी। गुंजन इतना सब होने पर भी अपनी आंखें नहीं खोल रही थी और वह उठकर जाने लगती है।
जाने दो माँ इन्हें, ये जगह नरक है ना, तो जाओ गुंजन, अब आप अपना स्वर्ग ढूंढ लो। लेकिन याद रखना, जब स्वर्ग ना मिले ना, तब भी इस नरक के दरवाजे आपके लिए हमेशा खुले हैं। भगवान आपको आपका प्यार दिलाए।
शिखर की आंखें छलक गई थी। उस दिन जानकी और शिखर के रिश्ते के बीच कुछ नजदीकी आई। जानकी ने रोते हुए शिखर के आंसू अपने ममता के आंचल से आंचल से पोंछे तो शिखर टूटकर मां के सीने से लग गया।
बहुत दर्द हो रहा है माँ, सीने में बहुत दर्द हो रहा है। जब नसीब में प्यार लिखा ही नहीं होता तो किस्मत ऐसे लोगों से मिलाती ही क्यों है माँ?
जानकी ने शिखर के मुंह से मिसेस जानकी नहीं मां शब्द सुना था और वो भी बेटे के गम में उसे लिपट कर रोने लगती है। गुंजन ने प्रतीक के घर की बस पकड़ी थी और वो दूसरे शहर को रवाना हो गई। वहीं उस और प्रतीक ने सिंदूर की चुटकी भरकर चुलबुल की मांग भर दी। ये देख चुलबुल बहुत खुश होती है और उसके सीने से लगती है। प्रतीक के चेहरे से तो बस चालाकी ही टपक रही थी।
चिंता मत कर बेटा, बस कल तक हम तेरे पापा के पास होंगे और फिर सब ठीक हो जाएगा।
गुंजन ने अपना फैसला ले लिया था। वो प्रतीक की ओर जा रही थी। उस रोज शिखर ने जो शराब छोड़ी थी वो फिर से उठा ली थी। वह खुद को नशे में चूर करके सब भूलना चाह रहा था।
गुंजन, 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 जब ये नाम नहीं था तब सब कुछ सही था। ये दर्द मुझे क्यों देकर चली गई गुंजन आप, क्यों? माँ, जानकी माँ, बहुत दुख रहा है।
जानकी आखिर शिखर को सीने से लगाती है।
शायद गुंजन के आने की वजह तेरे मेरे रिश्ते के बीच ये दरार को खत्म करना ही था बेटा। भूल जा उसे, वह लड़की अपने पति के अलावा और किसी की नहीं होगी।
पति, और मैं क्या हूँ? मैं तो ठीक से प्रेमी भी नहीं बन सका।
गुंजन बस में बैठी थी कि तभी बस रुकती है और बस में गीत और श्लोक चढ़ते हैं। वो बिना कुछ बोले गुंजन के बाजू वाली सीट पर बैठ जाते हैं।
श्लोक, ये लड़की कुछ परेशान नहीं लग रही है?
पर अगर पूछेंगे तो कहीं बुरा मान गई तो?
अरे औरत हूं मैं तो, बुरा क्यों मानेगी? बस तुम बीच में ना बोल पड़ना, पता चला मेरे पति को पब्लिक ने कूट दिया। <laughs>
और गीत गुंजन के ठीक बगल में आकर बैठती है। वह गुंजन के चेहरे पर गहरी मासूमियत देखती है।
कितनी मासूम हो आप, पर इस चेहरे पर इतनी उदासी क्यों है?
गुंजन कोई जवाब नहीं देती है। गीत समझ गई थी कि गुंजन अनजान लड़की से अपनी बात क्यों शेयर करेगी भला, इसलिए वह अपनी कहानी बताने लगती है।
क्या हुआ सखी, जिंदगी ने थका दिया क्या? मुझे भी थकाया था। वो जो सामने बैठा है ना मेरा श्लोक, जानती हो उससे पहली बार कब मिली थी? जब मैं मरने की कोशिश कर रही थी, पर नियति ने श्लोक को भेजकर मुझे बचा लिया। बहुत तकलीफें आई, पर श्लोक ने ऐसा हाथ थामा इस गीत का कि मैं फिर से जीने लग गई।
गुंजन गीत की बात ध्यान से सुन रही थी। गुंजन गीत से अपनी बात कहने लगती है।
माँ ने हमेशा सिखाया कि पति के साथ निभाकर रखना ही मेरा पहला काम होगा, मेरा धर्म होगा। मैं निभाती गई। कभी लगता कि सब ठीक हो रहा है तो कभी लगता कि सब गलत। ससुराल के साथ तालमेल भी कभी ठीक कभी खराब ही चल रहा था। और फिर वो मेरी जिंदगी में आते हैं। कौन गुंजन? शिखर। उनका आना किसी तूफान की तरह था जो मेरे मन की खिड़की से अंदर घुसे और हर तरफ उथल पुथल मचाकर चले गए। तुम प्यार करती हो उससे?
गुंजन ये सुनकर चुप हो गई थी। उसे बार बार शिखर की याद तो सता रही थी, मगर ये रिश्ता भी कोई रिश्ता था, ये सोचकर वह खुद को हर बार पीछे खींच लेती थी।
मुझ पर सिर्फ मेरे पति का हक है। वैसे भी शिखर जी ने जो गलती की है उससे उनके इरादे साफ जाहिर होते हैं। मुझे बस मेरे प्रतीक जी के पास जाना है।
उधर प्रतीक ने चुलबुल की मांग में अपने नाम का सिंदूर सजा दिया था और चुलबुल खुशी से उसके सीने लगती है।
अब हम हमेशा के लिए एक हो गए हैं। अब हमको कोई जुदा नहीं कर सकता,
ना मेरा परिवार ना मेरा भाई। Thanks पीके। प्रतीक बड़ा ही खुश था। चुलबुल भी खुश होकर लौट आती है। उधर प्रतीक भी घर पहुंचता है।
माँ, पैसे वाली एटीएम मशीन पर अब मेरी मोहर लग चुकी है माँ। अब तू बस ऑर्डर करना जो ही तुझे पसंद आए, और पैसे वो अमीरजादी अपने आप दे देगी।
चुलबुल घर आती है तो उसे पता चलता है। तभी जानकी और शारदा उसकी मांग में सिंदूर देखते हैं। अरे ये क्या कर दी मोड़ी, प्यार रचाई आई हमसे बुरा पूछे, सत्यानाशन।
दादी बस ना, बहुत हो गया सबका ड्रामा। आप सब मेरी खुशी में अगर खुश नहीं हो सकते तो मैं जा रही हूँ ये घर छोड़कर, वहीं जहाँ मेरी कद्र हो।
शिखर एक सदमे से निकला नहीं था कि उसे यह भी देखना पड़ा। चुलबुल घर छोड़कर जाने लगती है और जानकी उसके पीछे पीछे से रोकने के लिए दौड़ती है।
चुलबुल मेरे बच्चे, रुक जा चुलबुल, रुक जा।
शिखर बेटा देख तो इसे क्या हो गया है, ये हमारी चुलबुल हमारी सुन क्यों नहीं रही है?
जाने दो माँ उसे, शायद सबकी नियति तय होती है। वैसे भी मुझे अब इस शराब से प्यारा कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं।
और शिखर फिर से बोतल उठाकर झूमने लगता है। शारदा और जानकी वहीं बैठकर अपना माथा पीट पीट कर विलाप करने लगते हैं। बोला था बहू, उस पनौती के होने से ही सब हुआ है। हमारा पूरा परिवार निकलकर खुद तो चली गई चुड़ैल कहीं की। चुलबुल अपना बोरिया बिस्तरा लेकर गाड़ी में बैठती है।
ड्राइवर, फटाफट पीके के घर ले चलो मुझे। अब मुझे मेरी ही खुशियों से मतलब है, बस।
उधर गुंजन गीत की बातें चल रही थी।
जानती हो गीत, जब प्रतीक जी मेरे खाने की तारीफ करते थे तो कितना सुंदर लगता था, और वो जब तुमको मारता था तब तब भी सब सुंदर ही रहता था। तुम्हारे बदन पर ये चोट के गहरे निशान बता रहे हैं कि तुमने कितनी ही यातना सही है गुंजन। पर क्यों सही है? हम सब, ये जनता, ये जमाना, हम सब जानना चाहते हैं कि क्यों सहती हो तुम ये सब। इतना अंधा होना किस काम का। <laughs> सहती हूँ मैं सब, जानती हूँ सबके यही सवाल है। सब मुझे कमजोर समझते हैं ना। सब कहते हैं जमाना मुझ जैसी औरत का कभी नहीं होना चाहिएगा। तो हाँ, हूँ मैं कमजोर, मैं बहुत कमजोर हूँ। क्या करूँ, शादी करके घर बसाने के अलावा तो और कुछ जानती भी नहीं थी। उसमें भी डरी रहती थी कहीं फेल ना हो जाऊं, फेल हो गई तो सब ताना मारेंगी कि ये देखो गुंजन ना करियर बना सकी ना परिवार, आ गई असफल शादी तोड़। डर लगता है मुझे कि ये पति पत्नी का रिश्ता कभी टूटे ना। ये मेरे पेट में जो बच्चा है, इसे अगर बाप का साया ना मिला तो कहाँ तक बचूंगी इस गीत जैसे समाज के नोचती चोचों से। बताओ गीत, क्या मैं गलत हूँ? बताओ। अगर सहूंगी नहीं तो रिश्ता पल भर में बिखर जाएगा। और सहने से क्या मिल रहा है ये बताओ गुंजन। एक उम्मीद, एक अधूरी सी आस कि एक दिन शायद सब ठीक हो जाएगा और तब मैं अच्छी पत्नी कहलाऊंगी। तुम आज भी अच्छी पत्नी हो गुंजन, तुम्हें किसी को कुछ साबित करने की जरूरत नहीं है। अपने उस पति से पहले एक बार खुद से प्यार करना शुरू करो। ये श्लोक है ना, इसने मुझे ऐसे ही बचाया था। मेरे शरीर से लिपटे उस सफेद रंग को उतार कर मुझे रंगों से ढक डाला था। मैं भी अपने ही बनाए बंधन से बाहर आई हूँ, तुमको भी तुम्हारे बनाए बंधन से बाहर आना होगा। तोड़ डालो अपनी बेड़ियां, पहचानो खुद को, कौन हो तुम, वरना तुम्हारी हालत देखकर तो तुम जैसी और बहनें भी डर जाएंगी मेरी सखी। दोस्तों, मैं ये नहीं कहती कि मेरे जीवन से कुछ सीखो, मेरा ये जीवन तो मैंने खुद ही चुन लिया है, लेकिन आप सब एक अच्छा जीवन डिजर्व करती हैं। मैं तो खुद को शायद ना बचा सकूंगी, पर आप सब वक्त रहते जीना शुरू करना। रिश्तों में रंग बदले ना बदले, पर अपने मन को हर सुंदर रंग से जरूर भरना, जरूर भरना। मैं जानती हूँ कि मेरी उलझी जिंदगी शायद ही मैं सुलझा सकूं, मगर एक अनजान लड़की के मन की सुनना और उसे अपनी बात कहना बहुत बड़ी बात है गीत। शुक्रिया सखी, तुम्हें जीवन की सब खुशी मिले और तुमको प्यार का शिखर प्राप्त हो।
दोनों गले लगती है और गुंजन बस से उतर जाती है। गीत और श्लोक जाती हुई गुंजन को देख रहे थे।
क्या लगता है इसको तुम्हारी बात समझ में आई?
श्लोक, सबकी जिंदगी भगवान ने उसके हिसाब से डिजाइन की है, सबकी तकलीफें भी ऊपर वाले ने उसके हिसाब से डिजाइन की हैं, तो उसे खुद ही लड़ना होगा।
मगर इस लड़की में अभी बहुत जान बाकी है, ये लड़ लेगी। तब तक के लिए आप सबको गुंजन की हिम्मत बनना होगा। और आप में से जो लोग मुझे और श्लोक को नहीं पहचानते तो जाकर अभी देखिए गीत और श्लोक की सुपरहिट कहानी इश्क का रंग सफ़ेद, जिसमें यात्रा है मेरे जीवन के सफ़ेद रंग के लाल रंग में बदलने की। Only on Love City, go and watch.
Gunjan सड़क पर उतरती है और उसका सिर चकरा जाता है।
आह, घर का रास्ता कहाँ से है, मुझे पता भी नहीं आ रहा। आह, प्रतीक जी, प्रतीक जी।
गुंजन तेज सूरज की गर्मी से वहीं गिर जाती है। दारू के धुत नशे में पड़ा शिखर अचानक घबरा उठता है तो सामने अशोक बैठा पाता है।
होश आया तुझे? मुझे लगा मेरा बेटा जिम्मेदार हो गया है, गुंजन के आने से ही सही, पर जिंदगी को जीना सीख रहा है। और तुझे उस लड़की ने इतना समझदार कर दिया था ना कि मुझे लगा तू बस कुछ ही दिनों में मेरी जगह लेकर परिवार संभाल लेगा, और तू ऐसे लड़खड़ा गया, ऐसे घबरा गया बेटा। डैड, गुंजन चली गई, गुंजन चली गई डैड। <laughs> चली नहीं गई, तूने उसे जाने दिया पागल। तू उसे जिम्मेदारी पर लाया था ना, तो जब तक उसे सही जगह छोड़ नहीं आता तब तक तू सो कैसे सकता है? उसे अकेला मत छोड़ बेटा, जा, गुंजन को तेरी जरूरत होगी, जल्दी जा।
और अशोक जैसे अच्छे पिता ने उसे सही दिशा दिखाई। शिखर खड़ा हुआ और गाड़ी निकालकर जाने लगा।
रुक, ऐसे नशे में ड्राइव करेगा, पगला गया है क्या? मैं चलूंगा तेरे साथ।
अशोक अपने बेटे के साथ गुंजन को ढूंढने निकलता है। उधर प्रतीक, चंचल, चेतन और मनिका ललचाकर अपना पुराना सामान उठा उठाकर बाहर फेंक रहे थे। चंचल बेटा, ये ड्रेसिंग भी फेंक, बहू लाएगी ना चमचमाती हुई, बड़ा आईना।
माम, ये अवन भी अब रुक रुक कर चल रहा है, हटा देते हैं।
अरे कोई मेरे टीवी के बारे में भी बता दो, ये भी नया आएगा क्या? हाँ हाँ डैड, सब नया आएगा, और ये सब कबाड़ा कबाड़ी वाले को बेचकर जो पैसा आएगा उसकी लाएंगे दारू। <laughs>
मैं तो नीट शॉट्स मारूंगी। <laughs>
सब बड़े ही खुश थे। तभी चुलबुल की गाड़ी आकर रुकती है। प्रतीक एक्साइटेड हो गया था।
मॉम, दो चार ट्रक पीछे पीछे आ रहे होंगे।
और चुलबुल गाड़ी से उतरती है तो उसके पास एक छोटा बैग ही होता है। चुलबुल अंदर आकर प्रतीक के गले लगती है और सबको हेलो कहती है। वह पाँव वाँव नहीं छूती। ये देख मनिका मुंह बनाती है।
हाय भाभी, मैं चंचल। हाय चंच, मैं चुलबुल। मेरे जैसा नाम कॉपी किया? <laughs> कोई बात नहीं लिटिल बडी, देखते हैं हम दोनों में से कौन ज्यादा नॉटी होगा। <laughs> यस यस, क्यों नहीं। आ, वैसे आ, बाकी का सामान कहाँ है भाभी आपका?
सामान? कौन सा सामान? यही तो है बस। वैसे पीके बेबी, घर तो काफी अरेंज्ड है तुम्हारा, खाली खाली खुला खुला। मुझे ऐसे ही घर में रहना था।
चुलबुल, बस एक ही बैग, और भी तो सामान लाई होगी ना तुम घर से। बस बताओ कहाँ है, हम सब मिलकर जमाने में मदद करेंगे।
अरे बाबा, और सामान क्यों लाती मैं? मैं तो मेरे घर वालों को लात मारकर आई हूँ, उनकी दी हुई तो एक कील भी ना लूं अब मैं। और हाँ, मैं तो कपड़े भी दो जोड़ी लेकर आई हूँ। बेबी, हम शॉपिंग पर कब चलेंगे? चलो ना, मुझे हमारा बेडरूम दिखाओ। चुलबुल प्रतीक को खींच कर ले जाती है। मनिका, चंचल और चेतन का तो मुंह खुला का खुला रह गया था। क्या बोली ये? कुछ भी नहीं लेकर आई है? लात मारकर आ गई अपने परिवार को। अरे मॉम, ये तो ठगे गए हम।
दो दिन शांत रहो, मेरा मन कहता है इसके घर वाले जरूर इसके लिए आएंगे और तब हमें सब मिलेगा।
मनिका और चंचल वहीं दहलीज पर बैठकर सिर पीटकर रोने लगती हैं। अरे राम जी, ये क्या हो गया? ना हम हिंदी के रहे ना उर्दू के। इस वाली ने तो कहीं का नहीं छोड़ा, सारा सामान तोड़ फोड़ दिया, फेंक दिया और ये कहती है मुझे शॉपिंग कराओ हनी। मॉम, जमीन के पेपर्स कब बनकर आएंगे? सात दिन में बेटा। तो जो भाई के प्यार में गिरकर घर छोड़ आई है अपना, वो पेपर्स तो आसानी से साइन कर ही देगी। ये सोचकर सब शांत हो जाते हैं। उधर शिखर गुंजन को ढूंढ रहा था कि तभी सड़क पर उसे गुंजन गिरी मिलती है और तभी शिखर चीखता हुआ अपनी बाहों में उसे उठा लेता है।
गुंजन, ये क्या हाल बना लिया है आपने? कैसी जिद है ये?
प्रतीक जी, प्र, प्रतीक जी।
आपको प्रतीक के पास जाना है ना? मैं ले चलता हूँ। चलो डैड, आज इस चैप्टर को पूरा करते हैं।
और अशोक गाड़ी प्रतीक के यहाँ घुमा लेता है। उधर चुलबुल के कहने पर प्रतीक तैयार होकर उसे बाहर ले जा रहा था।
चुलबुल बेबी, जल्दी करो ना।
आई बेबी। और प्रतीक चुलबुल को तैयार देखता ही रह जाता है। वह उसे उसके प्यार की नजर से देखता है जो उसने गुंजन की ओर कभी डाली तक नहीं थी।
I love you जान।
I love you more जान। दोनों एक दूसरे के सीने से लगते हैं और वहां दरवाजे पर गुंजन खड़ी होकर ये सब देख रही थी। प्रतीक जी, देखिए अब क्या अंजाम होगा गुंजन के विश्वास का। जो प्यार उसे शिखर दे सकता था वह प्यार वो प्रतीक से चाह रही थी। इस जाल जंजाल में क्या उसे मिलेगा कभी औरत होने का सुख?
प्रतीक जी, ये आप?
और प्रतीक गुंजन को देख हैरान था। वहीं पीछे खड़ा शिखर चुलबुल को प्रतीक की बाहों में देख परेशान हो उठता है। अरे ये खसमानो खानी कहाँ से आ गई?
अरे मॉम, शिखर भी आ गया है, देखो तो।
अरे अरे बेटा, तू यहाँ कैसे? फिर से किराए का कमरा चाहिए क्या?
चुलबुल चल, घर वापस चल।
मुझे कहीं नहीं जाना भाई, मैं पीके की बाहों में ही खुश हूँ।
एक सेकेंड भैया, तुम शिखर की बहन हो?
हाँ, तुम भाई को जानते हो क्या पीके? ओहो, आप रिश्ते निकाल रहे हैं। आप लोग इंसान हैं या पत्थर? मैं दहलीज पर खड़ी किसी को दिख नहीं रही हूँ क्या? और चुलबुल, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
क्या कर रही हूँ? पीके मेरा पति है तो अपने पति की बाहों में ही रहूंगी ना। और आप ये सब क्यों पूछ रही हैं गुंजन? गुंजन चुलबुल का जवाब सुनकर बुरी तरह हिल गई थी। उसके कानों में बार बार चुलबुल के तीखे बोल चुभ रहे थे।
पीके यानी प्रतीक मेरा पति है, मेरा। अगर प्रतीक जी तुम्हारे पति हैं तो फिर मैं इनकी क्या हूँ?
मैं क्या जानूं, होगी कोई दूसरी औरत या शायद रखेल भी। ये जवाब सुनते ही शिखर को अपनी बहन पर बहुत जोर से गुस्सा आता है और वह चुलबुल के करीब आकर उस पर हाथ उठाने ही लगता है, तभी प्रतीक शिखर का हाथ पकड़ लेता है।
<laughs> एक मिनट साले साहब, अब आपका आपकी बहन पर हाथ उठाने का हक नहीं रहा।
गुंजन प्रतीक के चेहरे को ध्यान से देखती है और उसके करीब जाकर उसके चेहरे को सहलाती है।
प्रतीक जी, ये आप ही है ना जिन पर मैंने अपना सब कुछ वार दिया, अपना हर दर्द सह गई कि उनकी दी हर चोट में कहीं तो प्यार छिपा होगा, लेकिन तब भी आपने मेरा प्यार देख के भी मुझे चोट देने से परहेज नहीं किया। लेकिन आज चुलबुल को लगने वाली एक तमाचे को देखकर आपका प्यार जाग गया। आज आप अपनी पत्नी पर एक तमाचा लगता नहीं देख सकते हैं। मुझसंग जो था वो दरिंदगी क्यों प्रतीक जी?
जानना चाहती हो क्यों? क्यों जानना चाहती हो ना? तो सुनो, क्योंकि तुम मेरे लिए कभी मेरी पत्नी थी ही नहीं, नहीं थी कुछ भी। सुन लिया ना आप? कुछ भी नहीं थी तुम, कुछ भी।
प्रतीक जी, अगर मैं कुछ नहीं हूँ तो ये बच्चा जो मेरे पेट में है, क्या ये भी आपका कुछ नहीं लगता?
क्या तू पेट से है नास पीटी और अपना कचरा लेकर इधर घुस भी गई?
आप सब मुझे कुछ भी कहें, मगर मेरी औलाद कोई कचरा नहीं है। ये एक पत्नी के विश्वास की निशानी है जिसने अपना देह अपने पति के हाथ में सौंप दिया था।
चुलबुल, तुम इस पागल औरत की बात मत सुनो, ये झूठ बोल रही है, एकदम झूठ। हमारी शादी जरूर हुई थी, लेकिन मैंने कभी इस औरत को छुआ तक नहीं, तो ये बच्चा किसका होगा? वो तो मैं इसकी अय्याशियों से तंग आ चुका था। चुलबुल देखो मेरी ओर, तुम्हें मुझ पर विश्वास है या इस पागल औरत पर?
चुलबुल गुंजन का दर्द भरा चेहरा देखती है और फिर प्रतीक का नकली चेहरा देखती है, जिसे देख उस पर भयंकर क्रोध आता है और वो उसे एक चांटा लगा देती है। You are the only man who deserve this चांटा। You are right Gunjan. Chulbul Gunjan के पास जाती है और उसे थामती है। मैं सब जान गई गुंजन, मुझे पता है कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ, और ये बच्चा भी किसका है। गुंजन चुलबुल को देख खुश होती है और चुलबुल उसकी नम आंखें पोंछती है। गुंजन, ये बच्चा तुम्हारा और तुम्हारी अय्याशी का नतीजा है और तुम रखेल थी और रखेल ही रहोगी। निकल जाओ मेरे पीके के घर से बाहर। और पीके जानते हो तुमने चाटा क्यों खाया? क्योंकि तुमने कैसे सोच लिया कि मैं तुम पर शक करूंगी? हाँ? चुलबुल गुंजन को धक्का मारती है और शिखर आकर तुरंत उसे बाहों में थाम लेता है। शिखर अपनी बहन का ऐसा रूप देखकर हिल गया था। ना जाने प्रतीक ने उस पर क्या जादू किया था, वह सबके खिलाफ हो चुकी थी। खैर, प्यार तो अंधा होता ही है, जिसमें जो पड़ा वो खुद भी अंधा हो जाता है। वही हाल चुलबुल का था। प्रतीक उसे जो भी कह रहा था वह मानती जा रही थी। ओह, तो इस शिखर के साथ रंगरलियां चल रही है तेरी।
मेरी चीजों पर तो इसकी हमेशा से ही नजर थी मॉम। क्या पता हम शक जग में कर रहे हैं और इसके पेट में पाप का बाप ये शिखर ही है। हाँ।
बस
बहुत बकबक कर लिया तुम घटिया लोगों ने, लेकिन अब अगर एक और शब्द बोला ना मेरी गुंजन के खिलाफ तो तुम सबकी जुबान खींचकर फीता कर दूंगा और उसी फीते से बांधकर खींचकर ले जाऊंगा कोर्ट तक। भूलो मत, वकील हूं मैं, बस कमजोर मैं इस पागल के सामने बन रहा हूं। ये तुम सबके खिलाफ मुंह खोलेगी नहीं, बस इसीलिए बच रहे हो। और रही बात इसके बच्चे की, तो नसीब वालों को नसीब होती है औलादें आजकल, औरतें नहीं मर्द बांझ बने घूम रहे हैं। मैं बनूंगा इसका बाप, ये कोई पाप नहीं, मेरा वरदान है।
शिखर जी नहीं, बस करो, ये हमारा आपसी मसला है।
मसला? कौन सा मसला गुंजन जी? ये आदमी आपको मसलता चला गया, कुचलता चला गया और आप मसले पर ही अटकी हैं। आप आज फैसला कर ही लीजिए कि आपको जिल्लत की सुहागन बनना है या एक इज्जत वाली माँ। फैसला करिए अभी।
गुंजन प्रतीक की ओर देख रही थी, रो रही थी, हाथ जोड़ रही थी। तभी चुलबुल प्रतीक के सामने आ खड़ी होती है।
मेरे पति को देखने की जुर्रत भी मत करना। अरे भाभी, इसकी तो आदत है इधर उधर मुंह मारने की, अब देखो कैसे बदनामी के साथ जी लेगी। वैसे तो थी कहाँ इतने दिन नीच औरत, और कहाँ होगी, हमारे ही घर में थी, भाई के कमरे में एक साथ। वैसे तो माँ भी तो तभी बनी हो ना। <laughs> और यहाँ आकर मेरे पति पर डोरे डाल रही हो। अरे किसी एक की तो होकर दिखाओ गुंजन।
अरे बिटिया, बदनाम औरत हमेशा बदनाम रहना ही पसंद करती है।
बदनाम है ये, बदनाम है। ठीक है, तो इसका फैसला आज मैं खुद करूंगा।
शिखर गुंजन को बाहों में थामता है और अपना अंगूठा पास लगी कील से काटकर गुंजन की मांग भर डालता है। गुंजन शिखर के इस वाक्य से एकदम ढीली पड़ गई थी।
अब से बदनामी भी मैं गुंजन के साथ ही बांटूंगा, बस।
शिखर गुंजन के सामने हाथ रखता है।
गुंजन, अब बारी आपकी है। आपको इसी दर पर ठोकरों में रहना है या मेरे घर के आंगन की तुलसी बनना है।
गुंजन प्रतीक के दिए आंसुओं से अब पत्थर हो चली थी। वह शिखर के साथ जाने का फैसला लेती है।
प्रतीक जी, जी नहीं, प्रतीक, माँ जी और चंचल, मैं आदर्श पत्नी बनी, सीधी बहू भी और केयरिंग भाभी भी, लेकिन बन ना सकी तो एक वैश्या जैसी बीवी जो जब चाहे अपने पति की भूख शांत कर दे और अपना बदन जैसे चाहे नचवा ले। मैं ना बन सकी तो एक ऐसे पैसे वाली बहू जिसका बैंक बैलेंस सास के तानों की तरह कभी खाली ही नहीं होता हो। मैं ना बन सकी तो ऐसी भाभी जो अपनी ननद के तानों के बदले महंगे गिफ्ट देती हो। मैं सब बनी पर बन ना सकी बस दहेज की दुकान, जहां जब चाहे आकर जो चाहे खरीद सको। अरे तुम लोगों से क्या शिकायत करूं, मैं आदर्श बेटी बनकर तो यहाँ आई थी, पर मैं वह बेटी ना बन सकी जो अपने पति की मार की चोटें अपने बाप को दिखा सके। मैं वो बेटी ना बन सकी जिसे बाप वापस अपने घर बुला सके। पर बनूंगी अब एक माँ जिस पर तुम में से तो क्या, तुम जैसी जात और मर्द जात की परछाई तक नहीं पड़ने दूंगी।
शिखर गुंजन की निकली भड़ास देखकर इमोशनल हो उठा था।
डैड, मेरी गुंजन आज बोली, आज बोली डैड, ये बोली। इसकी चुप्पी की आवाज तू ही बना है बेटा। Congrats, proud of my son.
और शिखर गुंजन का हाथ थामकर उसे ले जाने लगता है।
आज विदाई हो रही है आपकी इस दर्द की दुनिया से। अब कभी इस गली में नहीं लौटना दोस्त।
गुंजन ने जाते हुए प्रतीक को एक बार भी नहीं देखा था। चुलबुल ने प्रतीक का हाथ ऐसे थामा था कि प्रतीक को चुलबुल से प्यार हो गया था।
और हाँ, जा रहा हूँ बहना, पर फिर भी यही कहूँगा कि अगर ये तेरा घर है तो तेरा धर्म कर्म पूरा करना। अब से वहाँ तेरा कोई नहीं है। बहुत ठेस पहुंचाई है तूने।
अरे जाओ जाओ, वैसे भी तुम्हारा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं, एक कील भी नहीं। मेरे लिए महल मेरा पीके बना देगा। हाँ।
अरे करम फूटी, ये क्या कर रही है? पहले माल तो अंदर करने दे, फिर मना करना इनको।
लाई ये कील नहीं है और मैडम को महल चाहिए। हाँ।
शिखर गुंजन को लेकर घर आता है। अशोक जानकी को सब बताता है और जानकी गुंजन का स्वागत करती है। शारदा का तो अभी भी मुंह ही बना था। बेटा, वो चुलबुल हमारी, वो कहाँ है?
उसे भूल जाओ माँ, जब दिल आया गधे पर तो परी क्या चीज है। गई हमारी चुलबुल हाथ से, भूल जाओ उसे। जिसकी जो नियति थी उसे वही मिलेगा।
उधर चंचल, इधर चुलबुल, कहने वाले खूब कह गए हैं। हमको तो अपनों ने लूटा, गैरों में भी उतना ही दम था। मेरी कश्ती चली ही नहीं, उसमें तेल खत्म था। मैं तो हर रिश्ते में कंगाल ही रह गई, इधर रहूं या उधर, बदनाम तो मैं ही हूं।
गुंजन रोते हुए कमरे में भाग जाती है और शिखर पीछे पीछे जाकर उसे संभालने लगता है तो गुंजन उसे जोरदार धकेलती है।
खबरदार, खबरदार अगर मुझे छुआ तो, खबरदार। तुम सब एक जैसे हो, शिखर तुम भी उन जैसे हो।
अबला नहीं हूं मैं
जो सहारे देने के लिए आ गए मेरे सामने। ये सब शुरू ही नहीं होता अगर तुम मेरी जिंदगी में ना आते तो।
ये सब क्या बोल रही हैं आप गुंजन? मैं तो आपकी परवाह।
परवाह? अरे आप कह देने से इज्जत नहीं मिलती। जो इज्जत का सौदा कर दिया उस पर क्या एतबार करूं? अब तो इस भरी मांग का भी क्या ही मोल। अरे सब माटी ही है, मुझे यहाँ रहना ही नहीं है।
और गुंजन जाने लगती है, पर इस बार शिखर अपना धैर्य खो चुका था। वह गुंजन को जोर से पकड़कर बिस्तर पर टिका देता है।
बस बहुत हुआ, तुमको आप बोलना नहीं रास आ रहा तो ना सही, पर मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो। हिंदी में कह रहा हूँ, हिंदी में समझ लो, फिर से नहीं बोलूंगा। अपनी हालत का अंदाजा भी नहीं है तुम्हें। और ऐसे में तुम तो क्या, तुम्हारा नाखून भी इस घर के बाहर नहीं जाएगा। तुम जब तक पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाओगी तब तक यहीं रहोगी बस। रही बात मर्द जात के बुरे होने की, तो गुंजन जी, बगिया का एक फूल खराब होने से बगिया बुरी कहना भी खोखलापन बताता है। और अगर पूरी बगिया खराब है तो एक फूल भी उसे महका सकता है। सब नजरिए का सवाल है। मुझे आपके तन से कोई लालच नहीं। जब तक आप यहाँ हैं मैं इस कमरे में आऊंगा भी नहीं। वादा रहा मेरा।
और शिखर अपने आंसू पोंछकर वहां से बाहर चला जाता है। गुंजन पर शिखर के चिल्लाने का असर हुआ था। अब दोनों और किस्मतें बदल गई थी। जहां गुंजन प्रतीक के घर की नौकरानी बनकर जी रही थी, वहीं यहाँ शिखर के घर में वह परियों से भी नाजुक जिंदगी जी रही थी।
जानकी गुंजन को कुछ भी काम नहीं करने दे रही थी। उधर मनिका और चंचल की तो शामत आ गई थी। चुलबुल बेटा, जरा ये काम तो कर दे। ओके मामी जी, अभी करती हूँ। और चुलबुल कहने से तो काम करती, मगर सब उल्टे। कभी कुछ तोड़ दिया तो कभी कुछ फोड़ दिया। इसलिए मनिका और चंचल उस घर की नौकरानियां बन गई थी। प्रतीक तो चुलबुल के प्यार में अंधा ही हो गया था, तो वह चुलबुल की शिकायत भी नहीं सुनता था। लेकिन धीरे धीरे चुलबुल की मांगें बढ़ती जा रही थी, जो कि प्रतीक के लिए पूरा करना मुश्किल था।
मॉम, जमीन वगैरह के पेपर्स आ गए हैं, बस उस पर साइन ले लेता हूँ इसके, फिर सब ठीक हो जाएगा।
प्रतीक कमरे में जाता है तो चुलबुल उदास से बिस्तर में लेटी थी। पाँव बहुत दुख रहे हैं पीके, कोई दबा दे तो कुछ देर सो जाऊं। बस यही काम बचा था एक, जिससे मनिका के ख्वाब कांच की तरह चूर होने को थे। और प्रतीक मनिका और चंचल को इशारा करता है। चंचल और मनिका मुंह बनाती हैं और दोनों एक एक टांग लेकर दबाने लगती हैं। उस और गुंजन नींद में थी, तभी उसे कुछ एहसास होता है तो वह जागती है और देखती है कि उसकी सास जानकी उसके पाँव के गरम तेल की मालिश कर रही थी। यह देख गुंजन कुछ इमोशनल हो जाती है। आखिर किस्मत ने फेर खा ही लिया था। नौकरानियां बहुरानी बन गई थी और दो महारानियां नौकरानियां। देखने में तो मजा आ रहा था, पर क्या प्रतीक पासा पलटने वाला है? क्या वह चुलबुल के साइन के लिए उससे प्यार का नाटक कर रहा है? जानने के लिए देखिए अगला भाग love city पर। Thanks for watching. Gunjan की सोई हुई किस्मत जाग चुकी थी। उसी तरह मनिका और चंचल की आंखें भी थोड़ी थोड़ी खुल रही थी। प्रतीक बेटा, तेरी बीवी घर का कोई काम नहीं करती है, सब हमसे ही कराती है। एक तो लाई भी कोई सामान नहीं, और जो पुराना था वो भी हम फेंक दिए हैं। हमने तो दिन ही उल्टा गए हैं बेटा।
हाँ भाई, वो गुंजन जैसी भी थी, कम से कम उसके टाइम हम दोनों को महारानियों वाले ऐश तो करते थे।
बेटा इसको फटाफट भगा दे, नहीं चाहिए ये हमको ये लड़की इस घर में बिल्कुल भी नहीं।
प्रतीक ये सुनकर आग बबूला हो उठता है।
मॉम, आपको तो कुड़कुड़ करने की जैसे आदत ही लग गई हो। मैंने चुलबुल को देखा है, उसने कभी किसी काम के लिए मना नहीं किया। अब उसको काम करना नहीं आता तो इसमें उसकी क्या गलती? वो अपने घर में राजकुमारी की तरह रही है और अब ऐसे ही मैं उसे रखूंगा। तुम दोनों को काम करना है तो करो, वरना मत करो। ये फिजूल में हम पति पत्नी के बीच में फूट मत डालो।
मनिका प्रतीक का जवाब सुनकर हिल गई थी। प्रतीक कमरे में जाता है तो देखता है चुलबुल तैयार हो रही थी।
अरे जान, कहीं जा रही हो?
तुमको तो पीके अपनी बीवी की फिक्र ही नहीं है, पता नहीं प्यार भी करते हो या नहीं।
जान ऐसे क्यों बोल रही हो तुम, बोलो।
अरे बाबा, हम हनीमून पर कब जाएंगे भला? क्या बुढ़ापे में ले जाओगे, वो भी चार धाम? <laughs>
<laughs> ना जान, चलेंगे।
तो फिर लो, इन पासपोर्ट के पेपर्स पर साइन करो, मैं जा रही हूँ आगे का प्रोसेस करने। हम लोग इन चीप क्लास लोगों की तरह बाली या मालदीव्स नहीं जाएंगे, हम लोग जाएंगे मॉरिशस, फिर वहां से रशिया की ट्रिप पर निकलेंगे। दो महीने से कम का हनीमून नहीं चाहिए मुझे। और प्रतीक ये सुनकर हंसता हुआ चुलबुल को बाहों में जकड़ लेता है।
अच्छा जी, आज बड़ी ही रोमांटिक नहीं हो रही हो तुम। दो महीने का हनीमून चाहिए, कहो तो मैं नौ महीने का कर दूं, वहां से मॉम का पोता साथ ही ले आएंगे। <laughs>
<laughs> हट बदमाश, अब हटो, मुझे जाना है, साइन करो फटाफट। प्रतीक चुलबुल के कागज पर साइन तो करता है, पर मौके का तुरंत फायदा उठाकर जमीन जायदाद के कागज पर भी निकाल लेता है।
बेबी, ये मैं बैंक में जॉइंट अकाउंट खुलवाना चाह रहा हूँ, तुम्हें ठीक लगे तो साइन कर दो ना, देख लो एक बार।
देखना क्या है, तुम कोई मुझे ठगोगे थोड़ी ही, खुद से ज्यादा विश्वास है तुम पर। और चुलबुल साइन कर देती है। बाहर खड़ी चंचल देखती है और खुश हो जाती है। प्रतीक खुश होकर चुलबुल का माथा चूमता है और बाहर चला जाता है।
अच्छा तो है पीके, फिर सब इतना तमाशा क्यों कर रहे थे? मैं तो बहुत खुश हूँ। My dear husband, just be ready for the adventure.
अब सारी जायदाद मेरे हाथ में आ चुकी है, अब हम जहां चाहें वहां जा सकते हैं।
प्रतीक घर से चला जाता है और चंचल मनिका को जाकर सारी बात बताती है। मनिका के दिमाग की बत्ती जलती है। जब वो लाडे सर साइन कर ही चुकी है तो अब हमें उससे क्या डरना। आ चंचल, अब लेते हैं गिन गिन कर हिसाब। चंचल और मनिका एक एक डंडा उठाती है और चुलबुल के कमरे में जाती है। चुलबुल ने तो अब तक सब कुछ अच्छा खासा ही देखा था। वह क्या जानती थी कि वह तो जल्लादों के बीच रह रही थी। चुलबुल गुनगुनाते हुए तैयार हो रही थी और मनिका और चंचल कमरे में आकर दरवाजा बंद करके चुलबुल की ओर घूरते हैं।
ला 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 ला।
अरे माँ जी, छोटी, ये आप दोनों डंडा लेकर छिपकली को मारने लाई हो क्या? और ये आप दोनों मुझे घूर क्यों रहे हो? किस बात पर नाराज हो?
छिपकली तो नहीं, पर एक डायन जरूर है जिसे मारने आए हैं। जब से घर में आई है नौकरानी बना रखा है। ना मैं ठीक से अब नेल पेंट लगा पाती हूँ, ना बाल बना पाती हूँ। बस कपड़े धोते धोते पसीना पसीना हो रही हूँ।
क्यों रे, तुझमें दया नहीं है क्या? चुलबुल उनकी बातें सुनकर घबरा जाती है और मनिका चंचल उसकी ओर डंडा लेकर बढ़ती है। वह घबराकर पीछे हटती है।
प्रतीक जी बचाइए, प्रतीक जी।
चुलबुल हाथ जोड़कर रोते हुए गिड़गिड़ा रही थी। मनिका इधर उधर सामानों पर डंडा मार रही थी, सब तोड़ रही थी। तभी चंचल का डंडा चुलबुल की पीठ पर लगता है।
आह माँ!
गुंजन के पास बैठी जानकी का एकदम से जी घबरा जाता है और वह उठकर बैठ जाती है।
क्या हुआ माँ जी, आप ठीक तो है ना?
बेटा, मुझे चुलबुल को लेकर बहुत चिंता हो रही है। ऐसा लग रहा है जैसे वो ठीक नहीं है। गुंजन चुलबुल का नाम सुनते ही कुछ नहीं बोलती।
जिस जल्लाद के घर में वो है, वहां रहकर वो ठीक कैसे रह सकती है? माँ जी, मेरी चुलबुल के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन नाराजगी है। और जो अंधी मैं बनी हुई थी, वही अंधापन उस पर सवार हो रखा है। भगवान उसे जल्दी बुद्धि दे।
दरवाजे के बाहर से जोरदार चुलबुल की चीखें उछाले मार मार कर आ रही थी।
आ माँ, बस करो, बस करो।
आ! और कुछ देर बाद दरवाजा खुलता है। गुंजन अपने कमरे में अपना सामान जमा रही थी। वह अलमारी के ऊपर रखा सामान उठाने की कोशिश कर रही थी कि तभी वहां रखा सूटकेस उस पर गिरने ही वाला था। पास से गुजर रहा शिखर यह देखता है और घबराकर गुंजन के कमरे में प्रवेश ना करने का वादा भूलकर गुंजन को बाहों में थाम लेता है।
गुंजन, ये क्या कर रही हैं आप? क्या दुनिया में सब सामान खत्म हो गया जो आपको यही सूटकेस चाहिए था? आपको परवाह भी है या नहीं इस बच्चे की? हाँ, हद ही हो गई। अगर ये गिर जाता ना आप पर तो मैं आपकी जान ले लेता।
गुंजन शिखर के माथे की शिखन देख रही थी।
तुम सच में मुझे इतना चाहते हो या सब ढोंग है मुझे पाने का?
आप फिर शुरू हो गई हैं। मेरे पास का कोई जवाब नहीं रहा। आप आपको तकलीफ़ में नहीं देख सकता। वादा तोड़ने के लिए माफ़ी। दोबारा इस कमरे में नहीं आऊँगा।
शिखर वहां से चला जाता है। गुंजन मुस्कुराकर उसको देख रही थी और उसे अपना पुराना समय याद आता है और वह उसे आवाज लगाती है, शिखर रुको। शिखर गुंजन की पुकार सुनकर कांप उठता है। उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। वह आहिस्ता से पीछे मुड़ता है और उसे वही गुंजन याद आती है जो उसने पहली बार हवेली पर देखी थी। सहमी सी लड़की, पर आज देखो तो इस जमाने की मार ने इस लड़की को मजबूत कर दिया था। गुंजन भी वही समय याद करती है, कैसे किराएदार बनकर वो उसके ससुराल में आ घुसा था और कैसे उसे तंग करने का एक भी मौका उसने नहीं छोड़ा था। पर धीरे धीरे शिखर गुंजन की परवाह करने लगा था। जो गुंजन पूरे परिवार का ध्यान रखती थी, शिखर उस गुंजन का ध्यान रखने लगा था।
एक बात तो है शिखर, तुम्हारे आने के बाद ही मुझे एहसास हुआ कि मैं भी एक ऐसी इंसान हूँ जिसको प्यार मिलना चाहिए। कोई रोबोट नहीं हूँ जो मशीन की तरह बस काम करने में लगी रहे। तुमने ही महसूस कराया है कि मुझे भी आराम मिलना चाहिए। तुम्हारी दोस्ती हसीन थी और इस दोस्ती के लिए मैं तुम्हें माफ कर दूंगी, पर प्यार क्या होता है मैं अब भूल चुकी हूँ, भूल चुकी हूँ दोस्त।
शिखर गुंजन का सिर सहलाकर वहां से चला जाता है और गुंजन बिस्तर पर गिरकर रोने लगती है। प्रतीक के घर के बाहर तब तक रोने की सिसकियां गूंज रही थी। कुछ घंटों बाद प्रतीक लौटता है और देखता है तो उसके घर के बाहर बहुत बड़ा ताला लग रहा था। ये देख उसे बहुत जोर की अचंभा होता है।
ये क्या, ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ कि सबके सब एक साथ ही घर से बाहर चले गए हों, और गए तो मुझे बताया क्यों नहीं?
वह बहन, माँ बाप सबको फोन करता है पर कोई कॉल नहीं लगती है और वह चुलबुल को कॉल करता है मगर उसका फोन भी नहीं लगता। उधर जानकी का मन पल पल और अधिक भारी हो रहा था। शिखर बेटा, चुलबुल के लिए आज मन बहुत भारी हो रहा है। लग रहा है जैसे उसके साथ वहां कुछ बहुत बुरा घट रहा हो।
<laughs> तुम भी ना माँ, अभी तक अपनी बेटी को पहचान नहीं पाई। जो खुद तूफ़ान बनकर सब उजाड़ चुकी है, उसके साथ क्या ही बुरा होगा।
पर माँ का दिल तो माँ का ही होता है ना। गुंजन रोते रोते सो चुकी थी, तभी उसके कंधे पर हाथ आता है।
शिखर जी मत करो ऐसे, मैं कमजोर नहीं बनना चाहती अब, मैं नहीं करना चाहती अब प्यार वगैरह। सब मर्द एक से हैं जिनके लिए मैं बस खिलौना हूँ।
भाभी। गुंजन चुलबुल की आवाज सुनकर चौंक कर पलटती है और चुलबुल को अपने पास पाती है तो उसका हाथ झटक देती है।
दूर हटो मुझसे, छूना नहीं, मैं नहीं लगती तुम्हारी कुछ भी। आज के बाद दोबारा भाभी बोला ना तो नोच लूंगी। नोच लो भाभी, आपकी ही तो हूँ। मार लो, पीट लो, कूट लो, गाली दे दो, खोस लो, आप तो शाप भी दोगी तो लगेगा मेरी भाभी ने दुआ ही दी है।
चुलबुल गुंजन के पांव के सहारे बैठकर उसकी गोदी में सिर रखकर खूब रोती है, फूट फूट कर रोती है। उसे रोता देख गुंजन का दिल पिघल ही रहा था, मगर वह चुलबुल में अब भी अपनी सौतन ही देख रही थी।
सिर पर हाथ फेर दो ना भाभी, थकान सी हो रही है।
तभी पीछे से शिखर आकर उसके कंधे पर हाथ रखता है और अपने भाई को देख चुलबुल उससे लिपटकर बहुत रोती है। भाई, अब सब ठीक हो जाएगा ना?
हाँ छोटी, सब ठीक होगा अब।
गुंजन कुछ समझ नहीं पा रही थी। प्रतीक घर के बाहर खड़ा था कि तभी एक बूढ़ी भिखारन उसके कंधे पर हाथ रखती है
अबे हट बुढ़िया, मुझे तूने छुआ कैसे?
और बुढ़िया जमीन पर जाकर गिरती है। तभी उसकी बेटी आकर उसे उठाती है। भैया, ये क्या कर रही हो? चंचल की आवाज सुनते ही प्रतीक के होश उड़ जाते हैं और वह देखता है तो उसके सामने उसकी मां मनिका और चंचल फटे पुराने कपड़ों में खड़ी हैं जो जगह जगह से गंदे थे, बाल बिखरे हुए थे और पूरे शरीर पर चोटों के निशान थे। तभी दूसरी ओर से एक बूढ़ा आकर प्रतीक को छूता है और वो डर जाता है।
डैड आप भी?
वह भिखारी उसका बाप चेतन था। प्रतीक का पूरा परिवार सड़क पर कुत्तों की तरह खड़ा था।
आप सब यहाँ हैं? मेरी चुलबुल कहाँ है? वो तो ठीक है ना मॉम?
तुम्हारी चुलबुल? आ थू! मनिका चुलबुल का नाम सुनते ही सड़क पर पसारा मारकर बैठ जाती है और अपनी छाती पीट पीट कर चीख चीख कर रोती है। अरे उस चंडाल का नाम मत ले बेटा, तेरी वो खसमान मुखानी मर जानी बीवी ने ही तो ये दिन दिखाए है हमको। अरे मेरे राम जी, हवेली की रानी से भिखारिन बना डाला। लखपति से रोडपति बन गए हैं डैड, ये क्या हुआ? <laughs>
मगर कुछ घंटों में ये कैसे हो गया मॉम डैड? कोई मुझे बताएगा ये सब हुआ कैसे? और चुलबुल आखिर है कहाँ? मैं उसे अभी फोन करता हूँ।
प्रतीक चुलबुल को फोन करता है और वहां चुलबुल फोन देखकर मुस्कुराती है और गुंजन और शिखर को फोन दिखाती है। वह फोन उठाकर स्पीकर पर करती है। हेलो,
जान, तुम हो कहाँ और ये सब क्या हो रहा है? मुझे तो समझ नहीं आ रहा। तुम हो कहाँ? देखो रोना बंद कर दो, मैं अभी आता हूँ।
<laughs> शांत हो जाओ हनी, बाप बड़ा ना सैया, जो बड़ा है वो है रुपया। तुम सबके पास एक रुपया है, जाओ जीत लो जहान, वैसे ही जैसे आज तक औरतों को जीतते आए हो। और हाँ हनी, जान सुनो ना, just go to hell. Chulbul phone रखती है और उधर सदमे से प्रतीक के हाथ से फोन गिरकर टूट जाता है। अरे भाई, इस फोन को क्यों तोड़ा? इसे बेचकर ही पैसे आ जाते। अब तो हमारे पास ये खोटा सिक्का ही बचा है जो तेरी बीवी हमारे पास छोड़ गई है, इसका भी क्या करें? चंचल वह खोटा सिक्का उछाल देती है और सब लोग सड़क पर ही सिर पकड़कर बैठ जाते हैं और विलाप करने लगते हैं। चुलबुल, ये सब आखिर हो क्या रहा है? ये तो हमारे दर्शक भी जानना चाह रहे होंगे, मगर ये कहानी मैं सुनाऊंगी अगले भाग में। तब तक आप सब देखना ना भूलें रंग बदलते रिश्ते केवल love city पर। और हाँ, याद रखना, बाप बड़ा ना सैया भैया, रुपया से भी बड़ा है ऊपर वाला। See you soon guys. Prateek का परिवार एक झटके में अमीर से फकीर बन चुका था। मॉम, भूख लगी है, कुछ खाने को दो ना। आहा हा हा, मेरे पास तो जैसे स्ट्रॉबेरी के फल लटके हैं, हैं? भिखारी है हम लोग, तो भीख मांगकर ही खाना होगा ना।
But I don't know mom how to be a beggar. अंग्रेजन देखे, अरे सीख ले। ए माई ए बाबा, भगवान के नाम पर दे दो पूरा या आधा, दे दे रे बाबा। और मनिका अजीब गरीब मुंह बनाकर हाथ फैलाकर भीख मांगने की एक्टिंग चंचल को सिखाती है। ये देख चेतन बड़ा खुश होता है।
अरे वाह प्रतीक, तेरी माँ तो वर्ल्ड बेस्ट भिखारन लग रही है।
वही चंचल आते जाते लोगों से यूं भीख मांगने लगती है। तभी एक आदमी उसे एक रोटी देता है। ये क्या, only one? Give me one for my mom also ना। Actually she taught me how to do this. ए माई ए भाई, भीख दे दे। आदमी चंचल को पटपट करते अंग्रेजी बोलता देख हैरान था।
ए भाई लोगों, इधर आओ जल्दी, ये नकलू भिखारी बनकर अक्खी जनता को लूट रहे हैं, इनको सबक सिखाने में मेरी मदद करो।
और पूरी भीड़ आकर चंचल को कूटने लगती है। ओह नो, मैं ड्रामा नहीं कर रही, मैं सचमुच की भिखारिन ही हूँ। अच्छा तो भिखारिन है तो मैं हीरोइन हूँ। अगर इतनी अच्छी अंग्रेजी भिखारन बोल ही रही है तो अब हमें हमारे स्कूलों में ताला लगाना चाहिए, क्योंकि मुंह पे तो ना सिखाई मास्टर ने इतनी जबरी अंग्रेजी। कूटो इस छोरी को और यहाँ के परिवार ने भी कूटो। चंचल अपने परिवार की ओर भाग कर जाती है। मॉम डैड भैया।
अरे बहन, कौन हो तुम? हमको डैड क्यों बुला रही हो?
अरे ये हमारी कुछ नहीं लगती, मोई खुद को कूट रही है, हमको भी कुटवाएगी क्या? अरे यही है इसका ढोंगी परिवार, राह चलते लोगों को ठग कर पैसा लेते हैं, यही है। इन सबको सबक सिखाओ, सब मिलकर, जल्दी करो जल्दी करो। और चंचल के साथ उन सबको भी कूट पड़ती है। एक भारी भरकम आदमी प्रतीक को लटाकर उसके ऊपर बैठ बैठ कर उसकी पीठ में दो चार घुसंड देता है और वो चीख पड़ता है।
हे राम, गुंजन, ये क्या कर दिया तुम्हारी दुआ ने?
शिखर चुलबुल को बिस्तर पर बिठाता है।
अब बता चुलबुल, सब शुरू से बता, हमसे ज्यादा तो हमारी ऑडियंस जानने को बेताब है कि आखिर सब हुआ कैसे।
चुलबुल मुस्कुराती है और गुंजन का हाथ थामती है। चलो भाभी, फ्लैशबैक में मैं अपनी वही हरकतें कर रही थी, ऑनलाइन डेटिंग करना एंड ऑल, और तभी उसमें मुझे एक मैच मिला जो कि प्रतीक का था। अच्छा लड़का नजर आ रहा था तो मुझे याद रह गया, पर जल्दबाजी में मैंने उसे रिजेक्ट कर दिया था। ओफो, ये क्या हो गया? एक मिनट, लड़के ने तो फिर से रिक्वेस्ट भेजी, इस बार तो एक्सेप्ट करूंगी। देखती हूँ जरा इसकी प्रोफाइल। हम्म, तस्वीरें तो धांसू है जनाब की, कोई अमीर बिगड़ा लग रहा है। स्टेटस भी सिंगल है। ओ गॉड, वाह, इसके तो मैसेजेस भी आने लगे हैं। मुझे इसी को डेट करना चाहिए। I am so excited. पहले भाभी को दवाई दे आती हूँ, फिर तसल्ली से करूंगी। चुलबुल गुंजन को दवाई देती है कि तभी शिखर आता है।
अरे छोटी, ये जो फाइल है जरा ड्रॉअर में रख दे तो।
चुलबुल जैसे ही फाइल रखती है तभी उसे वहां गुंजन की एक तस्वीर मिलती है जिसमें वह दुल्हन बनी खड़ी थी, वो भी प्रतीक की बाहों में। ये देख चुलबुल के हाथ से तस्वीर गिर जाती है। भाई, ये तस्वीर में जो लड़का है? शिखर तस्वीर उठाता है और गुंजन के पास बैठकर उसे सहलाता है।
यही तो है मेरी गुंजन को तबाह करने वाला, उसका पति प्रतीक। दुनिया जहान में मैंने हरामी लोग देखे, लालची लोग देखे, पर इस किस्म का घटिया नीच आदमी कहीं नहीं देखा। तुम जानती हो छोटी, इसे पैसे देने के लिए गुंजन जी ने अपना खून तक बेचा है, पर ये सच मुझे पता है, ये बात इनको नहीं पता। क्या करें, इतनी खुददार थी ना, मैं अगर मदद करता तो मदद लेती भी नहीं।
शिखर बोले जा रहा था और चुलबुल सुन पड़कर अपने कमरे में लौट आई। वह फोन उठाकर माथा पीट लेती है, क्योंकि जाने से पहले उसने पीके को मिलने के लिए हाँ बोला था और अपनी एक हॉट फोटो भी सेंड करी थी। नहीं नहीं नहीं, ये मैंने क्या कर दिया? मैं इस राक्षस से बात भी कैसे कर सकती हूँ? नहीं नहीं, मुझे नहीं मिलना। हाँ। चुलबुल को उस रात नींद नहीं आई थी। वह रात भर करवटें लेते हुए गुंजन के शरीर पर प्रतीक द्वारा दी गई वो चोटों के बारे में सोच रही थी और तभी उसके दिमाग की बत्ती जलती है। जब गुनाह करने वाला ही नहीं डर रहा तो मैं उससे क्यों डरूं? मैं तो तुमको डराऊंगी पीके। तुम एक रोज पछतावा करोगे अपने हर किए पर, देख लेना। मेरा वादा है तुमसे कि तुमको अपने घुटनों पर लाकर रोने पर मैंने तुम्हें मजबूर ना कर दिया तो मेरा नाम चुलबुल नहीं। मेरे परिवार को चोट पहुंचाने वाले की सजा सिर्फ तबाही है, सिर्फ तबाही। और वहीं से चुलबुल ने पूरा प्लान बनाना शुरू किया। वह प्रतीक से सब सच जानते हुए मिलती और उसका हर झूठ सुनकर हंसती थी।
I love you Chulbul.
I love you too honey.
ये फंसा। <laughs> सब सही चल रहा था, कोई गड़बड़ नहीं थी। सोचा भाई प्रतीक के घर पर जाकर उसकी बेइज्जती करके आएंगे तो हमारा बदला पूरा होगा। लेकिन उस दिन भाई ने हमको कैफे में देख लिया और आप सबको घर पर बता दिया।
तू उससे शादी नहीं करेगी, बस भूल जाओ उस मक्कार को।
नहीं भूलूंगी, नहीं भूलूंगी। और अगले दिन मौके का फायदा उठाकर चुलबुल प्रतीक से मंदिर में शादी करके जब आती है तो शिखर आंख बबूला होता है, मगर वह उसे एक कमरे में ले जाकर सारी बात बताती है।
छोटी, मगर इतना बड़ा खतरा तूने अकेला लिया क्यों?
जब छोटे बड़े हो जाएं तो उन्हें भी अपनी तकलीफ बांटने का मौका दिया करो भाई।
गुंजन भाभी अब हमारे परिवार का हिस्सा हैं और उनको रोज तिल तिल मरता देख आप जैसी ही तकलीफ मुझे भी होती थी और उस राक्षस को इतना सब करके भी अकल नहीं आई थी। हे राम, तौबा तौबा तौबा, ये तो मैंने सोचा तक नहीं।
क्या नहीं सोचा छोटी?
जो आदमी गुंजन के साथ ऐसा करने पर भी नहीं रुका, वो आदमी शायद गुंजन से पहले भी लड़कियों के साथ ऐसा कर चुका हो। अगर ऐसा है तो इसे रोकना बहुत जरूरी होगा भाई, बहुत जरूरी।
मैं तेरे साथ इस नाटक में साथ हूँ छोटी, मगर ये मांग का सिंदूर।
अरे भाई गुलाल है गुलाल, वो भी कच्चे रंग का। उसको क्या लगता है वो मुझे फंसाएगा? चुलबुल नाम है मेरा, उस जैसे को तो नाश्ते में मैं खाकर डकार मार दूं। हाँ, बड़ा आया पी के ढीके। <laughs>
<laughs> तू अपना ध्यान रखना बस, उसका हाथ कुछ ज्यादा ही उठता है।
फिक्र मत करो भाई, वो मुझ पे क्या हाथ उठाएगा, वो तो बहुत जल्द ही मेरे इश्क में बहुत जल्द कुत्ता बनने वाला है। लेकिन हमको भाभी की आंखों के सामने भी सच लाना है। अब आप वैसा ही करना जैसा मैं कहूँ। अब मैं जा रही हूँ घर छोड़कर।
चुलबुल वहां चली जाती है। वह जानबूझकर कोई सामान नहीं लेकर जाती ताकि उसके परिवार वाले और तड़पें, और गुंजन अपनी आंखों से चुलबुल और प्रतीक को साथ पाकर हिल जाती है। चुलबुल गुंजन को खरी खोटी सुनाती है और शिखर उसे अपने साथ ले जाता है।
मेरी पत्नी ने मेरे स्वाभिमान के लिए लड़ाई करी, वो भी अपने परिवार से। Chulbul, I love you, I really love you, तुम ही रहोगी मेरी आखिरी चॉइस।
भाभी माफ करना, ऐसा करना जरूरी था, वरना इस नीच आदमी का सच सामने कैसे आता। मैंने मनिका चंचल प्रतीक की प्रॉपर्टी की बातें भी सुन ली थी। अच्छा जी, तो इनको साइन चाहिए? बिल्कुल दूंगी मैं साइन तो। पहले एक बार अपने वकील भाई को तो फोन करूं।
ठीक है चोटी, इसने अपना इक्का चल दिया है, पर हम बड़ी चाल नहीं, हम चलेंगे अपना जोकर। मैं वकील अंकल को फोन करता हूँ, तो अगली चाल के लिए तैयार हो जा, समझी?
और चुलबुल भी प्रतीक की पूरी जायदाद के पेपर बनवा लेती है। जैसे ही प्रतीक अपने कागज पर साइन लेता है, चुलबुल वहां साइन तो करती है, मगर जिन कागजों पर वो प्रतीक के साइन लेती है उन पर लिखा था कि मैं अपनी सारी दौलत जमीन जो मेरे दादा ने छोड़ी थी वो सब मर्जी से गुंजन के नाम करता हूँ। और एक झटके में प्रतीक मालिक से सड़क पर आ जाता है। मगर इस बात से बेखबर मनिका और चंचल जब अपनी भड़ास निकालने के लिए चुलबुल के कमरे में डंडा लेकर जाती है तो नहीं माँ जी, ऐसा मत करो, मुझे मत मारो, बचाओ बचाओ। <laughs> देख तो कैसे मिनमिना रही है मेमनी।
हमारी ठोकरों में रहती है तो तुझे चैन की जिंदगी मिलती, मगर तू तो हमें ही नौकर बनाने आई है, उल्टा कहीं की। <laughs> देखो तो कितनी तड़प रही है दोनों।
और ले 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 ले, थक तो नहीं गई अपनी बहू की सेवा करते करते।
चुलबुल साड़ी का पल्लू कमर में दबाकर अपने बाल बांधती है और मनिका और चंचल को घूरते हुए उनकी ओर बढ़ती है।
चंचल बेटा, ये ऐसे क्यों देख रही है?
चुलबुल दोनों का डंडा छीनकर दोनों को बाजू में दबोच लेती है। और क्या बोली थी तू, मेरी लाडली ननद, कि ठोकरों में रहती तो ऐश करती। वैसे कितनी भाभियों को ऐश करा चुकी है तू, आज हिसाब दे। आ, आ, एक। चुलबुल चंचल को जोरदार डंडा मारती है।
झूठ झूठ बोली तो दोनों कूटोगी। बेटिया सब भूल जा, अब बता तुझे क्या खाना है, अब मैं बनाकर लाऊंगी।
मेरे सवाल का जवाब दो, मुझसे पहले और कितनी?
दो, दो।
चुलबुल एक और डंडा मारती है। आई माँ आ,
बहुत जोर से लग रही है, बहुत जोर से। आई आई आई।
अरे मॉम बता दो इसका, वरना ये ऐसे ही मारेगी।
हमारे प्रतीक की चार बार शादी हुई है बेटा, पर सब लड़कियां बेशरम निर्लज्ज घर फाड़ू थी। एक ने तो तेरे भाई को फंसा लिया था, तू ही है आई हमारी सबसे समझदार बहू तो।
अफसोस, भाई फंस गया ना मेरा, कितना दुख हो रहा है तुम दोनों को। पर मैं तुम पर दया नहीं करूंगी और ये डंडे पड़ेंगे उन सब बहनों पर हुए जुल्म के बदले। चुलबुल मनिका और चंचल को खूब मारती है। असल में कमरे से बाहर जो पिटने की आवाजें आ रही थी वो इन्हीं दोनों की थी, जिसे चुलबुल से कूट पड़ रही थी। और ये है मेरी गुंजन भाभी के लिए, बेचारी पिटती रही सहती रही, तब भी परिवार के खिलाफ ना हुई। चुलबुल डबा डबर मारती है और दोनों को मार मार के भूत बनाकर भिखारी वाले कपड़े दे देती है। इसे पहनो, तब तक मैं ससुर जी की भी सेवा करके आती हूँ।
<laughs> सही।
सही किया बेटी ने, तेरे बाप की भी बराबर खातिरदारी होगी अब तो, मजा आएगा। चल चल। मनिका और चंचल भिखारन बनकर चेतन को भी कूटता देखते हैं और चुलबुल सबको भिखारी बनाकर लात मारकर हवेली से बाहर निकालकर ताला लगा देती है। चुलबुल जैसे सड़क चल रही थी, तीनों उसके पाँव में घसीटते हुए भीख मांगते हैं और चुलबुल एक खोटा सिक्का देकर गाड़ी में बैठकर चली जाती है। गुंजन चुलबुल को देखकर सीने से लगा लेती है। माफ करना भाभी, इस गधी ने आपको बहुत कुछ बोला।
ना मेरी चुलबुली, तूने तो गैर होकर भी वो किया जो मेरे अपने भी कभी नहीं कर सकते थे।
हमारा बदला पूरा हुआ भाई, उस प्रतीक की हालत मैंने सच में कुत्तों जैसी कर दी थी। चुलबुल गुंजन शिखर को गले लगाती है और शिखर गुंजन के आंसू पोंछता है।
तुम दोनों ने जग में बता दिया कि तेरा कर्म ही होगा जो तुझ तक लौट कर आएगा। प्रतीक का कर्म ही उसे पैरों तले कुचल रहा है। ओम शांति।
उधर प्रतीक सड़क पर घुटने गड़ाकर बैठा विलाप कर रहा था, तभी उसके पास से एक कपल जा रहा था।
अरे प्रतीक तुम?
तुम जानती हो इसे?
हाँ अच्छे से जानती हूँ, इसकी बहन चंचल को भी।
प्रतीक श्वेता को देखकर सहम जाता है। देखिए कैसे इस कहानी के रिश्ते जो रंग बदलते गए थे वो गुंजन की जिंदगी में खुशियों के रंग बनकर आएंगे। क्या होगा इसका आखिरी अंजाम? कहानी अपने अंत को है। देखने के लिए जुड़े रहिए love city से। श्वेता प्रतीक को जमीन से उठाती है और सहलाकर अपने पल्लू से उसका चेहरा साफ करती है।
श्वेता, ये सब क्या है? ये तो राघव जैसा लग रहा है ना?
हाँ, चेहरा तो जाना पहचाना है, पर ये शख्स राघव के जैसा बिल्कुल नहीं है। ये जो है वो जानकर तुम चौंक जाओगे। बताती हूँ, सब बताती हूँ। पहले इनकी हालात पर थोड़ा सा तरस खाकर इन्हें उठाते हैं।
श्वेता प्रतीक को उठाती है। पब्लिक के कूद पड़ने से उसका अंग अंग दर्द कर रहा था।
उठिए आंटी जी, उठिए।
तुम?
चलो, आप मुझे पहचानती तो सही। चलो घर चलो। और सब श्वेता के साथ उसके घर और रोहन के घर जाती हैं। आइए अंदर आइए।
चंचल लपक कर सोफे पर बैठने वाली ही थी कि तभी, रुको चंचल, सब लोग साइड हो जाओ और वहां जमीन पर बैठ जाइए, चटाई बिछी हुई है, आप लोगों के लिए खाना आने वाला है। ज्यादा ना सोचो, नीचे बैठकर खाने को तो मिल रहा है, वरना वहां सड़क पर तो झूठन भी नसीब नहीं हो रही थी। और कुछ पल बाद श्वेता के घर से सभी नौकर वहीं आकर बैठ जाते हैं। ये सब कौन है बिटिया?
ये हमारे घर के मेहनती नौकर हैं आंटी जी।
ये सुनते ही मनिका मुंह में जाता कौर वहीं छोड़कर चमक कर वहां से उठती है। क्या नौकर? क्या साबित कर रही है तू हमको नौकर के बगल में बैठाकर? क्या हम नौकर से भी पीते गए हैं जो हमारे बराबर में बैठकर खा रहे हैं?
रामू, मनिका आंटी की थाली उठाकर हटा दो। शायद इनकी अकड़ अपनी इस हालत पर भी नहीं निकली है। आप एक काम करिए, किसी हाई क्लास बिजनेसमैन के साथ बैठकर खाना खाइए। एक मिनट रोहन, तुम हो ना हाई क्लास, सो तुम खाओगे इनके साथ बैठकर खाना? रोहन मनिका को देखता है और फिर वह चंचल को देखता है। चंचल स्मार्ट लड़का देखकर अपने दांत चिरियाने लगती है। हे स्मार्टी, मेरी हेयर स्टाइल पर मत जाओ, वो तो बस थोड़ी सी भिखारन टाइप की हो गई है, इसलिए ऐसी लग रही हूँ।
ई यू छी छी, नहीं, मैं इन बदबूदार लोगों के बगल में बैठकर कभी खाना नहीं खाऊंगा।
और आप लोग आप लोग खा लोगे?
मेम साहब, हमें एक वक्त का खाना मिल रहा है, इसमें हमारी मेहनत है। इसे खाने में भी अगर हम किंतु परंतु करेंगे तो ये अनाज भी नसीब नहीं होगा। हमें कहीं भी बैठकर खाने में कोई आपत्ति नहीं है। भैया, एक और रोटी मिलेगी क्या? बहुत जोर से भूख लग रही है।
देखा तुम सबने, भीख और भूख में फर्क है। नौकर तुम्हारे बगल में नहीं बैठे थे, वो बैठ ही नहीं सकते क्योंकि वो मेहनत की रोटी खा रहे हैं। उनकी भूख उनके बहे पसीने से बनी है और तुम मुफ्त की रोटी तोड़ रहे हो, तो तुम बराबर कैसे हुए? तुम तो इनसे नीचे हुए ना। तुम्हारी भूख भूख नहीं भीख है, धोखाधड़ी है, मक्कारी है। तुम क्या जानोगे इस मेहनत से कमाई एक रोटी की कीमत? सुनो, आप सभी अपनी थाली उठाकर रसोई में जाकर खाइए, वरना इन लोगों की हाय आपके खाने पर ना गिर जाए कहीं। चेतन अंकल नजर क्यों चुरा रहे हैं? मुझे भूल गए क्या? अच्छा, भूख लगी होगी ना? हाँ बहुत। थाली ला दे बेटा फिर से। पहले सबके सब नाक रगड़ो, तभी खाना मिलेगा। ये सुनकर सब हाथ जोड़कर खूब रोते हैं।
श्वेता बताओगी चल क्या रहा है?
बताऊंगी, सब बताऊंगी। पहले मैंने यहाँ किसी को बुलाया है, एक बार वो आ जाए तो सब सच बताना ही है। रोहन के लिए यह सस्पेंस उसकी जान ले रहा था कि अचानक घर के बाहर एक गाड़ी आकर रुकती है। गुंजन की जिंदगी में एकदम से जैसे बाहर आ गई थी। वह बहुत खुश थी। वह अलमीरा साफ कर रही थी, तभी उसके पीछे रखी शिखर की एक शराब की बोतल मिलती है और वह शराब पीने का फैसला लेती है। गुंजन नशे में जा चुकी थी और नशे में आदमी के सारे आंसू अपने आप बहने लगते हैं।
शिखर, शिखर, कहाँ हो तुम? तुम भी मुझे अकेला छोड़ गए क्या?
गुंजन लहराती हुई बगल वाले कमरे में शिखर को ढूंढती है तो उसे वहां बिस्तर पर सोता मिलता है।
तो तुमने एक बार वादा कर दिया कि मेरे कमरे में नहीं आओगे, क्या मुझे अकेला छोड़ दोगे? हाँ बोलो।
और गुंजन सो रहे शिखर के बाजू में लेटकर उसका हाथ अपने पेट पर रखकर उसे कसकर बाहों में लपेटती है। शिखर हड़बड़ाकर उठता है तो देखता है गुंजन नशे में है।
गुंजन जी आप यहाँ, और आपने शराब पी है? सब ठीक तो है ना? आपने शराब क्यों पी? आप माँ बनने वाली हैं और ये बच्चे के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है।
चुप करो, सबकी परवाह है ना तुम्हें, पर अपने दिल का क्या? उसकी परवाह कब करोगे? अच्छी लगती हूँ ना मैं तुम्हें? लगती हूँ तो हर बार खुद से दूर क्यों जाने देते हो?
गुंजन जी चलिए, आपको आपके कमरे में छोड़कर आते हैं। उठिए आप, आप होश में नहीं हैं।
अरे बस करो, होश my foot. तो भूल जाओ सब कुछ, इस मोटे टमी को भी भूल जाओ। सिर्फ मेरी ओर देखो, देखो मेरे चेहरे की ओर। शिखर, ये आंखें अब थक गई हैं यार, मैं बहुत थक गई हूँ। मैं कब से सोई नहीं हूँ यार ठीक से। आज सुला दो ना शिखर, सुला दो ना।
बस करो, पर गुंजन कल आपको होश आएगा तो आप रिग्रेट करोगी।
मुझसे ऐसे ही लगे रहो। ये तुम्हारे शरीर की गर्माहट पसंद है मुझे शिखर। ऐसे ही रहना बस, ऐसे ही।
और दोनों एक दूसरे के आगोश में सो जाते हैं। कुछ समय बाद जब गुंजन का नशा उतरता है तो वह घबरा कर उठती है और शिखर पर गुस्सा करती है। चुलबुल जानकी भी वहीं आ जाते हैं।
फिर से मेरे नजदीक आए, फिर से।
पर शिखर कोई जवाब नहीं देता और चुपचाप गुंजन के ताने सुन लेता है। भाभी, एक बार सुनो तो सही।
हाँ चुलबुल, मैं तेरी सुनूंगी, मैं माँ जी की भी सुनूंगी। आप लोगों से तो मेरा परिवार पूरा हो गया जैसे। माँ की जगह माँ मिल गई, पिता की जगह पिता और बहन की जगह।
और मैं गुंजन जी, मैं क्या मैं क्या कुछ भी नहीं लगता आपका?
आप मुझे गुंजन जी कहना बंद करें। हाँ मैं आपसे नाराज हूँ। मैंने अगर आपको ना कहा उसके बदले आपने जो किया वो गलत था। आप जानते हो आपको यूं मेरे करीब आना मुझे कचोटता है, फिर भी आज फिर आप मुझसे लगकर सो गए।
एक मिनट भाभी, कौन से भरम में जी रही हैं आप?
छोटी नहीं, चुप रहे।
नहीं भैया, क्यों चुप रहे? जब सारी कहानी का अंत हो ही रहा है तो इनकी गलतफहमी का भी अंत कर देते हैं। भाभी, कल रात आपने जो शराब पी थी उसी के चलते आप यहाँ कर खुद आई थी। आज तक आपने बहक कर भाई को बहुत बार अपनी ओर खींचा है, मगर भाई ने कभी आपकी लज्जा नहीं उधेड़ी। और उस तवायफ को बेचने वाले भाई नहीं बल्कि आपका इडियट नीच पति प्रतीक था। उसने जुए में पहले आपको हारा और फिर गिरवी रखा और फिर आखिरी में बेच दिया। भाई ने तो आपकी जान बचाई है, बेचारा तो गुंडों से भी पिटा था। आप यूं ही भाई को गलत ठहरा रही हैं। सच क्या है ये आपको इसने बताया ही नहीं है।
तो मुझे अभी तक ये बताया क्यों नहीं? क्यों छिपाया शिखर, क्यों छिपाया?
क्योंकि आप पूजती थी अपने पति को, भगवान थे वो आपके। अगर ये सच आपको पता लग जाता तो क्या होता जानती हैं? डॉक्टर ने आपको सदमा लगने से बचाने को कहा था, और जब एक पतिव्रता औरत को अपने पति की इस दरिंदगी का पता चलता है तो क्या होता, इसका अंदाजा भी है आपको? लोग भक्ति इसीलिए करते हैं क्योंकि उन्हें अपने ईश्वर पर विश्वास है, और आपके जीने की वो थोड़ी सी उम्मीद भी टूटती तो मर जाती आप, मर जाती। आपको मरने से अच्छा मैं झूठ में जीते देख सकता था, इसीलिए झूठ सही, मुझे बुरा समझिए, लेकिन जिंदा रहिए यही मेरी नजरों के सामने।
गुंजन शिखर को ऐसे दीवानों वाला प्यार देखकर हैरान थी। वो शिखर के पास जाकर उसके सीने पर मारती है, खूब चाटे लगाती है।
क्यों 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 हो तुम ऐसे? मैं खुद को हर बार तुम्हारे नजदीक आने से नहीं रोक पाती। इतना प्यार करने लगे हो मुझसे, इतना प्यार क्यों करने लगे हो मुझसे?
इसका जवाब मिल जाता तो इस शिखर कब का आपको पा लेता, पर चांद हासिल करने की मेरी औकात कहाँ।
चुप करो बस, चुप करो, मैं जान ले लूंगी तुम्हारी। कर दिया ना आखिर मजबूर मुझको तुमसे प्यार करने पर हो गया ना आखिर मुझे तुमसे प्यार। खुश? आप बोलो।
शिखर ये सुनकर बौखला उठता है। वो पलटकर जमीन पर बैठकर अपना सिर झुकाकर फूट फूट कर रोता है।
<laughs> <laughs> अगर ये मज़ाक है या किसी किस्म का बदला है तो अभी बता दीजिए गुंजन, मैं बात का सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा। नहीं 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 कर सकूँगा गुंजन, नहीं।
गुंजन शिखर के करीब जाती है और उसका चेहरा थाम कर उसके आंसुओं को चूम लेती है।
कोई सदमा नहीं मिलेगा अब। तुमने अपनी अच्छाई दिखाकर मुझे मजबूर कर दिया खुद से प्यार करने के लिए, और मुझे हो गया है तुमसे प्यार। अब ये जीवन तुम्हारे नाम, सिर्फ तुम्हारे, और अब ये आंसू तुम्हारे नाम, होठों की हंसी तुम्हारे नाम, मेरी रात की बेचैनी को तुम्हारे सुकून से सजाने को मैं तैयार हूँ शिखर। हाँ, मैं तैयार हूँ।
और शिखर फबकता हुआ गुंजन को बाहों में समेटकर रोता रहता है, रोता रहता है। गाड़ी से बैसाखी के साथ एक लंगड़ी औरत निकलती है और घर के अंदर आती है।
ये कौन है?
ये तो प्रतीक पहचान ही गया होगा। रोहन, यह है सुषमा, प्रतीक की पहली पत्नी, मेरी दोस्त। इसकी इस हालत का जिम्मेदार ये जल्लाद परिवार ही है। पहले सुषमा को दहेज के लिए टॉर्चर किया और जब बेचारी इनकी मांग पूरी नहीं कर सकी तो इसकी टांग तोड़कर इसे कचरे में फेंक दिया। मनिका, चंचल, प्रतीक और चेतन ने मिलकर सुषमा को बहुत मारा, इतना मारा कि उसकी टांगें टूट गई। मत मारो माँ जी, प्रतीक जी, मेरे पास कुछ नहीं बचा आपको देने के लिए, कुछ भी नहीं।
जब नहीं बचा तो भूखे नंगों और कंगलों की जगह इस घर में नहीं है। फेंको इसको कचरे में।
नहीं, आह! और सड़क के कचरे में सुषमा को फेंक दिया गया। बेचारी धूप में तड़पती रही। तभी उसकी दोस्त श्वेता वहां से गुजरती है और उसकी नजर सुषमा पर पड़ती है। वो सुषमा को अस्पताल ले जाकर उसका इलाज कराती है। श्वेता, मैं ससुराल वालों के खिलाफ कोई केस नहीं करूंगी, बस मुझे फिर से वहां छोड़ा, मेरा उनके अलावा और कोई नहीं है। श्वेता के लाख समझाने पर भी सुषमा नहीं मानी और श्वेता लंगड़ी हो चुकी सुषमा को प्रतीक के यहाँ लेकर जाती है। तो सब लोग मजे से ताश खेलते हुए दारू पी रहे थे। प्रतीक, सुषमा तुम्हारे खिलाफ कोई केस नहीं कर रही, मगर मैं कर सकती हूँ, अगर इसको तुमने अच्छे से नहीं रखा तो। ओ गुड़िया रानी, केस करेगी? आए मुनिया, करना केस जरा। सुन रे छोकरी, चल इसको हम रख लेंगे, मगर उससे पहले तुझे जमीन पर नाक रगड़नी होगी।
<laughs> मॉम अपने दोस्त के लिए ये इतना तो कर ही लेगी ना।
श्वेता सुषमा की खातिर ऐसे जलील होती है और मनिका, चंचल, प्रतीक मिलकर श्वेता को बहुत जलील करके फटकार कर बाहर निकालते हैं। सुषमा वहीं रह जाती है, पर इस बार भी सुषमा को वो मार पीट कर ही बाहर निकाल देते हैं और श्वेता अपनी दोस्त को रहने का सहारा देती है। पहचाना प्रतीक, जो बीवी तुमको कचरा लग रही है वो असहाय औरतों के लिए एनजीओ में काम कर महीने से बीस हजार रुपए कमा रही है, और तुम तुम कितना कमाते हो वैसे? मैं यहाँ तुमको सबको जलील करने नहीं लाई, मैं तो दिखाने लाई हूँ कि समय का पहिया जब चलता है तो दिन को रात में बदलने में देर नहीं लगती। तुम्हारी ये अंधेरी भरी जिंदगी की जिम्मेदार तुम सब खुद हो, खुद हो।
मैं तो सबका शुक्रिया कहूंगी, आपको भी प्रतीक जी। जिंदगी में इतने थप्पड़ आप लोगों से लगे कि अब टांगे ना होने पर भी चलना सीख गई हूँ। खैर, ईश्वर आप सबका भला करे। मैं तो अपने कर्म का फल खा रही हूँ, आपको भी वही मिले। सुषमा वहां से चली जाती है।
सही कहा तुमने, कर्मा is only the बिच।
हाँ, बड़ी आई लंगड़ी। हाँ।
बस करो, बस करो सब, और झुको, जमीन पर नाक रगड़ो। कर्म किए होते तो ये हालत नहीं होती। कांड कर करके अब थक गया हूं मैं।
प्रतीक और सब घर वाले पछताते हुए अपनी नाक रगड़ते हैं और रोते हैं।
हम भूखे हैं इसलिए नाक नहीं रगड़ रहे श्वेता। हम कितने गिरे हुए लोग हैं। काश ये सब पाप हम धो सकते। चलो सब चलो यहां से, भटकना ही नियति है हमारी।
श्वेता यह देख खुश होती है कि तभी अनुपमा का उसे कॉल आता है। छोटी, मामला सेट कर दिया तुमने? हाँ जीजी, आपकी सलाह काम आई। किसी को तोड़ना है तो बल से नहीं, सच से काम लेना चाहिए। हाँ, प्रतीक के परिवार को जो तूने आईना दिखाया है, अब वह खुद से नजर मिलाते हुए रोएगा। और ये लोग इतनी ध्यान से क्या सुन रहे हैं? मेरी आवाज भूल गए क्या? भूलेंगे कैसे? प्रतीक का पूरा परिवार जान गया था कि अब उसके पापों का घड़ा भर चुका है, जिसे खाली करने में अगर पूरी जिंदगी बीत भी जाएगी तो भी वो खाली नहीं होगा। उसका पूरा परिवार दर दर की ठोकरें खाते हुए भटकता हुआ भीख मांग रहा था। ए माई, काफी दिन से ठीक से खाया नहीं माई, कुछ तो दे दे। हट भिखारन, न जाने कहाँ कहाँ से आ जाती हैं राह चलते लोगों का खून पीने। हाँ। चंचल नंगे पांव अपनी सारी अकड़ कुचलती हुई मरी सी चाल चल रही थी। दिन गुजरते जा रहे थे, मगर प्रतीक और उसका परिवार अपने कर्मों की खा रहे थे। शिखर और गुंजन अब लव बर्ड्स बन चुके थे। कभी शिखर गुंजन के लिए बिस्तर पर लव कार्ड छोड़ता तो कभी देर रात में आइसक्रीम लाता, कभी रसोई की पट्टी पर गुंजन के लिए गुलाब रख देता तो कभी उसे अपनी बाहों में झुलाता था। खुश थी बेचारी गुंजन, आखिर में उसे खुशी मिल ही गई थी। अब गुंजन का नौवां महीना चढ़ा था। जानकी गुंजन के चेहरे पर निखार देखकर बड़ी खुश होती है।
माँ देखो ना, कितनी मोटी हो गई हूँ। ये लड्डू जैसी गाल, ये भैंस जैसी कमर, कैसे फैलती जा रही हूँ। अरे नटखट, तू बाहर अभी आया भी नहीं है और ये अभी से तंग करने लग गया है। कैसा बच्चा है।
<laughs> आओ यहाँ मेरे पास बैठो। जानती हो बेटा, ये जो चमक तुम्हारे चेहरे पर है ना, इसे किसी भी बाजार या व्यापार से नहीं खरीदा जा सकता। ये निखार ही तो है माँ बनने का एहसास। ये कमरा फिर से कमर तो बन जाएगा, ये लड्डू जैसे गाल भी पिचक जाएंगे, मगर एक चीज कभी नहीं बदलेगी, वो है माँ का दिल। ये तुम में नया जन्म लेने वाला है। एक नई जिंदगी तुम पैदा करोगी और वो बच्चा ही तुमको नई जिंदगी देगा। गुंजन खुश होकर जानकी के पांव छूती है। उसकी आंखें नम थी।
अरे क्या हुआ, तुम्हारी आंखें क्यों नम है?
किसे पता था कि मेरी किस्मत मुझे इतना घुमाकर यहाँ लाकर खड़ी करने वाली थी। और देखो, जिसे ढूंढ रही थी उस नरक में, वो माँ तो मुझे यहाँ आकर मिली है। तो मिल गई, पूरा घर मिल गया माँ।
बस बस पगली, देख मुझे भी रुला दिया। प्रेगनेंसी में इतना रोना धोना नहीं करते, वरना बच्चा भी रोतलू ही पैदा होगा। <laughs> और ये तेरा निखार है ना, ये भी ढल जाएगा वरना। तभी वहां से शारदा मुंह बनाते हुए गुजरती है। अरे माँ जी आइए ना, आप भी बताइए इसे कि माँ बनने का एहसास कितना सुंदर होता है। हाँ, इसे क्या एहसास होगा, ये माँ थोड़ी ही बन रही है, ये तो कलंकिनी बन रही है। बच्चा किसी और का, पति कोई और, रह किसी और के घर में रही है। सही है बेटी, जिंदगी तो तेरी जैसी हो, वरना हमारी तो एक ही तरह के रिश्ते में बंध कर विधवा की तरह ही जीना पड़ता है। अब हम भी क्या करें, हमारे पास कौन सा विकल्प है दूसरा। एक ही पति था बेचारा, वो भी चला गया। हरिओम हरिओम हरिओम। तभी शिखर वहां आ जाता है। उसे ये सब बात सुनकर बहुत जोर की क्रोध आता है। गुंजन शारदा की कड़वी बातों से रो रही थी। बेचारी का दुख ही खत्म होने में नहीं आ रहा था।
दादी तुम सुधरोगी नहीं ना? वही घिसी पिटी सोच, वही घिसी पिटी लीक पर चलते चलते निपट जाओगी तुम एक दिन।
शिखर नहीं, यूं मत कहो।
बोलने दो मुझे गुंजन, हमारी दादी का ना रोज का ही ज्यादा हो रहा है। बच्चा तो तुम्हारे अंदर ही है तो ये हाल है, जब बाहर आएगा तब ये कठोर दादी क्या करेगी? ओ दादी बोलो तो, इसको अंदर ही मार दो क्या?
पर शारदा कोई जवाब नहीं देती। उसका हृदय तो पिघलने का नाम ही नहीं ले रहा था।
और ये कितना ही तुमको बोल दे मगर तुम कुछ बोलोगी नहीं, क्योंकि प्यार करती हो इनसे।
ओहो हो हो, बड़ी आई प्यार करने वाली, यहाँ मेरे घर में पल रही है तो हमारी बातें भी सुन ही लेगी। सब समझती हूँ मैं। हाँ नहीं तो।
अच्छा दादी, तुम सब समझ रही हो तो चलो तुमको सबूत देता हूँ।
शिखर एक डंडा उठाकर लाता है और अपनी दादी के ऊपर एक मारता है। आह रामा रे, अरे अशोक देख तो तेरा मोड़ा बोर आ गया है।
गुंजन, या तो तुम ये डंडे खाओगी या फिर दादी, अब डिसाइड तुम करो।
नहीं शिखर, मैं हंसते हुए हर डंडा खा लूंगी, पर दादी को ना मारना। इनके विचार मुझे लेकर अगर अच्छे नहीं हैं तो इनका क्या दोष। हालात मेरे ही खराब रहे हैं, ये सही है तो मुझे मार लो।
और शिखर गुंजन पर बार बार डंडे की मारता है। ला मुझे दे, मैं भी मारती हूँ इस बेचारी को, शायद तब माँ जी की भड़ास खत्म हो जाए। और सब गुंजन को मारते हैं। उसके सिर से खून बह रहा था, पर गुंजन शारदा को एक भी डंडा नहीं पड़ने देती। ये देख शारदा का दिल पिघल जाता है और वो उनको रोक देती है। अरे बस करो जल्लादो, बहू को मार ही डालोगे क्या? ये मना नहीं कर रही तो क्या तुम भी नहीं रुकोगे? मैं समझ गई, सब समझ गई कि तुम मुझे ही सबक सिखा रहे हो। बस करो, मुझे गुंजन से अब कोई दिक्कत नहीं। और शारदा गुंजन को गले लगाकर अपने आंचल से उसका खून साफ करती है। माफ करना बेटी, मैं थोड़ी पुराने ख्यालों की जरूर हूँ, मगर इतना तो समझ गई हूँ कि इस घर के लिए कौन अपनी जान भी हथेली पर रख सकता है। तू मेरे मोड़े के लिए बेस्ट है, बेस्ट, मगर मेरी एक शर्त है,
अब क्या चाहती हो दादी अम्मा? उल्टा लटका दूं क्या गुंजन को, या फिर डिलीवरी भी तुमको ही करनी है इसकी?
<laughs> हट बदमाश, मेरी ये शर्त है कि मेरी बहू की गोद भराई जरूर होगी और वो भी बहुत धूमधाम से। और बहू बुला अपने माँ बाप भाई को भी बुला।
हाँ गुंजन, उनको भी देखने दे। जिस अंधे कुएं में तेरे माँ बाबा तुझे धकेल आए थे, वहां से मेरे बेटे ने तुझे निकाल दिया है। हाँ, और अब मेरा जग रोशन ही रोशन है।
ठीक है, तो गोद भराई अगले हफ्ते रखते हैं और तब तक सबको न्योता दे देते हैं।
हाँ, मुझे मेरी एक खास सखी को बुलाना है।
ओफो, सबके पास कोई ना कोई है बुलाने को, मेरा क्या? मेरे वाले की तो मैं बैंड बजाकर आ गई। चलो बहन, चुलबुल तुम अकेले ही भटको। <laughs> कितनी खुशियां थी इस घर में। वहीं दूसरी ओर कुत्तों की तरह सड़क पर भटकता हुआ प्रतीक का परिवार भूखा मर रहा था। तभी सिग्नल पार करते हुए मनिका चक्कर खाकर गिर जाती है और एक गाड़ी अचानक उसे सामने आ जाती है। मनिका की टांग कुचलने ही वाली थी कि तभी प्रतीक क्रोध से उस गाड़ी पर हाथ मारता है और ड्राइवर को बाहर निकालकर उसे खूब धोता है।
अभी अगर मेरी माँ की टांग कुचली जाती तो क्या है ये?
पानी पानी पानी। तभी गाड़ी का कांच नीचे उतरता है और उसमें बैठी सुषमा उसे पानी देती है। प्रतीक, अब पता चला हर इंसान को दर्द होता है, हर इंसान को अपनी टांगें प्यारी होती हैं। मुझे तो उम्र भर की बद्दुआ सौंप दी तुमने, मगर मैं तब भी दुआ देती हूँ कि ईश्वर तुम सबको अपनी टांगों पर खड़ा रखे। चलो ड्राइवर, इनको और तंग नहीं करते हैं, इनको तो किस्मत ने ही मार डाला है।
प्रतीक और उसका परिवार अब हर गलती मान चुका था। वह फबक फबक कर रोता है।
<laughs> ईश्वर, अगर मौत ही मेरी सजा है तो मौत दे दे। मैं सबके पाँव में गिरकर माफी मांग लूंगी, मगर मुझसे ये जिल्लत और नहीं सही जा रही। मैं भिखारी ही सही, मगर एक ऐसी पापिन बनकर नहीं जा सकती।
हाँ माँ, मैं भी सही गलत सब भूलकर सिर्फ पाप करने निकली थी।
और मैं, मेरा दोष तो सबसे बड़ा है। हर लड़की की आबरू को नोचा, हर को सताया, पर फिर भी मेरी अहंकारी मर्द वाली आंख कभी बंद नहीं हुई। मगर इन सब में सबसे ज्यादा मुझे गुंजन ने चाहा। आज मैं उसके पांव पकड़कर उसकी ठोकरों में भी जिंदगी गुजारने को तैयार हूँ। बस वो एक बार माफ कर दे मुझे।
गोद भराई की रस्म का दिन आता है। गुंजन लाल पीले कपड़ों में आकर ऐसी सज संवर कर तैयार हुई थी कि शिखर उसका नूरानी चेहरा निहारता रह गया। गोद भराई के लिए गुंजन हॉल में बैठ जाती है। कुछ देर में उसके माँ बाबा और भाई रौनक आता है। जानकी अशोक उनको सारी बात बताती हैं। ये जानकर गुंजन का बाप उसके आगे हाथ जोड़ता है। गुंजन शिखर को थाम कर उनके पास जाती है।
बाबा, मन का हो तो अच्छा, मन का हो तो और भी अच्छा, और मुझे मेरा सबसे अच्छा मिल चुका है। ये हाथ है ना, ये कभी मुझसे छूटेगा नहीं बाबा।
आपकी इस बेटी को आपसे भी मजबूत बाजुएं मिल गई है, जिस पर सिर टिकाकर वो जब चाहे सो सकती है। शिखर के पास मैं इस दुनिया में सबसे सुरक्षित सिर्फ मेरे शिखर के पास हूँ। शुक्रिया बाबा, अगर आप मुझे उस घर में ना भेजते तो फिर मुझे शिखर कैसे मिलता?
शिखर गुंजन का माथा चूमता है और पूरा परिवार एक हो जाता है, मगर गुंजन को तो अपने खास लोगों का इंतजार था। तभी दरवाजे से सीता शर्मन अंदर आते हैं और गुंजन खुशी से उछलकर सीता के गले लगती है। दोनों दोस्त झूमती हैं, खुश होती हैं।
मेरी प्यारी गुंजन, आखिर तो माँ लगने लग ही गई है।
<laughs> क्या मतलब?
अरे शिखर, क्या बताऊं तुम्हें, बचपन से ये मेरी सखी कम और माँ ज्यादा थी। ये चीज ऐसी करनी है, ये चीज वैसी करनी है, चै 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 करके मेरा माथा ही खा जाती थी। और आज ये सच में माँ बनने वाली है। अरे तू खड़ी क्यों है, बैठना।
शिखर गुंजन के चेहरे पर खुशी देखता है और पलटकर अपने आंसू छिपाने लगता है।
सच में गुंजन, तुमने तो अपना पूरा अस्तित्व ही खो दिया था उस रिश्ते में। मैं तो चाहूंगा तुम मुझे भी मेरी माँ की तरह हर गलती पर डांटो, हर सही पर प्यार करो, हर एक कदम पर समझाओ। तो मेरी संगनी के साथ मेरी हर कदम की साथी भी बनो।
गुंजन शिखर को देख रही थी।
मैं जानती हूँ तुम पर क्या बीत रही है। तुम उस गुंजन को ढूंढ रही हो ना पागल, तुमने ही तो मुझे नया जन्म दिया है। मैं खुद उस गुंजन को ढूंढ रही हूँ, मगर तुम अगर साथ देने का वादा करते हो तो वो गुंजन तुमसे जल्द मिल जाएगी।
दोनों एक दूसरे की ओर देखकर मुस्कुराते हैं और फिर सब एक एक कर कर गुंजन की गोद में तरह तरह की चीजें डालने लगते हैं। तभी बारी आती है शिखर की और शिखर देता है उसे कांच का खाली गोला।
अरे ये क्या, ये तो खाली है।
हाँ, क्योंकि इसे हम दोनों हमारे सपनों से भरेंगे। ये हमारी विशेष का गोला है। ओह वाह जीजू, हाउ रोमांटिक। देखा दीदी, तेरी किस्मत।
चुलबुल की नजर गुंजन के छोटे भाई रौनक पर पड़ती है और उसे देख चुलबुल को कुछ कुछ होता है। ओहो, छोटे मियाँ तो बड़े उछलते हैं, लगता है एक और लड़के की चुल निकालनी होगी। देखो तो ये कितने रोमांटिक है। अब बारी थी सीता की। सीता और शर्मन आकर गुंजन की गोद में एक कार्ड रखते हैं। गुंजन वह कार्ड आश्चर्य से देखती है। ये क्या?
सीता, ये
क्या है इसमें? मुझे दिखाओ, मुझे दिखाओ।
नहीं, ये मेरी दीदी का है, पहले मैं देखूंगा।
मेरी भाभी का है, मैं देखूंगी। और दोनों एक दूसरे से कार्ड छीनते हुए एक दूसरे के ऊपर गिर जाते हैं। दोनों की निगाहें मिलती हैं और दिल की धड़कनें एक हो जाती हैं।
तुम दोनों रहने ही दो, मैं खुद देख लूंगा।
शिखर देखता है तो वो शादी का कार्ड था जिसमें लिखा था गुंजन संग शिखर।
सीता, ये क्या?
हाँ सीता, ये शादी के कार्ड पर हमारा नाम क्यों है? अरे तो तुम दोनों का एक तरीके वाली शादी करने का कोई इरादा नहीं है क्या?
क्या बात है बहन, गुंजन दुल्हन के जोड़े में और सचकर हमारे सैया।
सीता, ये क्या बोल रही हो? तुम्हारा सैया सिर्फ मैं हूँ।
उप्स सॉरी। हाँ जी, तो शिखर भैया और मेरी गुंजन के सैया के लिए सुहाग रात में दूध लेकर जाने का मूड नहीं है क्या? और फिर ये जिसकी तुम मम्मी हो उसे डैडी भी तो चाहिए होंगे ना? पर ये सब पर वर कुछ नहीं, तुम दोनों की शादी होगी और वो भी हम दोनों कराएंगे, ये फाइनल होगा, ठीक है?
सीता शिखर को गुंजन का हाथ थमाती है और सब खुश होते हैं। ठीक है, तो गोद भराई में मेरा तोहफा लो। ये मेरी शादी का लहंगा है, इसे तुम पहनोगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं भी तो कुछ बड़ा दूं। ये ले बेटा, शगुन का मोटा लिफाफा तेरे हनीमून के लिए।
दादी हल्लीमून नहीं, हनीमून।
अच्छा जी, तुमको तो सब पता है, तुम भी ले जाओगे क्या अपनी बीवी को हनीमून पर?
आ, वो मैं आ, मैं वो आ, मुझसे तो कोई लड़की ठीक से बात तक नहीं करती है।
अच्छा, और मैं क्या हूँ? लड़का? लल्लू। <laughs> चुलबुल हंसकर वहां से हटती है तो रौनक को उसका इशारा समझ आता है और वो भी हंस देता है। लगता है अब इस बगिया में दो ताजा फूल खिल रहे थे।
और मेरी ओर से मेरी बहू को है ये कार की चाबी, इसमें बैठकर मेरी बहू आराम से कहीं भी जा सकेगी।
भाभी, शादी का जोड़ा हनीमून सब मिल ही गया तो मैंने सोचा अब नया घर भी देते हैं आपको। और चुलबुल गुंजन की गोद में कागज रखती है जो प्रतीक की हवेली के थे। चुलबुल, ये क्या? ये बदला है आपका, अब हिसाब बराबर भाभी। गुंजन रोते हुए चुलबुल को गले लगाती है। ऐसा परिवार देखकर रानी की आंखें नम हो जाती हैं। बाकी लक्ष्मी है हमारी बेटी।
हाँ, जहां इसके कदम पड़ेंगे वहां भाग्य और लक्ष्मी अपने आप आएंगी।
और तभी शिखर के पास प्रतीक और उसके परिवार उसे ढूंढते हुए पहुंच जाते हैं। चुलबुल बेटा, गुंजन को तैयार करके फटाफट लाओ। और शिखर, तुम दूल्हा हो या दुल्हन जो तैयार होने में इतना समय लगा रहे हो? अरे मेरी कुड़कुड़ माँ, तुम शांत रहो, हम सब मिलकर सब कर लेंगे। सीता दीदी, तुम गुंजन भाभी को तैयार करो और मैं भाई के पास जाती हूँ। चुलबुल लहराती हुई शिखर के कमरे की ओर बढ़ ही रही थी कि तभी उधर से रौनक आ रहा था और दोनों में टक्कर हो जाती है। तुम कोई चांस नहीं छोड़ोगे ना मुझ पर लाइन मारने का? अच्छा सुनो लल्लू, क्या लगता है मैं पट जाऊंगी?
आ, वो आ, मैं वो आ, नहीं दीदी, मैं लाइन नहीं मार रहा था।
क्या बोला दीदी? फिटे मुंह तेरे, सारी शादी का जायका ही खराब कर दिया। हाँ भाग यहाँ से, अपनी दीदी के पास जाओ, मैं तुम्हारी कुछ नहीं हूँ। चुलबुल चिढ़कर जाने लगती है।
<laughs> जानता था तुम चिढ़ जाओगी, तुम पटोगी नहीं बल्कि पट चुकी हो चुलबुली चुलबुल। आया था दीदी के ससुराल में, पर अब इसको मेरा भी ससुराल बनाकर ही जाऊंगा।
सीता भी गुंजन के कमरे में जाती है और गुंजन को तैयार करने लगती है। हाय, तुझे किसी की नजर ना लगे मेरी हीरोइन। रुक, अभी तुझे नजर का टीका तो लगा दूं। डर लग रहा है सीता, खुद के लिए भी और इस कोख के अंदर आराम कर रहे बच्चे के लिए भी। बस चले तो इसे कभी बाहर ही ना आने दूं। दुनिया बहुत जालिम है सीता, बहुत जालिम है, पर देर सवेर उजाला तो आया ही ना दोस्त। देख तू। अच्छा चल, एक बात बता, तेरे डर की वजह तेरी बीती जिंदगी है या शिखर तुझे सच्चा प्यार करता है या नहीं? ये बात नहीं, ये दोनों ही मेरे डर की वजह नहीं है। प्रतीक से अब मेरा कोई वास्ता नहीं है। अब वह अगर सामने आकर खड़ा भी हो जाए तो मैं भी उनकी ओर देखूंगी भी नहीं। तो फिर तुझे क्या डर सता रहा है? मुझे डर है कि शिखर मुझे जितना प्यार करता है, कहीं मैं भी उसे उतना प्यार ना दे सकी तो, कहीं मेरा प्यार उसके प्यार के आगे फीका पड़ गया तो। डर लग रहा है कि वो मुझे अप, मुझे अपनाकर गलती तो नहीं कर रहा। मैं मेरे दुर्भाग्य का बोझ उस पर क्यों थोपूं, क्यों थोपूं? मैं शिखर को मेरी वजह से कोई चोट नहीं देना चाहती। वो दुनिया की रेस में अभी भी एक दौड़ता बच्चा ही है।
बस रोते नहीं है, देख मेकअप खराब हो जाएगा। देख गुंजन, तुझे सीता की तो कहानी पता ही होगी। मुझे भी प्यार ना मिलकर केवल वनवास ही मिला, मुझे पति ना मिलकर केवल दास्ता ही मिली। मैं बहू ना बनकर केवल एक दूसरी औरत बनकर रही। मैं हारी, मैं बिखरी, मैं रोई, मैं गिड़गिड़ाई, मगर एक बखत पर आकर मैं ये जान गई कि नहीं सीता नहीं, प्यार पाना तेरा हक है, खुश रहना तेरा हक है। तू तेरी किस्मत पर दोष मांड कर ये नहीं कह सकती कि तू सिर्फ रोएगी। अरे क्यों रोएगी तू अकेली? तू हंसेगी तो जिएगी, तुझे जीना ही पड़ेगा। किसके लिए? हाँ सीता, तू खुद के लिए जिएगी, तू अपने मान के लिए जिएगी। ये जो मानव रूप चौरासी लाख करोड़ योनियों के बाद नसीब होता है ना, तो इसमें क्या पूरी जिंदगी कष्ट ही पाती रहेगी? ऐसा कौन सा पाप करके बैठी है? और फिर फिर क्या सीता, फिर क्या सोचा तुमने? फिर अपन के जीवन में जीने की उमंग आई। बोले तो बापू, अपन ने भी किस्मत में प्यार मांगा और तब अपने पति को भी अक्कल आई। <laughs> नौटंकी। सच सीता, जितना सब तुमने सहा है, फिर से इतना खिलखिलाने के लिए हिम्मत लगती है। नहीं मेरी दोस्त, अगर तुम्हारे नसीब से तुम प्रेम मांग लो तो हिम्मत के लिए प्रेम ही लगेगा, केवल प्रेम। और प्यार कोई हिसाब किताब या समझौता थोड़ी है कि मैं शिखर के जीवन में चली गई तो वो दुखी होगा, या तुम कम या वो ज्यादा करेगा। ना गुंजन, प्यार तो दो लोगों में बढ़ता है। कहीं दो साथी मिलकर दोस्त बन जाते हैं तो कहीं लवर्स, कहीं दोनों हमसफर बन जाते हैं तो कहीं वही अजनबी भी बन जाते हैं, मगर रहते साथ साथ ही हैं। और शिखर ने अब तक जिंदगी नहीं जी है तो अब जिएगा ना, मगर तुम्हारे साथ मिलकर। बस तुम डरो मत, बस अब अपना हिस्सा जीना शुरू करो।
गुंजन को सीता की बात से तसल्ली होती है। सच कहा है किसी ने, जो हिम्मत अपने दोस्तों के बाद देती है वो दिलासा, वो तसल्ली जहान की किसी दूसरे मोटिवेशन में नहीं होती। अपने कृष्णा को ही देख लो, सबका यार है अपना कान्हा।
अब चलो, तुम्हारा दूल्हा तुम्हारे इंतजार में कहीं पतला ना हो जाए।
सीता गुंजन को लेकर बाहर आती है। मंडप में खड़ा शिखर गुंजन को दुल्हन बना देख उसके प्यार में फिर से गिर गया था। तभी शर्मन भी अपनी सीता को देखकर खुश होता है। उधर रौनक और चुलबुल की भी आंखों में गुस्ताखियां चल रही थी। गुंजन मंडप में आकर शिखर संग फेरे लेने लगती है और अन्य मेहमान श्वेता, रोहन, मयंक, शिवानी, गीत, श्लोक और सार्थक संग उसकी अफसर बीवी स्वरा, स्वरा के साथ साथ अंबुज और आपकी पसंदीदा छोटी माँ कसक भी सजे धजे से वक्त पर ही शादी में शामिल होते हैं और सब मिलकर मंडप पे खड़ी गुंजन को थम्स अप कर ऑल द बेस्ट करते हैं। दोनों के फेरे हो जाते हैं। दो प्रेमी जोड़ा आखिरकार हर मुश्किल के बाद हाथों में हाथ थामे खड़ा था।
हाथ थाम रहा हूँ आज तुम्हारा, वादा है मरने तक नहीं छोड़ूंगा।
हाँ, अब मरना नहीं है तुम संग, बस जीना है। तो ये हाथ मैं अब कभी नहीं छोड़ूंगी।
और तभी गुंजन की जिंदगी का ग्रहण फिर से उसके सामने आ चुका था। दरवाजे से प्रतीक और उसका परिवार फटीचर अवस्था में घर के अंदर आते हैं और प्रतीक गुंजन को दुल्हन बना देख चौंक जाता है। वह देखता है कि गुंजन के पेट में बच्चा है और वो उसी हालत में शादी कर रही है।
मत करो ये शादी, रुक जाओ दोनों।
प्रतीक गुस्से से मंडप की ओर बढ़ता है और गुंजन के सामने जाकर अपने घुटने जमीन पर टिकाकर हाथ जोड़कर फूट फूट कर रोता है।
अगर जान देने की सजा है तो मैं दे दूंगा, अगर तुम्हारा गुलाम बनने की सजा है तो मैं वो भी कबूल कर लूंगा, मगर मुझे ये सजा मत दो कि मैं तुम्हें किसी और का होते देखूं। माफ कर दो गुंजन, मैं गधा था, पागल था, जल्लाद था, बहक गया था। चुलबुल की भी गलती नहीं है इसमें, ये आदमी चरित्र का गिरा हुआ है, तो चुलबुल ने जो किया एकदम सही किया। मैं आप सबसे माफी मांगता हूँ, आप सबसे। <laughs>
हम भी तुमसे माफी मांगते हैं बेटा, चल वापस अपने घर, ये घर तेरा नहीं है। समधी जी, समधन जी, समझाओ ना आप इसे, ये हमारी बहू है।
<laughs> माफ कर दो मुझको भाभी, तुम्हारी बहन बनने की जगह मैं बस एक लालच की गुड़िया बनकर रह गई, मुझे माफ कर दो।
हम सब शर्मिंदा हैं और मैं तुमको किस घर में ले जाऊंगा, वो भी अब हमारा नहीं है। मगर गुंजन, तुमको अगर मेरे पश्चाताप पर विश्वास नहीं है तो एक काम करो, तुम अपने बाबा के घर चली जाओ। मैं दिन रात एक करके मेहनत करूंगा, मजदूरी करूंगा, भीख भी नहीं मांगूंगा और एक एक ईंट जोड़कर तुम्हारा और मेरे सपनों का आशियाना खड़ा करूंगा। वहां शुरू करेंगे हम हमारी जिंदगी। कहो चलोगी मेरे संग? कहो।
प्रतीक गुंजन की ओर हाथ फैलाता है। शिखर के पांव कांप से रहे थे। उसने गुंजन का हाथ और भी कसकर पकड़ लिया था। वह गुंजन के चेहरे को देखता है तो गुंजन रो रही थी। वह शिखर की ओर देखती है।
I am sorry शिखर, माफ कर दोगे मुझे?
गुंजन अपना हाथ शिखर से छुड़ाती है और प्रतीक के हाथ में दे देती है। ये देख शिखर के दम वहीं ढीला पड़ जाता है और वह मंडप में ही सुन बैठ जाता है।
भाभी नहीं, मत करो यूं, ये क्या कर रही है तू मेरी दोस्त?
गुंजन के सभी दोस्त उसे ऐसा करते देख अपना सिर पीट लेते हैं। खुशियों के माहौल में मातम छा गया था। प्रतीक गुंजन का हाथ थाम कर बहुत खुश होता है और गुंजन घर के कागज लेकर प्रतीक संग चली जाती है। सब शिखर को तरस भरी निगाहों से देख रहे थे। चुलबुल रो रही थी, जानकी भी रो रही थी। रौनक चुलबुल को संभालता है तो वो उसे लिपट कर रोने लगती है।
गुंजन, गुंजन। माँ, ये फिर सब वही हो रहा है। मुझे इसी का डर था। दर्द हो रहा है माँ, बहुत दुख रहा है। ये दर्द क्यों खत्म नहीं होता है? गुंजन, तुम चली गई कोई बात नहीं, मगर अब गलती से भी मुझे कहीं नजर आ गई तो तुम्हें हमेशा के लिए अपना बना लूंगा और फिर कभी किसी को नहीं ले जाने दूंगा। जाओ गुंजन, जाओ, खुश रहना। <laughs>
प्रतीक गुंजन और उसके परिवार के साथ घर के बाहर आकर खड़ा होता है तो गुंजन ताला खोल देती है। सब अंदर चले जाते हैं। प्रतीक गुंजन का हाथ थामकर उसे दहलीज पार करता है। गुंजन के मन में वही फ्लैशबैक शुरू हो गया था कि कैसे गुंजन शादी करके पहली बार इस घर में आई थी।
आ जाओ गुंजन, आज से नई ज़िंदगी शुरू करते हैं।
पर प्रतीक के खींचने पर भी गुंजन दहलीज से नहीं हटती।
एक मिनट प्रतीक, मैं तो मेरी नई ज़िंदगी कब की शुरू कर चुकी हूँ, पर अब बारी तुम्हारी है। ये लो, तुम्हारे पश्चाताप का फल। ये तुम्हारी जायदाद जिसके चक्कर में मुझ जैसी ना जाने कितनी लड़कियाँ खत्म हो गई थी, वो आखिरकार आज तुम्हें मिल ही गई। अब अपनी नई ज़िंदगी जियो।
नहीं गुंजन, तुम बिना नहीं जी सकूँगा।
<laughs> नहीं जी सकते तो जीना सीख लेना प्रतीक, क्योंकि ज़िंदगी ना बहुत खूबसूरत होती है। या तो उसे जी कर जी लो या मर मर कर। मैं बार बार पहले ही मर चुकी थी, यहीं इस घर की दहलीज के भीतर। लेकिन आज जो गुंजन इस दहलीज पर खड़ी है, वो ज़िंदा है, वो जीना सीख चुकी है।
तुम ऐसा क्यों बोल रही हो गुंजन? मैं सब ठीक करना चाहता हूँ, मुझे एक मौका तो दो।
मौका? <laughs> जितना मौका मैंने इस रिश्ते को दिया, उसका चंद हिस्सा मैं शिखर को अगर देती तो आज मेरी ज़िंदगी महक रही होती। मगर रब को जब मंजूर है रुलाना तो फिर किस बात का रोना? शायद ये सब हुआ ताकि शायद मैं सीख सकूँ प्रेम करना, और प्रेम में अंधा हो जाने में फ़र्क है। मेरा ईश्वर गवाह है कि मैंने तन के किनारे किनारे पर तुम्हारा नाम लिखा था, मगर तुमने कभी उसे पढ़ना ही नहीं चाहा, हमेशा नोचना और काटना ही चाहा।
मुझे माफ़ कर दो, माफ़ कर दो गुंजन। मैं भीख माँगता हूँ, पाँव में गुड़गुड़ाता हूँ, मुझे माफ़ कर दो। लौट आओ, मेरे पास लौट आओ गुंजन, लौट आओ।
<laughs> लौट आऊँ? जो जगह मेरी है ही नहीं, वहाँ कैसे लौट आऊँ? मैं तो यहाँ आई हूँ सिर्फ़ तुम्हारी ये उधार की ज़िंदगी तुमको लौटाने, क्योंकि मेरी असल जगह तो केवल शिखर है। जानते हो प्रतीक, क्या फ़र्क है उसमें और तुम में? सुनना चाहोगे? तकलीफ़ होगी मगर फिर भी सुनो। तुमने मुझ पर अपना हक हमेशा समझा और मेरे शिखर ने मेरे दुखों पर अपना हक समझा। तुमने मुझे हमेशा बस चोट देनी चाहिए और मेरे शिखर ने उन चोटों की मलहम बनना चाहा। तुमने मेरी ज़ुबान को अपने डर से बांधे रखा और मेरे शिखर ने मेरी चुप्पी को आवाज़ देता चला गया। जानना चाहते हो कैसे झुकती चली गई मैं शिखर की ओर?
नहीं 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 नहीं, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ गुंजन, मैं नहीं सुन सकूँगा, नहीं।
अरे अब तो चुप ना करो प्रतीक। जो लड़की प्रतीक जी प्रतीक जी करके चहकती रहती थी, वो आज प्रतीक को तू तड़ाक करके बोल रही है, क्योंकि तुमने इज़्ज़त कमाई ही नहीं थी, डरा धमका कर मांगी थी। जानते हो मनिका आंटी और प्रतीक, मैं जब यहाँ थी मैं सजती संवरती नहीं थी, आईना नहीं देखती थी, क्या देखती? शरीर पर सिर्फ़ चोटें ही तो थी। वो गुंजन अब सजने संवरने लगी है, आईना देखकर फिर से इतराने लगी है। उस घर में जानकी जैसी सास माँ के रूप में मिली है, चुलबुल जैसी ननद कम छोटी बहन ज़्यादा मिली है।
और मेरे ससुर तो जैसे मेरे दोस्त हो।
भाभी माफ कर दो भाभी, माफ कर दो।
अरे पगली, मैं कौन होती हूँ माफ करने वाली? मैं तो तुम सबकी शुक्रगुजार हूँ। तुम सभी तो जरिया थे मेरा शिखर तक पहुँचने का। तुम ना होते तो मुझे मेरी जिंदगी ना मिलती। तुम सबको इस गुंजन का शुक्रिया और सलाम। मैं चली।
गुंजन मुंह फेर कर चली जाती है। शिखर के पास मंडप में एक फोन आता है। वो रोता हुआ फोन उठाता है और चौंक कर वहां से भाग जाता है। अरे शिखर कुछ तो बता। पर शिखर सीधे अस्पताल पहुंचता है जहां प्रतीक खड़ा था।
अच्छा हुआ तुम आ गए। वो गुंजन मेरे घर से तुम्हारे पास आने के लिए निकल ही रही थी कि तभी उसके पेट में जोर से दर्द हुआ और हम उसे यहाँ ले आए। क्या मेरे पास आने के लिए? पर उसने तो तुम्हें चुना था ना? हाँ चुना था, मगर हिसाब पूरा करने के लिए, उधार चुकाने के लिए, पुरानी जिंदगी खत्म कर तुम संग नई जिंदगी शुरू करने के लिए। शिखर, तुमने गुंजन के प्यार को कमा लिया है और मेरे पास अफसोस के सिवा कुछ नहीं बचा है। जाओ, ये जिंदगी तुम दोनों को मुबारक। माँ और उसकी बेटी दोनों तुम्हारा इंतजार कर रही हैं।
शिखर दौड़कर अंदर जाता है तो गुंजन नम आंखों से शिखर को अपने पास बुलाकर उसका माथा चूमते हुए उसे अपनी बेटी थमाती है।
हमारी बेटी कर्मा।
हाँ, और सबको अपना कर्मा मिल जाता है ना। देखो हमें कितना सुंदर मिला।
तभी मनिका आकर शिखर के सामने सिंदूर की डिब्बी करती है। बेटा मुझे भी मेरा पश्चाताप कर लेने दे, ले भर दे मेरी बेटिया की सूनी मांग। सास बनकर उसे अपनी बहू का दर्जा तो ना दे सकी, पर अब एक माँ बनकर अपनी बेटी को ब्याह तो सकती हो ना। शिखर गुंजन की मांग भर देता है और यह अधूरा रिश्ता हमेशा के लिए पूरा हो जाता है। प्रतीक और उसका पूरा परिवार गुंजन को लेकर शिखर के घर पहुंचता है और उन्हें पूरी बात बताता है। शुक्र है मेरी तो जान ही हलक तक अटक गई थी। देखो माँ, हमारे घर दो दो लक्ष्मी आई हैं। मेरी पोती मेरी बहू जितनी सुंदर है। सब खुश थे।
बेटा, जब तुझे मंडप में शादी करनी ही नहीं होती तो खर्चा क्यों कराता है? हर बार सिंदूर सजाने में जल्दी मचाता है।
वैसे मंडप का सही इस्तेमाल किया जा सकता है डैडी, पर वो कैसे? हम्म, मैं तो समझ गई, आंखों ही आंखों में इशारा हो गया। <laughs> एक लक्ष्मी अगर विदा कर दो तो वो आपने चटमंगनी पटब्याह का नाम सुना है ना?
मुझे चुलबुल से प्यार हो गया दीदी।
भाई वाह, छोटा तो सबसे फास्ट निकला। <laughs> और उसी मंडप में चुलबुल और रौनक की भी शादी हो जाती है। गुंजन शिखर को गले लगाती है।
Thank you. आज तुम्हारी वजह से एक ही दिन में मुझे तीन माएँ, दो बहनें और एक प्रतीक के रूप में नया दोस्त मिल गया। और हाँ, चुलबुल से तो डबल फायदा, अब तो ये मेरी भाभी भी बन गई। <laughs> तुम शिखर, तुम मेरे लिए ठंडे पेड़ की छांव और जाड़े की गर्मी हो।
और मैं?
तुम तो मेरी परछाई हो, जिससे मैं एक नया नाम क्या दूं। तुम मेरा सब कुछ हो। दिल मेरा पूछ रहा है तुझसे क्या प्यार करोगे मुझसे।
मुझसे।
हाँ करूंगा, हमेशा करूंगा।
सब इस जोड़े को देख खुश थे। प्रतीक भी पश्चाताप के आंसू रोक सब बोझ बहा रहा था। तभी घर के बाहर ऑटो आ रुकता है और सब एक टक साथ में देखते हैं तो उसमें से लड़ते झगड़ते हुए एक लड़का और लड़की बाहर निकलते हैं। अरे ये कौन है? हाँ ये लड़का भी नया सा ही है, पर इनको देखकर तो लग रहा है कि ये कुछ तूफान बनकर आ रहे हैं। पर ये इतनी देर से क्यों आए हैं?
<laughs> अरे इनकी नोक झोंक है ही ऐसी कि हर काम में देर ही मचाती है। रुको मैं मिलाती हूँ। राधा श्याम जल्दी आओ।
राधा श्याम एक दूसरे को घूर कर देखते हैं।
तूने आज फिर देरी कराई ना, देख शादी भी हो गई और हम अब आ रहे हैं।
अच्छा मैंने देर कराई या तूने? गलत रास्ते पर तो खुद ले गई और मुझ पर इल्जाम लगा रही है।
गुंजन दीदी देखो तो ये कितना लड़ता है मुझसे।
मेरा पीछा छोड़ दे तू राधा, हर काम खराब कराती है।
अच्छा जी ठीक है, तो इसे सजा दे देते हैं।
और गुंजन राधा के कान खींचती है, पर राधा कुछ नहीं बोलती, मगर शाम को दर्द होता है।
आ नहीं दीदी छोड़ दो, इसे दर्द हो रहा होगा। आ <laughs> चोट उसे लग रही है और दर्द तुम्हें हो रहा है।
जिसमें दो मगर उसमें दिल का टुकड़ा आधा आधा। राधा बिना श्याम ना पूरा, बिन अपने श्याम के अधूरी राधा।
राधा रुक जाओ तो, तुम हमेशा मुझे सताती रहती हो, रुको तो।
मैं नहीं रुकूंगी, तुम भी मेरी बात नहीं सुनते हो। कितनी देर लगाई love city के लोगों तक पहुंचने में? अब मैं नहीं रुकूंगी, ना बाबा ना।
राधा श्याम के संग जाते हुए ही शोभा देगी और अभी हमारे वहां जाने में समय है।
पर क्यों? श्याम मेरा हाथ छोड़ो।
नहीं जाने दूंगा तुमको मुझसे दूर।
और तभी पेड़ के पीछे से हाथ थामते हुए निकलते हैं आप सबके पसंदीदा गुंजन और शिखर।
सरप्राइज सरप्राइज सरप्राइज। अरे चौंक रही हो, मगर क्यों? ओह आप लोगों को लगा होगा हैप्पी एंडिंग का मतलब इस शो को अलविदा हो गया, पर नहीं दोस्तों, इतनी जल्दी थोड़ी ही जाएंगे हम दोनों।
अभी भी हमारा सफर बाकी है दोस्तों। दर्द पीड़ा तड़प तो आप देख चुके हैं, मगर अब बारी प्यार देखने की।
कुछ kahaniyan अपने अंजाम तक तब तक नहीं पहुंचती हैं जब तक हमारी जनता नहीं चाहती है। अब अगर हमारी जनता चाहती है कि गुंजन शिखर का रोमांस परवान चढ़े तो चढ़ेगा दोस्तों, जरूर चढ़ेगा। फुल ऑन ड्रामा तैयार है, बस आप सबकी थाली में समय समय पर परोसना बाकी है।
पर राधा श्याम का क्या गुंजन?
राधा श्याम की जोड़ी को तो जग पूछता आया है, वो जिधर भी रहेंगे उन्हें प्यार मिलता रहेगा, और जब यहाँ आने को पूरी तरह तैयार हो जाएंगे तब लाएंगे उन्हें इस परिवार के बीच में। तब के लिए मैं हमारी कहानी को हिट से सुपर हिट होते देखना चाहती हूँ। चाहती हूँ गुंजन शिखर आप लोगों की फेवरेट जोड़ी तो बने ही, साथ में रंग बदलते रिश्तों का एक एक भाग आप लाखों करोड़ों व्यूज से भर दे। प्लीज दोस्तों, हम लोग वापस आए हैं तो इतनी तो विनती कर ही सकते हैं ना।
प्लीज दोस्तों।
आखिरी भाग में मेरी गोद में भगवान ने बहुत प्यारी बेटी दी, कर्मा। कर्म सबसे बड़ा बलवान है। कर्म की चोट से ही सब रिश्ते एक ही रंग में रंग गए थे, पश्चाताप के। पर अब बारी है इश्क के रंग में रंगने की। तो आओ चलो हमारे साथ।
शिखर गुंजन हाथ थामकर लौट आते हैं love city की दुनिया में, एक बार फिर से सिर्फ आपके लिए। गुंजन अपनी कर्मा को गोद में थामे शिखर के संग फेरे लेकर उसके साथ जन्म जन्म के लिए एक हो चुकी थी।
काश हम भी जाने की बजाय थोड़ा रुक जाते ना अम्बुज, तो अच्छा होता। पर कोई ना, हमारा इस परिवार के साथ इतना ही साथ लिखा था। पर मैं आई हूँ और बिना तोहफे दिए चली जाऊं, ये तो होगा नहीं। ये रही तुम्हारी तीनों की हनीमून टिकट्स। तीन? अरे अब तो तुम दो से तीन हो गई हो। <laughs> ये शादी सबसे अनोखी हुई होगी। मियाँ बीवी बच्चे सहित फेरे चल रहे थे मैडम के।
प्रतीक अपने सीने का बोझ और परिवार लेकर वापस जा चुका था और अपनी चुलबुली चुलबुल रोहन संग विदा होकर उसके घर चली जाती है और धीरे धीरे करके सब मेहमान चले जाते हैं। गुंजन वही दहलीज पर बैठी बैठी जाते हुए रास्ते को देख रही थी। शिखर भी उसके पास आकर बैठ जाता है।
क्या देख रही हो जान?
गुंजन शिखर के कंधे पर सर टिका लेती है।
शिखर, ये रास्ता भी कमाल होता है ना, जहां से जाता है वहीं से लौट कर आ जाता है। मगर बावजूद इसके जरूरी नहीं कि जाने वाला लौट कर आए ही। कुछ लोग कभी वापस नहीं आते।
तुम्हें किसी का इंतजार है क्या गुंजन? क्या प्रतीक का?
धत, नहीं, कभी नहीं, सपने में भी नहीं। मुझे तो अचरज हो रहा है मेरा इस रास्ते पर चलकर आने का। कैसे आई मैं यार तुम तक? ये कोई सपने जैसा तो नहीं। जिंदगी से तार हो गई, रिमझिम मल्हार हो गई, मुझे आता नहीं किस्मत पर अपने यकीन, कैसे मुझे मिल तुम गए।
शिखर गुंजन के गालों को बड़ी कोमलता से चूमता है और उसकी आंखों में देखता है।
ऐसे मिल गया हूँ, इतना करीब, इतने पास हूँ कि अब तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगा, कभी भी नहीं।
तभी कर्मा के रोने की आवाज आती है। गुंजन बेटा, कर्मा को दूध पिलाना है। गुंजन भागकर अपनी बच्ची के पास जाती है और उसे सीने से लगाती है। रात में गुंजन शिखर एक साथ सोते हैं और बीच में उन दोनों की बेटी कर्मा सोती है। दोनों बहुत खुश थे। अगली सुबह दोनों हनीमून के लिए निकल जाते हैं।
शिखर, ये जगह तो बहुत सुंदर है। देखो तो कर्मा डैडी कितनी अच्छी जगह पर लेकर आए हैं हमको।
शिखर और गुंजन कर्मा के साथ घूमने निकलते हैं और खूब मजे करते हैं। गुंजन झूले का मजा ले रही थी, मगर शिखर को ऊंचाई से डर लगता है, इसलिए वो कर्मा को पकड़कर बैठा हुआ था। मगर जैसे ही झूला उड़ान भरता है, शिखर घबराकर कर्मा को छोड़ देता है और वो ऊंची हाइट से नीचे गिरने लग जाती है।
मेरी बेटी नहीं।
नहीं!
झूला रुकता है और गुंजन कूदकर नीचे आती है और देखती है कि उसकी बेटी तो झूले वाले की गोद में ही आकर गिरी थी।
जाको राखे साइया मार सके ना कोई। बहन जी, आपकी बेटी की ज़िंदगी बहुत लंबी लगती है, तभी आज इतनी ऊंचाई से गिरकर भी उसे खरोंच तक नहीं आई।
गुंजन कर्मा को थामकर उसे चूमती है, प्यार करती है। शिखर घबराया सा हो गया था। वो कर्मा को छूने से भी डर रहा था। वहाँ खड़ी पब्लिक सब खुसफुसा रही थी। तभी कुछ लोग शिखर को पहचान लेते हैं।
अरे अरे, मैं तो इस लड़के को जानता हूँ, ये तो मेरे शहर का ही है और ये बेटी इसकी है भी नहीं।
तो ये इसकी बेटी नहीं थी, तभी मारने की कोशिश की होगी इसे। हाँ, ऐसे ही करते हैं ये सब मर्द। औरत के पहले पति और उसकी औलाद को देखकर किलसते रहते हैं। हाँ, शिखर लोगों की बात से हिल जाता है।
ये मेरी वजह से हुआ ना।
शिखर शट अप, ये कोई प्लान करके थोड़ी किया था तुमने, ये हादसा था हादसा। इवन I am sorry, मुझे पता होना चाहिए था कि तुम्हें किन चीज़ों से डर लग रहा है। तो तुम मेरे बारे में सब जान गए, मगर तुम्हारा क्या? तुम्हें क्या पसंद है, क्या नापसंद, किस चीज़ से डरते हो, मुझे तो कुछ भी नहीं पता। गलती तुम्हारी नहीं मेरी है, और हमारी कर्मा ठीक है। देखो उसे कुछ नहीं हुआ, इन सब की बातों पर ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं है।
शिखर घबराता हुआ उसे कांपते हाथों से छूता है और चूम कर सीने से लगाता है। वहाँ खड़ी पब्लिक पति पत्नी के इस अटूट विश्वास विश्वास को देखकर हैरान होकर तालियाँ बजाते हैं।
अरे देखा तुमने, बीवी पति को उफ तक नहीं बोली, अगर कोई और होती तो अभी तक हाय तौबा मचा देती।
सीखो कुछ तुम भी, ऐसा ही होता है। पति की गलती ना भी हो तब भी गलती मान लेता है, इससे शांति बनी रहती है।
अरे भाग्यवान, ऐसी पंखुड़ी जैसी पत्नी को मनाए रखने के लिए तो मैं भी सौ गलतियाँ कबूल कर लूँ, पर तुझ जैसी हिडम्बा के लिए कैसे करूँ? तुझे देखकर तो पता भी नहीं चलता कि तू हंस रही है या रो रही है या क्रोध में है। बड़ी आई इनकी बराबरी करने वाली। हाँ।
ये सुनते ही औरत को गुस्सा आता है और उसे कोहनी ही कोहनी से कूट देती है।
भाड़ में गया हनीमून, मुझे तो मेरा घर प्यारा है, चलो वापस।
दोनों घर लौट आते हैं और दोनों अपने आराम की ज़िंदगी में खुश थे। गुंजन शिखर के पसंद का खाना बनाना सीखने लगी थी।
माँ जी, मैं तो आज तक रोटी सब्जी के अलावा कुछ बनाया ही नहीं, तो ये कॉन्टिनेंटल इटालियन जैसे पकवान कैसे बनाऊं? और शिखर बेचारा भूखा बैठा हुआ है।
हम्म, रुक जा, मैं बताती हूँ। चल किचन में और सबसे पहले एक कढ़ाई ले, उसे गैस पे रख दे, पर गैस चालू नहीं करनी है, और इसके बाद अपने हाथों को अच्छे से साफ कर ले। गुंजन ठीक वैसा ही करती है, तभी जानकी फोन लेकर कढ़ाई में ही रख देती है।
माँ जी ये क्या?
जोमैटो किया क्या? अरे बाबा, मैं कौन सा शिखर के लिए ये सब बनाती थी? वो मुझसे बात नहीं करता था, मेरे हाथ का खाना भी नहीं खाता था, तो मैं बस रोटी सब्जी में ही लगी रहती थी। ये सुनकर गुंजन और जानकी दोनों बैठकर अपना माथा पीट लेती हैं और गुंजन फोन पे पास्ता ऑर्डर करती है।
पास्ता तो आ रहा है, बस शिखर को पता ना चले।
कुछ देर में खाना आता है और गुंजन शिखर के लिए कमरे में खाना लेकर जाती है। शिखर पास्ता खाता है और बहुत खुश होता है।
हम्म, यम। मुझे तो पता ही नहीं था कि तुम इतना यम खाना बनाती हो। अब से मुझे तो तीनों टाइम तुम्हारे हाथ का ही पास्ता खाना है।
बच गए, पर ये क्या तीनों टाइम? अरे बाबू, तुम तो बिल बढ़वा कर मेरा बंटा धार करने वाले हो। पर जब इश्क की ओखली में सिर दे ही दिया है तो पास्ता की कूट से क्या डरना।
शिखर गुंजन का हाथ थामकर उसे करीब खींचता है।
शिखर, कर्मा सो रही है।
चुप, मैंने ही तो सुलाया है ताकि पूरा समय तुम मुझ पर ध्यान दो। वैसे ये पास्ता चावला रेस्टोरेंट का है ना? आज इडियट्स ने नमक थोड़ा ज्यादा डाल दिया, तुम रिव्यू में शिकायत कर देना।
क्या तुमको पता चल गया था?
<laughs> ये मेरी पसंदीदा जगह है जान, वहां का पास्ता तो मैं सूंघ कर ही बता देता हूँ।
धत तेरे की, मारे गए। वो वो मैं वो माँ जी आवाज लगा रही है।
गुंजन बहाना कर उठने लगती है कि तभी शिखर उसे बाहों में जकड़कर अपनी गोद में बिठा लेता है और उसकी गर्दन पर उंगलियां फेरने लगता है।
शिखर नहीं, मुझे गुदगुदी हो रही है।
गुदगुदी हो रही है, अच्छा महसूस हो रहा है। हम्म बोलो, कहो तो रुक जाऊं।
गुंजन शर्माकर शिखर के सीने से लग जाती है और शिखर गुंजन की आंखें चूम लेता है। एक परफेक्ट कपल की तरह दोनों की जिंदगी गुजरती चली जा रही थी। समय बीत रहा था, बीतता जा रहा था। गुंजन को अब प्रतीक का साया नहीं सताता था। शिखर जान गया था कि अब वो एक हो गए हैं। एक रात जब शिखर सो रहा था तो उसे गुंजन के रोने की सुबकियां सुनाई देती हैं। शिखर उठकर देखता है तो गुंजन बिस्तर पर घुटने में मुंह डालकर फूट फूट कर रो रही थी।
अरे गुंजन, तुम रात के दो बजे क्यों रो रही हो? ये तो कर्मा का रोने का समय है ना, पर इसको तो देखो मजे से सो रही है। कहीं ये तुम माँ बेटी की साजिश तो नहीं है कि इस लड़के को सोने ही नहीं देना है? रोते रहो, बस रोते रहो।
गुंजन शिखर की बात सुनकर और तेज रोती है।
बस बस मेरी बीवी, यूं नहीं रोते। बताओ मुझे क्या बात है, बताओ।
वो वो आज मैं मैं जब अलमारी साफ कर रही थी तब उसमें से मुझे कुछ ऐसा मिला जिसे देखकर मुझे चिंता हो गई।
क्या मेरे एड्स की रिपोर्ट तो हाथ नहीं लग गई, या फिर कहीं कोई मेरी नामर्दी का सर्टिफिकेट देख लिया क्या?
शिखर की ऐसी बातों से गुंजन रोते रोते हंस पड़ती है।
तुम ना मुझे हंसाओ मत, मेरी चिंता इससे भी बड़ी है।
बताओ तो।
मुझे मिला तुम्हारी दसवीं की मार्कशीट।
ये सुनकर शिखर अपना माथा पीट लेता है।
हे राम, इस बात की टेंशन ले ली। अरे बाबा, मैं बस एक नंबर से बाई ग्रेस पास हुआ था जान, वो भी एक सब्जेक्ट में। पर उसके बाद बारहवीं में सिक्सटी फाइव भी तो लेकर आया था यार। अब तुम इस बात पर रात को दो बजे तो ना रोती।
चुप करो तुम, मैंने देखी मार्कशीट, मैंने देखी मार्कशीट में तुम्हारी डेट ऑफ बर्थ। तुम मुझसे आठ बरस छोटे हो शिखर।
<laughs> ओह, तो इतनी सी बात के लिए रोने लग गई तुम कि मैं तुमसे छोटा हूँ। अरे बाबा, छोटा हूँ तो तुमसे बहुत कुछ सीख भी लूंगा ना। तुमको अपनी पर्सनल मैडम बनाकर रखूंगा, देखना।
चुप करो तुम, मैं रोई कि मैं तुमसे बड़ी हूँ और तुम मुझ जैसी औरत के लिए अपनी पूरी लाइफ उथल पुथल कर चुके हो। पर मैं तुमसे पहले ही मर जाऊंगी, तब तुम कैसे रहोगे? तुम एकदम अकेले पड़ जाओगे, मेरी कर्मा अकेली पड़ जाएगी।
ये सोच सोच कर मुझे रोना आ रहा है। <laughs> तुम मुझसे इतने छोटे क्यों हो शिखर? क्यों हो?
मैं छोटा क्यों हूँ ये तो माँ बाबा से पूछो ना, उन्होंने ही मुझे देर से पैदा किया। <laughs> अच्छा बच्चा सुनो, इधर आओ मेरे पास आओ तो, इधर बैठो मेरी गोद में।
गुंजन शिखर की गोद में बैठती है और शिखर उसे कसकर भींचकर लाड करता है।
मेरी फूल कुमारी, मेरी निरुपमा राय, कितना रोते हो यार तुम, इतना नहीं रोने का, शिखर के साथ केवल हंसने का। सुनो गुंजन, जिंदगी ये नहीं है कि पति पत्नी में से कौन पहले मरेगा, जिंदगी तो ये है कि पति पत्नी साथ कितना जी सकते हैं। और मैं वादा करता हूँ तुमसे कि मरने का तो नहीं पता, पर जिंदगी का हर पल मैं तुम्हारे और सिर्फ तुम्हारे साथ ही जीऊंगा, वादा रहा।
कभी नहीं जाओगे छोड़कर, मरोगे भी नहीं ना?
अरे ना बाबा, मर भी गया तो तुम मेरी छाती पर मुक्का मारकर जिंदा कर देना। अब ठीक?
<laughs> शिखर तुम ठीक से रोने भी नहीं देते हो। I love you.
Love you more जान।
तीन साल बाद गुंजन और शिखर की जिंदगी की गाड़ी ने रफ्तार तो पकड़ी ही थी। अब गुंजन की जिंदगी में गम की कोई जगह नहीं थी। शिखर अपने डैड का बिजनेस संभालता और गुंजन शिखर को। एक दिन गुंजन उदास सी बैठी हुई थी।
क्या हुआ जान, तुम ऐसे मायूस होकर क्यों बैठी हुई हो?
शिखर, तुम तो काम पर चले जाते हो, पर मेरे पास करने को कुछ भी नहीं। कोई पूछता भी है कि बीवी क्या करती है तो तुम तो यही कहोगे ना कि तुम्हारी बीवी बस एक हाउसवाइफ ही है।
ओह हाउ क्यूट। और किसने कहा हाउसवाइफ होना सिर्फ एक छोटी सी बात है? तुम उन ऑफिस जाने वाली औरतों से ज्यादा काम करती हो और ज्यादा बिजी रहती हो। मुझे तुम्हारी किसी भी बात पर शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है, मैं तो बस खुश ही रहूंगा हमेशा।
तभी उनकी बेटी कर्मा अपने नन्हे पांव से दौड़ती हुई आती है।
माँ, माँ, ये लड़का और लड़की कैसे बनते हैं?
कर्मा के मुंह से ऐसे सवाल सुनकर गुंजन शर्मा जाती है।
बेटा, इसका जवाब तो तुम्हारे डैडी ही देंगे।
<laughs> मेरी नटखट गुड़िया, लड़का और लड़की दोनों ही भगवान जी तय करते हैं। और जब तुम होने वाली थी ना, तो मैंने भगवान जी से कहा था कि मुझे एक प्यारी सी गुड़िया जैसी ही बेटी देना भगवान, और मुझे मेरी कर्मा मिल गई।
मगर बाहर मेरे साथ खेलने वाली लड़कियों के सबके भाई हैं। मैंने जब उनसे कहा कि मेरी गुड़िया भी मेरी भाई है तो सब हंसने लगे। बताओ डैडी, क्या गुड़िया भाई नहीं बन सकती? और अगर नहीं तो मुझे भी एक भाई चाहिए। प्लीज मुझे भी भाई दे दो ना माँ और डैडी, प्लीज। <laughs>
गुंजन अपनी बेटी की मासूमियत पर मुस्कुरा देती है। शिखर कर्मा को गोद में उठाता है।
ये बात तो हमारी बेटी सही बोली कि उसे एक भाई तो मिलना ही चाहिए, और तुम हो कि मुझे बिल्कुल भी प्यार नहीं करती हो। दो, चलो इसे भाई दो।
कर्मा बेटा, जरा मुझको और डैडी को कुछ देर अकेला छोड़ना और किसी को भी कमरे में मत आने देना। मैं अभी बताती हूँ इसको कि कैसे करते हैं प्यार। <laughs> ओके मम्मी।
और कर्मा छमछम करते बाहर भाग जाती है। गुंजन दरवाजे की कुंडी लगाकर शिखर की ओर देखती है।
अच्छा जी, मैं नहीं देखती तुम्हारी ओर। काम से थककर कौन लौटता है घर? इतने थके रहते हैं कि बीवी रोमांस भी करना चाहे तो उसे सुला देते हो। तुमको तो सबक सिखाना ही होगा। <laughs>
और गुंजन शिखर को धक्का देकर बिस्तर पर गिरा देती है और तकिया उठाकर उसे मारती है। शिखर भी एक तकिया उठाता है और दोनों के बीच मस्ती भरी पिलो फाइट होती है। कितने खुश थे दोनों।
अच्छा बाबा, आज रात को हम दोनों बाहर डिनर पर जाएंगे, सिर्फ तुम और मैं। वहां ड्रिंक्स होंगी, मस्ती होगी, डांस होगा, और क्या पता कि तुम फिर तैयार हो जाओ कर्मा के लिए भाई लाने को। <laughs>
You naughty, चलो बाहर जाओ, मैं तैयार हो जाती हूँ।
शिखर हंसता हुआ बाहर आता है तो देखता है कर्मा ईमानदार सिपाही की तरह दरवाजे पर पहरा दे रही थी। शिखर कर्मा को गोद में उठाकर जानकी को दे देता है।
माँ, आज मैं और गुंजन थोड़ा अकेले में टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, तो आप जरा कर्मा को संभाल लेना।
इधर आ, रात को घर लौटकर मत आना बहू के साथ, लंबी ड्राइव पर निकल जाना, कर्मा मेरे साथ रह लेगी। और ये बोलकर जानकी शिखर को आंख मारती है।
माँ तुम भी ना। <laughs>
गुंजन लाल परी की तरह तैयार होकर बाहर आती है और शिखर उसके प्यार में फिर से गिर जाता है।
चले गुंजन जी।
चलिए शिखर जी।
दोनों रोमांटिक डिनर करते हैं, ड्रिंक्स पीते हैं और नाच नाचते हैं। तभी एक आदमी लगातार गुंजन को घूर रहा था। ये देख शिखर के तन बदन में आग लग जाती है।
हे यू, क्या देख रहा है मेरी बीवी को? बता, मैं तुझे काफी देर से नोटिस कर रहा हूँ। मेरी गुंजन को घूरने के सिवा तेरे पास कोई काम नहीं है क्या?
छोड़ो ना शिखर, जाने दो।
गुंजन, यस यस गुंजन जी, तभी मैं सोचूं मैंने आपको कहाँ देखा है। आप प्रतीक की बीवी है ना? अरे मैं नावेद, आपके घर चाय पर आया था। अरे आपके पति का पुराना दोस्त। पर ये जनाब कौन है इसके साथ आप हैं? हम्म, extra marital affair, not bad not bad. पर सोए पति सैया और बाहर ये हॉट से भैया। आप तो बड़ी मॉडर्न निकली गुंजन जी। वैसे चॉइस अच्छी है आपकी। हे यू, जुबान संभाल कर। आ, काफी गबरू है ये तो। अपने से कम उम्र के मर्द पसंद है क्या आपको? आ, वैसे अगर आपसे थोड़ी ज्यादा उम्र का आदमी चाहिए हो तो आ, आ, मुझे भी आपकी सर्विस लेने का मौका दें। बदतमीज, मैं तेरा मुंह नोच लूंगा। तूने मेरी बीवी पर उंगली कैसे उठाई? बीवी कौन ये?
हाँ, मैं शिखर की ही बीवी हूँ और जिस प्रतीक की तुम बात कर रहे हो उस जैसा नीच पति पाकर ही मेरी जिंदगी नर्क हुई थी। पर तीन साल पहले जब मैंने शिखर का हाथ थामा तो मेरी जिंदगी महक उठी, स्वर्ग जैसी हो गई। वो क्या बोले थे तुम? हाँ, शिखर के आ जाने से ही मैं मॉडर्न ख्यालों की हो गई हूँ, जो यूं अपने पति के साथ सरेआम रोमांस कर सकती हूँ।
गुंजन प्रतीक के दोस्त को चिढ़ाने के लिए उसके गालों को चूमती है और शिखर फिर से उसे कूटने लगता है। आदमी खूनम खून हो गया था। ये हंगामा देख होटल वाले शिखर और गुंजन को धक्का मारकर बाहर निकाल देते हैं।
आज आते हैं यहाँ आशिकी करने। फैमिली रेस्टोरेंट में दोबारा तमाशा किया ना दोनों ने तो पुलिस बुला लेंगे।
गुंजन शिखर शर्मिंदा होकर वहां से जाने लगते हैं। दोनों ने पी हुई थी, जिससे दोनों के कदम लड़खड़ा रहे थे और गुंजन शिखर की बाहों में आ गिरती है।
<laughs> कितना मजा आया ना शिखर, मुझे तो बहुत मजा आया। लात मार भी दी और लात खाकर भी आ गए। <laughs> I feel so alive, so alive, so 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 alive.
<laughs> तुम्हें सांस लेता देख तो मुझे भी सांस आ रही है।
गुंजन शिखर की बाहों में झूम रही थी कि तभी उसके चेहरे पर बारिश की बूंदें आकर गिरती है और शिखर झट से अपनी जैकेट निकालकर गुंजन को ओढ़ा देता है और खुद भी ओढ़ लेता है। दोनों एक ही जैकेट में थे।
ये तो आशिकी का आइकॉनिक सीन बन गया शिखर। जैकेट भी है और हीरो हीरोइन उसके नीचे भी है और बाहर बारिश हो रही है। बस कमी है तो उस किस की। किस मी शिखर,
हम सड़क पर हैं। Are you sure about this?
just kiss me.
और शिखर गुंजन को चूम लेता है। गुंजन जैकेट हटाकर खुशी से झूमती है।
लॉन्ग ड्राइव पर चलें?
पर हमने पी हुई है बेबी, हम ड्राइव कैसे करेंगे?
इतना सब एडवेंचर हो गया है, ये भी सही। चलो ना बाबू, चलते हैं।
गुंजन की जिद पर शिखर गाड़ी निकालता है और दोनों लॉन्ग ड्राइव पर निकल पड़ते हैं। गुंजन खिड़की के बाहर हाथ निकालकर हवा खा रही थी।
अरे बाबा सीट बेल्ट तो बांध लो।
Don't be like daddy types. Okay, seat belt लगा लो गुंजन, सिर पर दुपट्टा ओढ़ लो गुंजन, ये वो। अरे एक दो दिन तो ये करो गुंजन, वो करो गुंजन। मैं फ्री रहना चाहती हूँ, तो ज्यादा क्या मांग रही हूँ डियर हस्बैंड? हाँ
शांत गदाधारी भीम, शांत। अच्छा बाबा, एंजॉय द राइड now.
वाह, और तेज Shikhar, I want to fly, fly like a free bird. Don't stop, just keep going.
कितनी प्यारी हो तुम गुंजन।
और तभी सामने से ट्रक आ जाता है। ट्रक से बचाने के लिए शिखर गाड़ी घुमाता है, मगर गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और शिखर गुंजन को बचाने के लिए उसे हाथ देता है, मगर गुंजन ने सीट बेल्ट नहीं लगाई थी, जिस कारण झटके से वह उछलकर बाहर जा गिरती है और शिखर की कार भी उछलकर दूर जा गिरती है। जानकी और अशोक के पास अस्पताल से फोन आता है और दोनों फटाक से वहां पहुंच जाते हैं। हे जी, हुआ क्या होगा? हमें फोन पर भी कुछ नहीं बता रहा था। बच्चे ठीक तो होंगे ना?
पता नहीं, कह रहे थे कि दोनों में से एक की हालत गंभीर है।
आप बताइए किसे ज्यादा लगी होगी, लापरवाही करते हुए सीट बेल्ट ना पहनने वाली गुंजन को या फिर शराब पीकर गाड़ी चला रहे शिखर को? हंसी मजाक में किया गया एडवेंचर कैसे एक हंसते खेलते कपल की जिंदगी के ऊपर खतरा बन गया था। ऐसे में सीखने वाली बात यह है कि मजे मजे में भी इंसान को कभी होश नहीं खोना चाहिए। कहते हैं ना, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। इसलिए always safe driving, keep wearing seat belt और your helmets. Bharat माता की जय। अशोक जानकी आईसीयू के पास जा खड़े होते हैं। लाल बत्ती जल रही थी। जानकी के तो पांव लड़खड़ा गए थे। वहां कोई भी खबर नहीं दे रहा था। तभी जानकी के कंधे पर हाथ आता है।
माँ जी।
जानकी देखती है तो गुंजन थी, एकदम सही सलामत, उसे खरोच भी नहीं आई थी। यानी जिसे गंभीर चोटें आई थी वो शिखर था। जानकी गुंजन को सही सलामत देख जितना खुश थी, अपने बेटे की हालत देख उतना ही टूट भी गई थी। अशोक मेरा शिखर, नहीं मेरे शिखर को ये किसकी नज़र लग गई? सब मेरी ही गलती है। मुझे ही तुम बच्चों को जाने से रोक देना चाहिए था।
जानकी, संभालो खुद को, ये समय मज़बूत रहने का है।
लाल बत्ती बुझती है और डॉक्टर बाहर आता है।
गुंजन जी, आपके पति खतरे से पूरी तरह ठीक हैं, मगर उनके शरीर का दाहिना हिस्सा काम करना बंद कर चुका है और वो फिर कब पूरी तरह ठीक होगा इसकी जानकारी अभी हमको नहीं है। आप दो दिन बाद इनको घर पर लेकर जा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे शिखर की देखरेख के लिए 24 घंटे कोई ना कोई उनके पास ज़रूर होना चाहिए।
गुंजन डॉक्टर की बात सुनकर हिल गई थी।
आधा शरीर सुन पड़ना मतलब मेरा शिखर अब क्या लाश बनकर जिएगा? क्यों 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 हुआ ये सब? सब मेरी वजह से हुआ। हाँ, मेरी वजह से हुआ है।
गुंजन आवेश में आकर खुद के चाटे पर चाटे लगा दी जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। जानकी उसे संभालती है और दो दिन बाद सब लोग शिखर को व्हील चेयर पर घर ले आते हैं। स्वागत में जानकी ने पूरा घर सजाया हुआ था। Welcome back मेरे बच्चे।
माँ, ये क्या है? आपका बेटा कोई जंग जीत कर नहीं, अपाहिज होकर लौटा है और तुम सब जश्न मना रहे हो। गुंजन, मुझे कमरे में ले जाओ।
जानकी का मन उदास हो जाता है।
उदास मत हो जानकी, शिखर के लिए इन सबसे डील करना हमारे से भी ज़्यादा मुश्किल है।
गुंजन शिखर को कमरे में ले जाती है और तभी नन्ही कर्मा भी सहमी सहमी सी कमरे में आती है।
पापा, आप ठीक हो?
आ मेरी बच्ची, डैडी बिल्कुल ठीक है मेरी रसगुल्ली, खा जाऊँ तुझे?
<laughs> मुझे खाने के लिए पहले आपको मुझे पकड़ना होगा। <laughs> पकड़ो डैडी।
कर्मा भागती है पर शिखर उसे पकड़ नहीं पाता। बेचारा बेबस सा व्हील चेयर पर पड़ा रहता है। तभी गुंजन कर्मा को रुक जाने का इशारा करती है।
कोई बात नहीं डैडी, अभी आपको चोट लगी है ना, तो मैं आपको जीतने देती हूँ। मैं खुद ही आपके पास आ जाती हूँ, आप मुझे खा लेना। <laughs> ठीक है?
आजा मेरी बच्ची आजा, कितने दिन हो गए तुझे लाड करे हुए।
और कर्मा शिखर के पास आकर खड़ी हो जाती है, पर शिखर का दाहिना हाथ तो काम ही नहीं कर रहा था। वो चाहकर भी कर्मा को गोदी में उठाकर लाड नहीं कर पा रहा था।
<laughs> ये क्या हो गया गुंजन, एक झटके में मेरी तो पूरी ज़िंदगी अपाहिज हो गई। तुम्हारा पति अब बोझ बन गया तुम्हारे ऊपर। एक बाप अपनी औलाद को गोद में खिला नहीं सकता, सब खत्म हो गया। <laughs>
गुंजन शिखर को शांत कर सीने से लगाती है।
सब ठीक हो जाएगा, ये हमारी परीक्षा का समय है जान। रोते नहीं है, हिम्मत नहीं हारते हैं। तुम अपाहिज नहीं हो, प्यार कभी अपाहिज नहीं होता। बस हमारी नई जंग की शुरुआत हो गई है और अब हम मिलकर इससे लड़ भी लेंगे। और देखना, हम होंगे कामयाब। और तुम कर्मा को गोद में नहीं उठा सकते तो क्या, मैं तो तुम्हारी गोदी में रख सकती हूँ ना।
गुंजन कर्मा को शिखर की गोद में रखती है और वो उसे लाड करता है।
हाँ डैडी, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन।
हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन।
गुंजन इत्मीनान से रात में सो रही थी। कहते हैं ना, जिसकी नियति में जो लिखा होता है आप उससे मुंह नहीं फेर सकते। ऐसे में गुंजन ने भी शिखर की उस घटना को अपना लिया था। दिन बीत रहे थे। शिखर की जिंदगी अब व्हील चेयर के इर्द गिर्द ही सिमट चुकी थी, पर दोनों का प्यार आज भी वैसा ही था।
गुंजन, मुझे बिस्तर से उठाकर व्हील चेयर पर बैठा दो ना।
गुंजन वैसा ही करती है।
गुंजन, मुझे सीढ़ियों से नीचे जाने में दिक्कत होती है, तुम मदद करो ना।
और गुंजन मदद कर देती है। शिखर हर वक्त गुंजन गुंजन करता रहता और गुंजन तुरंत हाजिर हो जाती। अपने पति की सेवा में उसने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। शिखर के पापा, बहू ने तो मुझको भी पीछे छोड़ दिया। पति की इतनी सेवा आज के समय में कौन पत्नी करती है? बहुओं को तो मुंह बनाने से फुर्सत नहीं मिलती, चेहरे पर लीपा पोती करने से फुर्सत नहीं मिलती। और हमारी गुंजन को देखो, एक पांव किचन में है तो दूसरा शिखर के पास रहता है, एक आवाज पर झट से पहुंच जाती है।
भाग्य वाली है ये। हो सकता था कि हमारे बेटे के साथ कोई और बड़ा हादसा होता, मगर शायद गुंजन के गुड लक के कारण ही हमारा बेटा आज हमारे साथ है। सच, गुंजन को इस घर में पाकर तो हम सब धन्य हो गए हैं।
शिखर के माँ बाप के माथे पर गुंजन को लेकर एक शिकन नहीं थी। अक्सर बेटे के साथ ऊंच नीच होने पर माँ बाप बहुओं को ही कोसते हैं, मगर शिखर के इतने बड़े एक्सीडेंट होने के बावजूद जानकी और अशोक ने गुंजन को गृह कलेशी नहीं कहा था। सच किस्मत बदली तो थी हमारी गुंजन की, पर संघर्ष अभी भी जारी था। पूरे दिन काम करते हुए गुंजन थकी थकी रहने लगी। ला बेटा, मैं किचन में तेरी मदद कर दूं, आखिर कितना काम करेगी तू?
नहीं माँ जी, आप बस काम बोलिए, मैं सब कर लूंगी। आपको परेशान होने की दरकार नहीं है।
अच्छा माँ जी, हाँ माँ जी, जी माँ जी के अलावा गुंजन के मुंह से कभी ना शब्द निकला ही नहीं था और इस कारण थकान से उसकी भी तबीयत थकी थकी रहने लगी थी। शिखर हॉल में बैठकर टीवी देख रहा था, तभी उसकी बेटी उसके पास आई।
डैडी डैडी, माँ तो घर में काम में बिजी है, आप मेरे साथ पीटीएम में चलो ना।
<laughs> अंडे में से निकले भी नहीं होते ये चूजे कि स्कूल वाले पीटीएम करवाने लग जाते हैं।
अरे लाली, ये पीटीएम क्या होता है? पीटीआई तो सुना था। हमारे जमाने में एक सीटी वाला मास्टर होता था जो पी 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 करके दाहिने बाहिने दाहिने बाहिने थम करवाता रहता था। शारदा जोर से थम करती है तो उसकी कमरिया लचक जाती है। आए रे मेरी कमर।
दादी, पीटीएम महंगे स्कूलों के महंगे चोचले होते हैं, जिसमें बच्चों का टेस्ट रिजल्ट माँ बाप को बुलाकर दिखाते हैं। जैसे पहले नुक्कड़ पर मास्टर लोग मिलकर बता देते थे पापा लोगों को कि शर्मा जी के लड़के के नंबर वर्मा जी के लड़के से पूरे दस कम आए हैं, और फिर शर्मा जी घर आकर अपने लड़के की रेल बना देते थे। और पेरेंट्स टीचर मीटिंग में बस अपने बच्चों की बुराई तारीफ सब स्कूल में उनके सामने और बाकी पेरेंट्स के सामने सुनाई जाती है। बात वही, मगर तरीका महंगा वाला होता है। <laughs> दादी, ये चोचले हैं, महंगे चोचले।
बस करो दादी, इतनी जोर से थम मत करो कि कभी डैडी की तरह आपको भी पहिए वाली कुर्सी पर बैठना पड़ जाए।
कर्मा के मजाक पर शिखर उदास हो जाता है। कर्मा, ये क्या मजाक है? सॉरी बोलो दादी और डैडी को, और आइंदा कभी ऐसी बात बोली ना तो चिमटे से मारूंगी, सोच लेना खैर नहीं तेरी।
सॉरी डैडी, मैं तो बस जोक कर रही थी दादी के साथ। आज स्कूल में मेरा रिजल्ट सुनाने वाले हैं ना, तो मुझे टेंशन हो रही है। पता नहीं अंडा मिलेगा या मम्मा का डंडा भी। डैडी बचाओ।
<laughs> मेरी गुड़िया चल, तेरी पीटीएम भी देखाते हैं आज।
डैडी मैं आपको राइड दूं? मैं आपकी चेयर खुद बाहर ले जाऊं? कितना मजा आएगा ना।
और कर्मा खुश होकर शिखर की चेयर को अपने नन्हे हाथों से गुड़ाते हुए बाहर ले जाती है। दोनों स्कूल पहुंचते हैं और क्लासरूम में सबके पेरेंट्स और कर्मा के डैडी शिखर बैठ जाते हैं। तभी क्लास टीचर एंटर करती है और सारे बच्चे और उनके पेरेंट्स भी गुड मॉर्निंग कहने के लिए खड़े होते हैं। मगर शिखर अपनी ही सीट पर था तो वह खड़ा नहीं हो सकता था। उसे देखकर बाकी पेरेंट्स में खुसर फुसर होने लगती है।
कितना एटीट्यूड है इसमें तो, सब खड़े हैं पर ये बैठा है।
अरे जवान खून है भैया, हमारी तरह मेच्योर पेरेंट थोड़ी है। शिखर सबकी बातें अवॉइड कर देता है और कर्मा के रिजल्ट की बारी आती है। शिखर कर्मा के साथ टीचर के पास जाता है। Mister Shikhar, your daughter is doing very well, good job. ये रही उसकी शीट, अब यहाँ साइन कर दीजिए। पर शिखर साइन नहीं कर पाता, उसके हाथ तो काम करना बंद कर चुके थे।
वो एक्चुअली टीचर I can't. क्यों साइन करने नहीं आते क्या? <laughs>
ई जी चुप रहो ना, हमको क्या मतलब इनसे।
मैं क्यों चुप रहूं भाग्यवान? इस लड़के को देख तो कितना अमीर लग रहा है। इन्हीं अमीरों की वजह से ये बड़ी स्कूलें चल रही हैं। हर किसी को हमारी तरह अपनी जमीन गिरवी रखकर ये महंगे स्कूलों की फीस नहीं देनी पड़ रही है। इनके पास जितना पैसा उतना तेवर। हम तो ये कपड़े भी मांग कर पहन कर आए हैं। ऐसे नकचढ़े अमीरों की तो मैं टांग खींचूंगा ही।
ई जी, स्कूल वाले हमसे महंगी फीस ले रहे हैं, इसमें इनका भी क्या दोष। मार्केट में ये जो शिक्षा बेच रहे हैं उसे खरीदने वाले ग्राहकों में से हम भी तो एक हैं। ऐसे में मैंने तो हजार बार कहा था कि चिंटू को सरकारी स्कूल में दाखिला दिला देते हैं। आखिर सरकारी स्कूल में भी तो बाकी बच्चे पढ़ते ही हैं ना, मेहनत कर लो तो महंगी स्कूल की जरूरत ना पड़े। खैर, सोच सबकी अपनी अपनी है। सबकी खुसर फुसर के बीच बच्चे कर्मा को छेड़ने लगते हैं। शिखर सब देखकर भी अनजान था ताकि वहां कोई तमाशा न बने।
अरे देखो देखो, कर्मा के डैडी को तो साइन भी नहीं करने आते। <laughs>
अरे शायद इसकी डैडी कभी स्कूल गए ही नहीं होंगे। <laughs>
ऐसे डैडी क्यों लेकर आई तू कर्मा? <laughs> हमारे डैडी तो देख सुपर कूल हैं, क्यों डैडी?
एब्सोल्युटली बेटा।
और बच्चे को उसका डैडी गोद में उठाकर उछालता है और लाड करता हुआ बाहर चला जाता है। पीटीएम खत्म होती है। अभी भी शिखर और कर्मा पर सब हंसकर जा रहे थे। ये देख कर्मा की आंखें नम हो जाती हैं। वो अपने डैडी के साथ घर आ जाती है।
मम्मा, मम्मा।
क्या हुआ मेरी गुड़िया को? क्यों रोया मेरा बच्चा? नंबर कम आए क्या?
She topped in class.
अरे वाह, फिर तो आज पार्टी।
नहीं चाहिए मुझे कोई पार्टी, मुझे अच्छे वाले डैडी चाहिए, डैडी।
कर्मा की बात सुनकर सब लोग शौक थे। उसकी ऐसी नादानी भरी मांग के पीछे कोई गहरा दर्द था।
कर्मा, ये क्या बोल रही हो तुम?
ये वाले डैडी ना मुझे गोद में लेते हैं, ना टीचर के रजिस्टर पर साइन करते हैं, ना ही टीचर के आने पर खड़े होते हैं। ये कुछ भी नहीं करते मम्मा। सब कुछ करने वाले डैडी ला दो ना, वो सुपर डैडी जैसे जो लड़ भी सके। वहाँ सब हंस रहे थे, मेरा मजाक बना रहे थे।
कर्मा शिखर के पास जाकर अपना हाथ मारने लगती है।
आप पहले तो ऐसे नहीं थे डैडी, फिर अब ऐसे क्यों हो गए हो? क्यों क्यों क्यों? मुझे ये डैडी नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। <laughs>
आज मेरी बच्ची, चल तुझे kahaniyan सुनाती हूँ। शारदा कर्मा को बहलाकर अपने साथ अंदर ले जाती है। गुंजन शिखर का चेहरा देख रही थी। उसकी आंखों में आंसू और चेहरे पर बेबसी थी।
इसकी तो मैं कार्टून देखना ही बंद करवा दूंगी। पता नहीं कौन से शो में क्या देख लिया। डैडी बदलने की कहानी। तुम ध्यान मत दो शिखर, इसकी तुतलाहट अभी गई नहीं है और जुबान देखो कितनी कैंची की तरह चला रही है। हाँ, इसकी तो मैं बाद में खबर लूंगी। चांद, तुम इस पागल की बातों पर ध्यान मत दो। चलो, तुमको अब आराम करना चाहिए।
गुंजन जाने लगती है तो शिखर उसका हाथ थाम लेता है और उसे अपने पास लाता है। गुंजन जमीन पर बैठकर शिखर के बराबर हो जाती है।
क्या हुआ शिखर, तुम ठीक तो हो ना?
हाँ, मैं एकदम ठीक हूँ। ठीक ही तो हूँ। बिना अपनी बीवी की मदद के कहीं जा नहीं सकता, बिस्तर से हट नहीं सकता, कुछ उठा नहीं सकता, खा नहीं सकता, यहाँ तक कि रोऊंगा तो अपने आंसू भी खुद नहीं पहुंच सकता। फिर भी मैं ठीक हूँ, एकदम ठीक। पर तुम, तुम्हारा क्या?
गुंजन शिखर का चेहरा सहलाकर उसका माथा चूमती है। अशोक और जानकी सब नम आंखों से देख रहे थे, पर बस तो उनका भी नहीं चल सकता था।
मुझे बोलने दो गुंजन, तेरे ठीक होने की अब कोई गुंजाइश नहीं है। इस मांस के बेजान लोथड़े को तुम कब तक अपने सीने से लगाए रखोगी? धीरे धीरे मैं तुम पर बोझ ही बनता चला जाऊंगा।
कोई बोझ नहीं हो तुम। खबरदार जो ये सब अनाप शनाप बातें बोली तो। क्या मैं भी कोई बोझ थी क्या तुम्हारे लिए? तुमने जान तो है ना, मेरी तो आत्मा ही मर चुकी थी, तब भी तुमने तो हाथ नहीं छोड़ा था ना मेरा, तब भी मुझे अपनाया था ना तुमने, सीने से लगा के रखा था। मैं लगी थी तुम्हें भारी या कोई बोझ? हाँ बोलो।
मुझ में और तुम में फर्क है गुंजन। कर्मा ने कोई गलत बात नहीं कही है। मैं बाकी बच्चों के डैडी जैसा हूं ही नहीं। आज उसे बस एक जगह बुरा लगा है, कल को उसे और भी जगह से सुनना होगा कि ये लड़की, तेरा बाप तो लंगड़ा है, लूला है, अपाहिज है, तो उस पर क्या बीतेगी।
बाप होते हुए भी बाप के फर्ज तो मैं पूरे नहीं कर सकूंगा।
चुप हो जाओ प्लीज, चुप हो जाओ। क्यों बोल रहे हो ये सब तुम? मत बोलो ना प्लीज। ऐसा क्या बदल गया है हमारे बीच जो ये बातें हो रही हैं?
क्या बदला? मैं बताऊं क्या बदला? मैं तुमको सिर पर बिठाना चाहता था, पर देखो तुमको मुझसे बात करने के लिए जमीन पर बैठना पड़ रहा है, क्योंकि मेरा लेवल ही अब ऐसा हो चुका है। मुझे अच्छा महसूस कराने के लिए तुम झुकती चली जा रही हो और झुकती चली जाओगी हमेशा ही। मैं ये कैसे देख लूंगा मेरी गुंजन? कैसे कैसे बताओ कैसे?
हे राम, कहाँ से सीखा ये दोनों बाप बेटी ये सब बातें? किसने भर दिया तुम दोनों के दिमाग में कचरा? बोले जा रही हो, बोले जा रही हो। अपनी बकवास बंद करने का क्या लोगे शिखर, क्या लोगे?
तुम दूसरी शादी कर लो गुंजन, प्लीज। कर्मा एक अच्छा परिवार डिजर्व करती है, ऐसा बाप नहीं। मेरी बात मानोगी? कर लो दूसरी शादी प्लीज। देखो जानता हूँ मुश्किल है, पर ज्यादा कुछ बदलेगा नहीं। ये घर हमेशा तुम्हारा है और कर्मा का ही रहेगा, मगर मेरे जंजाल से दूर चली जाओ। <laughs>
शिखर, तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है कि यार? ऐसी वाहियात बातें कर रही हो। रिश्ता है ये, कोई पतंग की डोर नहीं जो उलझ गई तो काट दी और नई डोर बांध ली। मैं इसी के लिए जन्म नहीं लेगी कि एक पति ने पसंद नहीं किया तो दूसरी शादी करी, अब दूसरी शादी में बेटी को बाप से दिक्कत है तो मैं तीसरी शादी कर लूं। कोई फिल्मी कहानी नहीं चल रही यहाँ। मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगी बस। और ज्यादा तुमको दुख उठ रहा है तो लो माँ जी मेरे साथ चलो, हम सब किसी ट्रक के नीचे आकर अपनी हालत ऐसी ही कर लेते हैं तुमको कंपनी देने के लिए, तब तो हो जाएगी बराबरी।
नहीं, ऐसा मत करना, ऐसा मत करना। <laughs>
श, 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 बस बस बाबू, किसने कहा तुम कमजोर बाप हो, कमजोर पति हो? तुम तो कितना लड़ सकते हो हम सब देख चुके हैं। जितना तुम बाहर से लड़ रहे हो उतना ही भीतर से भी। तुम्हारी जगह कोई और होता तो दम तोड़ चुका होता, पर तुमने तो फाइट बैक किया है। आओ मेरे पास आओ।
गुंजन शिखर को सीने से लगाती है और वो खूब फूट फूट कर रोता है। हमारे उल्टे दिन क्यों शुरू कर दिए तुमने भगवान, क्यों?
भगवान से सवाल मत करो जानकी, क्योंकि हर चीज के पीछे ऊपर वाले की ही माया छिपी होती है। जो प्राप्त है वही पर्याप्त है, जो पास है वही मस्त है, वही समस्त है। समझी? चलो रात बहुत हो गई है।
रात का समय होता है और गुंजन शिखर को बिस्तर पर लेटाकर सोने लगती है। तभी बीच में सोई कर्मा गुंजन से कहती है,
मम्मा मुझे उस तरफ सोना है, मुझे इन दादी के साथ नहीं सोना।
बस कर्मा, बहुत हुआ, ज्यादा बकवास करी तो जंगल में छोड़ आऊंगी, समझी? डैडी सो गए हैं, चुप करके तू भी सो जा।
कर्मा डर के सो जाती है और फिर शिखर अपनी आंख खोलता है। उसकी आंखें गीली थी। वो मशक्कत करके व्हील चेयर पर बैठने की कोशिश करता है पर गिर जाता है।
<laughs> एकदम लाचार हो गया हूं मैं।
पर शिखर फिर कोशिश करता है और चेयर पर बैठकर कमरे से बाहर आता है। कुछ देर बाद घर में तेज शोर होता है, जहां जानकी चिल्ला रही थी, गुंजन, गुंजन बेटा उठ तो, ये देख क्या हो गया, गुंजन <laughs> जल्दी आ। जानकी की चीख से गुंजन हड़बड़ा उठती है। वह नाइटी में ही सो रही थी, पर वो घबराहट में नाइटी में ही बाहर आ जाती है। जैसे ही वो कमरे से बाहर निकलती है, बाहर हैरान परेशान से शारदा और अशोक भी खड़े थे। उनको देखते ही गुंजन अंदर जाने लगती है। अरे अंदर क्या जा रही हो, जल्दी बाहर जाओ गुंजन।
जी वो मैंने नाइटी पहनी है और बाबा और दादी भी यहीं खड़े हैं। मैं दो मिनट में साड़ी लपेट कर आती हूँ।
ओहो गुंजन, ये कोई समय है कपड़े बदलने का? नाइटी में दिक्कत क्या है? तुम बाहर क्या हो रहा है वो देखो तो, तुम्हारी नाइटी से बड़ी बात है। जल्दी आ बहू, वरना अनर्थ हो जाएगा। और गुंजन हड़बड़ाकर उन्हीं कपड़ों में बाहर आती है। देखा आपने, ये वही गुंजन है जिसे मनिका और प्रतीक ने नाइटी पहनने पर खूब कूटा था, पर आज ये अपने मनमाने तरीके से रह सकती है और उसे अपने विचारों की तरह ही खुला करके आजादी देकर शिखर के परिवार वालों ने साबित कर दिया था कि बहू को जरा सा लाड प्यार सम्मान अगर ससुराल में दोगे तो उसे अपनेपन की और रिश्तों में कभी कंगाली महसूस नहीं होगी। गुंजन को वही आजादी मिल चुकी थी। वह फटाफट बाहर आती है और जानकी उसके सामने की ओर इशारा करती है तो वह नजर उठाकर देखती है तो शिखर सीढ़ियों के ऊपर था और उसकी व्हील चेयर एकदम किनारे पे थी।
शिखर, ये क्या कर रहे हो? शिखर, शिखर, हम सब चिल्ला रहे हैं, तुमको सुनाई नहीं दे रहा क्या? शिखर, माँ जी देखिए ना, ये क्या पागलपन कर रहा है। मैं अभी आती हूँ तुम्हारे पास।
खबरदार गुंजन, जो तुम एक कदम भी आगे बढ़ी तो मैं कूद जाऊंगा। मैं एक झटके में सीधे नीचे आऊंगा, देखना।
क्यों सता रहे हो शिखर, क्यों तड़पा रहे हो? क्या मिल रहा है ये सब करके तुम्हें? तुम नहीं कूदोगे, सुना ना तुमने? खबरदार जो ऐसा कदम उठाया तो।
पर शिखर कुछ नहीं बोलता, वह तो पुतले की तरह बैठा रहा, अपनी व्हील चेयर को आगे पीछे करता रहा जैसे अभी कूद ही जाएगा। मगर शिखर क्या सच में इतना टूट चुका था कि वह यह कदम उठा रहा था? आइए देखते हैं क्या हुआ था। कुछ देर पहले सबके सोने के बाद दुखी मन से शिखर की आंखें झटके से खुल जाती हैं।
जिसकी उड़ गई हो हस्ती सारी, उसे कैसे आएगी भला नींद प्यारी।
शिखर जैसे ही बिस्तर पर झांकता है तो पाता है उसके पेट के ऊपर एक नन्हा हाथ कर्मा का। कर्मा सोते हुए अपने पापा से लिपट कर सो रही थी। तभी गुंजन भी करवट लेती है और अपना हाथ कर्मा के बराबर में ही शिखर के पेट पर रखकर सोई रहती है।
बस इतनी सी दुनिया है, और जानता हूँ तुम दोनों की दुनिया भी मेरे सीने के अंदर धड़क रहे मन जितनी है, मगर मेरी दुनिया में अब तुम दोनों फिट नहीं होते हो।
शिखर अपनी कर्मा को निहारता है और बहुत कोशिश करने पर सिर उठाकर कर्मा का माथा चूमता है। कर्मा घोर नींद में थी।
I love you daddy.
कैसे बताऊं तुझे, तेरे डैडी तुझे इतना प्यार करते हैं कर्मा कि ईश्वर करे मुझे मेरी बेटी के हिस्से के सारे दुख लग जाएं और तुझको मेरी हर छोटी बड़ी खुशियां मिले। मेरी उम्र तेरी उम्र दोगुना कर दे, पर मैं जीते जी कभी मेरी बेटी के चेहरे पर एक शिकन नहीं देखना चाहता। हर बाप की तरह मेरे भी सपने हैं तुझे अपने मजबूत कंधे पर झुलाने की, पर ना अब कंधे बचे हैं ना ही वो सपने। तेरा बाप हार गया कर्मा, हार गया तेरा बाप। बाप का जीवन एक मशीन की तरह चलता है। ये मैंने तब जाना जब मैं खुद बाप बना। पहले डैड कुछ भी किंतु परंतु करते थे तो गुस्सा आता था कि हम इतने बड़े हो गए हैं कि आपको हमारी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है अब। मगर अब जब से तू आई है मेरी गुड़िया, मैंने बाप की वो हर चिंता महसूस करी है जो रात में बिस्तर में उसे ठीक से सोने नहीं देती, एक पूरी उम्र तक। पर मैं तुम दोनों पर बोझ कैसे बनूं? नहीं बन सकता, नहीं।
और शिखर बाहर जाकर कुछ चीजों के सहारे गिर पड़कर कैसे भी करके ऊपर सीढ़ियों पर पहुंच जाता है।
आज मैं ये सारा किस्सा ही खत्म कर दूंगा। ना रहेगा शरीर, ना रहेगी ये पीड़ा, खेल खत्म।
और तभी जानकी अपने कमरे से बाहर आती है और सीढ़ियों के ऊपर शिखर का ऐसा स्टंट देखकर तो उसके मुंह से जोरों से चीख निकलने लगती है। अशोक, अशोक, गुंजन, गुंजन जल्दी आओ, ये क्या हो रहा है? अब देखिए आगे।
खबरदार गुंजन, जो तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैंने मन बना लिया है, मैं अब और जिंदा नहीं रहूंगा। अगर मैं जिंदा रहा तो तुम जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाओगी और कर्मा मेरे साथ कभी एक नॉर्मल जिंदगी नहीं जी पाएगी।
अच्छा, तो तुम हम दोनों को आजाद करने के लिए ऐसा कर रही हो? बोलो, है ना? यही बात है ना?
नहीं, मैं खुद को आजाद करना चाहता हूँ। बोलो, तुम अपनी नई जिंदगी शुरू करोगी या मैं कूद कर चैप्टर ही क्लोज कर दूं?
और गुंजन मुस्कुराती है और आगे बढ़कर तालियां बजाने लगती है।
वाह शिखर वाह, ये अच्छा ड्रामा ढूंढा है तुमने। चलो कूदो, jump Shikhar jump, I said कूद जाओ। और ये ध्यान रखना, तुम जैसे ही एक स्टेप नीचे गिराओगे मेरे जीवन की उतनी ही घड़ियां बचेंगी। मैं भी खुद को मार डालती हूँ।
नहीं, कभी नहीं।
मैं खुद को क्या, कर्मा को भी मेरे साथ ही खत्म कर लेती हूँ। दर्द ही तो खत्म करना है ना, तो सबका दर्द खत्म करते हैं, अकेले तुम्हारा ही क्यों? इतने से बचपन में उसके सिर पर बाप का साया छीन करके तुम वैसे भी उसको आधा मार ही रहे हो, बाकी बचा हुआ मैं मार देती हूँ। एक मिनट, मैं तुम्हारी तरह धमकी दूंगी नहीं, मैं तो करके दिखाती हूँ।
गुंजन अंदर जाती है और कर्मा को गोद में उठा लाती है और बाहर आकर किचन में जाती है और एक बड़ा सा चाकू उठाकर बाहर लाती है। शिखर यह देख बेचैन हो उठा था। उसका तो पासा ही गलत पड़ गया था।
नहीं गुंजन, माँ उसे रोको तो। ये क्या कर रही है वो पागल लड़की?
बेटा, हमें तो तुम दोनों को ही रोकने की शक्ति नहीं बची है। हम क्या बोले तुम दोनों से? तुम दोनों लड़ भी रहे हो तो एक दूसरे को जिंदा रखने की बात पर। इसमें तू गलत है या गुंजन, या दोनों, हमको कुछ नहीं पता। इस किस्म का प्यार हमने तो नहीं देखा। बस तुम दोनों कभी गलती ना करो, इतना कहूंगी मेरे बच्चे।
तो डियर हस्बैंड, आपने तो धमकी दी, पर मैं आपको करके दिखाती हूँ।
तभी कर्मा की हल्की नींद खुलती है।
मामा, इतनी रात को आप लोगों को क्या बात करनी होती है? क्या बात करने के लिए मुझे गोदी में उठाए घूम रहे हो? और क्या डैडी बुर्ज खलीफा पर क्यों चढ़े हुए हो? मम्मा, हेलो डैडी, मैं भी आ जाऊं बुर्ज खलीफा पर?
कर्मा बोलकर फिर से अपनी माँ से लिपट जाती है। ये तीस सीढ़ियां तुम नीचे आओगे, वरना अभी मेरी और कर्मा की कलाई पर इस चाकू से तीस निशान लगेंगे।
नहीं गुंजन, रुको, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? मेरी बात तो समझो।
<laughs> समझ गई, तो पहला कट तुम्हारी कर्मा को ही लगेगा।
और गुंजन तुरंत कर्मा के हाथ पर चाकू से कट लगाती है और वहां से खून बहने लगता है और कर्मा जोर से चीखती है।
आमा, पापा बहुत दुख रहा है, खून निकल रहा है पापा, देख खून, daddy mama, red blood, I hate blood.
Gunjan अगला कट खुद को देती है और जैसे ही खून की बूंद गिरती है शिखर छटपटा जाता है।
नहीं गुंजन नहीं, तुमको चोट लगेगी, मुझे दुखेगा।
तो उतरो नीचे और वादा करो कि आज के बाद कभी भी मुझे मूव ऑन करने की बात नहीं करोगे। मूव ऑन करेंगे, हम दोनों ही करेंगे, मगर इन दुखों से साथ मिलकर।
शिखर अशोक की मदद से नीचे आता है और आकर कर्मा को चूमता है। गुंजन उसके पास बैठकर उसे चूमती है और दोनों गले लगते हैं।
तुम क्या पागल हो गई थी जो अपनी बात मनवाने के लिए इस हद तक जा रही थी?
नहीं जाती, अगर तुम ये तमाशा ना करते तो। तुमने कैसे सोच लिया था इडियट कि तुम्हारी जिंदगी केवल तुम्हारे लिए जरूरी है? मेरे अंदर भी तो बसे हैं तुम्हारे प्राण। तुम मर जाती तो मैं वैसे ही मर जाती। और तुमको ऐसे क्यों लग रहा है कि कुछ बदला है? जान कुछ नहीं बदला, हम आज भी वैसे ही हैं। तुम चांद, मैं चांदनी, तुम फूल, मैं खुशबू।
मैं रात तुम दिन, जो कभी मिल ही नहीं सकेंगे।
सांझ में मिल सकेंगे ना? इस प्रकृति ने रात दिन के मिलने के लिए भी सांझ का समय बनाया गया है, तो तुम और मैं इस प्रकृति में कोने में जीने वाले कीड़े मकोड़े जैसे ही तो है। हमारा मिलना क्या इस कायनात के निरंतर चलने से बड़ी चुनौती है?
ये सुन शारदा सीटी मारकर ताली बजाती है। वाह वाह, क्या बोली मेरी बहू, गर्दा उड़ा दिया तूने तो। कर्मा अपने डैडी का चेहरा सहलाती है और खूब हंसती है।
डैडी डैडी एक सीक्रेट बताऊं, ये चाकू से कट लगा है ना, ये ब्लड नहीं टोमेटो केचप है। <laughs> मम्मा ने किचन में मुझसे एक्टिंग करने को कहा था, बोली
गुड़िया मेरी तो खूब जोर से एक्टिंग करना कर्मा, खूब चिल्लाना, डैडी डैडी करना, इतना कि वो नलायक सच में जिंदगी के उस दुखों के बुर्ज खलीफा से नीचे ही उतर आए।
ओके मम्मा, मैं ऐसा चिल्लाऊंगी कि डैडी को सच में लगेगा मुझे चोट लग गई।
और गुंजन चाकू के ऊपर केचप लगा देती है और वह चाकू भी नकली था, उसे लेकर बाहर आती है और आखिरकार गुंजन की बुद्धि ने उसका परिवार उजड़ने से बचा लिया। मामला शांत होने के बाद गुंजन शिखर से लिपटकर सोती है। अगले दिन शिखर जब सोकर उठता है तो देखता है उसके पास ढेर सारे फूलों के गुलदस्ते रखे हैं और कार्ड्स और चॉकलेट्स हैं।
गुंजन ये सब क्या है?
हैप्पी न्यू बर्थ जान, आज से तुम ये नई जिंदगी नहीं, तुम्हारी इस गुंजन की एक्साइटेड जिंदगी जियोगे। अब चलो आज लंच डिनर सब बाहर है।
गुंजन शिखर को तैयार करके आइसक्रीम पार्लर ले जाती है और दोनों आइसक्रीम खाते हैं। तभी गुंजन शिखर के चेहरे पर क्रीम लगा देती है और हंसती है।
<laughs> वैसे कुछ भी कहो, अब तुम मुझसे यूं आइसक्रीम लगाने वाला बदला तो नहीं ले सकते, तो मैं तुमको ऐसे ही पाकर ज्यादा खुश हूँ। वो क्या है ना, अब तुम बीवी के इशारों पर चलते हो, है ना? <laughs>
शिखर को ये जान फिर मायूसी हो जाती है। गुंजन ये देख शिखर के नजदीक जाकर खुद ही उसके आइसक्रीम में अपना मुंह पटक कर गाल गंदा कर लेती है।
देखो लगा दी ना तुमने भी मुझे आइसक्रीम। बस बाबा बस, अब ज्यादा खुश मत हो। हाँ नहीं तो चेहरा साफ करना पड़ेगा।
<laughs> तुम तो ठीक से रोने भी नहीं देती हो ना। सच गुंजन, इतना प्यार क्यों करती हो मुझसे?
जो मेरा मन है उसे ना चाहूंगी तो ये जमाना मुझे काफिर पुकारेगा, समझे बुद्धू? चलो लंच के बाद डिनर है और उसमें है एक सरप्राइज।
डिनर का समय आता है, दोनों मस्ती से डिनर करते हैं और बारी आती है सरप्राइज की। डांस फ्लोर लग चुका था और सारे लोग तालियां बजा रहे थे, हूटिंग कर रहे थे। गुंजन शिखर का नाम पुकार रहे थे।
मैं डांस विद you Shikhar ji.
मजाक कर रही हो क्या? मैं डांस कैसे कर सकता हूँ गुंजन? मैं तो चल भी नहीं सकता, डांस तो दूर की बात है।
पर मैं तो कर सकती हूँ। और अब बारी है जो रफ्तार कभी तुमने इस मन की अपाहिज गुंजन को दी थी, अब ये गुंजन।
गुंजन शिखर को बाहों में उठाती है और उसी कदर से अपनी कमर पर एक बेल्ट बांध लेती है। उसके पांव पर अपने पांव रखती है और उसे एकदम नजदीक लाकर डांस करती है। इतना रोमांटिक और डेडिकेशन वाला अंदाज वहां के लोगों ने कभी नहीं देखा था। ये ऐसा करते देख शिखर को एक बार फिर से गुंजन से प्यार हो गया था।
कैसे मिल गई थी तुम मुझे, कैसे?
अरे भूल गई, तुमने ही तो प्रैंक कॉल करके जानू वानू बोला था मुझे। <laughs>
<laughs> I love you.
Love you more. तो बताओ, मिली कदमों को फिर से जान? अगर मैं तुम्हारा सहारा बन रही हूँ तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। जो तुम्हारा दिया हुआ है समझो बस वही लौटा रही हूँ। तो कहो, आ रहा है ना मजा? डीजे वाले बाबू, हमारे बाबू के लिए अब थोड़ा सा तड़कता भड़कता सा गाना हो जाए, फिर दिखाते हैं इनको हम माइकल जैक्सन बनकर। <laughs>
सब कुछ छिनने के बाद भी कितनी खुशियां फैली थी इनके जीवन में, मगर उस और अशोक को चिंता सताई जा रही थी।
जानकी, शेयर्स गिरते जा रहे हैं और यही चलता रहा तो हम बहुत बड़ा लॉस खा जाएंगे। शिखर था तो सब काम संभाल लेता था। जब से उसने जिम्मेदारी उठाई थी मुझे कुछ नहीं करना पड़ता था, पर अब मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ, कुछ भी नहीं।
अशोक जानकी चिंता में डूबे थे, तभी शिखर और गुंजन लौटकर वो बातें सुन लेते हैं। गुंजन घर के चौके से निकलकर सीधे वहां ऑफिस तक कैसे चली गई, आइए जानते हैं। गुंजन और शिखर अपनी जिंदगी की सुंदर रात जी कर आ रहे थे कि तभी वो देखते हैं कि अशोक और जानकी बेहद परेशान होते हैं। बेटा, तेरे बीमार होने के बाद तेरे बाबा का बिजनेस डाउन हो गया है। एक तू ही संभालता था उसे और अब कोई संभालने के लिए नहीं है।
मुझसे अब इतना दिमाग नहीं लगता है और अब सोच रहा हूं कि इसे हमेशा के लिए ही बंद कर दूं। घाटा होने से तो अच्छा ही है ना।
जानकी और अशोक मायूस होकर अपने कमरे में चले जाते हैं। गुंजन और शिखर के चेहरे पर भी मायूसी छा गई थी। शिखर रात भर करवटें ले रहा था। उसके अपने परिवार की बेबसी नहीं देखी जा रही थी। वह कभी कर्मा का चेहरा देखता तो कभी गुंजन का।
एलेक्सा, प्लीज कॉल वकील अंकल।
और अलेक्सा की मदद से बिना हाथ पांव चलाए वॉइस कमांड से शिखर का फोन वकील को कॉल करता है।
अरे शिखर बेटा, रात के दो बजे क्या काम पड़ गया तुमको?
अंकल मेरी बात ध्यान से सुनिए और इस बारे में किसी को भी ना पता लगे।
हम्म, ठीक है। हम्म हम्म, समझ गया। ओके शिखर, डोंट वरी, आगे मैं सब संभाल लूंगा।
और अलेक्सा फोन कट कर देती है। तभी शिखर जानकी को फोन लगाने को कहता है और जानकी उसके कमरे में आती है।
माँ, we have to do it this.
आहिस्ता बोल, दोनों सो रहे हैं और इस काम में मैं पूरी तरह तेरे साथ हूँ, एकदम साथ। शिखर उस रात चैन की नींद सोता है। अगली सुबह होती है और गुंजन अंगड़ाई लेकर उठती है।
Good morning husband.
Gunjan देखती है कि वहां बगल में तो कोई भी नहीं था।
अरे शिखर, सुबह सुबह कहाँ चला गया और आज मेरी आंख कैसे नहीं खुली?
गुंजन उठकर देखती है तो वहां ना कर्मा का स्कूल बैग रखा था, ना खुद कर्मा थी।
क्या बात है, आज के सभी मूवी देखने चले गए हैं, कोई नजर क्यों नहीं आ रहा? मैं फटाफट तैयार हो जाती हूँ।
और गुंजन नहाने के लिए कपड़े निकालती है तो उसे वहां अपनी एक भी साड़ी नहीं मिलती। केवल ऑफिस के कपड़े रखे थे पर साड़ी एक भी नहीं थी।
शिखर, शिखर, यहाँ से मेरे सारे कपड़े कहाँ चले गए यार?
पर गुंजन की दस आवाजें लगाने पर भी वहां कोई नहीं आता। ऐसा देखकर गुंजन चिढ़कर दो चार कपड़े उठाकर खुद बाहर जाती है।
कहाँ बिजी है सबके सब? इतनी देर से चिल्ला रही हूँ पर कोई जवाब ही नहीं दे रहा। ऊपर से घर का सारा काम बाकी है, कर्मा का टिफिन बनाना है, शिखर की दवाई लेगा, कुछ खाया भी नहीं होगा अभी तक। हाँ, कितना सब संभालना होता है, किसी का परवाह थोड़ी है। चले हैं सब प्रैंक करने में।
तभी गुंजन के कंधे पर हाथ आता है और वो चौंक कर पलटती है तो वह चुलबुल थी। चुलबुल गुंजन को देखते ही उससे लिपट जाती है।
भाभी कैसी हैं आप? आप तो मुझे ससुराल भेजकर भूल ही गई ना, है ना? पर मैं थोड़ी ना भूलूंगी मेरी भाभी को। करवा चौथ जो आ रहा है, आपके लिए माँ ने सरगी भेजी है। इतने सालों में पहली बार माँ ने सरगी भेजी है, मगर कैसे?
ओहो भाभी, इसमें क्या है, वो माँ थोड़ी पुराने ख्याल की है, तब सरगी वगैरह का चलन नहीं था। मैंने और रोहन ने कहा कि भेजा करो तो मुझे और रोहन को डांट ही दिया, पर फिर वो हुआ जो नहीं होना था।
क्या?
अरे भाभी, माँ को हिंदी टीवी serial से प्यार हो गया है और पुरानी सास से वो देखते देखते चटपटी सास बन गई है। अब तो एक आंख घर की चीजों पर तो एक आंख टीवी पर रहती है। उसमें किसी serial में देख लिया कि माँ बेटी के यहाँ सरगी भेजती है करवा चौथ पर, तो झट से मान भी गई और मुझे यहाँ भेज दिया।
<laughs> तो मेरी नटखट अब इस घर की सारी रौनक अपने साथ ले जाकर उस घर में बिखेर रही है बदमाश। पर आखिर बाकी सब गए कहाँ?
और सब अचानक से बाहर निकल कर आते हैं। जानकी अशोक व्हीलचेयर पर बैठा हुआ स्पोर्ट्स वेयर में शिखर था और नन्ही मुन्नी हमारी कर्मा भी साथ साथ आती है और दौड़कर अपनी माँ से लिपट जाती है।
<laughs> मम्मा, आपने हमको मिस किया ना? हम सब तो आपके साथ लुक्का छिपी खेल रही थी, आपको भी मजा आया ना? ये मुझे भी बहुत मजा आया। सब डैडी का ही आइडिया था। मम्मा पता है, डैडी बहुत कूल है। उन्होंने तो मुझे अपनी इस अमेजिंग सी चेयर पर राइड दी। स्कूल वाले बच्चों के डैडी होंगे सुपर डैडी, पर मेरे वाले तो कूल डैडी हैं।
मेरे डैडी जैसा कोई भी नहीं। Love you daddy.
Karma Shikhar के चेयर पर चढ़कर उसे सीने से लगाती है और शिखर उसका माथा चूमता है। गुंजन बाप बेटे का प्यार देखकर रो देती है।
लव you more मेरी डॉल। I promise मैं अब से उदास डैडी नहीं, कूल डैडी ही रहूँगा और हम बहुत सारी मस्ती और थोड़ी कम पढ़ाई करेंगे।
हम क्या बोले? मस्ती बाद में, पढ़ाई पहले।
तुम तो चुप ही रहो, खुद तो पूरा दिन घर में बिज़ी रहती हो। पता भी है मेरी प्रिंसेस कितना बोर होती है। और वैसे भी पापा का जन्म तो उनकी परियों को लाड़ प्यार से बिगाड़ने के लिए तो हुआ है, तो मैं तो मेरी कर्मा को अब से जमकर बिगाड़ने वाला हूँ।
ये सुनकर सब हंस देते हैं। <laughs> तू बिगाड़ना अपनी गुड़िया को, आखिर तू बाप है, इसका हम तुझको मना थोड़ी ना करेंगे। आज कितने दिनों बाद इस घर में हँसी की गूंज सुनाई दे रही है मुझे। राम राम, इसे अब किसी की नजर ना लगाए। गुंजन शिखर का खिलखिलाता चेहरा देख मुस्कुरा रही थी।
ओफो, देखो तुम्हारे चक्कर में मैं सब भूल गई। अरे बाबा, मुझे नहाना है, तैयार होना है। शिखर, अब फटाफट बताओ मेरे सारे कपड़े कहाँ हैं? उसमें तो देखो अब कैसे कपड़े हैं। अब फटाफट मेरी साड़ियाँ बताओ कहाँ हैं, मुझे देर हो रही है बाबा।
<laughs> ओके बाबा, अभी बताता हूँ। माँ, गुंजन को उसका सामान दे।
और जानकी एक गिफ्ट बॉक्स गुंजन को देती है, जिसे पाकर गुंजन खुश तो होती है, मगर ना ही उसका कोई जन्मदिन था और ना ही कोई त्योहार, तो फिर गिफ्ट बॉक्स किस बात का। जैसे ही वो गिफ्ट खोलती है, पहले उसमें एक बेलन निकलता है।
ये बेलन?
गुंजन फिर और देखती है तो उसमें से एक टाई और एक डायरी पेन निकलता है और साथ में एक नेम प्लेट निकलती है जिस पर लिखा था गुंजन शिखर सिंह कंपनी एडवाइजर। ये देखकर गुंजन कुछ समझ नहीं पाती।
माँ जी, ये सब क्या?
जानकी गुंजन के हाथ से बेलन लेती है और उसके हाथ में कलम और डायरी थमा देती है। बिटिया, बहुत हो गया ये चूल्हा चौका, जो तेरे गुण है, अब तो उन्हें संभालो और शिखर की डूबती कंपनी को बचा ले।
नहीं, पर मैं कैसे? मुझे तो कुछ नहीं आता।
चल झूठी, तुमने मुझे संभाल लिया, एक जीते जागते भूत को, तो फिर ये तो फिर भी एक कंपनी है। मैं और हम सभी चाहते हैं कि तुम अपनी पहचान बनाओ गुंजन। उस साड़ी के फिर से निकलकर इस ऑफिस के कपड़ों में क्या मस्त स्मार्ट लगोगी तुम। आए हाय।
शिखर बस भी, मजाक की बात नहीं है ये। ना ही मुझे काम आता है और ना ही मैं तुम्हें छोड़कर कहीं जाने वाली हूँ। सुना ना तुमने?
मेरे पास आओ, इधर आओ, मेरी ओर देखो और कहो, क्या तुमको मुझ पर विश्वास है?
खुद से ज्यादा।
तो फिर ये मेरा फैसला है कि तुम आज से मेरी कंपनी संभालोगी और मैं तुम पर कोई मेरी पत्नी होने का फायदा नहीं थोप रहा, बल्कि तुम्हें मालिक होने के नाते नौकरी दे रहा हूँ, सैलरी के साथ।
पर डैडी वो मम्मा की सैलरी तो मैं ही लूंगी, पिगी बैंक में डालूंगी मैं, पैसा ही पैसा होगा डैडी। <laughs>
हाँ मेरी बच्ची, ये पूरी दुनिया ही तेरे लिए सजाई है और मुझे इस दुनिया पर आंख बंद करके भरोसा है। मैं जानता हूँ तुम कर लोगी।
पर तुम्हारा ध्यान।
अरे भाभी, हम सब है ना, आपने क्या हम सबको एकदम ही नालायक समझ लिया है? हम रखेंगे ना भाई का ध्यान अच्छे से। और गुंजन सबके इंसिस्ट करने पर मान जाती है।
पर शिखर, मुझे तुम्हारी फ़िक्र सताएगी।
जानता हूँ, इसलिए अब से मैं खुद पर काम करूंगा। ये कपड़े यूं ही फैशन के लिए थोड़ी पहने हैं मैंने। मैंने डॉक्टर से बात करी है और मैं एक्सरसाइज शुरू करने जा रहा हूँ, जिससे तुम्हें मेरी चिंता सताए नहीं। भगवान ने चाहा तो ये बाहें तुमको थामने के लिए जल्दी खोलेंगी। अब जाओ, जल्दी जाओ, ऑफिस के लिए देर हो जाएगी। मैं बड़ा ही स्ट्रिक्ट बॉस हूँ वैसे।
<laughs> ओके।
और गुंजन तैयार होकर ऑफिस के लिए निकल जाने लगती है। तभी जानकी उसे दही चीनी खिलाती है और ये देख गुंजन इमोशनल होकर अपने आंसू छिपाकर बाहर जाती है। वह गाड़ी में बैठती है और ऑफिस को निकलती है। चलते हुए वह बस यही सोच रही थी कि प्यार पाने के सफर में जहां गुंजन ने अपना मान सम्मान स्वाभिमान सब खो दिया था, वहां कैसे आज देखो वो बिन मांगे भी अपने पांव पर खड़े होने का मौका पा रही है। यही है असल में रंग बदलती किस्मत और हर रंग के रिश्ते जो आपसे बनते भी हैं और आपको बनाते भी हैं और आपको बिगाड़ते भी हैं। गुंजन का ऑफिस आता है, वो उसमें जाकर जब कुर्सी पर बैठकर एक लंबी गहरी सांस लेकर जी तोड़ मेहनत करने लगती है। वहीं उस और शिखर भी ठीक होने की जी तोड़ मेहनत कर रहा था। इसी मेहनत के साथ दिन गुजर रहे थे और दोनों पति पत्नी जिंदगी को बनाने में संघर्ष किए जा रहे थे। गुंजन काम से थकी आती थी, फिर भी वो शिखर को थाम कर उसे एक्सरसाइज कराती थी। धीरे धीरे शिखर के हाथ में हलचल होनी शुरू हो गई थी। एक दिन गुंजन गीले बालों के साथ ऑफिस के लिए निकल रही थी।
ओहो, आज मैं सिंदूर लगाना कैसे भूल गई?
तभी वहां शिखर आता है।
गुंजन, मेरी ओर झुको।
गुंजन जैसे ही झुकती है, शिखर अपने कांपते हाथों से गुंजन की मांग में सिंदूर भर देता है और गुंजन की आंख का आंसू शिखर के लंबे बालों पर गिरता है। गुंजन शिखर के सीने से लग जाती है।
कहा था ना, मेरी फिक्र मत करना, तुम्हारी हर फिक्र को मैं पी सकता हूँ मेरी जान।
ओह शिखर, तुम ठीक हो रहे हो।
तभी अशोक कागजों के साथ दरवाजे पर आता है।
सिर्फ मेरा शिखर ही नहीं, हमारी कंपनी भी ठीक हो रही है बेटा। इतने कम समय में इतना ज्यादा लॉस कवर कर दिया हमारी बहू ने तो। वाह गुंजन, मौज कर दी बेटा तूने तो। I am proud of you my daughter.
Daughter?
अरे बिटिया को यही तो कहते हैं अंग्रेजी में। कुछ गलत बोला क्या? बहू बोलकर तुझे खुद से दूर थोड़ी करूंगा। हाँ,
गुंजन अशोक के पांव छूती है और वो गुंजन को गले लगा लेता है।
सच कहा था गुंजन तुमने, अगर हिम्मत रखो तो हर मुश्किल पार हो जाती है।
तभी वहां जानकी आती है और गुंजन को ऑफिस के लिए तैयार देखती है। अरे पागल बिटिया, ये क्या आज ऑफिस जा रही है?
हाँ माँ जी, आज मीटिंग है। क्यों, क्या हुआ?
कैसे माँ बाबा हो दोनों, आज अपनी बेटी का बर्थडे ही भूल गए। अपनी कर्मा चार साल की हो गई है।
अगर उसे पता चला ना कि तुम दोनों भूल गए थे तो घर में तूफान ला देगी, इसलिए मैंने उसे सरप्राइज पार्टी का बोला है।
सच में मैं तो सब भूलने लगी हूँ।
हाँ भाभी, आप ये भी भूल गए होंगे कि आज करवा चौथ भी है।
क्या गुंजन, तुम ये भी भूल गई? हाँ, तुम तो चाहते ही नहीं हो कि मेरी उम्र बढ़े, है ना, ताकि तुम भाग जाओ, और मैं तो हूँ लंगड़ा, तुम्हारे पीछे भाग भी नहीं सकूंगा तुम्हें पकड़ने, है ना? हाँ, सब समझ रहा हूँ मैं तुम्हारी साजिश। यू चालाक, वेरी चालाक ब्रो।
<laughs> नौटंकी, मुझे याद था इसलिए नहीं कुछ खाया, ना खाऊंगी।
अब दोनों माँ बाप अपनी कर्मा को लेकर अंदर कमरे में जाओ, हम उसके बर्थडे की सरप्राइज पार्टी प्लान करते हैं। और सब ऐसा ही करते हैं। रात का समय आता है।
शिखर, मैं अभी आती हूँ।
पर कहाँ जा रही हो?
It's okay dad, आ जाएगी आपकी वाइफ, डोंट वरी.
<laughs> बदमाश।
और कुछ समय बाद शिखर का दरवाजा खुलता है और कर्मा उसे लेकर बाहर आती है। बाहर एकदम अंधेरा था। अचानक से लाइट्स जलती हैं। सरप्राइज! बाहर शादी का मंडप लगा था। सब लोग झमाझम तैयार थे। शिखर की आंखें फट पड़ी थी। मंडप में दुल्हन बनी गुंजन खड़ी थी।
एक जान तुमने मुझ में डाली थी, एक जान आज मैं तुम में डालती हूँ। आ जाओ, आज के दिन को हर रंग में घोल दे।
सुंदर कपड़ों में सजी कर्मा अपनी डैडी की चेयर को धक्का देकर मंडप के पास ले जाती है। क्या खूब नजारा था, क्या सुंदर मंजर था। बेटी बाप को मंडप पर ले जा रही थी और शिखर की चेयर मंडप में लगा दी जाती है और गुंजन शिखर की गोद में बैठ जाती है।
यस मामा, सीट बेल्ट बांध लो, ये कर्मा स्पेशल राइड है, ये भी।
और कर्मा शिखर की चेयर चलाते हुए उनके फेरे कराती है। सब फूल फेंक रहे थे। ऐसा नजारा किसी ने पहले कहीं नहीं देखा होगा। तभी घटना पूरी तरह बदल जाती है जब शिखर गुंजन को बाहों में थामकर गोद में उठाता है और अपने दोनों पांव पर खड़ा हो जाता है।
कैसा लगा मेरा सरप्राइज? क्या बस आप लोग ही चौंका सकते हैं मुझे? मैंने ये सर्च आज रात के लिए बचा कर रखा था।
शिखर, तुम ठीक हो गए?
कैसे ना होता, तुमने इतने करवा चौथ जो किए मेरे नाम के। <laughs>
गुंजन शिखर से लिपटती है और बचे हुए फेरे शिखर गुंजन को गोद में थाम कर ले जाता है। चारों ओर खुशियां थी। गुंजन की मांग में शिखर के हाथ से सजाया सिंदूर सारी खुशियां फिर से ले आया था। जब गुंजन शिखर को आशीर्वाद देकर कर्मा का रॉकिंग बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं।
ओहो, मैं केक कैसे खाऊंगी? मेरा तो करवा चौथ का व्रत है ना।
तभी चुलबुल चिल्लाती है, भाभी, माँ, भैया, देखो देखो चांद आ गया है। और सब सुहागने लाइन से अपने जोड़े के साथ खड़ी होकर अपना व्रत पूरा करती हैं। छलनी से आसमान का चांद और अपना चांद दोनों को देखती हैं।
अब बताओ कैसा रंग है मेरे चांद का?
जैसा रंग है हमारे रिश्ते का ठीक वैसा, जैसा रंग है love city फैमिली और हमारे रिश्ते का ठीक वैसा।
और गुंजन कर्मा को गोद में उठाकर शिखर के सीने से लगती है और चांद को निहारती है। उनका जीवन बस आगे भी चांद की चांदनी की तरह रोशन रहे, यही हम सबकी दुआ रहेगी। कैसी लगी आपको ये कहानी? सफर खत्म नहीं हुआ दोस्तों, नई कहानी के इंतजार में यही रुके रहिएगा। जल्दी मिलते हैं love city पर। Thanks for watching.